तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। फाइनली आज के इस वीडियो में पूरा sampurn_physics कंप्लीट हो जाने वाला है। जी हाँ, physics समझ रहे हैं ना, physics यानी कि भौतिकी, मात्र इस एक वीडियो में कंप्लीट। जितने भी चैप्टर हैं सारे चैप्टर को मात्र इस एक वीडियो में हम लोग कंप्लीट करने वाले हैं और ये वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। physics का ये Mahamarathon है, ठीक है। अभी तक आप लोग की तैयारी एकदम ज़बरदस्त हुई है, आप लोग स्टार्टिंग से तैयारी करते आ रहे हैं, आप लोग physics के हर एक चैप्टर को पढ़ चुके हैं। तो ये वीडियो देखने के बाद, आज का ये physics का Mahamarathon देखने के बाद आप लोगों का एकदम ज़बरदस्त रिवीजन हो जाएगा। प्लस ये भी पता चलेगा कि कौन-कौन से physics के वो इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिससे क्वेश्चन ज़्यादातर पूछे जाते हैं और किस किस तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं ये भी पता चलेगा आप लोगों को। लेकिन अगर आप लोगों की तैयारी अभी तक ज़ीरो है, मतलब आप लोग अभी तक physics में एक भी चैप्टर नहीं पढ़े हैं, आप लोग की तैयारी बिल्कुल भी नहीं हुई है स्टार्टिंग से लेकर अभी तक, तो ये वीडियो तो आप लोगों के लिए एकदम अमृत के समान है। मतलब सभी स्टूडेंट के लिए वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। मैं आप लोगों को यही बताना चाहती हूँ कि अगर आप लोग की तैयारी स्टार्टिंग से हुई है या फिर नहीं भी हुई है, सभी के लिए ये वीडियो इंपॉर्टेंट है। अगर आप तैयारी स्टार्टिंग से किए हैं तो ये आप लोग का रिवीजन भी हो जाएगा, प्लस ये आप लोग को पता चलेगा कि किस किस टॉपिक से किस किस तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं और कौन कौन से टॉपिक इंपॉर्टेंट है। और अगर आप लोग की तैयारी नहीं हुई है स्टार्टिंग से तो फिर आप लोग का तैयारी एकदम ज़बरदस्त मात्र आज के इस एक वीडियो में हो जाने वाला है। एक वीडियो देखिए और पूरा physics कंप्लीट कीजिए, ठीक है ना। तो ये वीडियो physics का Mahamarathon है, लंबा क्लास चलेगा, लेकिन हाँ पूरा physics कंप्लीट करेंगे, पूरा भौतिकी मात्र एक वीडियो में कंप्लीट, टोटल चैप्टर। तो चलिए आज का ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, मुझे बताने की जरूरत नहीं है, तो स्टार्टिंग से लेकर अंत तक बिना स्किप किए देखिएगा और हर एक पॉइंट को ध्यान से समझिएगा, ताकि किसी भी तरह से घुमा फिरा कर क्वेश्चन आप लोगों के एग्जाम में पूछे तो आप लोग छोड़कर ना आए, एकदम हंड्रेड परसेंट करेक्ट ज़बरदस्त अंदाज में आंसर लिख कर आए। और इस बार टॉप ऑफ द बेस्ट आप होने चाहिए, ठीक है ना। तो चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अभी वीडियो को स्किप करने का समय नहीं है, अभी समय है आप लोगों के जोश में आने का, स्पीड में आने का और तैयारी एकदम जबरदस्त करने का। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। physics का सबसे पहला चैप्टर है प्रकाश का परावर्तन तथा अपवर्तन। इसमें जितने भी टॉपिक है हर एक एक टॉपिक को धड़ाधड़ कंप्लीट करते हैं और चैप्टर वन कंप्लीट हो जाएगा। इसी तरह चैप्टर टू में जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है सभी टॉपिक को हम लोग कंप्लीट करते चलेंगे और धड़ाधड़ दूसरा भी चैप्टर कंप्लीट, इस तरह करके हर एक चैप्टर को कंप्लीट करेंगे, मात्र एक वीडियो में पूरा physics कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है ना। जितने भी टॉपिक है जैसा कि आप लोग देख सकते हैं बोर्ड पर लिख दी हूँ, और एकदम हम लोग ज़्यादा मतलब लंबा भी नहीं, मतलब डीपली नहीं पढ़ेंगे, शॉर्टकट में, लेकिन हर एक पॉइंट को कवर करते हुए, हर एक टॉपिक को कवर करते हुए कंप्लीट करेंगे, ठीक है ना। तो सबसे पहला चैप्टर का नाम क्या है? प्रकाश का परावर्तन तथा अपवर्तन। ये physics के हिसाब से सबसे पहला चैप्टर है, लेकिन अगर साइंस की बुक के हिसाब से बात की जाए, यानी कि जिसमें physics केमिस्ट्री बायोलॉजी तीनों होता है, यानी कि साइंस के बुक के हिसाब से ये लेसन नंबर दस है, यानी कि दसवां चैप्टर है, लेकिन physics के हिसाब से सबसे पहला चैप्टर जिसका नाम क्या है? प्रकाश का प्रकाश परावर्तन तथा अपवर्तन, इंग्लिश में लाइट रिफ्लेक्शन एंड रिफ्रैक्शन। यानी कि इस चैप्टर में आप लोगों को प्रकाश के बारे में पढ़ना है, प्रकाश का परावर्तन यानी कि रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट के बारे में पढ़ना है, और प्रकाश का अपवर्तन यानी कि रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट के बारे में पढ़ना है। जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है चलिए फटाफट हम लोग कंप्लीट करते हैं। और हाँ, स्टार्टिंग में ही आप लोग वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि ये जो जर्नी है ना, ये जो सफर है थोड़ा लंबा होगा, लेकिन पूरा हम लोग अपने गोल जो हम लोग का लक्ष्य है ना उसको अचीव करके रहेंगे। हम लोग का लक्ष्य है पूरा physics कंप्लीट करना, तो पूरा physics कंप्लीट करेंगे, भले ही थोड़ा समय लग जाए, लेकिन हार नहीं मानेंगे, ठीक है ना। तो स्टार्टिंग में ही आप लोग वीडियो को लाइक शेयर जितना ज्यादा हो सके कर दे, ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके और सभी लोग इस जर्नी में, इस सफर में जुड़ जाए, ठीक है। देखिए इस चैप्टर में जो सबसे पहला पॉइंट पढ़ना है वो है प्रकाश। आखिर प्रकाश है क्या? आप लोग खुद अपने आप से पूछिए, प्रकाश क्या है? प्रकाश एक प्रकार की ऊर्जा है जिसकी सहायता से हम अपनी आसपास की वस्तुओं को देख पाते हैं।
बिल्कुल बेशक, अगर प्रकाश ना रहे तो हम अपने आसपास की वस्तुओं को कैसे देख पाएंगे? आप लोग अपने आसपास की वस्तुओं को देखिए, क्यों देख पाते हैं? क्योंकि प्रकाश है। अगर प्रकाश नहीं रहेगा तो नहीं देख पाएंगे। यानी कि हम यूं कह सकते हैं कि प्रकाश एक प्रकार की ऊर्जा है। अब आप लोग कहेंगे कि ऊर्जा किस तरह से है, तो देखिए, जिस तरह हम लोग भोजन करते हैं, खाना खाते हैं, तो हमें एनर्जी मिलता है, ऊर्जा मिलता है, जिससे हम लोग अलग-अलग तरह के कार्य को करते हैं, दौड़ते हैं, घूमते हैं, फिरते हैं। मतलब भोजन से जो हमें एनर्जी मिलता है उससे हम अलग-अलग तरह के काम करते हैं, दौड़ने फिरने, चलने, उठने बैठने, दौड़ने का काम, ठीक है। बिल्कुल उसी तरह प्रकाश से भी हमें एनर्जी मिलता है। प्रकाश भी एक प्रकार का क्या है, ऊर्जा है, जो हमारे आंखों में संवेदना उत्पन्न करता है, जिसके वजह से हम अपनी आसपास की वस्तु को देख पाते हैं, ठीक है ना। तो एक तरह से एनर्जी मिल रहा है ना, जिसकी वजह से हम लोग कुछ कर पा रहे हैं, कुछ देख पा रहे हैं। तो प्रकाश एक प्रकार की ऊर्जा है जिसकी सहायता से हम अपनी आसपास की वस्तुओं को देख पाते हैं। I hope आप लोग को समझ में आ गया होगा। अगला टॉपिक है किरण। आखिर किरण क्या है? देखिए, आप लोग जानते हैं कि सूर्य जो कि एक प्राकृतिक प्रकाश का स्रोत है, जो कि नेचुरली वो एक प्रकाश का स्रोत है जिससे प्रकाश निकलता है, ठीक है। तो सूर्य आप लोग जानते हैं, मान लीजिए ये हो गया सूर्य, इसको सन मान लीजिए थोड़ी देर के लिए, और इससे प्रकाश इस तरह निकलता है, ठीक है ना, प्रकाश निकलता है। और इस सूर्य से जो प्रकाश निकलता है वो हमेशा सीधी रेखा में, यानी कि सरल रेखा में होता है। इसको प्रूफ भी किया गया है। कैसे? एक आप सीधा पाइप ले लीजिए और एक तरफ से दूसरी तरफ देखिए तो आप लोग को दिखाई दे देगा। लेकिन अगर आप एक you type का पाइप लेते हैं और एक तरफ से दूसरी तरफ देखेंगे तो क्या दिखाई देगा? दूसरी तरफ नहीं दिखाई देगा। इससे साबित होता है कि प्रकाश हमेशा सीधी रेखा में, यानी कि सरल रेखा में गमन करता है, यानी कि हमेशा प्रकाश सीधी रेखा में चलता है, ठीक है ना। तो जो सूर्य से या फिर किसी भी स्रोत से अगर प्रकाश निकलता है, बल्ब से या फिर सूर्य से या फिर मोमबत्ती से या फिर लालटेन से, किसी भी स्रोत से, किसी भी सोर्स से अगर प्रकाश निकलता है तो हमेशा सीधी रेखा में निकलेगा। ये तो आप लोग को खैर पता चल गया होगा, ठीक है। लेकिन किसी भी स्रोत से, मान लीजिए ये सूर्य है, सूर्य से जो प्रकाश निकलता है, इस प्रकाश की एक सीधी रेखा को, एक सरल रेखा को हम लोग कहते हैं किरण। केवल एक, केवल एक सरल रेखा को हम लोग क्या कहते हैं? किरण कहते हैं। प्रकाश का कोई एक सरल रेखा, कोई एक सीधी रेखा क्या कहलाता है? किरण कहलाता है, ठीक है। और इसी तरह मान लीजिए बहुत सारी किरणें हो गई इस तरह, ये पहली किरण, ये हो गई दूसरी किरण, ये हो गई तीसरी किरण, तो बहुत सारे किरणों के समूह को कहा जाता है किरण पुंज। I hope आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। अगर समझ में आ रहा है तो कमेंट में लिखकर बताइए, ताकि हम भी संतुष्ट हो सके कि हाँ आप लोगों को समझ में आ रहा है, ठीक है। तो प्रकाश का कोई भी एक सीधी रेखा, एक सरल रेखा क्या कहलाती है? किरण कहलाती है। और किरणों के समूह को हम लोग कहते हैं किरण पुंज। अब किरण पुंज तीन प्रकार का होता है। एक समांतर किरण पुंज, यानी कि वैसी किरणें जो एक दूसरे के समांतर हो। आप लोग देख सकते हैं ये जो किरणें हैं ये एक दूसरे के पैरेलल है, यानी कि समांतर है, इसके समांतर ये, इसके समांतर ये, एक दूसरे के पैरेलल है। तो इस, इस तरह के किरणों के समूह को हम लोग क्या कहेंगे? समांतर किरण पुंज कहेंगे, ठीक है। अब कुछ किरणें ऐसे होती हैं जो किसी एक बिंदु पर आकर ऐसे मिलती है। मान लीजिए पहली किरण हो गई, ये दूसरी किरण हो गई, ठीक है, ये तीसरी किरण हो गई, ये चौथी किरण हो गई, ये पांचवी किरण हो गई, ठीक है ना। तो ये किरणों का समूह हो गया, ठीक है। ये किरणों का समूह एक बिंदु पर आकर मिल रहा है, यानी कि अभिसरित हो रहा है। मिलने को कहते हैं अभिसरित होना, ठीक है। यानी कि ये सभी किरणें एक बिंदु पर आकर अभिसरित हो रही हैं, इसी वजह से इस तरह के किरणों के समूह को हम लोग क्या कहते हैं? अभिसारी किरण पुंज कहते हैं, क्योंकि ये सभी किरणों के समूह आकर किसी एक बिंदु पर अभिसरित हो रही हैं, मिल रही हैं, इसी वजह से इस तरह के किरणों के समूह को क्या कहते हैं? अभिसारी किरण पुंज। उसी तरह जब किरणों का समूह एक बिंदु से निकलकर फैलती हुई दिखाई दे। देखिए ये जो किरणों का समूह है एक बिंदु से इस तरफ फैलती हुई दिखाई दे रही है, फैलती हुई प्रतीत हो रही है, यानी कि अपसारित हो रही है, फैल रही है, एक बिंदु से निकलकर फैल जा रही है। तो ये सभी किरणों के समूह को क्या कहते हैं? अपसारी किरण पुंज। तो बस ये इसको ज़्यादा सम, इसमें ज़्यादा आप लोगों को मेहनत करने की जरूरत नहीं है, ये बहुत आसानी से समझ में आ जाता है। किरण पुंज तीन प्रकार का, एक समांतर किरण पुंज, एक अभिसारी किरण पुंज और एक अपसारी किरण पुंज। I hope आप लोगों को तीन टॉपिक समझ में आ गया होगा, प्रकाश, किरण और किरण पुंज और किरण पुंज के टाइप। अब आगे बढ़ते हैं और समझते हैं कि प्रकाश का परावर्तन किसे कहते हैं। उससे पहले समझिए कि हम किसी भी वस्तु को कैसे देख पाते हैं। आपके आसपास बहुत सारी चीज़ें होंगी, आप लोगों के हाथ में अभी मोबाइल है, मोबाइल को आप लोग देख पा रहे हैं, आप लोगों के चारों तरफ ढेर सारी वस्तुएं होंगी, पंखा हो गया, आप लोग के हाथ में कलम, किताब वगैरह, व्हाटएवर you have, जो भी आप लोगों के चारों तरफ हो उसे आप लोग देख पा रहे हैं। तो कैसे देख पा रहे हैं, क्यों देख पा रहे हैं? That's because of reflection of light, प्रकाश के परावर्तन के कारण। कैसे देख पाते हैं? परावर्तन का मतलब अभी मैं बताई ना, टकरा कर वापस लौट जाना, यानी कि जिस वस्तु को हम लोग देखते हैं ना, उस वस्तु पर सबसे पहले प्रकाश गिरता है और उस वस्तु से टकरा कर हमारी आंख तक पहुंचता है, तब हम उस वस्तु को देख पाते हैं। जैसे कि मान लीजिए मार्कर है, तो इस मार्कर को मैं देख पा रही हूँ, क्यों? क्योंकि इस स्टूडियो में लाइट लगा हुआ है, ढेर सारा लाइट, और उससे जो प्रकाश निकल रहा है वो प्रकाश इस मार्कर पर गिर रहा है और इस मार्कर से टकरा कर हमारी आंख तक पहुंच पा रहा है, इस वजह से मैं इस मार्कर को देख पा रही हूँ। यानी कि लाइट जो है इस मार्कर पर गिरा और इससे टकरा कर हमारी आंख तक पहुंचा, तो टकरा कर वापस लौट जाना, टकरा कर रिफ्लेक्ट कर, यानी कि टकरा कर वापस लौटना ही क्या कहलाता है? प्रकाश का परावर्तन कहलाता है, ठीक है ना। तो खैर यहाँ पर समझिए, यहाँ पर कौन सी घटना हुई? प्रकाश का परावर्तन हुआ, यानी कि प्रकाश सबसे पहले इस मार्कर पर गिरा और इससे टकराकर हमारी आंख तक पहुंचा, जिसकी वजह से मैं इस मार्कर को देख पा रही हूँ, यानी कि प्रकाश के परावर्तन की घटना के कारण ही मैं इस मार्कर को देख पा रही हूँ। तो I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि हम किसी भी वस्तु को क्यों देख पाते हैं, just because of reflection of light, प्रकाश के परावर्तन के कारण ही देख पाते हैं। तो प्रकाश का परावर्तन यहाँ पर समझ में आ गया, प्रकाश का किसी सतह से टकरा कर वापस लौट जाना ही क्या कहलाता है? प्रकाश का परावर्तन, यानी कि रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट। जैसे कि ये मार्कर का सतह है, सरफेस है, इससे प्रकाश टकराकर हमारी आंख तक पहुंच, मार्कर को देख पा रहे हैं, यानी कि प्रकाश का परावर्तन हुआ। तो उसी तरह मैं यहाँ पर एक सतह बना दी हूँ। देखिए जिस सतह से, जिस सरफेस से प्रकाश टकरा कर वापस लौटता है ना, उस सतह को ही कहा जाता है परावर्तक सतह। क्यों? क्योंकि वो जो सरफेस है, वो जो सतह है, वो प्रकाश को रिफ्लेक्ट कर दिया है, यानी कि परावर्तित कर दिया है, इस वजह से उस सतह को, उस सरफेस को क्या कहते हैं? परावर्तक सतह। तो मान लीजिए यहाँ पर एक मैं परावर्तक सतह ले ली हूँ, मिरर, ठीक है, यानी कि दर्पण जिसमें आप लोग चेहरा देखते हैं अपना खूबसूरत सा, वही दर्पण मैं यहाँ पर ले ली हूँ जिसका ये ऊपर वाला परावर्तक सतह है, ठीक है ना। और इस पर इस तरह प्रकाश आई और टकराकर वापस लौट गई, यानी कि इस सतह से प्रकाश का परावर्तन हुआ, तो इस सतह को क्या बोल दिए? परावर्तक सतह। अब देखिए ये परावर्तक सतह पर ये जो किरण आई है, आने वाली किरण को, ये जो किरण आई है ना, तो आने वाली किरण को क्या कहते हैं? आपतित किरण, याद रखिएगा, आपतित किरण, यानी कि इंसिडेंट रे, इंग्लिश में कहा जाता है इंसिडेंट रे, ठीक है। ये किरण आई इस परावर्तक सतह पर, तो आने वाली किरण को आपतित किरण, ठीक है। जिस बिंदु पर आती है ना किरण, उस बिंदु को कहा जाता है आपतन बिंदु, ठीक है। तो देखिए ये किरण इस बिंदु पर आई है तो इस बिंदु को क्या कहेंगे? आपतन बिंदु, ठीक है, आपतन बिंदु, ठीक है। तो ये किरण आई और इस बिंदु से टकराई और टकराकर मान लीजिए ये वापस लौट गई, तो ये जो किरण वापस लौट गई यानी कि परावर्तित हो गई ना, तो इसी किरण को कहते हैं परावर्तित किरण, क्योंकि ये परावर्तित हो चुकी है, रिफ्लेक्शन हो चुका है यानी कि रिफ्लेक्टेड हो गई है, परावर्तित किरण, ठीक है। तो ये हो गई आपतित किरण, जिस बिंदु पर आई उसको कहते हैं आपतन बिंदु, और टकराकर वापस लौट गई तो कहेंगे परावर्तित किरण, यानी कि टकराकर क्या हो गई, परावर्तित हो गई, तो परावर्तित किरण। अब देखिए ये जो जिस बिंदु पर यानी कि आपतन बिंदु पर आपतित किरण आपतित हुई है ना, यानी कि ये आपतित किरण आई है आपतन बिंदु पर, जिस बिंदु पर आई है उस बिंदु पर हम लोग 90 डिग्री का लाइन खींच देते हैं। तो ये हो गया आपतन बिंदु पर लंब, यानी कि अभिलंब हो गया, 90 डिग्री का हम लोग लाइन खींच दिया। अब ये जो अभिलंब है और ये जो आपतित किरण है, इन दोनों के बीच के कोण को, ये जो अभिलंब है, फिर से सुनिए, ये जो आपतन बिंदु पर अभिलंब खींचा गया है, इस अभिलंब और इस आपतित किरण के बीच के कोण को कहा जाता है आपतन कोण। क्या कहते हैं? आपतन कोण कहते हैं, ठीक है, एंगल ऑफ इंसिडेंस। और उसी तरह यहाँ पर अभिलंब और परावर्तित किरण के बीच के कोण को हम लोग क्या कहते हैं? परावर्तन कोण कहते हैं, परावर्तन कोण। आपतन बिंदु पर जो 90 डिग्री का लाइन खींचा जाता है यानी कि अभिलंब, अभिलंब और आपतित किरण के बीच के कोण को हम लोग आपतन कोण कहते हैं, जिसको एंगल आई से सूचित किया जाता है। किससे सूचित किया जाता है? एंगल आई, यानी कि एंगल ऑफ इंसिडेंस, ठीक है। उसी तरह अभिलंब और परावर्तित किरण के बीच के कोण को परावर्तन कोण कहते हैं, जिसको एंगल आर से सूचित किया जाता है, यानी कि एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन, ठीक है। तो ये हो गया एंगल आई और ये हो गया एंगल आर, आपतन कोण और परावर्तन कोण, समझ में आ गया होगा। अब समझिए यहाँ पर प्रकाश के परावर्तन के दो नियम हैं, यानी कि जब प्रकाश का परावर्तन होता है, प्रकाश किसी सतह से टकराकर वापस लौटती है, तो वो दो नियम को फॉलो करती है। पहला नियम क्या है? आपतित किरण, परावर्तित किरण तथा आपतन बिंदु पर अभिलंब, या फिर अभिलंब भी कह सकते हैं। आपतित किरण, परावर्तित किरण तथा अभिलंब तीनों एक ही तल में होते हैं, ये पहला नियम है। अब इसका मतलब क्या हुआ समझिए, यहाँ पर एक ही तल में यानी कि आपतित किरण, परावर्तित किरण, अभिलंब तीनों एक ही तल में होने का मतलब क्या? मान लीजिए एक बोर्ड तल है, इसको ले लेते हैं, एक बोर्ड तल है, मतलब एक ही तल में होने का मतलब ये हुआ कि अगर प्रकाश आई, मान लीजिए यहाँ से मैं बोर्ड पर टॉर्च जलाई, तो ऐसा कभी नहीं होगा कि टॉर्च जलाने के बाद जो प्रकाश निकलेगा वो इस बोर्ड से टकराने के बाद इसको अंदर फाड़ते हुए चला जाएगा, ऐसा तो कभी होगा नहीं। प्रकाश इस तरह अगर मैं यहाँ से जलाती हूँ तो प्रकाश इस तरह जाएगा बोर्ड पर, टकराने के बाद इधर ही वापस, यानी कि उसका परावर्तन उधर हो जाएगा, यानी कि टकराने के बाद किरण जो है ना इस तरह परावर्तित होगी। ऐसा तो कभी नहीं होगा कि इधर से मैं लाइट जलाई और प्रकाश टकराने के बाद उधर चली जाए, ऐसा तो नहीं होगा, या फिर नीचे चली जाए या फिर फाड़ते हुए अंदर चली जाए। तो वही बोला जा रहा है कि आपतित किरण, परावर्तित किरण और अभिलंब तीनों एक ही तल में होता है, यानी कि बोर्ड ये तल हो गया ना, तो यहाँ से हम लोग लाइट जलाएंगे तो जिस बिंदु पर प्रकाश जाएगी और टकराएगी, उसे टकराने के बाद और परावर्तित होगी और उस बिंदु पर जो लंब खींचा जाएगा ये तीनों एक ही तल में होगा, ठीक है ना। वही यहाँ पर बात कहा गया है। ऐसा कभी नहीं होगा कि प्रकाश चीरते हुए अंदर चली जाए या फिर उसका तल बदल जाए, इधर चला जाए या फिर इधर चला जाए, ऐसा नहीं होगा। अब दूसरा नियम क्या बोल रहा है कि आपतन कोण परावर्तन कोण के बराबर होता है, यानी कि ये जो आपतन कोण है, यानी कि जितने एंगल पर प्रकाश आपतित होगी उतना ही एंगल पर वो परावर्तित भी होगी। मान लीजिए एंगल आई, आपतन कोण जो है ना वो 30 डिग्री है, यानी कि 30 डिग्री पर ये प्रकाश आई है, अभिलंब से ये 30 डिग्री पर प्रकाश इस तरह आई है इस बिंदु पर, तो टकरा कर जाएगी भी ना तो 30 डिग्री पर ही जाएगी। अब आगे बढ़ते हैं, समझते हैं दर्पण। दर्पण जिसमें आप लोग अपना चेहरा देखते हैं, मिरर कहा जाता है, जिसका एक भाग यानी कि पिछला वाला भाग पॉलिश किया हुआ रहता है। किस चीज़ से पॉलिश हुआ रहता है? तो सिल्वर से, एजी या फिर पारा वगैरह से उसको पॉलिश किया जाता है, ठीक है, मतलब ज़्यादातर एजी यानी कि सिल्वर से ही पॉलिश किया जाता है, ठीक है। तो जिसका पिछला वाला भाग पॉलिश किया रहता है और अगला भाग चिकना रहता है, जिसमें हम लोग अपने खूबसूरत से चेहरे को देखते हैं, ठीक है, उसी को क्या कहते हैं हम लोग? मिरर कहते हैं। तो समझिए जो दर्पण होता है ना मिरर, वो दो प्रकार का होता है, एक समतल दर्पण और एक गोलीय दर्पण। समतल दर्पण जो समतल हो यानी कि प्लेन हो, जिसमें आप लोग अपने चेहरे को देखते हैं ना, वो एक समतल दर्पण है, प्लेन है, तो उस तरह के दर्पण को कहा जाता है प्लेन मिरर। इसको इस तरह से दिखाया जाता है, ये हो गया समतल दर्पण, प्लेन मिरर, और ये पॉलिश किया हुआ भाग है, यानी कि पीछे का दर्पण के जो पीछे का भाग पॉलिश किया हुआ रहता है ना, उसको इस तरह से दिखा देते हैं कि भाई, भाई ये पॉलिश किया हुआ भाग है, ठीक है। तो ये पॉलिश किया हुआ भाग है और इधर हम लोग चेहरा देखते हैं ये वाले इस सरफेस पे, ठीक है। उसी तरह एक होता है गोलीय दर्पण। गोलीय दर्पण ये समतल नहीं होता है, बल्कि किसी गोले का भाग होता है। मतलब कि मान लीजिए एक कांच का गोला है, अंदर से खोखला है, ठीक है, और इसका हम लोग इतना भाग काट दिए, सिर्फ इतना भाग को देखिए, इतना भाग काट कर हम लोग यहाँ पर अलग कर दिए, ठीक है, और इसको अब मैं मिटा देती हूँ। अब ये जो कांच का भाग काटा गया है, या तो हम इसको बाहर से पॉलिश कर देंगे तो हम लोग अंदर से अपना चेहरा देख सकते हैं, यानी कि ये हो जाएगा परावर्तक सतह, या तो हम इसको अंदर से पॉलिश कर देंगे तो बाहर से हम लोग अपना चेहरा देख पाएंगे। तो इसी वजह से गोलीय दर्पण के दो प्रकार हैं, एक अवतल दर्पण और एक उत्तल दर्पण। अवतल दर्पण को इंग्लिश में कहा जाता है कॉनकेव मिरर और उत्तल दर्पण को इंग्लिश में कहा जाता है कॉन्वेक्स मिरर। तो गोलीय दर्पण का अगर बाहर वाला भाग यानी कि उठा हुआ भाग पॉलिश किया हो और अंदर वाला भाग परावर्तक सतह हो, यानी कि इस धसे हुए भाग में हम आप लोग अगर चेहरा देख सके, तो इस तरह के गोलीय दर्पण को कहा जाता है अवतल दर्पण। देखिए बाहर वाला भाग पॉलिश कर दिया गया है और ये जो धसा हुआ भाग है ना, इसमें हम लोग अपना चेहरा देख सकते हैं। तो इस तरह के दर्पण को कहते हैं अवतल दर्पण, जिसका परावर्तक सतह ये जो है जिसमें हम लोग अपना चेहरा देखते हैं, ये वाली सतह को कहते हैं परावर्तक सतह, क्योंकि यहीं पर प्रकाश का परावर्तन होता है। तो इसका अवतल दर्पण का जो परावर्तक सतह होता है वो धसा हुआ होता है और उत्तल दर्पण का परावर्तक सतह उठा हुआ होता है। देखिए इसको अंदर से पॉलिश कर दिया गया है और बाहर वाला यानी कि उठा हुआ भाग क्या है, परावर्तक सतह, यानी कि इसमें हम लोग अपना चेहरा देखेंगे। तो इस तरह के दर्पण को क्या कहेंगे, उत्तल दर्पण। तो गोलीय दर्पण और गोलीय दर्पण के दो प्रकार, अवतल दर्पण और उत्तल दर्पण। अवतल दर्पण का परावर्तक सतह धसा हुआ होता है और उत्तल दर्पण का परावर्तक सतह उठा हुआ होता है। उसे उत्तल उसे उठा, ये याद रखना, याद रखने का ट्रिक है। उत्तल दर्पण का परावर्तक सतह जिसमें हम लोग अपना चेहरा देखते हैं वो उठा हुआ होता है और अवतल दर्पण का परावर्तक सतह धसा हुआ होता है। अब यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है कि बताइए अवतल और उत्तल दर्पण का यूज कहाँ कहाँ होता है। तो समझिए यहाँ पर अवतल दर्पण जो होता है ना वो किसी भी वस्तु को बड़ा करके दिखाता है, यानी कि अवतल दर्पण में किसी भी वस्तु का बड़ा इमेज बनता है और इसी वजह से अवतल दर्पण का यूज होता है शेविंग मिरर के रूप में, यानी कि आप यूँ कह सकते हैं कि जो दाढ़ी बनाने वाला मिरर होता है ना, अभी मतलब गांव देहात में तो लोग समतल दर्पण यानी कि जो प्लेन मिरर होता है उसी पे मतलब बना लेते हैं, लेकिन शेविंग करने के लिए आप यूँ कह सकते हैं कि एक स्पेशल मिरर होता है जिसको शेविंग मिरर, मिरर कहा जाता है, उसमें ये अवतल दर्पण लगा होता है, यानी कि वो इमेज को बड़ा करके दिखाता है, उसमें चेहरा बड़ा बड़ा दिखाई देता है, ठीक है। और अवतल दर्पण का यूज़ होता है टॉर्च लाइट में, यहाँ तक कि जो डेंटिस्ट होते हैं, दांत बनाने वाले डॉक्टर, दांत वाले डॉक्टर, वो भी इसी दर्पण का यूज़ करते हैं, अवतल दर्पण का यूज़ करते हैं, ठीक है। यहाँ तक कि वाहनों के हेडलाइट में भी अवतल दर्पण का यूज़ किया जाता है, ठीक है। और उत्तल दर्पण ये किसी भी वस्तु को छोटा करके दिखाता है, यानी कि इसमें वस्तु का जो इमेज बनता है, प्रतिबिंब बनता है, वो छोटा बनता है। इसी वजह से उत्तल दर्पण का यूज होता है गाड़ियों के साइड मिरर के रूप में। देखते हैं मोटरसाइकिल के साइड में साइड मिरर या फिर कोई भी कार के बगल में, यानी कि साइड मिरर के रूप में कौन सा होता है, ये उत्तल दर्पण ही होता है, क्योंकि ये बड़े बड़े इमेजेस को छोटा करके दिखाता है। हम लोग पीछे के एरिया को मात्र एक छोटे से शीशे में देख पाते हैं, क्यों? क्योंकि वो जो दर्पण है वो उत्तल दर्पण है, ठीक है ना। तो ये हो गया इसका यूज। अब आगे यहाँ पर समझिए समतल दर्पण से परावर्तन, ठीक है। परावर्तन होने के बाद जिस तरह हम समतल दर्पण जिसमें हम लोग अपना चेहरा देखते हैं, उसमें किस तरह हम लोगों का इमेज बनता है, प्रतिबिंब हम लोग अपना चेहरा देखते हैं ना दर्पण में, शीशे में, तो कैसे देख पाते हैं, किस तरह इमेज बनता है, समझिए यहाँ पर। ये एक समतल दर्पण है, ठीक है, जिसका ये परावर्तक सतह है। मान लीजिए एक बहुत बड़ा समतल दर्पण यहाँ पर अपने सामने रख दूँ, जिसमें हम लोग अपना चेहरा देखते हैं, वो समतल दर्पण ही है ना, तो बस उसी का साइज बड़ा करके यहाँ पर मैं अपने सामने रख दूँ, और जिस तरह यहाँ पर कुछ दूरी पर यहाँ पर एक लड़का खड़ा है या फिर लड़की खड़ी है, जो भी है यहाँ पर खड़ा है, उस तरह मैं खड़ी हो जाऊँ, तो उसमें जो प्रतिबिंब बनेगा वो किस तरह से बनता है, यहाँ पर बताना है आप लोगों को। तो देखिए प्रतिबिंब बनने के लिए यानी कि इमेज बनने के लिए किन्हीं दो किरणों को गुजारना जरूरी होता है। तो यहाँ से एक किरण को गुजारिए, जैसा कि आप लोग पढ़े भी होंगे, ठीक है ना, एक सीधी किरण को लेकर जाइए, ये हो गया सीधा, ठीक है, इस दर्पण से जाकर इस बिंदु से टकरा गया। अब आप लोग ये चीज़ याद रखिएगा कि अगर किरण परावर्तक सतह के लंबवत जाती है ना और जिस बिंदु पर टकराती है फिर उसी दिशा में वो वापस लौट जाती है, यानी कि ये लंबवत गई है। देखिए ये जो किरण गई है सीधा, ये परावर्तक सतह है और इस तरह ये सीधा गई है, यानी कि लंबवत 90 डिग्री पर गई है, ठीक है, यानी कि लंबवत जाने की वजह से ये जो किरण गई है ये टकराकर इसी दिशा में वापस लौट आएगी, यानी कि इस तरह गई और टकराकर इसी दिशा में वापस लौट आएगी। क्यों? क्योंकि ये लंबवत गई है, परावर्तक सतह है ये और इसके लंबवत यानी कि नाइन्टी डिग्री पर गई है। तो कोई भी किरण अगर नाइन्टी डिग्री पर जाती है तो टकराने के बाद उसी दिशा में वापस लौट आती है। अब दूसरी किरण को लेकर जाइए तो पहली किरण हो गई, पहली किरण वापस इसी दिशा में आ गई। दूसरी किरण को कहीं पर भी लेकर चले जाइए, मान लीजिए यहाँ पर लेकर चले जाइए, ठीक है, यहाँ पर लेकर चले गए इस बिंदु पर, तो ये आने वाली किरण है तो इसको आपतित किरण कहेंगे, और इस बिंदु पर टकराई तो इसको कहेंगे आपतन बिंदु, ठीक है। और इस पर लंब खींचिए, इस तरह 90 डिग्री का लंब, जिस तरह यहाँ पर आप लोग खींचे थे तो लंब यहाँ पर खींच दिए। तो देखिए ये जितना एंगल पर ये आई है ना, इसको कहेंगे क्या, आपतन कोण। और परावर-, ये जो परावर्तन का नियम है दूसरा, वो क्या कहता है कि आपतन कोण परावर्तन कोण के बराबर होता है, यानी कि जितने एंगल पर ये आई है, जितना आपतन कोण है उतना ही परावर्तन कोण होगा, यानी कि जितना एंगल पर आई है उतना ही एंगल पर ये वापस लौटेगी, यानी कि ये दोनों एंगल बराबर होगा, ये और ये दोनों एंगल बराबर होगा, यानी कि इतना एंगल पर आई है तो इतने ही एंगल पर ये वापस लौट गई, इस तरह लौट गई, तो ये हो गई दूसरी किरण, ठीक है। तो पहली और दूसरी, और प्रतिबिंब बनने के लिए केवल दो ही किरण, किरण काफी होते हैं। तो ये दो किरण हो गया।
अब देखिए ये दोनों तो जिंदगी में कभी नहीं मिलेगी, ये पहली किरण इधर चली गई, दूसरी किरण इधर चली गई, लेकिन अगर पीछे की तरफ मिलाया जाए इस तरह करके, ठीक है, पीछे की तरफ अगर इन दोनों किरणों को इस तरह मान लीजिए ये जिस तरह गई है इसको पीछे की तरफ से इस तरह इस तरह करके मिलाया जाए, ठीक है, तो इस बिंदु पर मिलेंगी, ठीक है, इस बिंदु पर ऐसा लगेगा कि ये जो किरण है ना ये इसी बिंदु से इस तरह आ रही है, इसी बिंदु से आ रही है, ऐसा लगेगा कि इसको ज़रा और सीधा मैं बना देती हूँ इस तरह, ठीक है ना। तो देखिए ये दोनों किरणें वास्तव में तो एक दूसरे से दूर जा रही है, लेकिन हम लोग इसको जबरदस्ती पीछे इस बिंदु पर मिला रहे हैं, तो यहीं पर क्या बनेगा, यहीं पर बनेगा क्या, यहीं पर बनेगा इमेज। ये जो आदमी खड़ा है यहाँ पर, इसी का इमेज यहाँ पर बन जाएगा। बना दे रही हूँ इस तरह, जो भी है इस तरह बन गया इमेज। आप लोग देख सकते हैं कि ये मतलब जो सामने शीशा होगा ना, बिल्कुल मतलब जो इमेज बनेगा सामने शीशा पर, समतल दर्पण पर, वो बिल्कुल हूबहू इसी तरह बनेगा। यानी कि जितना दूरी वास्तव में इस आदमी का इस दर्पण से है, उतना ही दूरी ये प्रतिबिंब का भी होगा। यानी कि अगर आप लोग दर्पण के सामने, समतल दर्पण के सामने खड़े हैं और जितना दूरी पर खड़े हैं उतना ही दूरी पर आप लोग का प्रतिबिंब बनेगा समतल दर्पण में, यानी कि मिरर में। और जैसे जैसे आप लोग पीछे जाते जाएंगे, यानी कि पीछे चलते चले जाएंगे, उसी तरह आपका जो दर्पण में इमेज बना है ना प्रतिबिंब, वो भी पीछे पीछे चलते चला जाएगा। यानी कि जैसे जैसे दूरी बढ़ाएंगे तो इमेज का भी दूरी बढ़ेगा, प्रतिबिंब का भी दूरी बढ़ेगा, ठीक है। यहाँ तक कि आप देखिए जितना हाइट है ना, इतना हाइट है उतना ही हाइट का इमेज बना है। उसी तरह जिस तरह हम लोग अपने प्रतिबिंब देखते हैं, अपना चेहरा देखते हैं ना शीशे में, तो जितना हम लोगों का बड़ा शरीर होता है और जितना बड़ा हम लोगों का चेहरा होता है उतना ही साइज का देख, देख पाते हैं हम अपने आप को शीशे में, दर्पण में। तो वही यहाँ पर बताने की कोशिश की जा रही है कि समतल दर्पण से परावर्तन के बाद जो प्रतिबिंब बनता है समतल दर्पण पर, उसकी दूरी जो होती है ना, वस्तु की दूरी प्रतिबिंब की दूरी के बराबर होता है। और जैसे जैसे आप दूरी बढ़ाएंगे वैसे वैसे प्रतिबिंब की भी दूरी बढ़ेगी। और जितना साइज होता है, जितना हाइट होता है वस्तु की, उतना ही हाइट का इमेज भी बनता है। जितने हाइट के हम होते हैं उतना ही हाइट का इमेज आपके शीशे में भी बनता है, यानी कि समतल दर्पण में भी बनता है। तो ये चीज़ याद रखिएगा। अवतल दर्पण के बारे में समझते हैं। अवतल दर्पण, क्योंकि मैं आप लोगों को बता दी कि जिसका परावर्तक सतह क्या हो, धंसा हुआ हो। देखिए ये इसका परावर्तक सतह है, जहाँ पर क्या होगा, परावर्तन होगा, तो इसका परावर्तक सतह धंसा हुआ होता है और उठे हुए भाग की तरफ पॉलिश किया हुआ होता है। तो ये क्या कहलाता है, अवतल दर्पण। अब देखिए आप लोगों को इस अवतल दर्पण को देखकर लग रहा है ना कि ये किसी ना किसी गोले का भाग होगा, ठीक है। जरा गोला टेढ़ा बन गया, इसको सीधा जरा मैं बना देती हूँ, लेकिन भावनाओं को समझने की कोशिश कीजिएगा, अब समझ में आ रहा होगा, ठीक है। उसी तरह उत्तल दर्पण को देखिए, जिसका परावर्तक सतह उठा हुआ हो, देखिए उठा हुआ है, इसमें परावर्तन होगा, और इसको देखकर लग रहा है कि ये भी किसी ना किसी गोले का भाग है, लग रहा है ना। तो समझिए, गोलीय दर्पण जिस गोले का भाग होता है उसके केंद्र को, यानी कि सेंटर को वक्रता केंद्र कहते हैं। देखिए इस गोले का ये सेंटर है, यानी कि केंद्र दिख रहा होगा ना, और थोड़ा सा बीच में ये हो गया सेंटर, यानी कि बीच वाले बिंदु को क्या कहते हैं, वक्रता केंद्र कहते हैं। गोलीय दर्पण जिस गोले का भाग होता है उसके केंद्र को वक्रता केंद्र, जिसको सी से सूचित किया जाता है। उसी तरह ये जो दर्पण है, इन दोनों के बीच के ये पॉइंट को कहते हैं हम लोग ध्रुव, क्या कहते हैं, ध्रुव। उसी तरह यहाँ पर उत्तल दर्पण है, ये किसी ना किसी गोले का भाग होगा, इसके केंद्र को क्या कहेंगे, वक्रता केंद्र कहेंगे, सी यहाँ पर होगा। और उसी तरह यहाँ पर पी होगा, ये जो दोनों द्वारक है, मान लीजिए इसको एम मान लेते हैं और इसको एन मान लेते हैं। एम और एन के बीच वाले बिंदु को हम लोग ध्रुव कहते हैं, जिसको पी से सूचित किया जाता है। उसी तरह इसको एम डैश मान लेते हैं और इसको एन डैश मान लेते हैं, ठीक है। तो एम और एन डैश के बीच वाले बिंदु को क्या कहेंगे, ध्रुव यानी कि पी कहेंगे, तो ये पी हो गया। और इन दोनों को मिलाने वाली रेखा को हम क्या कहते हैं, मुख्य अक्ष कहते हैं। ये देखिए, इन दोनों को मिलाने वाली रेखा को मुख्य अक्ष कहा जाता है, ठीक है। अब देखिए, ये जो अवतल दर्पण है इसके समांतर, मुख्य अक्ष के समांतर किरणों को लेकर जाइए, मुख्य अक्ष के समांतर यानी कि पैरेलल, ये एक किरण आई मुख्य अक्ष है, देखिए ये है मुख्य अक्ष और इसके समांतर ये किरण आई, तो इसका तो परावर्तन होगा, ठीक है। परावर्तन किस तरह होगा, यहाँ पर आप लोग अभिलंब बनाइए इस तरह, और देखिए इन, इन दोनों के बीच इतना कोण है ना, उतना ही कोण परावर्तन के बाद भी होना चाहिए, यानी कि इस तरह लौट जाएगी। देखिए ये आपतित किरण है और ये इसके, ये यहाँ पर आपतन बिंदु है ना, इस पर 90 डिग्री का हम लोग लाइन खींच दिए, तो ये हो गया अभिलंब, और ये अभिलंब और ये आपतित किरण के बीच का ये कोण क्या कहलाएगा, आपतन कोण कहलाएगा, आपतन कोण। और जितना आपतन कोण होता है उतना ही परावर्तन कोण होता है, यानी कि जितना कोण पर ये, इतना कोण पर आई है ना, तो इतना ही कोण पर ये वापस लौट जाएगी, तो ये लौट गई, ठीक है। इसी तरह दूसरे किरण को भी लाइए, ये एक और किरण मुख्य अक्ष के समांतर ला दी, ये आपतित किरण हो गई, इस बिंदु पर आई तो इस पर 90 डिग्री का लाइन खींच दीजिए, इतना कोण बना रही है तो इतना ही कोण से वापस भी लौटेगी, यानी कि इस तरह होकर, ठीक है, यानी कि इस बिंदु से ये इस तरह परावर्तित होगी, इस तरह चली जाएगी, ठीक है। इसी तरह आप कितने भी किरण को ला दीजिए, एक और किरण को लेकर चले आइए इस तरह, ये भी इसी बिंदु से जाएगी, एक और किरण को लेकर आइए मुख्य अक्ष के समांतर, ये भी इसी बिंदु पर जाएगी। यानी कि अवतल दर्पण के मुख्य अक्ष के समांतर जितनी भी किरणें आती है वो एक बिंदु पर आकर मिल जाती हैं, और इसी बिंदु को क्या कहा जाता है, तो फोकस कहा जाता है, जिसे एफ से सूचित हम लोग करते हैं, ठीक है। उसी तरह अगर आप यहाँ पर उत्तल दर्पण पर ध्यान दें तो यहाँ पर दो किरणें मुख्य अक्ष के समांतर लेकर चली गई हूँ, ठीक है ना, दो, ये है मुख्य अक्ष और इसके समांतर यानी कि पैरेलल दो किरणें लेकर गई हूँ। एक ये किरण, इसको क्या कहेंगे, आपतित किरण, ये हो जाएगा आपतन बिंदु, इस पर 90 डिग्री का लाइन खींचेंगे तो ये हो गया आपतन कोण, और इतने ही कोण पर ये वापस लौट जाएगी, तो ये लौट गई क्या, इतने ही कोण पर वापस लौट जाएगी, तो लौटा दीजिए इस तरह चली गई। उसी तरह ये किरणें आई है और ये हो गया आपतन बिंदु, ये आपतित किरण, ये आपतन बिंदु 90 डिग्री पर अभिलंब हो गया, ये, ये आपतन कोण हो गया और ये हो गया परावर्तन, यानी कि इस तरह लौट जाएगी, ठीक है। इसी तरह आप कितने भी किरणों को लेकर आइए, टकराने के बाद इस तरह लौटेंगी, टकराने के बाद इस तरह लौटेंगी, यानी कि उत्तल दर्पण में जब परावर्तन हो रहा है ना तो किरणें फैल जा रही हैं। ये कभी जिंदगी में आप मिलेंगी, आप ही बताइए, ये जो परावर्तन हुआ है और ये इधर चली गई, ये किरणें इधर चली गई, ये एक दूसरे से कभी नहीं मिलेंगी, लेकिन इसको पीछे की तरफ लाकर मिला दिया जाता है ऐसे, ठीक है ना, पीछे की तरफ इस तरह लाकर मिला दिया जाता है, ठीक है, जिसको कहा जाता है फोकस। यानी कि उत्तल दर्पण से मुख्य अक्ष के समांतर किरणें अगर गुजारी जाती हैं तो परावर्तन के बाद वो एक दूसरे से फैलती चली जाती हैं, लेकिन अगर उनको पीछे की तरफ खींचकर जबरदस्ती मिलाया जाए तो ऐसा लगता है कि वो किरणें उस बिंदु से आती हुई प्रतीत हो रही है। ऐसा लग रहा है कि ये जो किरण है ना, ये किरण आ रही है, ये इसी बिंदु से आ रही है। ऐसा लग रहा है कि ये जो किरण है ना, ये इसी बिंदु से आ रही है। तो मुख्य अक्ष के समांतर जितनी भी किरणें होती हैं वो परावर्तन के बाद एक बिंदु पर मिलती हुई प्रतीत होती हैं और इसी बिंदु को कहा जाता है फोकस, ठीक है ना। इसी को क्या कहते हैं, फोकस बिंदु या फिर फोकस। मान लीजिए अवतल दर्पण है, ठीक है, ये अवतल दर्पण, ये हो गया इसका मुख्य अक्ष, ये हो गया ध्रुव, ये हो गया फोकस और ये हो गया केंद्र, ठीक है। इसके समांतर मुख्य अक्ष है, इसके समांतर किरणें आई तो ये तो हमेशा फोकस से, जितने भी मुख्य अक्ष के समांतर जितनी भी किरणें आएंगी वो फोकस से होकर ही गुजरेंगी। और अगर मान लीजिए कोई किरण ये वक्रता केंद्र को टारगेट करते हुए आई, यानी कि वक्रता केंद्र पर इस तरह आई, ठीक है, ये अवतल दर्पण है, ये अवतल दर्पण है और ये वक्रता केंद्र पर इस तरह आई है, तो टकरा कर कहाँ जाएगी? देखिए जब कोई किरण वक्रता केंद्र से होते हुए आती है ना तो वो उसी दिशा में टकरा कर वापस लौट जाती है। यानी कि अगर ये किरण वक्रता केंद्र पर इस तरह आई है तो इस बिंदु से टकराने के बाद, इस दर्पण से, इस अवतल दर्पण से टकराने के बाद वापस इसी दिशा में लौट जाएगी, वापस इसी दिशा में लौट जाएगी। तो आप लोगों को भूलना नहीं है कि मुख्य अक्ष के समांतर जब किरणें आती है तो फोकस से होकर गुजरती हैं, और जब वक्रता केंद्र पर किरणें आती है ना तो वापस वो उसी दिशा में लौट जाती है। लेकिन क्या हो अगर हम किरण को, अगर हम किरण को फोकस से होकर ही लेकर आए तो, मान लीजिए ये हो गया वक्रता केंद्र और ये हो गया फोकस, ठीक है। अब हम किरण को ना तो मुख्य अक्ष के समांतर लाएंगे ना वक्रता केंद्र से होकर लाएंगे। अगर हम डायरेक्ट फोकस से होकर ला दे किरण को, डायरेक्ट फोकस से होकर ये किरण आई और अवतल दर्पण से ये टकराई, तो बताइए अब क्या होगा इसका। तो जब कोई किरण फोकस से होते हुए आती है तो अवतल दर्पण से परावर्तन के बाद मुख्य अक्ष के समांतर हो जाती है। ये तीन चीजें आप लोगों को याद रखना है। पहली, पहला पॉइंट वो क्या है, वो ये है कि अगर मुख्य अक्ष के समांतर किरणें आती है तो अवतल दर्पण से परावर्तन के बाद क्या होती है, फोकस से होकर गुजरती है। और अगर वक्रता केंद्र पर किरणें आती हैं तो अवतल दर्पण से परावर्तन के बाद वापस उसी दिशा में लौट जाती है। और उसी तरह अगर कोई किरण फोकस से होकर आती है तो दर्पण से परावर्तन के बाद ये मुख्य अक्ष के समांतर हो जाती है। समझिए कि कार्तीय चिन्ह परिपाटी का नियम क्या है। कार्तीय चिन्ह परिपाटी का नियम ये है कि आप हमेशा, आप हमेशा वस्तु को बाईं ओर रखेंगे। मान लीजिए ये, ये कौन सा दर्पण है, ये अवतल दर्पण है ना, और ये उत्तल दर्पण है, तो ये हो गया अवतल दर्पण, लिख भी दे रही हूँ, ये अवतल दर्पण है और ये उत्तल दर्पण है। तो किसी भी वस्तु का इमेज बनाने के लिए आप लोग चाहते हैं कि अवतल दर्पण ये जो है इस पर इमेज बने, तो वस्तु को हमेशा बाईं ओर रखा जाता है, ठीक है। तो आप मा-, ये हो गया मान लीजिए मुख्य अक्ष, तो वस्तु को हमेशा बाईं ओर रखेंगे, यानी कि इधर रखेंगे हमेशा बाईं ओर। उत्तल दर्पण में भी आप लोग को इमेज बनाना है तो वस्तु को हमेशा बाईं ओर रखेंगे। और कोई भी दूरी अगर मापनी है आप लोगों को, मान लीजिए मुख्य अक्ष, ये हो गया केंद्र हो गया और ये हो गया फोकस हो गया और ये वस्तु हो गई, ठीक है। तो कोई भी दूरी मापनी है, यानी कि फोकस की दूरी कितनी है इस दर्पण से, या फिर वस्तु की इस दर्पण से दूरी कितनी है, तो कोई भी दूरी अगर मा-, आपको मापनी है ना तो इस ध्रुव से ही मापनी है, यानी कि ध्रुव से होते हुए आप लोगों को जाना है। फोकस की दूरी मापनी है कि कितनी दूरी पर फोकस है, तो ध्रुव से जाना है, इस तरह से इधर जाना है, यानी कि हमेशा ध्रुव से जाना है। अब मान लो, मान लीजिए वो वस्तु की दूरी मापनी है, तो ऐसा नहीं है कि इधर से इधर मापते हुए जाएंगे, नहीं, हमेशा ध्रुव से स्टार्ट करेंगे और जहाँ तक आप लोग को दूरी मापनी है वहाँ तक जाएंगे, ठीक है। तो ध्रुव से स्टार्ट कीजिए और वस्तु की दूरी मापनी है ना तो वस्तु तक जाइए इस तरह होते हुए और यहाँ पर जाएंगे मापने के लिए, ठीक है ना। ऐसा नहीं करना है कि वस्तु से आप लोग ध्रुव की तरफ जाएंगे, ऐसा नहीं, हमेशा ध्रुव से किसी भी चीज़ की दूरी मापनी है, चाहे वो वक्रता केंद्र की दूरी मारिए मापिए या फिर फोकस की दूरी मापिए या फिर वस्तु की दूरी मापिए, ठीक है। और तीसरा नियम ये है कार्तीय चिन्ह परिपाटी का कि हमेशा हमेशा किरण को बाईं तरफ से ही लेकर आएंगे, यानी कि ये बाएं तरफ हो गया, ये दाएं तरफ हो गया, तो हमेशा किरण को इधर से लेकर आएंगे, हमेशा किरण को इधर से लाएंगे। ऐसा कभी नहीं होगा कि ये परावर्तक सतह है ना, हम इधर कर दिए और किरण को इधर से लेकर आए। कभी भी दाएं तरफ से किरण को नहीं लाया जाता है, हमेशा किरण को बाएं तरफ से लाया जाता है, ये भी याद रखना है, ठीक है। एक और नियम ये है, चौथा नियम आप यूँ कह सकते हैं कार्तीय चिन्ह परिपाटी का, कि अगर आप ध्रुव से किसी भी चीज़ की दूरी मापते हुए बाएं तरफ जाते हैं, ये हो गया बाएं तरफ, ये हो गया दाएं तरफ, तो ध्रुव से किसी भी चीज़ की दूरी मापते हुए अगर आप बाएं तरफ जाते हैं, ठीक है, ये हो गया लेफ्ट यानी कि बायां और ये हो गया राइट, ठीक है। उसी तरह इस उत्तल दर्पण का ये हो गया लेफ्ट और ये हो गया राइट। तो कार्तीय चिन्ह परिपाटी का नेक्स्ट नियम क्या है, अगला नियम, कि अगर आप ध्रुव से किसी भी चीज़ की दूरी मापते हुए बाएं तरफ चले जाते हैं, इधर चले जाते हैं, बाएं तरफ चले जाते हैं, तो वो दूरी निगेटिव यानी कि ऋणात्मक माना जाता है। और अगर आप ध्रुव से दूरी मापते हुए दाएं तरफ जाते हैं यानी कि राइट हैंड साइड जाते हैं, तो वो दूरी धनात्मक मानी जाएगी यानी कि पॉजिटिव माना जाएगा, ठीक है ना। उसी तरह उत्तल दर्पण में भी होगा, ये है इसका ध्रुव, ध्रुव से अगर आप दूरी मापते हुए बाएं तरफ आ रहे हैं, चाहे आप वस्तु की दूरी मापिए या फिर किसी भी चीज़ की दूरी मापिए, अगर बाएं की तरफ आ रहे हैं तो फिर वो दूरी ऋणात्मक यानी कि निगेटिव मानी जाएगी। और अगर ध्रुव से आप दाएं की तरफ जाकर यानी कि राइट हैंड साइड जाकर दूरी को माप रहे हैं तो फिर वो दूरी धनात्मक यानी कि पॉजिटिव माना जाएगा, ये याद रखिएगा। और ये जो मुख्य अक्ष है इसके ऊपर प्रतिबिंब अगर बनता है, मतलब ऊपर जो भी दूरी मापेंगे, ये मुख्य अक्ष के ऊपर जाकर अगर वस्तु की दूरी मापते हैं या फिर किसी भी प्रतिबिंब की दूरी मापते हैं तो वो पॉजिटिव होगा। लेकिन अगर आप मुख्य अक्ष के नीचे जाकर कोई भी दूरी मापते हैं तो फिर वो निगेटिव माना जाता है यानी कि ऋणात्मक माना जाता है। तो ये हो गया कार्तीय चिन्ह परिपाटी का नियम। अब चलिए बोर्ड को मिटाती हूँ और फिर अगले टॉपिक को फटाफट लिखती हूँ। ये इंपॉर्टेंट है, कार्तीय चिन्ह परिपाटी का नियम, अवतल दर्पण, उत्तल दर्पण और खासतौर से इनका यूज और प्रकाश का परावर्तन। अब आइए हम लोग अगले टॉपिक को समझते हैं। अगला है अवतल दर्पण द्वारा प्रतिबिंब निर्माण, यानी कि अवतल दर्पण से किस तरह से इमेज बनता है, प्रतिबिंब बनता है, वो समझिए। और प्रतिबिंब बनने के लिए मैं आप लोगों को बता चुकी हूँ कि किन्हीं दो किरणों की आवश्यकता होती है और वो दोनों किरणें जिस बिंदु पर मिलती है या फिर मिलती हुई प्रतीत होती है वहीं पर इमेज यानी कि प्रतिबिंब बनता है। समतल दर्पण में आप लोगों को बताई थी ना, इस तरह समतल दर्पण था और यहाँ पर एक आदमी खड़ा हुआ था, ठीक है, और ये आदमी से दो किरण किरण हम लोग गुजारे थे, एक लंबवत जो कि टकराकर इस बिंदु से वापस इस तरह चला गया था और एक इस तरह लेकर गए थे, इस पर हम लोग लंब खींचे थे, जितना एंगल पर ये आया था उतना ही एंगल पर ये किरण वापस लौट गई, ठीक है ना। तो ये जो दोनों किरणें हैं वा, वास्तव में तो ये दोनों किरणें एक दूसरे से दूर जा रही थी, लेकिन हम लोग इसको पीछे ज़बरदस्ती खींच कर ऐसे मिलाए, ठीक है ना, पीछे ज़बरदस्ती खींच कर यहाँ पर ये बिंदु मिल गई, ठीक है ना, और यहाँ पर ये जो आदमी है इसका प्रतिबिंब बन गया, ठीक है। यानी कि यहाँ पर यहाँ पर भी ये दोनों किरणें मिलती हुई प्रतीत हो रही हैं, यानी कि ऐसा लग रहा है कि ये दोनों किरणें जो है ना वो इस बिंदु पर आकर मिल गई है। वास्तव में तो ये किरणें एक दूसरे से दूर जा रही हैं, लेकिन इनको पीछे हम लोग जबरदस्ती खींच कर मिलाए हैं, यानी कि मिलती हुई प्रतीत हो रही हैं। तो यहाँ पर ये मिली है ना, तो यहाँ पर बन गया इमेज यानी कि प्रतिबिंब। तो वही प्रतिबिंब का डिफिनेशन यही है कि किसी बिंदु स्रोत से आती प्रकाश की किरणें, आती प्रकाश की किरणें दर्पण से परावर्तन के बाद जिस बिंदु पर मिलती है या फिर मिलती हुई प्रतीत होती है, यहाँ पर रियल में ये दोनों किरणें नहीं मिली है, इनको हम लोग जबरदस्ती मिलाए हैं, यानी कि ये इस बिंदु पर मिलती हुई प्रतीत होती है, तो उसी बिंदु पर क्या बनता है, प्रतिबिंब बनता है, उसी को क्या कहा जाता है, प्रतिबिंब कहा जाता है। तो यहाँ पर इस आदमी का दर्पण में इमेज बन गया था, प्रतिबिंब बन गया था। जितना दूरी वस्तु की थी उतनी ही दूरी प्रतिबिंब की थी, ये मैं आप लोगों को जस्ट अभी बताई। बस उसी तरह क्या करना है, उसी तरह यहाँ पर अवतल दर्पण में भी प्रतिबिंब बनेगा, लेकिन कितने किरणों की आवश्यकता होगी, तो कम से कम दो किरण की आवश्यकता होगी। कितने किरणों की, तो दो, और वो दोनों किरणें जिस बिंदु पर मिलेंगी या फिर मिलती हुई प्रतीत होंगी उसी बिंदु पर क्या बनेगा, इमेज यानी कि प्रतिबिंब। तो चलिए ये रहा आपका अवतल दर्पण, ठीक है, देख सकते हैं बाहर से पॉलिश किया हुआ है और इसका परावर्तक सतह धंसा हुआ है, ये है अवतल दर्पण। और अवतल दर्पण द्वारा किस तरह से प्रतिबिंब बनता है यानी कि प्रतिबिंब का निर्माण किस तरह से होता है, चलिए देखते हैं। अवतल दर्पण का यह है ध्रुव, यह है फोकस, यह है वक्रता केंद्र और यह है मुख्य अक्ष। पूरा सीधा लाइन, इसको क्या कहते हैं, मुख्य अक्ष कहते हैं। अब देखिए हम लोग अभी कार्तीय चिन्ह परिपाटी का नियम पढ़े कि हमेशा वस्तु को बाईं ओर रखेंगे, हमेशा वस्तु को किधर रखा जाता है, बाईं ओर रखा जाता है। तो ये हम लोगों का बायां यानी कि लेफ्ट हैंड साइड हो गया और ये राइट हैंड साइड हो गया यानी कि दायां वाला साइड। तो हमेशा वस्तु को किधर रखना है, बाएं तरफ रखना है, ठीक है ना। तो चलिए बाएं तरफ हम कहाँ कहाँ रख सकते हैं, या तो एक अनंत पर रखेंगे, मतलब अनंत का मतलब क्या होता है, बहुत दूर, जिसका अंदाजा हम लोग नहीं लगा सकते हैं, तो एक अनंत पर रखा जा सकता है वस्तु को। और अनंत से मान लीजिए कोई वस्तु अनंत पर रखी हुई है और उसका प्रतिबिंब अवतल दर्पण पर बनाना है, तो उस वस्तु से जो किरणें आती है ना उसको समांतर माना जाता है, यानी कि मुख्य अक्ष के समांतर माना जाता है। तो बिंब, बिंब को ही क्या कहा जाता है, वस्तु कहा जाता है। वस्तु को physics में क्या कहा जाता है, बिंब, याद रखिएगा। वस्तु को physics में क्या कहते हैं, बिंब कहते हैं। तो मान लीजिए बिंब की स्थिति अनंत पर है, यानी कि मान लीजिए अनंत पर वस्तु रखा हुआ है, यानी कि बहुत दूर जिसका हम लोग अंदाजा नहीं लगा सकते हैं, अनंत पर वस्तु यानी कि बिंब रखा हुआ है, तो उसका प्रतिबिंब, उसका इमेज इस अवतल दर्पण पर किस तरह का बनेगा, ये हम लोगों को यहाँ पर प्रतिबिंब का निर्माण करना है, पता लगाना है। तो प्रतिबिंब बनाने के लिए दो किरणों की आवश्यकता होती है, तो कोई दो किरण उठाइए और अनंत से जितनी भी किरणें आती है उसको मुख्य अक्ष के समांतर माना जाता है। यानी कि माना जाता है कि अगर कोई अनंत से किरण आ रही है, क्योंकि अनंत में वस्तु रखी हुई है, अनंत में बिंब रखा हुआ है, तो इसे दो किरणों दो किरणें लाएंगे तो कभी भी अनंत से किरणें आती है ना तो उसको मुख्य अक्ष के समांतर रखा जाता है। तो मान लीजिए ये हो गई पहली किरण, ला दीजिए, ठीक है, और ये हो गई दूसरी किरण। दो किरण की ही तो हम लोग की आवश्यकता है ना, ठीक है। तो अनंत पर कोई वस्तु रखी है और उसका प्रतिबिंब प्रतिबिंब हमें अवतल दर्पण पर बनाना है, तो हम लोग क्या करेंगे, उस वस्तु से दो किरण लाएंगे और अनंत से हम लोग दो किरण यहाँ पर ला दिए हैं जो कि मुख्य अक्ष के समांतर होगी, क्योंकि अनंत से जो किरणें आती है वो मुख्य अक्ष के समांतर होती है, याद रखिएगा, ठीक है ना। तो इसी वजह से यहाँ पर दो किरणें मैं ला दी हूँ मुख्य अक्ष के बिल्कुल समांतर यानी कि पैरेलल, ठीक है। अब आप लोगों को मैं अभी बताई थी कि मुख्य अक्ष के समांतर आती किरणें अवतल दर्पण से परावर्तन के बाद किससे होकर गुजरती है, तो फोकस से होकर गुजरती हैं। तो ये जो किरणें मुख्य अक्ष के समांतर आई हैं ये दोनों, ये किधर गुजरेंगी, मान लीजिए ये पहली किरण है तो ये इस अवतल दर्पण से यहाँ पर टकराएंगी और परावर्तन होगा तो किससे होकर गुजरेगी, फोकस से होकर गुजरेगी, ये गुजर गई, ठीक है। उसी तरह ये जो दूसरी किरण है, ये किरण नंबर वन और ये हो गई किरण नंबर दो, ठीक है। पहली किरण परावर्तित होकर फोकस से होकर गुजरी क्योंकि मुख्य अक्ष के समांतर थी। उसी तरह दूसरी किरण भी मुख्य अक्ष के समांतर है, ये भी परावर्तन के बाद फोकस से होकर गुजरेगी। जितनी भी किरणें अगर मुख्य अक्ष के समांतर आ रही हैं तो उनका परावर्तन कहाँ पर होगा? तो फोकस पर होगा, यानी कि फोकस से होकर गुजरेंगी। तो ये चली गई दूसरी किरण, ये पहली किरण थी जो कि नीचे चली गई और ये हो गई दूसरी किरण जो कि परावर्तन के बाद फोकस से होते हुए ऊपर चली गई, ठीक है ना। तो ये दूसरी किरण है। तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं ये दोनों किरणें कहाँ पर मिली हैं, कहाँ पर मिली है, मिली है दोनों किरणें। तो ये दोनों किरणें जो है ना ये फोकस पर मिली है। पहली किरण इस तरह, दूसरी किरण इस तरह परावर्तित हो गई, यानी कि ये जो दोनों किरणें परावर्तन के बाद फोकस यानी कि इस बिंदु पर मिली है। तो जिस बिंदु पर ये मिली है ना यहीं पर बन जाएगा किसका, उस वस्तु का प्रतिबिंब। यहाँ पर फोकस पर मिल रही है तो अनंत पर रखी वस्तु का प्रतिबिंब कहाँ बनता है, देखिए मैं लिख दी हूँ एफ पर, यानी कि फोकस पर, ठीक है। अब मान लीजिए कि हम लोग अनंत पर नहीं रख सक नहीं रखते हैं, सी से परे यानी कि वक्रता केंद्र के पीछे वस्तु को रखते हैं। जरा मैं इसको मिटा देती हूँ ताकि अब इसको बनाना आसान हो जाए, ठीक है ना। अच्छा एक और चीज़, इसको अभी बनाए रखिए, ये बन गया, ये दूसरा चीज, दूसरा किरण था, ये हो गया, ठीक है। देखिए अनंत पर रखी वस्तु का प्रतिबिंब यहाँ पर फोकस पर तो बन गया और ये किरणें वास्तव में मिली है ना। जब किरणें वास्तव में मिलती है तो उससे जो प्रतिबिंब बनता है ना उसको हम लोग वास्तविक प्रतिबिंब कहते हैं। और जब किरणें किसी बिंदु पर मिलती हुई प्रतीत होती है, वास्तव में नहीं मिलती है, जैसे कि समतल दर्पण के साथ हुआ था, समतल दर्पण में वास्तव में किरणें नहीं मिल रही थी, हम लोग पीछे खींचकर मिला रहे थे ना, तो जिस बिंदु पर किरणें मिलती हुई प्रतीत होती हैं वहां पर जो प्रतिबिंब बनता है ना, वहां पर जो इमेज बनता है वो आभासी इमेज होता है, यानी कि आभासी प्रतिबिंब होता है, वर्चुअल इमेज। लेकिन यहाँ पर किरणें वास्तव में मिली है, रियल में मिली है फोकस पर, तो यहाँ पर कैसा प्रतिबिंब बनेगा, प्रतिबिंब तो बनेगा लेकिन उस प्रतिबिंब की प्रकृति क्या होगी, तो वास्तविक यानी कि रियल प्रतिबिंब होगा, ठीक है ना। और आप लोग देख सकते हैं पहली किरण नीचे चली गई, दूसरी किरण ऊपर चली गई। पहले एक दो था, अब जो प्रतिबिंब बना है तो दो और एक हो गया है, यानी कि परावर्तन के बाद पहली किरण नीचे दूसरी किरण ऊपर, यानी कि उल्टा प्रतिबिंब बन गया है। क्या हो गया है, उल्टा प्रतिबिंब बन गया है, यानी कि इस यहाँ पर फोकस पर जो प्रतिबिंब है उसकी प्रकृति क्या है, वास्तविक तथा उल्टा, यानी कि रियल इमेज बना है और उसके बाद से उल्टा बना है क्योंकि किरणें ऊपर नीचे चली गई हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पर उल्टा इमेज बना है। और देख सकते हैं जहां पर वस्तु मतलब अनंत पर रखा हुआ था उसका जो प्रतिबिंब बना है यहाँ पर एक बिंदु सा बना है, एकदम बिंदु सा, यानी कि बहुत ही छोटा प्रतिबिंब बना है फोकस पर। तो ये हो गई प्रतिबिंब की प्रकृति। अब हम लोग सी से परे यानी कि वक्रता केंद्र पर अगर वस्तु को वक्रता केंद्र से पीछे कहीं पर भी रख देते हैं, आप लोग यहाँ पर भी रख सकते हैं, यहाँ पर भी रख सकते हैं, कहीं पर भी रख सकते हैं, बस सी से परे होना चाहिए। परे का मतलब होता है पीछे। वक्रता केंद्र के अगर पीछे कहीं पर भी वस्तु को रखते हैं तो अवतल दर्पण पर प्रतिबिंब कहाँ बनेगा, इसको हम लोग समझते हैं। उससे पहले जरा मैं इसको मिटा देती हूँ। मान लीजिए सी से पीछे मैं यहाँ पर एक वस्तु को रख देती हूँ, यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर एक कोई वस्तु मैं रख दी, ठीक है। अब इसका प्रतिबिंब इस अवतल दर्पण पर कहाँ बनेगा ये हमें पता लगाना है। तो पता लगाने के लिए कि प्रतिबिंब कहाँ बन रहा है, हम इस वस्तु से दो किरण गुजारेंगे और वो दोनों किरण जहाँ मिलेंगी या फिर मिलती हुई प्रतीत होंगी वहीं पर बन जाएगा क्या, इमेज। तो चलिए इसे दो किरण गुजारते हैं। पहली किरण तो मुख्य अक्ष के समांतर लेकर जाते हैं, ये हो गई मुख्य अक्ष के एकदम समांतर यानी कि पैरेलल ठीक है, पहली किरण जाई यहाँ पर टकराई, और आप लोग जानते हैं मुख्य अक्ष के समांतर आती किरणें दर्पण से परावर्तन के बाद किससे होकर गुजरती है, तो फोकस से होकर गुजरती है। तो ये मुख्य अक्ष के परावर्तन के बाद फोकस से होकर गुजर जाएगी, ठीक है ना, ये हो गई फोकस से होकर गुजर गई, ठीक है ना। ये पहली किरण थी जो कि यहाँ पर आ गई, यानी कि परावर्तन के बाद फोकस से होकर गुजर गई। अब दूसरी किरण को लेकर चलिए, दूसरी किरण को ध्रुव पर लेकर चलिए, ध्रुव पर लेकर चलते हैं। चलिए, ये पह-, दूसरी किरण चली गई कहाँ, ध्रुव से होते हुए। जरा इसको और अच्छे से, मतलब आप लोग इसको स्केल से बनाएंगे ना तो बहुत ही अच्छा बनेगा। यहाँ पर मैं बोर्ड पर बना रही हूँ तो सीधा हो सकता है कि ना बने। ये दूसरी किरण हो गई, इसको हम लोग ध्रुव पर लेकर आए हैं, ये दूसरी किरण है। अब ये परावर्तन के बाद देखिए जितने एंगल पर, यहाँ पर हम लोग 90 डिग्री का लाइन खींचेंगे तो ये मुख्य अक्ष के समान, मतलब इसी के बराबर होगा। तो जितना एंगल पर ये आई है उतना ही एंगल पर ये वापस लौट जाएगी। ये किरण आई है और इस बिंदु पर टकराई है, इस पर हम लोग 90 डिग्री का अगर लाइन खींचते हैं तो ये हो गया, यानी कि इतना एंगल पर ये किरण आई है। और उसी तरह जितना एंगल पर ये आई है उतना ही एंगल पर ये इस तरह करके क्या होगी, वापस लौट जाएगी। तो इसको वापस लौटाइए इस तरह करके, वापस लौट गई ना, देखिए ये चली गई। पहली किरण जो आई थी मुख्य अक्ष के समांतर आई थी, जो कि दर्पण से परावर्तन के बाद फोकस से होकर गुजर गई, ठीक है ना। ये पहली किरण है, ये पहली किरण, और ये हो गई दूसरी किरण जो कि ध्रुव पर आई थी और ध्रुव से परावर्तन के बाद जितने एंगल पर आई थी उतना ही एंगल पर वापस लौट गई। तो ये हो गई दूसरी किरण। और ये दोनों किरण, ये पहली किरण और ये हो गई दूसरी किरण, दोनों किरण कहाँ पर मिल रही है, तो देखिए यहाँ पर एक दूसरे को काट रही है, यानी कि यहाँ पर मिल रही है। तो यहाँ पर बन गया इस वस्तु का इमेज। आप लोग खुद देखकर बताइए कि ये जो प्रतिबिंब बना है ये वास्तविक प्रतिबिंब है कि आभासी प्रतिबिंब है। डायरेक्ट दिख जा रहा है, ये दोनों किरणें टकराकर रियली में एक दूसरे से मिली है, तो यानी कि ये वास्तविक प्रतिबिंब है, यानी कि रियल इमेज है, ठीक है ना। और उसके बाद से आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर वस्तु मुख्य अक्ष के ऊपर रखा गया था और मुख्य अक्ष के नीचे प्रतिबिंब बना है, यानी कि इमेज बना है, यानी कि उल्टा इमेज बना है। यहाँ पर आप लोगों को पता क्या चला, पता ये चला कि अगर हम सी से परे, सी से पीछे कहीं पर भी वस्तु को रखते हैं तो उसका प्रतिबिंब जो बनेगा वो वक्रता केंद्र तथा फोकस के बीच बनेगा। देख सकते हैं वक्रता केंद्र सी तथा एफ के बीच बना हुआ है। और प्रतिबिंब की प्रकृति कैसी होगी, तो प्रतिबिंब, प्रतिबिंब जो है ना वो वास्तविक होगा, उल्टा होगा तथा वस्तु जितना बड़ा है ना उससे थोड़ा सा छोटा होगा। यहाँ पर आप लोगों को दिख नहीं रहा होगा, मतलब दोनों बराबर ही दिख रहा होगा, लेकिन वस्तु से छोटा बनता है प्रतिबिंब, क्योंकि यहाँ पर मैं बोर्ड पर बनाई हूँ ना, वो आप लोग स्केल मिलाकर बनाएंगे तो वस्तु से छोटा बनेगा, ठीक है ना। तो ये याद रखिएगा कि सी से पीछे अगर वस्तु को रखते हैं तो उसका जो प्रतिबिंब बनता है वो सी तथा एफ के बीच बनता है। यहाँ पर लिख दिया गया है एफ तथा सी के बीच प्रतिबिंब बनेगा, प्रतिबिंब की स्थिति, और वास्तविक तथा क्या होगा, उल्टा और वस्तु से छोटा, ठीक है ना। अब हम लोग समझते हैं कि अगर हम लोग सी पर यानी कि वक्रता केंद्र पर ही इस वस्तु को रख देते हैं तब उस वस्तु का प्रतिबिंब अवतल दर्पण पर कहाँ बनेगा, चलिए समझते हैं। यहाँ पर अगर वस्तु को रखते हैं तो इसका प्रतिबिंब कहाँ बनेगा अवतल दर्पण पर, तो इसको जानने के लिए इसे दो किरण गुजारनी पड़ेगी। पहली किरण मुख्य अक्ष के समांतर गुजार दीजिए क्योंकि इसको परावर्तित करना आसान होता है। मुख्य अक्ष के समांतर जाएगी और फोकस से हमेशा होकर गुजरेगी। तो देखिए मुख्य अक्ष के समांतर लेकर चले गए ये किरण और परावर्तित होगी तो किससे से होकर गुजरेगी, तो फोकस से होकर गुजरेगी इस तरह। ठीक है, थोड़ा और अच्छा से मैं गुजार देती हूँ। ठीक है, तो ये हो गई पहली किरण जो है ना परावर्तित होने के बाद फोकस से होकर गुजर गई। अब दूसरी किरण को ध्रुव पर लाइए, ये हो गई ध्रुव पर चली गई, ये लीजिए दूसरी किरण चली गई ध्रुव पर। ठीक है ना, जितने एंगल पर आई है इतने ही एंगल पर ये वापस लौट जाएगी, तो इतना ही एंगल पर आप लोग इसको लौटा दीजिए इस तरह। ठीक है, ये चली गई दूसरी किरण। ठीक है, पहली किरण मुख्य अक्ष के समांतर आई थी, फोकस से होकर गुजर गई। ये दूसरी किरण ध्रुव पर आई थी, जितना एंगल पर आई थी उतना ही एंगल पर वापस लौटेगी, क्योंकि परावर्तन का दूसरा नियम यही है कि आपतन कोण परावर्तन कोण के बराबर होता है। तो जितने कोण पर आई थी उतना ही कोण पर ये वापस लौट गई इधर। ठीक है ना, अब बताइए कहाँ पर किरणें मिल रही हैं, तो यहाँ पर किरणें मिल रही हैं। ठीक है, यानी कि यहाँ पर बन गया आपका प्रतिबिंब, दिखाई दे रहा है, यहाँ पर बन गया प्रतिबिंब। यानी कि पता क्या चल रहा है कि अगर हम लोग सी पर वक्रता केंद्र पर वस्तु को रखते हैं तो प्रतिबिंब भी, इमेज भी सी पर यानी कि वक्रता केंद्र पर ही बनेगा। और प्रतिबिंब की प्रकृति क्या होगी, तो प्रतिबिंब वास्तविक होगा क्योंकि वास्तव में किरणें मिली है, और उसके बाद से उल्टा बनेगा क्योंकि मुख्य अक्ष के ऊपर वस्तु को रखा गया है तो प्रतिबिंब किधर बना है, नीचे बना है। It means प्रतिबिंब क्या है, उल्टा बना है। और प्रतिबिंब का साइज देखिए वस्तु के साइज के बिल्कुल बराबर है। ठीक है ना, तो प्रतिबिंब की प्रकृति क्या हो गई, वास्तविक उल्टा तथा बिंब के बराबर। ठीक है, यानी कि बिंब वस्तु के बराबर यहाँ पर प्रतिबिंब बना है। ठीक, अब हम लोग समझते हैं कि सी तथा एफ के बीच यानी कि वक्रता केंद्र और फोकस के बीच यहाँ पर कहीं पर भी वस्तु को रखते हैं तो उसका प्रतिबिंब कहाँ बनेगा। तो फिर से मैं मिटाती हूँ, मान लेते हैं यहाँ पर रख देते हैं। ठीक है, ये हो गई वस्तु। अब इसका प्रतिबिंब कहाँ बनता है चलिए देखते हैं। पहली किरण को तो हम लोग मुख्य अक्ष के समांतर ही गुजार देंगे ताकि ये आसानी से परावर्तित हो जाए। तो मुख्य अक्ष के समांतर गई ये किरण, ये किरण गई मुख्य अक्ष के समांतर और परावर्तन के बाद फोकस से होकर गुजरेगी, गुजर गई। ठीक है, दूसरी किरण को ध्रुव से ही लेकर चलिए, ये चली गई ध्रुव से। ठीक है, हो गया ना, जितना एंगल पर ये आई है उतना ही एंगल पर ये वापस लौट जाएगी। तो इसको गुजार दीजिए। कहाँ पर मिल रही है, दोनों किरणें जो है ना परावर्तन के बाद यहाँ पर मिल रही है, यानी कि प्रतिबिंब जो है ना यहाँ पर बनेगा। ठीक है, आप लोग देख सकते हैं प्रतिबिंब बना है कहाँ पर, सी से परे यानी कि सी से पीछे। और प्रतिबिंब की प्रकृति कैसी है, तो वास्तविक है क्योंकि वास्तव में किरणें मिली है, और उल्टा है, वस्तु यहाँ पर रखा हुआ है मुख्य अक्ष के ऊपर और उल्टा प्रतिबिंब बना है मुख्य अक्ष के नीचे। तो प्रतिबिंब की प्रकृति वास्तविक, उल्टा तथा साइज, आकार बताइए वस्तु से बड़ा, यह है वस्तु यानी कि बिंब, और बिंब से बड़ा प्रतिबिंब बना है, आप लोग देख सकते हैं। ठीक है ना, तो यहाँ पर समझ में आ गया कि अगर सी तथा एफ के बीच वस्तु को रखते हैं तो उसका प्रतिबिंब कहाँ बनता है, सी से परे यानी कि सी से पीछे, और वास्तविक बनता है, उल्टा बनता है तथा बिंब से बड़ा बनता है। अब हम लोग समझते हैं कि अगर हम लोग एफ पर, ये फोकस पर ही वस्तु को रख दें, फोकस पर ही वस्तु को रख दे तो उसका प्रतिबिंब कहाँ बनेगा। तो फिर से ये किरण को मैं मिटाती हूँ और आगे मैं समझाती हूँ। फोकस पर ही वस्तु को रख देते हैं तो इसका प्रतिबिंब कहाँ बनेगा, ध्यान से समझिएगा। इसे दो किरण लेकर जाना है। पहली किरण तो मुख्य अक्ष के समांतर लेकर चली जाइए इस तरह, और उसके बाद से ये परावर्तन के बाद फोकस से होकर गुजर जाएगी, ठीक है, ये गुजर गई, एकदम सीधा गुजरना है, गुजर गई। दूसरी किरण को ध्रुव से ही लेकर जाइए, यहाँ पर जितना एंगल पर आई है उतना ही एंगल पर ये वापस लौट जाएगी, यानी कि यूं इस तरह से। थोड़ा टेढ़ा हो रहा है, इसको जरा मैं सीधा कर देती हूँ, ये गुजर गई, ठीक है। तो ये रही पहली किरण जो कि परावर्तन के बाद फोकस से होकर गुजरी थी, और ये हो गई दूसरी किरण जो ध्रुव पर आई थी, जितने एंगल पर उतना ही एंगल पर ये वापस लौट गई। आप लोग देख सकते हैं ये दोनों किरणें एक दूसरे के समानांतर है, यानी कि पैरेलल है, यानी कि ऐसा माना जाता है कि जो दोनों समानांतर किरणें हैं ये जाकर कहीं दूर मिल जाएंगी, यानी कि अनंत पर मिल जाएंगी, जिसका हम लोग अंदाजा नहीं लगा सकते हैं। तो इसी वजह से फोकस पर रखी वस्तु का प्रतिबिंब कहाँ बनता है, तो अनंत पर। देखिए लिख दी हूँ प्रतिबिंब की स्थिति अनंत पर। और प्रतिबिंब की प्रकृति कैसी होगी, ये किरणें जो अनंत पर मिलेंगी तो वो वास्तव में ही ना मिलेंगी, यानी कि वास्तविक प्रतिबिंब बनेगा, साथ साथ प्रतिबिंब उल्टा बनेगा और प्लस फोकस पर जितना बड़ा वस्तु रखा गया है ना उससे बड़ा बनेगा, ये याद रखिएगा। देखिए अब बिंब की स्थिति कहाँ है, पी तथा एफ के बीच, यानी कि ध्रुव तथा एफ के बीच कहीं पर भी रख दीजिए तो उसका प्रतिबिंब कहाँ बनेगा, समझते हैं। हम मान लेते हैं कि यहाँ पर वस्तु को रख दिए, ठीक है, ये बन गई वस्तु, ठीक है, और इसका प्रतिबिंब हम कहाँ बनेगा चलिए समझते हैं। पहली किरण तो मुख्य अक्ष के समांतर लेकर चली जाइए और ये टकराने के बाद फोकस से होकर गुजरेगी, ये गुजर गई, ठीक है, अच्छे से गुजार देते हैं जरा इसको, ये गुजर गई, ठीक है। दूसरी किरण को ध्रुव से ही होकर लेकर जा जाइए, ये जितना एंगल पर आई है उतना ही एंगल पर ये वापस लौट जाएगी, इस तरह करके, टन टन, ये चली गई, ठीक है। तो आप देख सकते हैं ये जो दोनों किरणें आपतित हुई हैं और इस दर्पण से परावर्तन के बाद ये जो परावर्तित हो चुकी हैं, ये दोनों किरणें क्या एक दूसरे से मिल रही हैं? आप देख सकते हैं ये दोनों किरणें एक दूसरे से दूर जाती हुई प्रतीत हो रही हैं, मतलब कि हम समझ सकते हैं कि ये दोनों किरणें आगे चलकर जिंदगी में कभी भी एक दूसरे से नहीं मिल पाएंगी। तो हम क्या करेंगे, इसको ज़बरदस्ती मिलाएंगे, इसको पीछे खींचेंगे, पीछे खींचिए और पीछे खींचकर मिलाइए, इस तरह करके पीछे खींचकर जब हम इसको मिलाएंगे ना तो ये मिलती हुई प्रतीत होंगी और तब प्रतिबिंब जो बनेगा वो रियल नहीं बनेगा, जबकि क्या बनेगा, वर्चुअल बनेगा। देखिए ये वास्तव में इस वस्तु से जो दो किरण हम लोग गुजारे थे ये परावर्तन के बाद वास्तव में एक दूसरे से दूर जा रही हैं, यानी कि एक दूसरे से कभी नहीं मिलेंगी, जिंदगी में कभी भी नहीं मिल सकती है, क्योंकि इन दोनों किरणों के बीच की दूरी बढ़ते जा रही है, एक दूसरे से दूर होते जा रही है। लेकिन अगर हम इसको जबरदस्ती पीछे खींचकर मिलाएं तो पीछे मिल जाएंगी ना, तो पीछे खींचकर अगर हम लोग मिलाते हैं तो ये इस बिंदु पर मिल रही है और यहीं पर बन जाएगा इस वस्तु का प्रतिबिंब। और आप देख सकते हैं यहाँ पर किरणें वास्तव में नहीं मिली है, मिलती हुई प्रतीत हो रही हैं। ये जो प्रतिबिंब बना है ये वास्तविक प्रतिबिंब नहीं है बल्कि आभासी प्रतिबिंब है, यानी कि वर्चुअल इमेज है। और आप देख सकते हैं वस्तु से बड़ा इमेज बना हुआ है। तो जब हम वस्तु को P तथा F के बीच में रखते हैं तो उसका प्रतिबिंब जो बनता है वो दर्पण के पीछे बनता है। देख सकते हैं ये अवतल दर्पण है और दर्पण के पीछे बना है इमेज, ठीक है। और इमेज यानी कि प्रतिबिंब की प्रकृति क्या है, तो प्रतिबिंब आभासी है, सीधा है तथा वस्तु से बड़ा है। बस बात खत्म, ठीक है ना। तो अब एक चीज और ध्यान दीजिए, यहाँ पर आप लोगों के एग्जाम में क्वेश्चन कहीं से भी पूछ सकता है, कहेगा कि बताइए सी तथा एफ के बीच वस्तु को अगर रखते हैं तो उसका प्रतिबिंब कहाँ बनेगा, या फिर क्वेश्चन इस तरह से भी पूछा जाता है कि किसी वस्तु का प्रतिबिंब अनंत पर बना है तो बताइए उस वस्तु की स्थिति क्या है, यानी कि उस बिंब को कहाँ पर, उस वस्तु को कहाँ पर रखा गया है। देख सकते हैं आप लोग। और यहीं पर स्टूडेंट हो जाते हैं कंफ्यूज, वो कैसे रखेंगे याद, इतना सारा स्थितियां हैं, छह स्थिति हैं, बिंब की स्थिति और प्लस प्रतिबिंब की स्थिति। स्टूडेंट कंफ्यूज होकर रह जाते हैं आखिर हम क्या करें। लेकिन अब आप लोगों को घबराने की जरूरत नहीं है, टेंशन में आने की जरूरत नहीं है, क्योंकि समझिए यहाँ पर मैं आप लोगों को समझा रही हूँ कैसे याद रखेंगे। यहाँ पर आप लोग डायग्राम पर समझने की कोशिश कीजिएगा, ठीक है। इसी वजह से मैं फिर से वापस मिटा दी हूँ और एकदम साफ सुथरा आप लोगों को बता रही हूँ। अनंत पर किसी वस्तु को रखते हैं तो उसका प्रतिबिंब कहाँ बनता है, फोकस पर बनता है। और अगर सी से परे यानी कि सी से पीछे कहीं पर भी वस्तु को रख दे तो उसका प्रतिबिंब कहाँ बनता है, सी तथा एफ के बीच में बनता है। और अगर हम लोग सी पर वस्तु को रखते हैं तो उसका प्रतिबिंब भी सी पर ही बनता है। और अगर हम लोग वस्तु को सी तथा एफ के बीच में रखते हैं तो उसका प्रतिबिंब जो है ना सी से परे बनता है। और अगर हम वस्तु को एफ पर रखते हैं तो उसका प्रतिबिंब अनंत पर बनता है। और अगर हम लोग अगर हम लोग वस्तु को एफ तथा पी के बीच में रखते हैं तो उसका प्रतिबिंब दर्पण के पीछे बनता है। ये ट्रिक आप लोगों को याद रखना है कि जैसे जैसे हम लोग वस्तु को नजदीक लाएंगे, जैसे जैसे हम लोग वस्तु के वस्तु को दर्पण के नजदीक लाएंगे वैसे वैसे प्रतिबिंब दूर भागता चला जाएगा। अगर अनंत पर रहेगा वस्तु तो बताइए प्रतिबिंब कहाँ बनेगा, फोकस पर बनेगा, ठीक है। और अगर वस्तु कहाँ पर है, सी से परे यानी कि सी से पीछे है तो प्रतिबिंब कहाँ बनेगा, सी तथा एफ के बीच। अगर वस्तु सी पर है तो प्रतिबिंब सी पर। अभी आप लोग जबानी याद कर लीजिए इसको। अगर वस्तु अनंत पर है तो उसका प्रतिबिंब फोकस पर, अगर वस्तु सी से परे यानी कि सी से पीछे है तो उसका प्रतिबिंब कहाँ बनेगा, सी तथा एफ के बीच, ठीक है। और अगर वस्तु सी पर है तो प्रतिबिंब भी सी पर, ठीक है। और फिर वस्तु को और नजदीक लाइए, सी तथा एफ के बीच अगर वस्तु को रखते हैं तो प्रतिबिंब सी से परे यानी कि सी से पीछे और दूर हटेगा। और अगर हम लोग और नजदीक लेकर चले जाते हैं वस्तु को एफ पर तो प्रतिबिंब कहाँ बनेगा, और दूर चला जाएगा यानी कि अनंत पर चला जाएगा। और अगर हम वस्तु को एफ तथा पी के बीच में रखते हैं तो प्रतिबिंब कहाँ बनेगा बताइए, दर्पण के पीछे, यानी कि वो आभासी प्रतिबिंब बनेगा। तो I hope आप लोगों को ये छह स्थितियां समझ में आ गई होंगी। बस यहाँ पर आप लोगों को अपना सेंस का यूज करना है याद रखने के लिए, बाकी इसमें कोई बड़ा मतलब झोल नहीं है, इसको याद रखना कोई टफ काम नहीं है, बहुत आसान काम है। ये चीज़ आप लोग को ध्यान में रखना है कि जैसे जैसे वस्तु दर्पण के नज़दीक आते जाएगी वैसे वैसे प्रतिबिंब दूर जाता जाएगा, ठीक है ना। उसके बाद से आप लोगों को ये सारी स्थितियां अपने आप ही याद हो जाएंगी। अब आगे बढ़ते हैं उत्तल दर्पण द्वारा प्रतिबिंब निर्माण। इसमें तो कोई मतलब आप यूँ कह सकते हैं कोई झंझट ही नहीं है, ये याद रखना बहुत ज़्यादा आसान है क्योंकि उत्तल दर्पण में दो ही चीज़ होगा, दो ही स्थितियाँ होंगी। ये हो गया उत्तल दर्पण ठीक है, ये हो गया इसका मुख्य अक्ष, ये हो गया ध्रुव, ये हो गया मान लीजिए फोकस, और ये हो गया मान लीजिए केंद्र, वक्रता केंद्र। तो यहाँ पर दो ही स्थिति बनेगी, या तो हम वस्तु को अनंत पर रखेंगे, नहीं तो पी के पीछे रखेंगे। उसके बाद से कोई दूसरा तो जगह ही नहीं है रखने का। यहाँ पर ढेर सारा जगह था, एक हम लोग अनंत पर रख रहे थे, एक यहाँ पर सी था तो सी से परे रख रहे थे, फिर सी तथा एफ के बीच में रख रहे थे, फिर एफ पर रख रहे थे, फिर फिर पी पी तथा एफ के बीच रख रहे थे। लेकिन यहाँ पर तो कोई बिंदु नहीं है, कोई जगह ही नहीं रखने का। दो ही कंडीशन है, एक या तो अनंत पर रखेंगे, नहीं तो पी तथा अनंत के बीच में रखेंगे, ठीक है ना। तो वही कीजिए। मान लीजिए अगर वस्तु अनंत पर रखा हुआ है तो उसका प्रतिबिंब उत्तल दर्पण पर कहाँ बनेगा? तो बस अनंत से दो किरण लाना है। अनंत से जब कोई किरणें आती है तो मुख्य अक्ष के समांतर होकर आती हैं, तो मुख्य अक्ष के समांतर ला दीजिए, ये हो गई दोनों किरणें, ठीक है ना। और परावर्तन के बाद ये क्या होंगी, परावर्तन के बाद ये वापस लौटेंगी, लेकिन वापस लौटेंगी तो ऐसा लगेगा कि वो फोकस से होकर आ रही हैं। देखिए इस तरह ऐसा लगेगा कि ये फोकस पर, फोकस से होते हुए आ रही हैं। ये मुख्य अक्ष के समांतर थी, यहाँ पर ये आपतित हुई और परावर्तन के बाद इस तरह लौटती है कि ऐसा लगता है कि ये फोकस से ही आ रही है। उसी तरह मुख्य अक्ष के समांतर ये भी किरण गई है, ये भी वापस ऐसे लौटेगी जैसे कि लगेगा कि ये फोकस से होकर ही आ रही है। यानी कि ये दोनों किरणें जो है ना वास्तव में परावर्तन के बाद एक दूसरे से दूर जा रही हैं, ये तो जिंदगी में कभी नहीं मिलेंगी, लेकिन हम लोग इसे ज़बरदस्ती पीछे लाकर मिला रहे हैं। यानी कि यहाँ पर ये बिंदु मिल रही है तो यहाँ पर तो इमेज बन जाएगा। अनंत पर रखी वस्तु का इमेज कहाँ बन रहा है, तो उत्तल दर्पण में फोकस पर बन रहा है। और वस्तु की प्रकृति क्या है, तो ये एक आभासी प्रतिबिंब, वस्तु की मैं बोल रही हूँ, प्रतिबिंब की प्रकृति क्या है, ये प्रतिबिंब क्या रियल है, क्या ये एक वास्तविक प्रतिबिंब है? तो नहीं, यहाँ पर वास्तव में किरणें तो एक दूसरे से दूर जा रही है, वास्तव में तो नहीं मिल रही है, हम लोग मिला रहे हैं जबरदस्ती, यानी कि ये जो प्रतिबिंब बना है ये आभासी प्रतिबिंब है, यानी कि वर्चुअल इमेज है, ठीक है ना। और उसके बाद से सीधा प्रतिबिंब बना है। देखिए पहली किरण जो थी वो टकराने के बाद ऊपर ही है, यानी कि ऊपर वाली किरण ऊपर ही है और नीचे वाली जो दूसरी किरण है वो नीचे ही है, यानी कि प्रतिबिंब जो बनेगा वो सीधा बनेगा। और आप देख सकते हैं जो अनंत पर रखी हुई वस्तु थी उसका प्रतिबिंब यहाँ पर एकदम बिंदु आकार, एकदम छोटा सा बना है, यानी कि प्रतिबिंब का साइज जो आकार होगा वो एकदम अत्यंत सूक्ष्म, यानी कि बहुत ही छोटा होगा, ठीक है ना। समझ में आ गया। अब हम लोग ये जो स्थिति है दूसरी स्थिति अनंत तथा पी के बीच, यानी कि अनंत तथा ये पी यानी कि ध्रुव के बीच इधर कहीं पर भी अगर वस्तु को रख देते हैं तो उसका प्रतिबिंब कहाँ बनेगा, इसको समझ लेते हैं। तो मान लीजिए हम लोग वस्तु को यहाँ पर रख देते हैं, ठीक है, ये हो गया वस्तु, ठीक है। हमें दो किरण लेकर जाना पड़ेगा। पहली किरण जो है ना मुख्य अक्ष के समांतर लेकर चले जाइए, ये हो गई मुख्य अक्ष के समांतर पहली किरण, और ये टकराने के बाद ऐसे वापस लौटेगी जैसे कि वो फोकस से होकर आती हुई प्रतीत हो। देखिए ये है फोकस, ऐसा लगेगा कि वो फोकस से होते हुए ही आ रही है। ये किरण गई, यहाँ पर टकराई और ऐसे लौटी जैसे लगेगा क्या कि वो फोकस से होते हुए ही आ रही है। तो पहली किरण का परावर्तन हो गया। दूसरे किरण को ऐसे लेकर जाइए जैसे कि लगे कि वो वक्रता केंद्र पर आ रही है, इस तरह से कि लगे कि वक्रता केंद्र सी है ना, इसी पर आ रही है, उस तरह लेकर जाना है। इस तरह लेकर गए, ऐसा लग रहा है ना कि ये सी पर आ रही है इस तरह, ठीक है। तो ये पहली किरण हम लोग कहाँ ले, कहाँ पर लेकर आए, सी पर। तो आप लोग जानते हैं अगर वक्रता केंद्र से किरणें आती है तो वो उसी दिशा में वापस लौट जाती है। तो ये किरण आई तो जरूर है सी को टारगेट करते हुए, लेकिन इस दर्पण से, इस उत्तल दर्पण से परावर्तन के बाद ये वापस उसी दिशा में लौट जाएगी। यानी कि इस तरह आई है सी को टारगेट करते हुए, और आप लोगों को पता है कि कोई भी किरण अगर सी पर आती है तो उस दर्पण से परावर्तन के बाद वो वापस उसी दिशा में लौट जाती है। तो ये लौट गई वापस उसी दिशा में। अब आप लोगों को क्या करना है, आप लोगों को देखना है कि ये दोनों किरण एक दूसरे से क्या मिल रही है। तो आप लोग देख सकते हैं ये दोनों किरण एक दूसरे से दूर जा रही हैं, यानी कि ये ज़िंदगी में कभी नहीं मिल पाएंगी। लेकिन हम, हम लोग क्या करेंगे, इसको पीछे खींचकर मिलाएंगे। पीछे खींचिए, कहाँ पर मिलती हुई प्रतीत हो रही है, इसको जब हम लोग पीछे खींचकर देखेंगे तो यहाँ पर मिलती हुई प्रतीत हो रही है, यानी कि यहाँ पर बन गया क्या, इस वस्तु का इमेज यानी कि प्रतिबिंब। क्या ये किरण वास्तव में मिली है? जी नहीं, ये दोनों किरण वास्तव में तो एक दूसरे से दूर जा रही है, लेकिन हम लोग इसे पीछे खींचकर जबरदस्ती मिला रहे हैं, यानी कि यहाँ पर जो प्रतिबिंब बना है ये वास्तविक नहीं है बल्कि आभासी प्रतिबिंब है। और देखिए वस्तु जो है इतना बड़ा है और इसका जो प्रतिबिंब बना है इतना छोटा बना है, यानी कि प्रतिबिंब वस्तु, प्रतिबिंब का आकार जो है ना वो वस्तु के आकार से छोटा है और प्लस सीधा प्रतिबिंब बना है। मुख्य अक्ष के ऊपर वस्तु रखा गया है, मुख्य अक्ष के ऊपर ही प्रतिबिंब भी बना है, यानी कि प्रतिबिंब की जो प्रकृति है वो आभासी है, सीधा है तथा वस्तु से छोटा है। और प्लस ये भी चीज़ पता चल गया कि अगर हम लोग वस्तु को अनंत तथा P यानी कि ध्रुव के बीच कहीं पर भी रखते हैं तो उसका प्रतिबिंब कहाँ बनेगा, हमेशा P तथा F के बीच बनेगा। तो वही यहाँ पर लिख दिया गया है, अनंत तथा P के बीच वस्तु को रखने पर प्रतिबिंब की जो स्थिति होती है वो P तथा F के बीच होती है। अब आइए हम लोग अगले टॉपिक को समझते हैं। अगला टॉपिक है दर्पण सूत्र। दर्पण सूत्र जो कि मस्ट इंपॉर्टेंट है, क्या है, one by V plus one by U is equal to one by F. इसी को क्या कहते हैं हम लोग, दर्पण सूत्र कहते हैं। ये एक फॉर्मूला है जिससे न्यूमेरिकल आप लोगों के एग्जाम में पूछा जाता है, तो ये फॉर्मूला याद रखिएगा, one by V plus one by U is equal to one by F. ये जो वी है ना यहाँ पर, ये प्रतिबिंब की दूरी है, यू जो है ये वस्तु यानी कि बिंब की दूरी है, और एफ जो है ना ये फोकस दूरी है। जैसा कि मैं आप लोगों को बताई थी कार्तीय चिन्ह परिपाटी का नियम कि कोई भी दूरी हम लोग पी से नापते हैं यानी कि ध्रुव से नापते हैं। मान लीजिए यहाँ पर वस्तु रखी हुई है तो वस्तु की दूरी हम लोग पी से नाप मापेंगे, वस्तु कितना दूर है इसको मापने के लिए हम वस्तु से पी की तरफ नहीं जाएंगे बल्कि पी से कहाँ आएंगे, वस्तु की तरफ आएंगे। तो पी से होते हुए जब हम लोग वस्तु की तरफ आएंगे तो हमें वस्तु की दूरी मिलेगी, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, यू कहते हैं। वस्तु की दूरी को यू से सूचित किया जाता है और वी प्रतिबिंब की दूरी, ठीक है। मान लीजिए प्रतिबिंब यहाँ पर बन गया, ठीक है ना, तो ये प्रतिबिंब ध्रुव से मापेंगे कि प्रतिबिंब की दूरी कितनी है, तो प्रतिबिंब की दूरी को हम लोग क्या कहते हैं, वी कहते हैं। और एफ, ये स्मॉल एफ है, यहाँ पर कैपिटल एफ है, ये कैपिटल एफ फोकस हो गया और ये स्मॉल एफ जो है ना ये फोकस दूरी है, यानी कि फोकस की दूरी कितनी है। ये अगर हम लोग ध्रुव से मापते हैं, ध्रुव से इस तरह होते हुए जाते हैं और फोकस की दूरी मापते हैं कि कितनी दूरी है, तो उसी दूरी को क्या कहते हैं, फोकस दूरी, जिसको स्मॉल एफ से सूचित किया जाता है। बल्कि ये जो कैपिटल एफ है ये फोकस बिंदु है और स्मॉल एफ ये फोकस दूरी है, ये याद रखिएगा। तो एक और पॉइंट है जो कि आप लोग को याद रखना है कि अवतल दर्पण में या फिर उत्तल दर्पण में, दोनों दर्पण में यू जो होगा ना वो माइनस में होगा, क्योंकि कार्तीय चिन्ह परिपाटी का नियम आप लोग पढ़े हैं कि अगर ध्रुव से हम लोग बाईं तरफ जाकर दूरी को मापते हैं तो वो दूरी ऋणात्मक होता है, यानी कि निगेटिव होता है। तो देखिए वस्तु की दूरी मापने के लिए हमेशा हम लोग P से यानी कि ध्रुव से बाईं तरफ जाएंगे, तो कोई भी दूरी अगर हम लोग बाईं तरफ जाकर मापते हैं तो वो माइनस में होता है। तो चाहे हम यहाँ पर अवतल दर्पण लिए हो या फिर उत्तल दर्पण लिए हो, ठीक है, अगर हम उसको वस्तु की दूरी मापेंगे ना तो P से बाईं तरफ ही जाएंगे, यानी कि अवतल दर्पण और उत्तल दर्पण दोनों के लिए जो U होगा यानी कि वस्तु की दूरी वो हमेशा माइनस में होगा। मान लीजिए यहाँ पर वस्तु रखा हुआ है, हम P से चले आए मापने के लिए कि वस्तु की दूरी कितनी है, P से जब मापे तो हमको पता चला कि वस्तु की दूरी 15 सेंटीमीटर है, तो क्या हम u is equal to पंद्रह सेंटीमीटर लिख देंगे? हम लिख देंगे कि u is equal to क्या है 15 सेंटीमीटर, जी नहीं, माइनस लगा देंगे। माइनस इसलिए लगेगा क्योंकि हम लोग P से बाईं तरफ आए हैं मापने के लिए, ठीक है ना। तो P से अगर हम लोग बाईं तरफ आते हैं तो वो निगेटिव यानी कि ऋणात्मक माना जाता है। तो चाहे अवतल दर्पण हो या उत्तल दर्पण हो, उसमें u जो होता है वस्तु की दूरी वो हमेशा निगेटिव होता है यानी कि ऋणात्मक होता है, ये याद रखिएगा। उसके बाद से फोकस की बात करें तो अवतल दर्पण का जो फोकस दूरी होता है ना, ध्यान से सुनिए, अवतल दर्पण ये है, अवतल दर्पण की जो फोकस दूरी वो हमेशा निगेटिव होती है। क्यों? देखिए यहाँ पर फोकस है, इसकी दूरी मापने के लिए हम लोग ध्रुव से आएंगे बाएं तरफ, बाएं तरफ आ रहे हैं ना, यानी कि निगेटिव होगा, यानी कि अवतल दर्पण की जो फोकस दूरी होगी ना वो हमेशा निगेटिव होगी। लेकिन उत्तल दर्पण की फोकस दूरी आप लोग जानते हैं, उत्तल दर्पण का फोकस जो है ना दाईं तरफ होता है और वक्रता केंद्र भी दाएं तरफ, ठीक है ना। यानी कि आप यूं कह सकते हैं कि जो उत्तल दर्पण की फोकस दूरी होती है वो पॉजिटिव होती है, क्योंकि ये है फोकस, और फोकस की दूरी मापने के लिए हम लोग ध्रुव से दाईं तरफ जाएंगे, तो दाईं तरफ जब किसी भी दूरी को मापा जाता है तो वो पॉजिटिव होता है। तो उत्तल दर्पण की जो फोकस दूरी होती है ना वो पॉजिटिव होती है, यानी कि धनात्मक होती है, ये भी याद रखिएगा। अच्छा एक और चीज, वक्रता केंद्र तथा ध्रुव के बीच की दूरी को वक्रता त्रिज्या कहा जाता है। वक्रता केंद्र तथा ध्रुव के बीच की दूरी को क्या कहते हैं? वक्रता त्रिज्या, ठीक है ना। उसी तरह वक्रता केंद्र यहाँ पर है और यहाँ पर ये ध्रुव है पी, इसके बीच की दूरी को क्या कहा जाएगा? वक्रता त्रिज्या। और वक्रता त्रिज्या जो होता है ना, वक्रता त्रिज्या उसका आधा होता है फोकस। देखिए ये पूरा वक्रता त्रिज्या है, ये पूरा, और इसका आधा है फोकस। एफ बराबर होता है आर बाई टू, ये भी याद रखिएगा, एफ बराबर आर बाई टू, यानी कि ये जो फोकस है इस वक्रता त्रिज्या के, वक्रता केंद्र तथा ध्रुव के बीच की दूरी को क्या कहते हैं? वक्रता त्रिज्या, यानी कि यहाँ से लेकर यहाँ तक वक्रता त्रिज्या है और इसका आधा क्या है? फोकस है, ठीक है ना। तो एफ बराबर आर बाई टू, ये भी इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है जिसे न्यूमेरिकल पूछा जाता है, इसको भी याद रखिएगा। उसी तरह यहाँ पर है पी है तथा सी है, यानी कि वक्रता केंद्र तथा ध्रुव के बीच की दूरी वक्रता त्रिज्या कहलाएगी और इसी का आधा होता है क्या? फोकस। तो एफ बराबर आर बाई टू, ये भी इंपॉर्टेंट है। अब अगला जो टॉपिक है वो है आवर्धन यानी कि मैग्निफिकेशन। आखिर आवर्धन किसे कहते हैं? देखिए आवर्धन जो होता है ना वो प्रतिबिंब की दूरी और वस्तु की दूरी का अनुपात होता है, या फिर आप यूं कह सकते हैं कि प्रतिबिंब की दूरी तथा वस्तु की दूरी के अनुपात को कहा जाता है आवर्धन, या फिर आप यूं भी इस तरह से भी कह सकते हैं कि प्रतिबिंब की ऊंचाई और वस्तु की ऊंचाई के अनुपात को, यानी कि अनुपात का मतलब क्या है, ये बट्टा, ठीक है, प्रतिबिंब की ऊंचाई और वस्तु की ऊंचाई के अनुपात को हम क्या कहते हैं, आवर्धन कहते हैं। ये तो डिफिनेशन के हिसाब से हो गया, यहाँ पर हमारे भाषा में, हमारे स्टाइल में समझिए कि आवर्धन किसे कहते हैं। देखिए आवर्धन हमें ये बताता है कि जो प्रतिबिंब बना है ना, वो वस्तु की दूरी से कितना गुना दूरी पर बना है, ठीक है। आवर्धन हमें ये बताता है कि जो प्रतिबिंब बना है, यानी कि इमेज जो बना है, वो प्रतिबिंब की दूरी से कितना गुने, कितना गुना दूरी पर बना है, या फिर प्रतिबिंब की जितनी ऊंचाई है वो वस्तु की ऊंचाई से कितना गुना है। एक बार फिर से सुनिए, आवर्धन जो है मैग्निफिकेशन, वो हमें बताता है कि प्रतिबिंब जो बना है वो वस्तु से कितना गुना दूर बना है, या फिर जो प्रतिबिंब बना है उसकी ऊंचाई जो है वो वस्तु की ऊंचाई से कितना गुना है, कितना गुना ज्यादा है या फिर कितना गुना कम है, कितना दूर, कितना गुना दूर बना है या फिर कितना गुना नजदीक बना है, ये हमें आवर्धन बताता है, ठीक है। और इसी वजह से आवर्धन मैग्निफिकेशन, जिसको एम से सूचित किया जाता है, इसका फॉर्मूला क्या है, m is equal to minus का वी बटा यू, ठीक है ना। क्या होता है, माइनस का वी बटा यू, जहां पर वी क्या है प्रतिबिंब की दूरी और यू क्या है बिंब की दूरी, यानी कि वस्तु की दूरी, ठीक है। तो m बराबर माइनस का v बटा यू, या फिर आप यूं कह सकते हैं कि m बराबर h डैश बटा h, यानी कि h डैश क्या है प्रतिबिंब की ऊंचाई और h है बिंब की ऊंचाई, ठीक है ना। तो आवर्धन हमें क्या बताता है, हमें ये बताता है आवर्धन कि प्रतिबिंब वस्तु से कितना गुना बड़ा या फिर कितना गुना छोटा या फिर कितना गुना दूर या फिर कितना गुना नजदीक बना है। आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा। और ये आवर्धन का फॉर्मूला दोनों याद रखिएगा, इससे न्यूमेरिकल बड़ा ही जबरदस्त अंदाज में पूछा जाता है, आप लोग आसानी से बना सकते हैं। तो चलिए यहाँ पर प्रकाश का परावर्तन का सारा टॉपिक कंप्लीट। अब हम लोग समझते हैं कि प्रकाश का अपवर्तन यानी कि रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट किसे कहते हैं। अब आइए हम लोग समझते हैं प्रकाश का अपवर्तन क्या है, यानी कि refraction of light, not reflection. Reflection का मतलब हो गया परावर्तन, यहाँ पर रिफ्रैक्शन है, रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट यानी कि प्रकाश का अपवर्तन। देखिए प्रकाश के अपवर्तन का मतलब होता है प्रकाश का किसी एक माध्यम से दूसरे माध्यम में एंटर कर जाना, प्रवेश कर जाना ही क्या कहलाता है, प्रकाश का अपवर्तन, ठीक है। मतलब आर पार हो जाना, जैसे कि एक कांच है, दर्पण नहीं कांच, जिससे प्रकाश आर पार कर जाता है, आर पार चला जाता है, तो उसी को क्या कहते हैं, प्रकाश का अपवर्तन। यानी कि बाहर वायु था, हवा था, और हवा से प्रकाश जो है ना कांच में एंटर कर गया, कांच में प्रवेश कर गया, तो उसी घटना को क्या कहेंगे, प्रकाश का अपवर्तन। अब प्रकाश जब एक माध्यम से दूसरे माध्यम में एंटर करता है, प्रवेश करता है, तो वो अपने रास्ते से हट जाता है, यानी कि अपने पथ से विचलित हो जाता है। अब किस तरह से विचलित होता है मैं आप लोगों को समझाती हूँ। देखिए मान लीजिए यहाँ पर एक मीडियम है वायु, हवा, और दूसरा माध्यम है जल, क्योंकि जल में भी तो प्रकाश एंटर कर जाता है ना, प्रवेश कर जाता है। तो पहला माध्यम है वायु और दूसरा माध्यम है जल, ठीक है। और प्रकाश मान लीजिए वायु से होते हुए इस तरह आया, ठीक है। आप लोग जानते हैं जब प्रकाश की किरण जो है ना जिस बिंदु पर आती है उस बिंदु को क्या कहते हैं, आपतन बिंदु, ठीक है ना। और आने वाली किरण को आपतित किरण, तो ये आपतित किरण हो गई, जिस बिंदु पर आई हम लोग उसको आपतन बिंदु कह दिए, ठीक है। और इस बिंदु पर 90 डिग्री का एक लाइन खींचा जाता है ना, तो ये 90 डिग्री का मैं लाइन खींच दी, जिसको क्या कहा जाएगा, अभिलंब कहा जाएगा, ठीक है ना। तो ये हो गया आपतन बिंदु पर अभिलंब, ठीक है। अब प्रकाश देखिए जब एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाता है ना, तो वो अपने रास्ते से विचलित हो जाता है, यानी कि हट जाता है। यानी कि प्रकाश इस तरह आ रहा है हवा से होते हुए, और ये है दूसरा माध्यम यानी कि जल, यानी कि पानी वाला माध्यम है। तो जब ये जल में एंटर करेगा ना, तो ये इसका रास्ता था, ठीक है ना, मतलब जाना चाहिए था इधर, लेकिन ये जो प्रकाश है ये अपने इसी रास्ते से जाने के बजाय अपने इस रास्ते से, अपने इस पथ से विचलित होकर इस तरह चला जाता है, यानी कि अभिलंब की ओर मुड़ जाता है। वास्तव में ये जो किरण है, इस किरण को अपने रास्ते से होकर जाना चाहिए। अगर ये जल वाला माध्यम नहीं रहता तो एकदम सीधा ये किरण जाता, सीधा किरण चली जाती, लेकिन यहाँ पर जल वाला माध्यम है, ठीक है ना, तो यहाँ पर क्या हो गया, प्रकाश एक माध्यम से दूसरे माध्यम में, यानी कि वायु से जब जल में आया तो क्या हुआ, प्रकाश अपने रास्ते से विचलित हो गया, यानी कि अभिलंब की ओर मुड़ गया। एक और एग्जाम्पल लेते हैं। अब अगर हम लोग ऊपर जल को रख देते हैं और नीचे वायु को रख देते हैं, यानी कि माध्यम बदल देते हैं, अपोजिट कर देते हैं। अब प्रकाश मान लीजिए जल से होकर आता है, जल से होते हुए इस तरह आता है, ठीक है, तो ये प्रकाश की किरण है जिसको कहेंगे आपतित किरण, और उसके बाद से जिस बिंदु पर आती है उसको कहते हैं आपतन बिंदु। ये 90 डिग्री का लाइन हम लोग खींच दिए, इसको क्या कहेंगे, इसको कहेंगे अभिलंब, यानी कि आपतन बिंदु पर अभिलंब। ये 90 डिग्री का लाइन हो गया, ठीक है। प्रकाश एक माध्यम से दूसरे माध्यम में गया तो इसका ये रास्ता ये है, मतलब सिंपली इसको अपने रास्ते से इस तरह होकर जाना चाहिए था, इस तरह, लेकिन ये अपने रास्ते से इस तरह होकर नहीं जाता है, ये अपने पथ से विचलित होकर अभिलंब से दूर मुड़ जाता है, यानी कि इस तरह चला जाता है, ठीक है ना। तो याद रखिएगा, यहाँ पर एक चीज याद रखना है कि जब यहाँ पर आप देख सकते हैं वायु है और जल है, और यहाँ पर जल है और यहाँ पर वायु है, यानी कि जब प्रकाश विरल माध्यम और सघन माध्यम, माध्यम समझिए, माध्यम दो प्रकार का होता है, एक विरल माध्यम और एक सघन माध्यम। विरल कहते हैं जिसकी डेंसिटी कम हो, घनत्व कम हो, और सघन माध्यम उसको कहते हैं जिसका डेंसिटी बहुत ज्यादा हो। अगर वायु की बात की जाए तो वायु की डेंसिटी जल के यानी कि पानी की अपेक्षा में कम होता है, वायु के कण थोड़ा थोड़ा दूर दूर होते हैं, ठीक है ना, यानी कि ये वायु जो है ना एक विरल माध्यम है। लेकिन अगर वायु की अपेक्षा बात की जाए जल की, तो जल के जो कण होते हैं ना वो एक दूसरे के नजदीक होते हैं, यानी कि इसकी डेंसिटी, घनत्व, घनापन ज्यादा है हवा की अपेक्षा, यानी कि वायु की अपेक्षा जल का घनापन ज्यादा है, घनत्व ज्यादा है, तो जल को क्या कहेंगे, सघन माध्यम कहेंगे। सघन का मतलब घन से याद रखिएगा घनापन, यानी कि जिसका डेंसिटी ज्यादा हो, घनत्व ज्यादा हो, जो घनापन जिससे समझ में आए उसको कहेंगे सघन, ठीक है ना। तो वायु की अपेक्षा जल जो है ना इसकी डेंसिटी यानी कि घनापन ज्यादा होता है, इसको कहेंगे क्या, सघन, सघन माध्यम। तो जब प्रकाश, जब प्रकाश की किरण विरल माध्यम से होते हुए सघन माध्यम में प्रवेश करती है तो अपने रास्ते से विचलित होकर यानी कि अपने पथ से भटक कर अभिलंब की ओर मुड़ जाती है। देखिए ये अभिलंब था ना, ये अभिलंब है और अभिलंब की ओर मुड़ गई है। और अगर प्रकाश की किरण किसी सघन माध्यम से आती है और विरल माध्यम में प्रवेश करती है तो वो अभिलंब से दूर मुड़ती है। आप लोग के घर में खिड़की लगा होगा, कांच का वो होगा, तो होता ही है ना, आप लोग खुद ये महसूस किए होंगे, बाहर से जो प्रकाश की किरणें आती है वो अगर खिड़की खुला है तो कोई दिक्कत नहीं है, प्रकाश की किरणें एकदम सीधे आती है, घर में एंटर करती है खिड़की से होते हुए। लेकिन अगर हम खिड़की को बंद कर दें, ठीक है, तो जो बाहर से प्रकाश की किरणें आ रही थी अब वो कांच से होकर आती है, यानी कि हवा से वो कांच में एंटर करती हैं, जिसकी वजह से वो अपने रास्ते से थोड़ा सा भटक जाती है, यानी कि थोड़ा सा मुड़ जाती है, ठीक है, यानी कि थोड़ा सा तिरछा जो है ना लाइट आता है। आप लोग ये खुद महसूस किए होंगे, just because of refraction of light, यानी कि सिर्फ और सिर्फ प्रकाश के अपवर्तन के कारण ऐसा होता है। तो ये चीज़ याद रखिएगा।
कि जब प्रकाश की किरणें विरल से सघन में आती हैं तो अभिलंब की ओर मुड़ जाती हैं, और जब प्रकाश की किरण सघन से विरल में जाती है तो अभिलंब जो है ना इससे दूर मुड़ जाती है। तो यहाँ पर I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। जिस तरह प्रकाश के परावर्तन के दो नियम थे, उसी तरह प्रकाश के अपवर्तन के भी दो नियम हैं। यानी कि जब प्रकाश की किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रवेश करती है तो वो दो नियम को फॉलो करती है। पहला नियम कौन सा है? वही नियम है जो प्रकाश के परावर्तन का नियम था, यानी कि आपतित किरण, अपवर्तित किरण तथा अभिलंब तीनों एक ही तल में होते हैं। अब यहाँ पर समझ लीजिए अपवर्तित किरण किसे कहते हैं। ये तो आपतित किरण थी, ये आपतन बिंदु था और आपतन बिंदु पर ये अभिलंब था। तो आपतित किरण जो आ रही थी जिस बिंदु पर, और उसके बाद से जब वो दूसरे माध्यम में एंटर कर गई वो किरण, इस बिंदु, ये जो है मान लीजिए ये पृष्ठ है, मतलब ये सतह है, आप यूं कह सकते हैं, ये माध्यम वन है और ये माध्यम टू है, ये दोनों को अलग करने वाला सतह है। तो प्रकाश की किरण जो आपतित हुई थी ये आपतित किरण हो गई, और जब ये दूसरे माध्यम में एंटर कर गई इस तरह, तो ये जाने वाली किरण को क्या कहते हैं हम लोग? अपवर्तित किरण, यानी कि ये अपवर्तित हो गई, यानी कि दूसरे माध्यम में चली गई। उसी तरह यहाँ पर किरण आई है, आपतित किरण कहेंगे, ये आपतन बिंदु है, ये आपतन बिंदु पर अभिलंब है, और उसके बाद से ये जो आपतित किरण आपतित हुई है ये दूसरे माध्यम में एंटर कर गई है, यानी कि प्रवेश कर गई है। तो इसी किरण को क्या कहेंगे? अपवर्तित किरण, यानी कि ये अपवर्तित हो गई है, प्रवेश कर गई है, ठीक है ना। तो I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि आपतित किरण क्या है, अपवर्तित किरण क्या है, आपतन बिंदु क्या है और आपतन बिंदु पर अभिलंब क्या है। अब देखिए ये जो अभिलंब है ना, अभिलंब और आपतित किरण के बीच के कोण को क्या कहते हैं हम लोग? आपतन कोण। आप लोग को पता होगा एंगल आई कहते हैं, एंगल ऑफ इंसिडेंस, यानी कि आपतित किरण और अभिलंब के बीच के कोण को क्या कहते हैं? आपतन कोण, ठीक है। उसी तरह ये अपवर्तित किरण है और अपवर्तित किरण और अभिलंब, ये जो है अभिलंब और ये अपवर्तित किरण, तो अपवर्तित किरण और अभिलंब के बीच के कोण को क्या कहते हैं? एंगल are, यानी कि अपवर्तन कोण। क्या कहते हैं? अपवर्तन कोण, यानी कि एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन, ठीक है ना। उसी तरह यहाँ पर ये किरण आई है, आपतित हुई है, ये अभिलंब है, तो अभिलंब और आपतित किरण के बीच के कोण को क्या कहेंगे? आपतन कोण, यानी कि एंगल ऑफ इंसिडेंस। और ये किरण अपवर्तित हो गई है और ये है अभिलंब, तो अभिलंब और ये अपवर्तित किरण, इन दोनों के बीच के कोण को क्या कहेंगे? अपवर्तन कोण, यानी कि एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन, ठीक है ना। अब यहाँ पर समझिए पहला नियम, जो पहला नियम प्रकाश के परावर्तन का था वही नियम प्रकाश के अपवर्तन का है, यानी कि आपतित किरण, अपवर्तित किरण, आपतित किरण, अपवर्तित किरण तथा अभिलंब, यानी कि ये आपतन बिंदु पर जो अभिलंब है ये अभिलंब, तीनों एक ही तल में होते हैं, यानी कि प्रकाश इधर से एंटर की है तो इसी तल में ये दूसरे माध्यम में भी प्रवेश करेगी, यानी कि तल एक ही रहेगा। जो प्रकाश के परावर्तन का पहला नियम था वही प्रकाश के अपवर्तन का भी पहला नियम है। आपतित किरण, अपवर्तित किरण तथा आपतन बिंदु पर अभिलंब तीनों एक ही तल में होते हैं। अब प्रकाश के अपवर्तन का जो दूसरा नियम है वो ये है कि अगर आप एक प्रकाश के रंग को सेलेक्ट कर लेते हैं, ध्यान से सुनिएगा, प्रकाश के अपवर्तन का दूसरा नियम जो है ना लगभग स्टूडेंट को समझ में नहीं आता है, तो यहाँ पर ध्यान से समझिए। प्रकाश के अपवर्तन का दूसरा नियम यह है कि अगर हम किसी एक प्रकाश के रंग को सेलेक्ट कर लेते हैं, प्रकाश के कलर को सेलेक्ट कर लेते हैं और उसके बाद से माध्यम भी सेलेक्ट कर लेते हैं, जैसे कि माध्यम वन सेलेक्ट कर लिए वायु रहेगा और माध्यम टू सेलेक्ट कर लिए जल रहेगा, ठीक है, यानी कि पानी। तो जब प्रकाश का रंग तथा माध्यम निश्चित हो जाए तो जो आपतन कोण की जया होती है ना, यानी कि जया का मतलब होता है साइन, मैथ में आप लोग साइन पढ़े होंगे ना, sine theta, cos theta, tan theta, उसी तरह है। जया का मतलब क्या होता है? साइन।
तो अगर आप रंग को सेलेक्ट कर लिए हैं, रंग तथा माध्यम निश्चित कर लिए हैं, सेलेक्ट कर लिए हैं, तो आपतन कोण की जया यानी कि साइन आई और अपवर्तन कोण की जया यानी कि साइन are, यह है आपतन कोण एंगल आई और यह है अपवर्तन कोण एंगल आर, ये भी एंगल आर कहलाएगा यहाँ पर, ठीक है ना। तो आपतन कोण की जया तथा अपवर्तन कोण की जया यानी कि साइन आई तथा साइन आर दोनों का अनुपात करने पर हमेशा हमें एक नियतांक मिलता है। नियतांक का मतलब होता है हमेशा एक नियत अंक मिलता है, यानी कि साइन आई बटा साइन आर करेंगे ना तो हर बार आप लोगों को एक नियत अंक मिलेगा, एक समान अंक मिलेगा। उसी को, इसी नियतांक को क्या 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 कहा जाता है, तो अपवर्तनांक कहा जाता है, याद रखिएगा। और इस नियम को, प्रकाश के अपवर्तन के दूसरे नियम को हम लोग स्नेल का भी नियम कहते हैं, क्योंकि इस नियम को स्नेल नामक वैज्ञानिक ने दिया था, ठीक है ना। तो I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। एक बार फिर से समझा देना चाहती हूँ कि अगर आप प्रकाश के रंग तथा माध्यम को सेलेक्ट कर लेते हैं, निश्चित कर लेते हैं कि हमेशा इसी माध्यम और इसी रंग से हम अपवर्तन कराएंगे, तो आपतन कोण की जया यानी कि साइन आई और अपवर्तन कोण की जया यानी कि साइन are का अनुपात हमेशा एक नियतांक मिलता है, यानी कि नियत अंक मिलता है, और उसी नियतांक को कहा जाता है अपवर्तनांक, ठीक है ना। अब यहाँ पर अपवर्तनांक से ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन पूछ देता है कि बताइए जल का अपवर्तनांक क्या है, तो याद रखिएगा 1.33। उसी तरह किरोसिन का अपवर्तनांक क्या है 1.44, और हीरा का अपवर्तनांक क्या है 2.42। हीरा का, जल का और किरोसिन का ये ज़्यादा फेमस है क्योंकि बहुत बार ये तीनों का पूछा गया है रिपीट कर करके, ठीक है। अब हम लोग समझते हैं कांच के आयताकार स्लैब से अपवर्तन, यानी कि मान लीजिए ये कांच का सिल्ली है, स्लैब है, और इससे अपवर्तन कराना है तो किस तरह से अपवर्तन होता है, ये आप लोगों के एग्जाम में क्वेश्चन पांच नंबर का पूछ सकता है, उसी को समझ लेते हैं। मान लीजिए ये कांच का एक सिल्ली है, इससे प्रकाश एंटर करेगा ना, सिल्ली से एंटर कर जाएगा, तो वही उसी को क्या कहेंगे, प्रकाश का अपवर्तन। तो किस तरह आप लोग को फिगर बनाकर बताना है, तो समझिए यहाँ पर ये कांच का सिल्ली है, यानी कि बाहर क्या होगा, वायु माध्यम होगा, माध्यम क्या होगा, वायु, बाहर वायु है, और ये कांच का सिल्ली यानी कि ये कांच है। तो आप बताइए दोनों में सघन कौन है, वायु सघन माध्यम है कि कांच सघन माध्यम है? आप लोग खुद सोचिए किसका डेंसिटी ज्यादा है, किसका घनापन ज्यादा है। डायरेक्ट दिख जा रहा है कि कांच का घनापन ज्यादा है, यानी कि कांच एक क्या है, सघन माध्यम है। कौन सा माध्यम है, सघन माध्यम है, और वायु जो है ना ये एक विरल माध्यम है, ठीक है ना। तो बाहर कौन सा माध्यम है, विरल माध्यम, और कांच की सिल्ली हो गई सघन माध्यम। अब इसे हम लोग अपवर्तन कराते हैं। ये एक अपवर्तन कराने के लिए प्रकाश की एक किरण ला दिए, इस तरह ला दिए, ठीक है। उसके बाद से जरा मैं और इधर से ही लेकर आती हूँ। मान लीजिए ये आ गई किरण, ठीक है, ये किरण आ गई प्रकाश की किरण, इसको क्या कहेंगे, आपतित किरण। जिस बिंदु पर आई इसको क्या कहेंगे, आपतन बिंदु। और इस पर हम लोग ये 90 डिग्री का लाइन खींच दिए, ठीक है, ये 90 डिग्री का लाइन हो गया, यानी कि अभिलंब हो गया। अब समझिए यहाँ पर प्रकाश जो है ना, ये प्रकाश की किरण, इसको जाना चाहिए था इस तरह, अपने रास्ते से होकर इस तरह से जाना चाहिए था, ठीक है, इस तरह से चली जाती। एक मिनट जरा अच्छे से मैं बना दूं, इस तरह से ये प्रकाश की किरण सीधे इस तरह से चली जाती है अगर कांच का सिल्ली नहीं रहता तो, क्योंकि अब कांच का सिल्ली आ गया है, अब ये वायु वाले माध्यम से कांच वाले माध्यम में जा रही है, यानी कि विरल माध्यम से सघन माध्यम में जा रही है। तो ये इसको जाना चाहिए था सीधा, लेकिन ये क्या होगी, अभिलंब की ओर झुक जाएगी और इस तरह से चली जाएगी, ठीक है ना। देखिए ये है अभिलंब, अभिलंब की ओर झुक जाएगी, इसको इस तरह सीधा जाना चाहिए था, ये अभिलंब की ओर झुक गई, अभिलंब की ओर झुक गई, क्योंकि जब कोई प्रकाश किरण विरल से सघन में जाती है तो अभिलंब की ओर झुक जाती है, ठीक है ना। अब देखिए फिर से यहाँ पर परिवर्तन हुआ, यहाँ पर एक और चीज फिर से देखने को मिला, क्या अब यहाँ पर फिर से तो परिवर्तन होगा ना, यानी कि फिर से माध्यम बदलेगा, ये सघन माध्यम है और फिर बाहर क्या है, विरल माध्यम, यानी कि फिर बाहर हवा वाला माध्यम है, यानी कि फिर से यहाँ पर दोबारा अपवर्तन होगा। अब ये जो किरण है इसको मान लीजिए आने वाली किरण यानी कि आपतित किरण, ये इस बिंदु पर आ रही है, यानी कि आपतन बिंदु हो गया। अब इस पर आप लोग 90 डिग्री का लाइन खींचिए इस तरह, क्योंकि यहाँ पर फिर से अपवर्तन होगा, क्योंकि फिर से माध्यम बदल रहा है, सघन से अब विरल में जाएगी, यानी कि कांच से फिर से वायु में निकलेगी। तो अब क्या होगा, ये 90 डिग्री का लाइन खींच दिए, इसको जाना चाहिए था इस तरह एकदम सीधा सीधा, ठीक है, इस तरह सीधे निकल जाना चाहिए था इस किरण को, लेकिन क्या ये सीधे निकलेगी? नहीं, क्योंकि माध्यम बदल गया है, अब सघन से वो विरल में एंटर करने वाली है। तो जब कोई किरण सघन से विरल माध्यम में जाती है तो वो अभिलंब से दूर हट जाती है। तो ये जो किरण इस तरह से जाने वाली थी अब वो अभिलंब से दूर हटकर इस तरह चली जाएगी, ठीक है, इस तरह जाने वाली थी लेकिन वो अभिलंब से दूर हट जाएगी और दूर हटकर वो एंटर कर जाएगी, यानी कि विरल माध्यम में आ जाएगी। और ये वाली जो किरण जो बाहर निकली है इसको कहते हैं निर्गत किरण। कौन सा किरण कहते हैं? निर्गत किरण, ठीक है। दो बार अपवर्तन के बाद कांच के सिल्ली से ये बाहर निकल आई है, यहाँ पर दो बार अपवर्तन हुआ। लेंस समझिए, लेंस यानी कि जिससे प्रकाश आर पार हो जाए, ठीक है ना। अब लेंस दो तरह का होता है, एक उत्तल लेंस और एक अवतल लेंस। जिस तरह दर्पण दो प्रकार का, समतल दर्पण और गोलीय दर्पण, और गोलीय दर्पण आगे जाकर दो प्रकार में बढ़ जाता है, एक अवतल दर्पण और एक उत्तल दर्पण। उसी तरह जो है ना लेंस भी दो प्रकार का होता है, उत्तल लेंस और अवतल लेंस। उत्तल लेंस को इंग्लिश में कहा जाता है कॉन्वेक्स लेंस, और उसी तरह अवतल लेंस को इंग्लिश में कहा जाता है क्या, कॉन्केव लेंस। उत्तल लेंस उस तरह के लेंस को कहते हैं जिसका बीच वाला पार्ट उठा हुआ है। आप लोग देख सकते हैं किनारों के अपेक्षा बीच में क्या है, ये उठा हुआ है, बीच में मोटा है और किनारों में, किनारे पर आप देख सकते हैं पतला है। और अवतल लेंस उस तरह के लेंस को कहते हैं जो बीच में पतला हो और किनारों पर क्या हो, मोटा हो। ये याद रखने का ट्रिक है। देखिए उत्तल लेंस उसे उत्तल, उससे उठा हुआ, उसे उभरा हुआ, यानी कि उत्तल लेंस उस तरह के लेंस को कहते हैं जिसका बीच वाला भाग उठा हुआ हो और किनारों वाला, किनारे वाला भाग जो है ना वो पतला हो। उसी तरह अवतल लेंस उस तरह के लेंस को कहते हैं जिसका बीच वाला भाग धंसा हुआ हो, चपटा हो और किनारों वाला भाग क्या हो, वो फैला हुआ हो, यानी कि मोटा हो। तो उस तरह के लेंस को क्या कहते हैं, अवतल लेंस, ठीक है ना। अब देखिए क्या होता है, जिस तरह अवतल दर्पण और उत्तल दर्पण में मुख्य अक्ष होता है, उसी तरह अवतल लेंस और उत्तल लेंस में भी मुख्य अक्ष होगा। ये, ये हो गया मुख्य अक्ष, ठीक है ना। अब देखिए क्या होता है कि अवतल लेंस के मुख्य अक्ष के समांतर जितनी भी किरणें आती है ना, याद रखिएगा, अवतल लेंस के मुख्य अक्ष के समांतर जितनी भी किरणें आती है वो क्या होती है, एक बिंदु पर जाकर मिल जाती है। जैसे कि ये हो गया पहली किरण, ये हो गई दूसरी किरण, ठीक है ना।
और ये जो किरण दोनों आई है ये इस तरह जाएगी और परावर्तन के बाद इस बिंदु पर मिलेगी, ठीक है। ये भी जो दूसरी किरण आई है ये परावर्तन के बाद इसी बिंदु पर मिलेगी। मुख्य अक्ष के समानांतर जितनी भी किरणें आती है ना वो एक ही बिंदु पर मिलती है। देखिए ये पहली किरण, ये पहली किरण, ये दूसरी किरण, ये तीसरी किरण, ये हो गई चौथी किरण। जितनी भी किरणें आप मुख्य अक्ष के समांतर लेकर जाएंगे तो वो उत्तल दर्पण से अपवर्तन के बाद एक ही बिंदु पर मिलती है, ठीक है। और उस बिंदु को कहा जाता है क्या, फोकस, ठीक है। तो यहाँ पर एक और चीज़ देखने को मिलता है कि जितनी भी किरणें मुख्य अक्ष के समांतर आ रही हैं तो वो उत्तल लेंस से अपवर्तन के बाद एक ही बिंदु पर मिल रही है, यानी कि ये उत्तल लेंस क्या कर रहा है, मुख्य अक्ष के समांतर आने वाली किरणों को एक बिंदु पर अभिसरित कर दे रहा है, यानी कि मिला दे रहा है। इसी वजह से उत्तल लेंस को हम लोग अभिसारी लेंस भी कहते हैं। एक बार फिर से सुनिए, उत्तल लेंस अपने मुख्य अक्ष के समांतर आने वाली सभी किरणों को एक ही बिंदु पर अभिसारित कर देता है, यानी कि एक ही बिंदु पर मिला देता है। इस वजह से उत्तल लेंस को अभिसारी लेंस भी कहते हैं। और अवतल लेंस के साथ देखिए क्या होता है, अवतल लेंस के मुख्य अक्ष के समांतर जितनी भी किरणें आती है ना वो क्या होती है, वो फैलती चली जाती है इस तरह, ये आई और फैल गई, इसी तरह ये आई फैल गई, इसी तरह ये आई फैल गई, ठीक है ना। जितनी भी किरणें मुख्य अक्ष के समांतर आएंगी वो इस तरह फैलती चली जाएंगी। यानी कि अवतल लेंस क्या करता है, ये अपने मुख्य अक्ष के समानांतर आती हुई किरणों को फैला देता है, यानी कि अपसारित कर देता है। इस वजह से अवतल लेंस को अपसारी लेंस भी कहते हैं। तो उत्तल लेंस को अभिसारी लेंस और अवतल लेंस को अपसारी लेंस कहा जाता है। अब देखिए फिर से मैं इसको मिटाकर और फिर से अच्छे से लिख दी हूँ क्योंकि यहाँ पर एक और पॉइंट समझाना है, लेंस से प्रकाश का अपवर्तन। देखिए सबसे पहले इस उत्तल लेंस को देखिए, इसका इतना भाग छोड़िए, सिर्फ ये वाला भाग देखिए, ये कर्व वाला भाग, ऐसा लग रहा है ना कि ये किसी गोले का भाग है। तो ये वाला भाग जो है, जिस गोले का भाग होता है उसके केंद्र को हम लोग कहते हैं वक्रता केंद्र, ठीक है। अब इसको छुपा लीजिए, अब इसको देखिए, इसको भी देखकर ऐसा लग रहा है ना कि ये किसी ना किसी एक गोले का भाग है, तो उस गोले के केंद्र को भी हम लोग कहते हैं वक्रता केंद्र। तो यहाँ पर दो वक्रता केंद्र हो गया, एक इस वाले भाग का और एक इस वाले भाग का, ठीक है ना। यानी कि ये हो गया इस वाले भाग का वक्रता केंद्र और ये हो गया इस वाले भाग का वक्रता केंद्र, ठीक है। तो इसी वजह से यहाँ पर दो वक्रता केंद्र हो जाता है ना, तो हम इसको अलग अलग नाम दे देते हैं, एक को सी वन और एक को सी टू, ठीक है। उसी तरह अवतल लेंस को भी देखिए, सिर्फ इसको छुपा इसको छुपा लीजिए और इसको देखिए, ऐसा लग रहा है ना कि ये किसी ना किसी एक गोले का भाग है, तो इसके केंद्र को क्या कहा जाता है, वक्रता केंद्र। और उसी तरह इसको छुपा लीजिए, इसको देखिए, इसको देखकर ऐसा लग रहा है ना कि ये किसी ना किसी गोले का भाग है, तो इसको केंद्र को क्या कहेंगे, वक्रता केंद्र। तो यहाँ पर भी दो वक्रता केंद्र हो जा रहा है, इसको भी अलग अलग नाम दे दिया जाता है, सी वन और सी टू, यानी कि पहला वक्रता केंद्र और दूसरा वक्रता केंद्र। इसी को एक और नाम दिया गया है, मतलब आप लोगों के बुक में जो है ना इसका नाम सी वन सी टू नहीं दिया गया है, इसका नाम सी वन का नाम टू एफ वन रख दिया गया है, टू एफ वन, ठीक है ना, और सी टू का नाम टू एफ टू रख दिया गया है, ठीक है। उसी तरह सी वन का नाम टू एफ वन और सी टू का नाम टू एफ टू। हालांकि सी वन सी टू रखना चाहिए, वो आसानी से समझ में आ जाता है, लेकिन अब किताब का क्या काम है और टफ बनाना, तो वही सब ये किया गया है। यहाँ पर सी वन को टू एफ वन बना दिया गया है, सी टू को सी टू एफ टू बना दिया गया है, ठीक है। अब देखिए मुख्य अक्ष के समांतर दो किरणों को गुजारते हैं। ये हो गई पहली किरण, ठीक है, और ये हो गई दूसरी किरण। और आप लोग को मैं बता चुकी हूँ एफ बराबर क्या होता है, आर बाई टू, और आर यानी कि वक्रता त्रिज्या होता है। वक्रता केंद्र और ध्रुव के बीच की दूरी को क्या कहते हैं हम लोग, वक्रता त्रिज्या कहते हैं। यानी कि जो फोकस होता है ना वो वक्रता केंद्र और ध्रुव के बीच का आधा होता है। एफ बराबर आर बाई टू मैं आप लोगों को बताई हूँ, एफ बराबर आर बाई टू, एफ क्या है, फोकस है, और आर वक्रता त्रिज्या है। वक्रता त्रिज्या किसे कहते हैं, वक्रता केंद्र और ध्रुव के बीच की दूरी को कहते हैं वक्रता त्रिज्या। यानी कि जो फोकस होता है ना वो वक्रता त्रिज्या का आधा होता है। यानी कि आप देख सकते हैं ये है वक्रता केंद्र और ये मान लीजिए इसका ध्रुव, इसको नॉर्मली ओ को ध्रुव मान लिया जाता है, ठीक है ना। तो टू एफ टू और ओ के बीच का आधा ये कहलाएगा ना, तो इसको क्या कहेंगे, फोकस कहेंगे। उसी तरह यहाँ पर भी देखिए, ये भी तो वक्रता केंद्र है और इसको मान लेते हैं ध्रुव, तो यहाँ से लेकर यहाँ तक ये वक्रता त्रिज्या कहलाएगा और इसका आधा ये बिंदु, यानी कि इसको भी कहेंगे एफ। तो यहाँ पर दो फोकस हो जा रहा है, तो दोनों फोकस का अलग अलग नाम दे देते हैं। एक को एफ वन मान लेते हैं क्योंकि इसको टू एफ वन माने हैं तो इसको एफ वन मान लेते हैं और इसको एफ टू मान लेते हैं। यानी कि यहाँ पर दो फोकस हो जाता है, एफ वन और एफ टू। लेकिन इन दोनों में जो मुख्य फोकस है वो कौन सा होगा, मेन फोकस, वो पता है कौन सा होगा, एफ टू। क्योंकि ये जो दोनों समानांतर किरणें आई है ना, ये परावर्तन के बाद इसी बिंदु पर, परावर्तन में बोल रही हूँ सॉरी, अपवर्तन, ये जो दोनों किरणें आई है ना ये अपवर्तन के बाद इसी बिंदु से होकर गुजरेंगी। देखिए पहली किरण आई और अपवर्तन के बाद फोकस से होकर गुजरेगी, उसी तरह ये मुख्य अक्ष के समानांतर दूसरी किरण आई और अपवर्तन के बाद इसी फोकस से होकर गुजरेंगी। यानी कि ये जो दोनों किरणें हैं वास्तव में ये एफ टू यानी कि मुख्य फोकस पर मिल रही है, इसी वजह से इस एफ टू को क्या कहते हैं, मुख्य फोकस कहते हैं। तो उत्तल लेंस का जो मुख्य फोकस होता है वो एफ टू होता है। लेकिन अगर बात करें अवतल लेंस की, इससे अगर हम लोग दो किरणें गुजारते हैं, पहली किरण ये हो गया, दूसरी किरण ये हो गया, ठीक है ना। इसका एफ वन एफ टू इसको भी नाम दे देते हैं, यहाँ से लेकर यहाँ तक का आधा भाग, ये आधा वाला बिंदु यानी कि अलग करने वाला ये बिंदु है, इसको क्या कहेंगे एफ वन और इसको कहेंगे एफ टू, ठीक है ना। ये हो गया एफ, एफ वन और ये हो गया एफ टू। अब देखिए ये पहली किरण है, अपवर्तन के बाद ये इस तरफ फैल जाएगी, ठीक है। ये दूसरी किरण है, ये भी अपवर्तन के बाद इस तरह से फैल जाएगी। लेकिन वास्तव में ये दोनों किरणें तो एक दूसरे से दूर जा रही है, एक दूसरे से कभी नहीं मिलेगी, लेकिन हम इसको पीछे खींच कर मिलाएंगे। तो इसको जब हम पीछे खींचेंगे इस तरह तो फोकस पर, उसी तरह इसको भी पीछे खींचेंगे तो ऐसा लगेगा कि ये जो दोनों किरणें हैं ना ये फोकस से आती हुई प्रतीत हो रही हैं। देखिए ये जो दोनों किरणें हैं वास्तव में तो ये दोन-, दोनों किरणें एक दूसरे से दूर जा रही हैं, लेकिन हम लोग इन दोनों किरणों को पीछे खींचकर मिला रहे हैं, तो ऐसा लग रहा है कि ये जो दोनों किरणें हैं ये एफ वन यानी कि इसी बिंदु से आती हुई प्रतीत हो रही हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पर ये जो दोनों किरणें मिल रही हैं ये तो वास्तव में नहीं मिल रही है, लेकिन हम लोग यहाँ पर मिला रहे हैं। तो अवतल दर्पण का जो मुख्य फोकस होता है ना वो एफ वन होता है, क्योंकि यहाँ पर किरणें मिलती हैं। कार्तीय चिन्ह परिपाटी का वही नियम है जो कि आप लोग दर्पण में पढ़े थे, यानी कि कार्तीय चिन्ह परिपाटी का नियम क्या है कि हमेशा वस्तु को बाईं ओर रखेंगे, तो हाँ प्रतिबिंब बनाने के लिए हमेशा वस्तु को बाईं ओर रखा जाता है और प्रकाश हमेशा बाईं ओर से गुजारा जाता है। और कार्तीय चिन्ह परिपाटी का नियम क्या है कि हमेशा दूरी को ध्रुव से मापेंगे, और अगर ध्रुव से बाईं ओर जा रहे हैं तो वो निगेटिव माना जाएगा, दाईं ओर जा रहे हैं तो पॉजिटिव माना जाएगा। मुख्य अक्ष के अगर ऊपर जाकर दूरी मापते हैं तो पॉजिटिव होगा, नीचे जाकर मापते हैं तो वो निगेटिव होगा। तो बस कार्तीय चिन्ह परिपाटी का ये भी वही नियम है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, लेंस सूत्र समझते हैं। लेंस सूत्र जिस तरह दर्पण सूत्र था one by V plus one by U is equal to one by F, बिल्कुल उसी तरह यहाँ पर लेंस सूत्र भी है वन बाई we, और बस यहाँ पर प्लस की जगह माइनस कर देना है आप लोगों को। दर्पण सूत्र में क्या था, one by V plus one by U, अब लेंस सूत्र में क्या करना है, प्लस की जगह माइनस कर देना है, यानी कि one by V minus one by U is equal to one by F, ठीक है। तो इसको कहते हैं क्या, लेंस सूत्र। यहाँ पर v जो है ये एक प्रतिबिंब की दूरी है, u जो है ये बिंब यानी कि वस्तु की दूरी है, और f जो है ना ये फोकस दूरी है, ठीक है ना। तो ये हो गया लेंस सूत्र। अब चलिए हम लोग इस चैप्टर के अंतिम दो टॉपिक को समझ लेते हैं, मात्र ये दो टॉपिक बचा हुआ है। समझिए कि हम लोग इस चैप्टर के अंतिम मोड़ पर खड़े हो चुके हैं, अब ये चैप्टर कंप्लीट ही होने वाला है। चलिए फटाफट समझ लेते हैं। अगला टॉपिक क्या है, आवर्धन यानी कि मैग्निफिकेशन। जैसा कि मैं आप लोगों को दर्पण में भी पढ़ा चुकी हूँ आवर्धन, यानी कि आवर्धन हमें बताता है कि प्रतिबिंब जो है ना वो वस्तु से कितना गुना बड़ा, कितना गुना छोटा, कितना गुना दूर और कितना गुना नजदीक बना है, ये हमें आवर्धन बताता है। बिल्कुल उसी तरह लेंस में भी होता है वही चीज़, एम बराबर वी बटा यू. ध्यान रहे यहाँ पर माइनस नहीं रहेगा। दर्पण के लिए जो आवर्धन का सूत्र था वो एम बराबर माइनस का वी बटा यू था, लेकिन यहाँ पर लेंस के लिए जो आवर्धन यानी कि m का सूत्र होगा वो होगा सिर्फ v बटा यू, यहाँ पर माइनस नहीं रहेगा, ये ध्यान में रखिएगा। तो m बराबर v बटा यू, या फिर आप यूँ कह सकते हैं कि m बराबर h डैश बटा h, यानी कि प्रतिबिंब की दूरी और वस्तु की दूरी के अनुपात को आवर्धन कहते हैं, या फिर आप इस तरह से कह सकते हैं कि प्रतिबिंब की ऊंचाई और वस्तु की ऊंचाई के अनुपात को यानी कि बट्टा को हम क्या कहते हैं, आवर्धन कहते हैं। तो ये दोनों सूत्र इंपॉर्टेंट है। मतलब मान लीजिए यहाँ पर वस्तु रखा हुआ है और इसका प्रतिबिंब जो है ना इधर कहीं बनता है, मान लीजिए इधर प्रतिबिंब बनता है, तो ये प्रतिबिंब कितना गुना दूर है इस वस्तु से, या फिर कितना गुना नज़दीक है, कितना गुना दूर बना है और कितना गुना ऊंचा बना है, या फिर कितना गुना बड़ा बना है, ये हमें आवर्धन बताता है। उसी तरह ये अवतल लेंस है, यहाँ पर वस्तु मान लीजिए रखा हुआ है और प्रतिबिंब इधर कहीं बन जाता है, मान लीजिए इधर कहीं बन जाता है, तो फिर आप लोगों को पता करना है कि वो जो प्रतिबिंब बना है वो वस्तु से कितना गुना बड़ा है, कितना गुना छोटा है, कितना गुना दूर है, कितना गुना नज़दीक है, तो ये सब हमें आवर्धन से पता चलता है। अगर दूरी पता करनी है तो ये वाला सूत्र, अगर ऊंचाई पता करनी है कि कितना गुना बड़ा कितना गुना छोटा, तो ये वाला सूत्र लगता है, ठीक है। अब अगला टॉपिक है लेंस की क्षमता यानी कि पावर ऑफ लेंस। लेंस की क्षमता किसे कहते हैं, नाम से ही क्लियर है, लेंस की क्षमता यानी कि लेंस का पावर कितना है, ठीक है, यानी कि वो जो लेंस है अपने से होकर आने वाली प्रकाश की किरणों को कितने डिग्री पर वो अपसारित कर रहा है या फिर अभिसारित कर रहा है, उसी क्षमता को हम लोग क्या कहते हैं, उसी क्षमता को कहते हैं लेंस की क्षमता यानी कि पावर ऑफ लेंस। और पावर ऑफ लेंस पी बराबर, यानी कि लेंस की क्षमता को पी से सूचित, सूचित किया जाता है, तो पी बराबर क्या होता है, वन बाई एफ, ठीक है ना, एक बटा एफ, एफ क्या है, फोकस दूरी है, तो वन बाई एफ ये हो गया लेंस की क्षमता। और लेंस की क्षमता का मात्रक होता है डाइऑप्टर, ठीक है, ये कभी-कभी ऑब्जेक्टिव में पूछ देता है और बहुत बार पूछा भी गया है डाइऑप्टर, ठीक है, डाइऑप्टर या फिर आप यूँ कह सकते हैं मीटर इनवर्स, मीटर इनवर्स, ठीक है, मतलब कि लेंस की क्षमता डाइऑप्टर भी कह सकते हैं या फिर मीटर इनवर्स भी कह सकते हैं। अगर ऑप्शन में डाइऑप्टर दे तो डाइऑप्टर लगा देना है, मीटर इनवर्स दे तो मीटर इनवर्स लगा देना है। तो फाइनली यहाँ पर जो है ना फर्स्ट चैप्टर जो कि बहुत लंबा ये चैप्टर था, पहला ही चैप्टर काफ़ी लंबा है, तो पहला चैप्टर हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं। फाइनली फर्स्ट चैप्टर प्रकाश का परावर्तन तथा अपवर्तन का दी एंड होता है, ठीक है ना। अब इसके बाद से जितने भी चैप्टर होंगे वो इतने लंबे लंबे नहीं है, उसको हम लोग फटाफट कंप्लीट करेंगे, ठीक है ना। पहला ही चैप्टर को कंप्लीट करने में ज़्यादा समय लग गया, लेकिन हाँ इसके बाद से जितना भी चैप्टर है वो बहुत जल्दी जल्दी एकदम धड़ धड़ कंप्लीट होंगे। तो क्या आप सभी लोग तैयार है? आरिफ अब आइए हम लोग अगले चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। देखिए दूसरा चैप्टर का नाम है मानव नेत्र तथा रंग बिरंगा संसार। इस चैप्टर का नाम मानव नेत्र क्यों रखा गया है? देखिए मानव नेत्र यानी कि इंसान का आंख जो होता है ना, वो पांचों सेंस ऑर्गन में से सबसे इंपॉर्टेंट सेंस ऑर्गन होता है। पांचों सेंस ऑर्गन यानी कि आंख, नाक, कान, जीभ और त्वचा में सबसे जो महत्वपूर्ण ज्ञानेंद्रिय होती है वो आंख होती है। बिना आंख के आप इस रंग बिरंगे संसार को नहीं देख सकते हैं। इसी वजह से इस चैप्टर का नाम क्या रखा गया है? मानव नेत्र तथा रंग बिरंगा संसार। इस चैप्टर में आप लोगों को इंसान के आंख के बारे में पढ़ना है। तो सबसे पहला टॉपिक क्या आ जाता है? मानव नेत्र यानी कि ह्यूमन आई। देखिए ये आंख का फ्रंट वाला भाग बना दी हूँ मैं यहाँ पर, और ये आप यूँ कह सकते हैं कि अगर आंख को निकाल कर बाहर, आंख को बाहर निकाल दिया जाएगा तो जो अंदर का स्ट्रक्चर होता है ना, ये अंदर का स्ट्रक्चर मैं बना दी हूँ और ये फ्रंट वाला इमेज में बना दी हूँ, ठीक है ना। तो चलिए समझते हैं आंख के बारे में। देखिए आंख का जो सबसे ऊपरी परत होता है ना, यानी कि सबसे बाहर वाली झिल्ली जिसमें आंख पैक रहता है, उसी झिल्ली को कहते हैं हम लोग कॉर्निया यानी कि स्वच्छ मंडल। आप लोग खुद देखते हैं सबसे बाहर वाला झिल्ली जो दिखाई देता है ना, एकदम पतला ये होता है, पारदर्शी होता है, यानी कि लाइट are पर जा सकती है इस झिल्ली से, ठीक है ना। तो उस झिल्ली को जिसमें आंख पैक रहता है, सबसे बाहरी झिल्ली को हम क्या कहते हैं? कॉर्निया या फिर स्वच्छ मंडल कहते हैं, ठीक है ना। तो देखिए ये आंख में बना दी हूँ, इसके बाहर झिल्ली लगी, झिल्ली से ये आंख पैक होगा तो उस झिल्ली को क्या कहेंगे? कॉर्निया या फिर स्वच्छ मंडल। और नेत्रदान के समय यानी कि जब नेत्रदान किया जाता है तो पूरा आंख निकाल कर नहीं दान कर दिया जाता है, बल्कि नेत्रदान के समय यही कॉर्निया यानी कि स्वच्छ मंडल को ही निकाल दिया जाता है और उसी को दान किया जाता है। मृत्यु के छः घंटे तक आप नेत्रदान कर सकते हैं, उसके बाद नहीं। तो ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला है स्क्लेरा या फिर इसी को श्वेत पटल कहते हैं या फिर दृढ़ पटल। देखिए श्वेत पटल नाम में ही श्वेत यानी कि सफेद, आंख का ये जो सफेद वाला भाग होता है ना, इसी को क्या कहते हैं? स्क्लेरा या फिर श्वेत पटल, और इसी को दृढ़ पटल भी कहा जाता है। और इसमें प्रकाश एंटर नहीं कर पाता है, ठीक है ना। तो इसको क्या कहेंगे? स्क्लेरा या फिर श्वेत पटल। देखिए यहाँ पर व्हाइट कलर वाला भाग दिखाई दे रहा है, इसको क्या कहेंगे? ये व्हाइट कलर वाला भाग, जितना भी सफेद भाग दिखाई देता है आंख में, उस सभी सफेद भाग को स्क्लेरा कहेंगे। अब देखिए अगला पॉइंट है आइरिस यानी कि परितारिका। आइरिस किसे कहते हैं? आंख का जो ये काला वाला गोल भाग दिखाई देता है ना, उसी को कहते हैं क्या? आइरिस। मतलब कि ये जो काला वाला गोल गोलाकार भाग दिखाई दे रहा है, इसको क्या कहेंगे? इसको आइरिस कहेंगे, यानी कि हिंदी में परितारिका, ठीक है ना। और ये जो आइरिस का रंग होता है, इसका तीन रंग हो सकता है, या तो ये ब्लैक होगा, नहीं तो ब्लू होगा, नहीं तो ब्राउन होगा। और इंडिया में ज़्यादातर लोगों का जो आइरिस का रंग होता है वो ब्लैक ही होता है, बहुत ही कम लोगों का ब्लू और ब्राउन होता है, ठीक है ना। और ऐश्वर्या राय तो आप लोग जानते हैं, उनका जो आइरिस है यानी कि परितारिका कौन से कलर का है, तो ब्लू कलर का है। आगे बढ़ते हैं, नेत्र लेंस। नेत्र लेंस यानी कि आंख का जो लेंस होता है ना, वो उत्तल लेंस होता है। उत्तल लेंस जो बीच में मोटा हो और किनारे में पतला हो। उत्तल लेंस में आप लोग को अभी पढ़ाई, ठीक है ना। तो नेत्र लेंस को आप उत्तल लेंस भी कह सकते हैं या फिर क्रिस्टलीय लेंस भी कह सकते हैं या फिर अभिनेत्र लेंस भी कह सकते हैं। हिंदी में देखिए यही प्रॉब्लम होता है, एक ही नाम के बहुत सारे अलग अलग नाम रख दिए जाते हैं, जैसे कि नेत्र लेंस, आराम से हम लोग इसको नेत्र लेंस कहते हैं, लेकिन नहीं, इसका एक और नाम दे दिया गया है अभिनेत्र लेंस या फिर क्रिस्टलीय लेंस या फिर उत्तल लेंस, ठीक है। तो ये सारे नाम, अगर कोई भी नाम रखकर क्वेश्चन पूछे तो आप लोग को कंफ्यूज नहीं होना है, समझिएगा कि हाँ आँख के लेंस की ही बात की जा रही है। तो आँख का जो लेंस होता है वो कौन सा लेंस होता है, तो उत्तल लेंस होता है, और कैमरे में भी उत्तल लेंस होता है। इसी वजह से कहा जाता है कि आँख जो है ना वो कैमरे के समान होता है, ठीक है ना, क्योंकि कैमरे में भी उत्तल लेंस और आँख में भी उत्तल लेंस, दोनों क्या है, समान, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं सिलियरी मसल्स। देखिए ये फ्रंट वाला भाग देख लिए, व्हाइट वाले भाग को क्या कहते हैं हम लोग, स्क्लेरा, स्क्लेरा यानी कि श्वेत पटल, और काले वाले भाग को क्या कहते हैं, आइरिस यानी कि परितारिका। इसमें पुतली लिखना मैं भूल गई हूँ। देखिए ये जो काला वाला भाग आप लोग के आंख में दिखाई देता है ना, उसको तो हम लोग कहेंगे परितारिका यानी कि आइरिस, लेकिन इस काले वाले भाग के अंदर भी एक और छोटा सा काला कलर का गोलाकार भाग होता है, मतलब इस आइरिस के अंदर भी एक छोटा सा गोला काला कलर का दिखाई देता है, उसको हम लोग कहते हैं क्या, उसको कहते हैं हम लोग पुतली। देखिए ये बड़ा वाला गोलाकार भाग हो गया काला कलर का, तो इसको कहेंगे आइरिस, लेकिन इसके अंदर भी एक छोटा सा काला भाग होता है गोल गोलाकार, इसको कहेंगे हम लोग क्या, प्यूपिल यानी कि पुतली। क्या कहते हैं, पुतली कहते हैं, ठीक है ना। और पुतली का रंग जो है ना ये हमेशा काला रहता है। पुतली जो होती है ना ये प्रकाश को नेत्र लेंस पर भेजती है। यहाँ पर ध्यान रखिएगा, दो तरह से क्वेश्चन यहाँ से पूछे जाते हैं। पहला क्वेश्चन ये कि बताइए प्रकाश की मात्रा को कौन नियंत्रित करता है, और दूसरा क्वेश्चन कि प्रकाश को नेत्र लेंस पर कौन भेजता है। तो ये दो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। प्रकाश की मात्रा को तो नियंत्रित करता है आइरिस यानी कि परितारिका, ध्यान में रखिएगा परितारिका प्रकाश की मात्रा को नियंत्रित करता है कि प्रकाश ज्यादा जाए कि कम जाए। आप लोग खुद ये महसूस किए होंगे जब आप लोग घर से बाहर निकलते हैं, धूप में जाते हैं और धूप में से फिर वापस घर में आते हैं, तो आप लोगों को थोड़े देर के लिए अंधेरा दिखाई देता है, कुछ दिखता नहीं है, और फिर थोड़ा थोड़ा धीरे धीरे मतलब साफ दिखाई देने लगता है, धीरे धीरे चीज़ें दिखाई देने लगती है, और कुछ समय के बाद फिर नॉर्मल सब कुछ पहले जैसा दिखाई देने लगता है। तो ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसीलिए होता है कि जब आप बाहर धूप में जाते हैं ना, तो ये जो आइरिस होती है ये सिकुड़ जाती है ताकि ज़्यादा प्रकाश हम लोग के आँख में एंटर ना करे, इस वजह से ये सिकुड़ जाती है। और जब आप लोग वापस कमरे में आते हैं, घर के अंदर आते हैं, तो उस वक्त ये सिकुड़ी रहती है, तो ये धीरे धीरे फैलती है, इस वजह से आप लोगों को सब कुछ अंधेरा दिखाई देता है। और फिर जब ये धीरे धीरे फैलती है ना, तो धीरे धीरे आप लोगों को चीज़ें दिखाई देने लगती, यानी कि धीरे धीरे साफ दिखाई देने लगता है। और कुछ समय के बाद जब ये पूरी फैल जाती है परितारिका, तब आप लोगों को सब कुछ एकदम क्लियर दिखाई देने लगता है, ठीक है ना। तो इसी वजह से यहाँ पर आप कह सकते हैं कि आइरिस यानी कि जो परितारिका है ये प्रकाश की मात्रा को नियंत्रित करती है, और ये जो पुतली है ये प्रकाश को नेत्र लेंस पर भेजती है। ये जो आंख का लेंस है ना, इसी पर भेजती है। देखिए यहाँ पर ये हो गई आइरिस, ये ये आइरिस है। यहाँ पर ये जो आइरिस है ना, यही वाला आइरिस समझिए कि यहाँ पर है, ये साइड से मैं बना दी हूँ, ये आइरिस हो गया। और इसी के अंदर ये छोटा सा पुतली है ना, तो यही पुतली यहाँ पर बना दी हूँ मैं, देखिए यही है पुतली। ये हो गया आइरिस और ये हो गया पुतली, और बाकी ये जो है ना ये सफ़ेद वाला भाग है जिसको हम लोग क्या कहते हैं, श्वेत पटल कहते हैं। तो ये आइरिस हो गया और ये क्या हो गया, पुतली यानी कि प्यूपिल हो गया। अब इसी पुतली से प्रकाश जो है ना अंदर एंटर करता है, और यही पुतली जो है ना ये हम लोग का नेत्र लेंस है जिसको हम लोग उत्तल लेंस कहते हैं, ठीक है ना, यानी कि उत्तल लेंस होता है। तो इसी लेंस पर, यही आंख के लेंस पर पुतली जो है ना प्रकाश भेजती है। तो इसी वजह से क्वेश्चन पूछता है कि बताइए प्रकाश को नेत्र लेंस पर कौन भेजता है, तो पुतली भेजती है, ठीक है ना, बात खत्म। उसके बाद से इस लेंस को जो मसल्स, जो मांसपेशियां पकड़ी रहती है ना, उन मांसपेशियों को कहते हैं सिलियरी यानी कि पक्ष्माभी पेशियां। याद रखिएगा, नेत्र लेंस को पकड़े रहने वाली मांसपेशियों को, देखिए साइड साइड से ये पकड़ी हुई है ना, ये मांसपेशियां है, मसल्स है, जो कि नेत्र लेंस को पकड़ी हुई है। तो इस मांसपेशी को क्या कहेंगे, सिलियरी पेश मांसपेशियां या फिर पक्ष्माभी पेशियां, ठीक है। उसके बाद से समझिए कि नेत्रोद या फिर जलीय द्रव किसे कहते हैं। देखिए ये जो आइरिस है ना और ये पुतली है, तो इन दोनों के बीच एक लिक्विड भरा होता है, जलीय द्रव भरा रहता है। इसी लिक्विड को, इसी द्रव को हम लोग कहते हैं नेत्रोद या फिर जलीय द्रव, याद रखिएगा। अगला है कचाप द्रव। लेकिन कचाप द्रव को समझने से पहले आप लोग सबसे पहले रेटिना समझिए। रेटिना जिसको हिंदी में कहा जाता है दृष्टि पटल। देखिए जिस पर्दे पर इमेज बनता है ना, प्रतिबिंब बनता है, रेटिना का मतलब समझिए पर्दा, ठीक है ना, इसी पर्दे पर इमेज बनता है। इधर से प्रकाश की किरणें आती है और इसी पर्दे पर मिलती है और यहीं पर इमेज बनता है। प्रोजेक्टर आप लोग देखे होंगे, ठीक है ना, जिस तरह पर्दे पर चलता है उसी तरह यहाँ पर समझिए कि रेटिना जो है ना, यानी कि दृष्टि पटल, ये पर्दा की तरह ही होता है पीछे, और इसी पर इमेज बनता है, यानी कि प्रतिबिंब बनता है, और इसी वजह से हम लोग देख पाते हैं। अगर रेटिना खराब हो गया तो फिर समझिए कि आप लोग अच्छे तरीके से वस्तु को नहीं देख पाएंगे। तो दृष्टि दोष आप लोग को पढ़ना है। तो अगर मतलब आंख में किसी भी तरह का दोष आ जाए तो उसको कहते हैं दृष्टि दोष, जो कि हम लोग आगे समझने वाले हैं। लेकिन सबसे पहले यहाँ पर समझ लीजिए, रेटिना हो गया। रेटिना एक तरह से पर्दे के भांति कार्य करता है जिस पर इमेज यानी कि प्रतिबिंब बनता है, ठीक है ना। अब देखिए ये नेत्र लेंस, ये जो आँख का लेंस है और ये जो रेटिना है, इन दोनों के बीच जो लिक्विड भरा रहता है ना, इसी लिक्विड, इसी द्रव को हम लोग कहते हैं कचाप द्रव। तो I hope आप लोग को समझ में आ गया होगा कि कचाप द्रव किसे कहते हैं। ये कचाप द्रव, कचाप द्रव, इस लिक्विड का काम होता है आँख को जो है ना गोलाकार शेप में रखना, यानी कि ये आँख को पचकने से बचाता है। सोचिए ये लिक्विड ना रहे तो आँख पचक जाएगा ना, इसी वजह से इस लिक्विड को भरा गया है। सोचिए ऊपर वाले ने कितना मतलब दिमाग से इंसान को बनाया है। सोचिए हर एक जो फंक्शन है ना वो वाकई में एकदम ज़बरदस्त तरीके से फिट किए हैं, ठीक है। तो ये हो गया कचाप द्रव, ठीक है। उसके बाद से क्या समझना है, येलो स्पॉट। जी हाँ, पीत बिंदु इसको कहते हैं। देखिए रेटिना का वह बिंदु जहां पर एकदम क्लियर एचडी इमेज बनता है, उसी बिंदु को, उसी बिंदु को कहते हैं हम लोग क्या, येलो स्पॉट या फिर पीत बिंदु। देखिए रेटिना का, रेटिना का सबसे बीच वाला भाग, यह है रेटिना इतना बड़ा, और इसी रेटिने का सबसे बीच वाला भाग में ही क्या बनता है, सबसे एचडी इमेज बनता है। तो इसी बिंदु को हम लोग क्या कहेंगे, कहेंगे येलो स्पॉट यानी कि पीत बिंदु। अब अगला पॉइंट है ब्लाइंड स्पॉट यानी कि अंध बिंदु। देखिए यहाँ पर इस रेटिने से बहुत सारे यहाँ पर तंतु देख सकते हैं, मैं निकाल दी हूँ, ढेर सारे तंतु निकले हैं और यहाँ पर इस बिंदु पर मिल रहे हैं। इसी बिंदु को क्या कहा जाता है, ब्लाइंड स्पॉट या फिर अंध बिंदु। यहाँ तक प्रकाश नहीं जा पाती है, इसी वजह से इसको अंध बिंदु कहा गया है। यहाँ पर प्रकाश नहीं जा, एंटर नहीं कर पाती है, इसी वजह से ये इसको क्या कहते हैं, इस बिंदु को अंध बिंदु कहते हैं या फिर ब्लाइंड स्पॉट कहते हैं। और यहाँ पर मिलती है ये सभी तंत्रिका कोशिकाएं और फिर यहीं से निकल कर देख सकते हैं सभी कोशिकाएं निकली है और जाकर ब्रेन से ये जुड़ी रहती है, ठीक है ना। और ये जो रेटिना पर प्रतिबिंब बनता है ना, इमेज बनता है, ये रियल इमेज बनता है और उल्टा इमेज बनता है। हम किसी भी चीज़ को देखते हैं तो उसका प्रतिबिंब, उसका इमेज जो है ना हम लोग के आँख के रेटिना पर उल्टा बनता है और उसके बाद से बहुत छोटा बनता है। लेकिन हम लोग उसको सीधा कैसे देख पाते हैं, इसलिए देख पाते हैं क्योंकि ये जो रेटिना है ना, रेटिना से आप लोग देख सकते हैं बहुत सारे तंतु यानी कि तंत्रिका कोशिकाएं निकली हुई हैं और उसके बाद से यही तंत्रिकाएं गई रहती है माइंड तक, और यही तंत्रिका कोशिकाएं सिग्नल भेजती है माइंड को कि देखो रेटिना पर बन गया है इमेज, उल्टा बना है, वास्तविक बना है और छोटा बना है। तो माइंड क्या करता है, हम लोग का दिमाग जो रेटिना पर इमेज बना रहता है वास्तविक उल्टा तथा छोटा, उसी को सीधा करके और बड़ा करके, जितना वस्तु का आकार रहता है उसके आकार का और सीधा करके दिखा देता है, ठीक है ना। तो ये माइंड का काम होता है वस्तु को सीधा और बड़ा करके दिखाना, लेकिन रेटिना पर इमेज वास्तविक उल्टा तथा छोटा ही बनता है। तो I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा मानव नेत्र के बारे में सब कुछ। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला टॉपिक है समंजन क्षमता। समंजन क्षमता किसे कहते हैं? देखिए ये जो नेत्र लेंस है ना, नेत्र लेंस की वह क्षमता जिसे वो अपनी फोकस दूरी को बढ़ा या फिर घटा सके, उसी क्षमता को कहते हैं हम लोग समंजन क्षमता। ये नेत्र लेंस को पक्ष्माभी पेशियाँ यानी कि सिलियरी मसल्स पकड़ी रहती है, और जब हमें दूर की वस्तु देखनी रहती है ना, तो ये पक्ष्माभी पेशियाँ नेत्र लेंस को पकड़कर खींच देती है, तो नेत्र लेंस क्या हो जाता है, पतला हो जाता है। और आप लोग जानते हैं पतले, कोई भी पतली चीज़ से प्रकाश दूर तक जाती है, यानी कि आर पार होकर दूर तक जाती है, और अगर कोई मोटा चीज़ रहेगा तो वो दूर तक नहीं जा पाती है प्रकाश। तो यही घटना यहाँ पर भी होती है। ये जो सिलियरी मसल्स होती है ये नेत्र लेंस को पकड़कर ऐसे खींच देती है, तो नेत्र लेंस पतला हो जाता है, जिससे प्रकाश चीरकर दूर तक जा पाता है, और इसी वजह से फोकस दूरी ज़्यादा, मतलब फोकस दूरी बढ़ जाता है, और इस वजह से हम दूर की वस्तु को भी देख पाते हैं। लेकिन जब हमें नज़दीक की वस्तु को देखना रहता है तो हम लोग आराम से देख लेते हैं। तो ऐसा इसलिए क्योंकि फोकस दूरी घट जाती है, यानी कि ये जो नेत्र लेंस को पक्ष्माभी पेशियाँ पकड़ी रहती है ये छोड़कर ढीला कर देती है, यानी कि नेत्र लेंस मोटा हो जाता है, और जब कोई भी चीज़ मोटा हो जाता है तो उससे प्रकाश चीर कर दूर तक नहीं जा पाती, नज़दीक में ही मिल जाती है। तो इसी वजह से जब ये नेत्र लेंस मोटा हो जाता है तो प्रकाश चीर कर दूर तक नहीं जा पाती है, नज़दीक में ही मिल जाती है, यानी कि फोकस दूरी घट जाती है, जिसकी वजह से हम नज़दीक के वस्तुओं को भी फोकस कर पाते हैं, यानी कि देख पाते हैं, ठीक है ना। तो फोकस दूरी घटाने और बढ़ाने का काम कौन कर रहा है, नेत्र लेंस। तो नेत्र लेंस की वह क्षमता जिससे फोकस दूरी घटाई जा सके या फिर बढ़ाई जा सके, उस क्षमता को कहते हैं हम लोग समंजन क्षमता। I hope आप लोग को समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं, दृष्टि क्षेत्र। दृष्टि क्षेत्र का मतलब होता है कितने एरिया तक के वस्तुओं को हम लोग देख सकते हैं, उसी को कहते हैं दृष्टि क्षेत्र, कितने डिग्री तक। तो देखिए दोनों आंख से हम 180 डिग्री तक के वस्तुओं को देख सकते हैं, यानी कि ये दोनों आंख हो गया और ये 180 डिग्री, मतलब ये एकदम सीधा ले लीजिए 180 डिग्री, यानी कि ये दोनों आंखें और यहाँ से आगे हम सब कुछ देख सकते हैं। आप लोग जानते हैं ना, ये होता है 180 डिग्री, ये 180 डिग्री और ये होता है 90 डिग्री, ठीक है। तो ये 90 डिग्री नहीं, 180 डिग्री, पूरा ये 180 डिग्री, मतलब कि ये पूरा इस तरह सीधा खींच दीजिए और इससे आगे सभी वस्तुओं को हम लोग देख पाएंगे। ऐसा तो कभी नहीं होगा कि पीछे देखना है तो आगे देखते हुए आंख को घुमाकर हम लोग पीछे देख पाएंगे, ज़्यादा देखेंगे तो आंख को घुमाकर यहाँ तक देख सकते हैं और इधर देखेंगे तो यहाँ तक देख सकते हैं, ठीक है। और इत-, इन दोनों लाइन के बीच जो डिग्री बनता है वो 180 डिग्री बनता है। इसी वजह से दृष्टि क्षेत्र जो होता है वो 180 डिग्री का होता है दोनों आंखों का। लेकिन अगर बात की जाए एक आंख की, एक आंख से हम कितना एरिया तक की वस्तु को देख सकते हैं, तो एक आंख से 150 डिग्री, याद रखना है, दोनों आंख से 180 डिग्री और एक आंख से 150 डिग्री, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं, न्यूनतम दूरी, स्पष्ट दर्शन की न्यूनतम दूरी, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा गया है, 25 सेंटीमीटर। स्पष्ट दर्शन यानी कि एकदम साफ साफ देखने की न्यूनतम जो दूरी होती है ना वो 25 सेंटीमीटर होती है, यानी कि हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा 25 सेंटीमीटर के नज़दीक की वस्तुओं को देख सकते हैं, उससे नज़दीक लाएंगे ना तो उतना साफ नहीं दिखाई देगा, ठीक है ना। तो 25 सेंटीमीटर न्यूनतम दूरी होती है साफ देखने की, यानी कि स्पष्ट दर्शन की न्यूनतम दूरी 25 सेंटीमीटर, उससे नज़दीक लेकर आएंगे ना तो उतना साफ साफ नहीं दिखाई देगा, ठीक है ना। तो स्पष्ट दर्शन की न्यूनतम दूरी 25 सेंटीमीटर। अब आगे बढ़ते हैं, दृष्टि दोष समझते हैं। दृष्टि दोष यानी कि अगर आंख में किसी भी तरह का दोष आ जाए तो उस तरह के दोष को कहते हैं दृष्टि दोष। तो देखिए ज़्यादातर लोगों का निकट दृष्टि दोष होता है। निकट दृष्टि दोष को कहते हैं हम लोग मायोपिया, ठीक है। यानी कि निकट दृष्टि दोष समझिए किसे कहते हैं, नाम है निकट दृष्टि दोष, यानी कि निकट का, नज़दीक का बिल्कुल सही सही दिखाई देगा, नज़दीक में कोई प्रॉब्लम नहीं है, निकट की वस्तु बिल्कुल साफ साफ दिखाई देगी, लेकिन दूर की वस्तु साफ साफ नहीं दिखाई देगी। यानी कि दूर की वस्तु देखने में जब प्रॉब्लम हो तो उसको कहते हैं हम लोग निकट दृष्टि दोष। निकट दृष्टि दोष नाम क्यों दिया गया है? निकट की वस्तु साफ साफ दिखाई दे रही है लेकिन फिर भी दोष है। किस चीज़ में दोष है? तो दूर की वस्तु देखने में दोष है, यानी कि दूर की वस्तु साफ साफ नहीं दिख पा रही है, तो इस वजह से इसका नाम क्या रख दिया गया है? निकट दृष्टि दोष, मायोपिया, ठीक है। यानी कि जिस वस्तु को निकट दृष्टि, जिस वस्तु को मैं बोल रही हूँ, जिस इंसान को निकट दृष्टि दोष हो जाता है, समझिए कि वो पास की नज़दीक की वस्तुओं को आराम से देख सकता है, नज़दीक की वस्तुओं को आराम से फोकस कर सकता है, लेकिन दूर की वस्तु को फोकस नहीं कर पाता है। यानी कि आप यूं कह सकते हैं कि निकट दृष्टि दोष जिस इंसान को हुआ रहता है उसकी फोकस दूरी घट गई रहती है, मतलब कि वो दूर की वस्तु को फोकस नहीं कर पा रहा है, यानी कि फोकस दूरी क्या हो गई है, घट गई है। तो ये भी क्वेश्चन याद रखिएगा कि निकट दृष्टि दोष में फोकस दूरी क्या होती है, तो घट जाती है। क्वेश्चन पूछ देता है और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और निकट दृष्टि दोष के उपचार के लिए किस लेंस का यूज किया जाता है, चश्मे में कौन सा लेंस डाला जाता है? तो वैसा लेंस जिसको प्रकाश चीर कर दूर तक जा सके, तभी तो दूर की वस्तु को फोकस कर पाएगी ना, दूर पर मिलेगी तो। <laughs> यानी कि इसमें पतला लेंस, वो लेंस जो बीच में पतला होता है उसको क्या कहते हैं, उसको हम लोग कहते हैं अवतल लेंस। जो लेंस बीच में पतला और साइड में मोटा होता है उस लेंस को कहते हैं अवतल लेंस। यानी कि निकट दृष्टि दोष के उपचार के लिए किस लेंस का यूज, तो अवतल लेंस का यूज होता है। चश्मे में कौन सा लेंस डाला जाता है, तो अवतल लेंस डाला जाता है, याद रखिएगा। और लगभग सभी लोगों को, ज़्यादातर लोगों को यही दोष होता है, दूरी ही खराब हो जाती है, निकट दृष्टि दोष। और आजकल तो सबसे ज़्यादा हो रहा है, लगभग सभी लोगों को निकट दृष्टि दोष ही हो रहा है। चश्मे में कौन सा लेंस लगेगा, अवतल लेंस, ठीक है। हमारे चश्मे में कोई लेंस नहीं है, यहाँ पर बहुत ज़्यादा लाइट लगा हुआ है ना, आप लोग मतलब कभी दिखाऊंगी मैं, लेकिन यहाँ पर बहुत ज़्यादा लाइट लगा हुआ है, इसे प्रोटेक्शन के लिए मैं यहाँ पर चश्मा लगाई हूँ। इसमें कोई लेंस नहीं है, यानी कि हमें कोई दृष्टि दोष नहीं है, ये ऊपर वाले का कर्म है कि हमें कोई दृष्टि दोष नहीं है, क्योंकि आजकल सबसे ज़्यादा लोगों को कोई ना कोई दोष रह ही रहा है, यानी कि दृष्टि दोष रहेगा, या तो निकट दृष्टि दोष, नहीं तो दूर दृष्टि दोष, नहीं तो जरा जरा दृष्टि दोष तो बूढ़े लोगों को होता है, लेकिन किसी किसी को मोतियाबिंद भी हो जा रहा है। सोचिए मोतियाबिंद का डायरेक्ट इलाज है क्या, ऑपरेशन, तो सोचिए। और आने वाले समय में एक वक्त ऐसा आएगा कि लगभग सभी लोग किसी ना किसी दृष्टि दोष से जूझ ही रहे होंगे, उनको कोई ना कोई दृष्टि दोष हुआ ही रहेगा। तो इसी वजह से पहले से ही मैं आप लोगों को सावधान कर दे रही हूँ, पहले से ही आप लोग सतर्क हो जाइए, सुधर जाइए, कम स्क्रीन देखिए, बैलेंस डाइट लीजिए, विटामिन ए और विटामिन डी, किसी भी न्यूट्रिएंट का कमी नहीं होना चाहिए शरीर में, प्राकृतिक चीज़ों से आप लोग रिलेट रहिए, प्रकृति से सुबह उठते उठते हरे भरे चीज़ों को देखिए, आँख को प्रोटेक्शन दीजिए, आँख को प्रोटेक्ट करना ज़रूरी होता है, बहुत कीमती चीज़ है, इसके बिना आप इस कलरफुल रंग बिरंगे संसार को नहीं देख पाएंगे। आप खुद रियलाइज़ कीजिए, आँख थोड़ा बंद कीजिए, आँख बंद कर लिए, उसके बाद से रियलाइज़ कीजिए सोचिए कि इसी तरह आँख नहीं रहेगा, आँख की रोशनी चली जाएगी तो इसी तरह ना सब कुछ दिखाई देगा, कुछ भी मतलब चारों तरफ अंधेरा दिखाई देगा। तो इससे भी आप लोग डर अपने अंदर लाइए और थोड़ा आप लोग सतर्क हो जाइए, थोड़ा अपने आदत में सुधार लाइए, कम स्क्रीन देखिए। सुबह उठने से लेकर रात को सोते समय तक सभी लोग मोबाइल पर स्क्रीन पर ही ताक रहे हैं। ये आदत बहुत ख़राब है, बहुत ख़राब। आप लोग बस ज़रूरत के हिसाब से, जैसे कि पढ़ रहे हैं तो पढ़ते समय स्क्रीन देखिए, उसके बाद से स्क्रीन पर नहीं देखना है। आगे बढ़ते हैं, अगला दोष है दूरदृष्टि दोष। दूरदृष्टि दोष को इंग्लिश में कहा जाता है हाइपरमेट्रोपिया। देखिए, दूरदृष्टि दोष में दूर की चीज़ तो साफ साफ दिखाई देगी, लेकिन नज़दीक की चीज़ साफ साफ नहीं दिखाई देती, यानी कि नज़दीक में दोष आ जाता है, नज़दीक की चीज़ों को देखने में दोष आ जाता है। तो उस तरह के दोष को कहते हैं दूरदृष्टि दोष। यानी कि दूरी तो ठीक है, दूर की वस्तु को तो आप लोग देख पा रहे हैं अच्छे से, लेकिन फिर भी दोष है। तो किस चीज़ में दोष है? तो नज़दीक की वस्तु को देखने में दोष है। तो हम यूँ कह सकते हैं कि दूरदृष्टि दोष में फोकस दूरी जो है ना वो बढ़ जाती है। हम दूर की वस्तु को देख सकते हैं साफ साफ, लेकिन नज़दीक की वस्तु नहीं देख पाते, यानी कि फोकस दूरी बढ़ जाती है। तो फोकस दूरी घटाने के लिए, नज़दीक की वस्तु देखने के लिए हमें कौन सा लेंस का यूज़ करना पड़ेगा? वैसे लेंस का यूज़ करना पड़ेगा जो बीच में मोटा हो और किनारों किनारों में पतला हो, यानी कि वो होता है उत्तल लेंस। तो दूरदृष्टि दोष के उपचार के लिए किस लेंस का यूज़ किया जाता है? तो उत्तल लेंस का यूज़ किया जाता है। यहाँ पर मैं लिख दे रही हूँ इस तरह, उत्तल लेंस का यूज़ किया जाता है, यानी कि चश्मे में उत्तल लेंस डाला जाता है। उत्तल लेंस बीच में मोटा होता है, उसको प्रकाश चीर कर दूर तक नहीं जा पाएगी, नज़दीक में ही मिल जाएगी, यानी कि फोकस दूरी घट जाएगी, जिसकी वजह से हम लोग नज़दीक की वस्तु को भी देख पाएंगे। ठीक है, तो चश्मे में क्या होता है, उत्तल लेंस डाल दिया जाता है, तो हम आसानी से चश्मा पहनकर नज़दीक की वस्तु को भी देख सकते हैं। ठीक है ना, तो ये हो गया निकट दृष्टि दोष और दूरदृष्टि दोष। आगे समझते हैं जरा दृष्टि दोष या फिर जरा दूरदर्शिता भी इसको कहते हैं, इंग्लिश में कहा जाता है प्रेसबायोपिया। देखिए, इस तरह के दृष्टि दोष में ना ना नज़दीक की वस्तु साफ साफ दिखाई देती है, ना दूर की वस्तु साफ साफ दिखाई देती है, यानी कि ज़रा ज़रा <laughs> नज़दीक दिखाई देता है, ज़रा ज़रा दूर दिखाई देता है, यानी ज़रा ज़रा सा दिखाई देता है, थोड़ा थोड़ा दिखाई देता है, नज़दीक और दूर, यानी कि दोनों खराब हो गई रहती है। तो इस तरह के दृष्टि दोष को क्या कहते हैं, ज़रा दृष्टि दोष, यानी कि जरा नज़दीक दिखाई देगा, ज़रा दूर दिखाई दे रहा है, ज़रा ज़रा दिखाई देगा, इसी वजह से इसका नाम क्या रख दिया गया है, ज़रा दृष्टि दोष या फिर ज़रा दूरदर्शिता। ठीक है, तो अब क्योंकि इसमें दोनों खराब हो गया है, दूरी भी और नज़दीकी भी, तो इसमें दो चश्मा लेना पड़ेगा। जब दूर की वस्तु देखना होगा तो हम लोग चश्मे लगा लेंगे और दूर की वस्तु को देखेंगे, और जब नज़दीक देखना होगा तो नज़दीक वाला चश्मा लगा लेंगे तो नज़दीक की वस्तु को देखेंगे, यानी कि हमें दो चश्मा लेकर घूमना पड़ेगा, तो फिर ये हो जाएगी दिक्कत। दो, एक तो चश्मा तो हम लोग कैरी नहीं कर पाते हैं, दो चश्मा कैसे कैरी, कैरी करेंगे। तो इसके लिए जो है ना दिमाग लगाया गया। क्या दिमाग लगाया गया कि एक ही चश्मे में क्यों ना हम दोनों लेंस को डाल दें, जो कि दूर की वस्तु को भी दिखा दे और नज़दीक की वस्तु को भी दिखा दे। तो देखते होंगे बूढ़े लोगों का जो चश्मा होता है ना, इस तरह होता होगा। एक मिनट, बूढ़े लोगों के चश्मे में ये लगभग प्रॉब्लम जो है ना बूढ़े लोगों के साथ ही होती है, ज़रा दूरदर्शिता। देखिए इस तरह, और चश्मा आप लोग देखे होंगे इस तरह होता है, इस चश्मे में क्या किया जाता है कि ऊपर वाला, आप लोग बूढ़े लोगों का चश्मा लेकर देखिएगा टच करके, नीचे वाला जो भाग होता है ना वो मोटा होता है, नीचे वाला जो लेंस होता है वो मोटा होता है, तो इसको कहते हैं हम लोग उत्तल लेंस, यानी कि नीचे उत्तल लेंस रहता है और ऊपर रहता है क्या, अवतल लेंस, ऊपर अवतल लेंस रहता है। ऊपर वाला लेंस जो है ना वो पतला होता है, यानी कि ऊपर अवतल लेंस डाला रहता है, यानी कि नीचे उत्तल लेंस, उत्तल लेंस क्योंकि बीच में मोटा होता है तो ये दूर तक, मतलब इस लेंस को प्रकाश चीर कर दूर तक नहीं जा पाती है, नज़दीक में ही मिल जाती है, यानी कि इससे हम लोग नज़दीक की वस्तु को देख पाते हैं। तो नीचे उत्तल लेंस होता है तो इससे नज़दीक की वस्तु को हम लोग देख पाते हैं, और अवतल लेंस क्योंकि ये बीच में पतला होता है तो प्रकाश चीर कर दूर तक जा सकती है, यानी कि दूर की वस्तु को हम लोग फोकस कर सकते हैं, दूर की वस्तु को देख सकते हैं। तो ऊपर होता है अवतल लेंस दूर की वस्तु देखने के लिए। तो आप लोग देखे होंगे बूढ़े लोग इस तरह का जिसमें दोनों लेंस लगा रहता है, वो धीरे से इस तरह चश्मा पहन लेते हैं और चश्मा पहनने के बाद, और जब उन्हें नज़दीक देखना होता है, जैसे कि पेपर वगैरह पढ़ना है, मोबाइल वगैरह देखना है, तो चश्मा के नीचे वाले भाग से देखेंगे। क्यों? क्योंकि चश्मा के नीचे वाले भाग में क्या है, उत्तल लेंस जो कि नज़दीक की वस्तु को दिखा देगा उनको, तो आराम से नीचे वाले भाग से देखते हैं या फिर पेपर वगैरह पढ़ते हैं। और अगर उन्हें दूर की वस्तु को देखना है तो फिर वो चश्मे के ऊपर वाले भाग से देखते हैं, क्योंकि ऊपर क्या है, अवतल लेंस लगा हुआ है जो कि दूर की वस्तु को भी दिखा देगा। तो इस तरह ये बूढ़े लोग चश्मा कैरी करते हैं, एक चश्मे में दोनों खसूसियत यानी कि दोनों विशेषताएं आ जाती है। आगे बढ़ते हैं, अगला जो दृष्टि दोष है ये आप लोगों के बुक में दिया गया है मोतियाबिंद। देखिए मोतियाबिंद जो है ना ये भी बूढ़े लोगों को ही होता है, जो पचास साठ साल के हो गए होंगे, वृद्धावस्था में ही मोतियाबिंद होता है। और आजकल तो जो चालीस बयालीस साल के लोग हैं उनको भी मोतियाबिंद हो जा रहा है। हमारे रिश्तेदार में एक इकतालीस साल के थे, उनको मोतियाबिंद हो गया था, तो उनको ऑपरेशन कराना पड़ा। तो देखिए मोतियाबिंद में क्या होता है, इसमें कोई दूरी नज़दीकी खराब नहीं होती है, मोतियाबिंद में वस्तु धुंधला दिखाई देने लगता है। इसमें होता यह है ना कि आँख का जो लेंस होता है, नेत्र लेंस, अभिनेत्र लेंस, ये धुंधला दूधिया हो जाता है, ठीक है, जिसकी वजह से धुआं धुआं की तरह सब कुछ दिखाई देता है, धुंधला धुंधला धुआं धुआं की तरह दिखाई देगा या फिर डबल ट्रिपल दिखाई देगा, यही होता है मोतियाबिंद में, ठीक है। तो मोतियाबिंद का इलाज है डायरेक्ट ऑपरेशन, इसका कोई इलाज नहीं है, डायरेक्ट ऑपरेशन ही आप लोगों को कराना पड़ेगा। और स्टार्टिंग में मोतियाबिंद का ऑपरेशन नहीं किया जाता है, मतलब थोड़ा थोड़ा अगर धुंधला दिखाई दे रहा है उस वक्त ऑपरेशन नहीं होता है, जब आपको ज़्यादा ही धुंधला दिखाई देने लगता है उस वक्त मोतियाबिंद का ऑपरेशन किया जाता है। तो ये हो गया मोतियाबिंद। I hope आप लोग को दृष्टि दोष समझ में आ गया होगा। अब जरा आगे बढ़ते हैं अगले टॉपिक की ओर, प्रिज्म से प्रकाश का अपवर्तन, क्योंकि आप लोग के बुक में ये टॉपिक दिया गया है और काफ़ी इंपॉर्टेंट भी है। देखिए प्रिज्म आप लोग जानते होंगे, दो त्रिभुजकार और तीन आयताकार सतहों से घिरे सतह को हम लोग प्रिज्म कहते हैं। प्रिज्म आप लोगों को मैं दिखा भी दे रही हूँ, देखिए स्क्रीन पर दिख रहा होगा, इसी को क्या कहते हैं, प्रिज्म। इसी प्रिज्म से प्रकाश का अपवर्तन यानी कि प्रकाश कैसे आर पार कर जाती है, यही आप लोगों को डायग्राम बनाकर बताना रहता है। तो चलिए समझ लेते हैं। वही प्रिज्म का जो आगे वाला यानी कि त्रिभुजकार वाला भाग है ना, वो मैं यहाँ पर बना दी हूँ और चलिए इसे अपवर्तन कराते हैं, यानी कि प्रकाश को आर पार कराते हैं। देखिए मान लीजिए इस तरह प्रकाश आई इस प्रिज्म पर, ठीक है, आने वाली किरण को क्या कहते हैं, आपतित किरण। तो मान लीजिए किरण आई और इस बिंदु पर आई, जिस बिंदु पर आती है उसको क्या कहते हैं, आपतन बिंदु। इस पर हम लोग 90 डिग्री का लाइन खींच देते हैं, ये हम लोग लाइन खींच दिए अभिलंब। अगर ये प्रिज्म नहीं रहता तो ये जो किरण है ये ऐसे सीधे चली जाती, चली जाती ना ऐसे सीधे, लेकिन अब ये प्रिज्म आ गया है जो कि कांच का बना हुआ है, यानी कि ये जो प्रकाश है हवा से अब कांच में एंटर करेगी। हवा यानी कि वायु क्या हो जाएगा, विरल, और कांच क्या हो जाएगा, सघन, क्योंकि कांच जो है ना वो उसकी डेंसिटी ज़्यादा है हवा की अपेक्षा, हवा की डेंसिटी कम है, हवा में प्रकाश की चाल ज़्यादा होगी और कांच में प्रकाश की स्पीड कम हो जाएगी, चाल कम हो जाएगी हवा की अपेक्षा, वायु की अपेक्षा। तो इस वजह से कांच, ये वाला कांच वाला माध्यम क्या कहलाएगा, सघन माध्यम, और बाहर वायु वाला माध्यम क्या कहलाएगा, तो विरल माध्यम कहलाएगा। तो ये जो किरण है ये विरल माध्यम से अब सघन माध्यम में एंटर करेगी। और आप लोग अभी क्या पढ़े, जब कोई किरण विरल माध्यम से सघन माध्यम में एंटर करती है तो वो अभिलंब की ओर मुड़ जाती है। तो वही घटना यहाँ पर भी होगा। देखिए प्रकाश इस तरह जा रही थी, लेकिन अब क्योंकि ये विरल से सघन माध्यम में जा रही है, वायु वाले माध्यम से कांच वाले माध्यम में जा रही है, तो ये अभिलंब की ओर मुड़ जाएगी, यानी कि ये है अभिलंब और ये इस तरह जा रही थी तो अब ये अभिलंब की ओर मुड़ जाएगी और इस तरह चली जाएगी, ठीक है ना। तो ये चली गई, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पर देखिए, फिर यहाँ पर सघन माध्यम है और फिर बाहर क्या है, विरल माध्यम है, यानी कि प्रकाश तो कांच में एंटर कर चुकी है, अब फिर बाहर तो निकलेगी ना, बाहर तो निकलेगी, तो फिर बाहर विरल माध्यम हो जाएगा, फिर वायु वाला माध्यम मिलेगा, और अंदर क्या है, सघन माध्यम, यानी कि कांच का माध्यम, यानी कि फिर से माध्यम परिवर्तन हो रहा है, यानी कि फिर से यहाँ पर दोबारा अपवर्तन होगा। अब मान लीजिए इसको फिर से, अब इस वाले सतह के लिए आपतित किरण मान लीजिए, तो मान लीजिए किरण आई और इस सतह पर यह आपतन बिंदु हो गया और इस पर नाइन्टी डिग्री का लाइन खींच दीजिए ऐसे, ठीक है। अब ये सघन माध्यम से विरल माध्यम में जा रही है, यानी कि कांच वाले माध्यम से ये अब वायु वाले माध्यम में जा रही है। तो जब कोई किरण सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाती है तो वो अभिलंब से दूर हटती है। वैसे ही इस किरण को ऐसे चले जाना चाहिए था, ऐसे चले जाना चाहिए था, ऐसे एकदम, लेकिन क्या अब ये इस तरह जाएगी? नहीं, अब ये अभिलंब जो है ना इससे दूर हट जाएगी और ऐसे चली जाएगी, ठीक है ना। तो दो बार अपवर्तन हुआ, देखिए इस प्रिज्म में दो बार अपवर्तन हुआ, एक ये वाले सतह पर, इसको ए बी सी डी मान लेते हैं, ए बी सी, सी मान लेते हैं, ए बी सी। देखिए दो बार अपवर्तन हुआ, एक ए बी वाले सतह पर और एक ए और सी वाले सतह पर। ए बी वाले सतह पर इस तरह प्रकाश आई और ये विरल से सघन माध्यम में जा रही थी तो अभिलंब की ओर मुड़ गई और उसके बाद से अपवर्तन हुआ। लेकिन फिर ए और सी वाले सतह पर फिर से दोबारा अपवर्तन हुआ, क्योंकि फिर से माध्यम परिवर्तन हो रहा था, सघन माध्यम से विरल माध्यम में जा रही थी तो वो अभिलंब से दूर हट गई। जाना चाहिए था उसको इस तरह, लेकिन वो अभिलंब से इस तरह दूर हट गई और इस तरह चली गई इस दिशा में, ठीक है। यानी कि दो बार यहाँ पर अपवर्तन हुआ। अब देखिए यहाँ पर आप लोग को थोड़ा सा नामकरण कर देना है, इसको मान लेते हैं हम लोग जी और इसको एच मान लेते हैं। ज़रूरी नहीं कि मैं जी एच मानूँ, मानी हूँ तो आप लोग भी जी एच ही मानेंगे, आप कोई और यहाँ पर एक्स वाई मान सकते हैं, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। तो इसको जी मान लेते हैं, इस वाले बिंदु को एच मान लेते हैं, इसको आई मान लेते हैं और इसको जे मान लेते हैं। तो देखिए ए बी वाले सतह पर जी एच ये जो किरण आई है, आने वाली किरण को क्या कहते हैं, आपतित किरण। तो जी एच हो गई आपतित किरण, उसके बाद से एच आई हो गई अपवर्तित किरण, क्योंकि अपवर्तित हो, अपवर्तन हो गया है इसका, ठीक है। अभिलंब और आपतित किरण के बीच के कोण को क्या कहते हैं, आपतन कोण। तो ये हो गया एंगल आई। अब देखिए ये है अपवर्तन, अप, अपवर्तित किरण और अपवर्तित किरण और अभिलंब के बीच के कोण को क्या कहते हैं, एंगल are कहते हैं। लेकिन यहाँ पर दो बार है, यहाँ पर भी अभिलंब है, तो अपवर्तित किरण और इस अभिलंब के बीच के कोण को भी तो एंगल are कहेंगे ना। तो दोनों एंगल आर आर हो जा रहा है, तो इसको अलग अलग कर दीजिए, आर वन और are to दे दीजिए, यानी कि दोनों ही अपवर्तन कोण है, एंगल आर वन और एंगल are to. उसके बाद से यहाँ पर ए और सी वाले सतह पर दोबारा अपवर्तन हुआ है, यानी कि दो बार अपवर्तन के बाद जो किरण बाहर निकलती है उसको हम लोग निर्गत किरण कहते हैं। तो इस किरण को क्या कहेंगे? निर्गत किरण कहेंगे। ठीक है, निर्गत किरण हो गई। देखिए ये आपतित किरण, ये अपवर्तन हुआ तो अपवर्तित किरण, और फिर दो बार अपवर्तन के बाद ये बाहर निकली ना तो इसको कहेंगे निर्गत किरण। निर्गत किरण और इस अभिलंब के बीच के कोण को कहा जाता है एंगल ई, यानी कि निर्गत कोण। ठीक है, तो यही चीज़ आप लोगों को दिखा देना है लिखकर। आगे बढ़ते हैं, प्रिज्म से प्रकाश का वर्ण विक्षेपण। देखिए वर्ण का मतलब होता है रंग, कलर, और विक्षेपण का मतलब होता है बट जाना, विभक्त हो जाना। यानी कि वर्ण विक्षेपण का मतलब होता है अलग अलग रंगों में विभक्त हो जाना, अलग अलग रंगों में बट जाना। अब यहाँ पर अलग अलग रंगों में कौन बटेगा? तो प्रकाश बटेगा, प्रकाश का वर्ण विक्षेपण होगा। आप लोग जानते हैं प्रकाश सात रंगों से मिलकर बना होता है। इसी वजह से इस दुनिया में जितनी भी चीज़ें हैं ना उसका रियल रंग हो है, मतलब वो जिस रंग में है उसी रंग में हम लोग देख पाते हैं, क्योंकि प्रकाश के अंदर सात रंग होता है। इसी वजह से इस दुनिया में जितने भी रंग हैं और जो वस्तु जिस कलर की है उस वस्तु को हम उस कलर में देख पाते हैं, उस रंग में देख पाते हैं। मान लीजिए सूरज से जो प्रकाश आ रहा है वो भी तो सात रंग से ही ना मिलकर बना है, तो उससे जो प्रकाश, सूरज से प्रकाश आ रहा है वो सात रंगों से मिलकर बना होता है। अब वही श्वेत प्रकाश यानी कि वही प्रकाश सात रंगों में बट जाएगा तो उसी को क्या कहेंगे? प्रकाश का वर्ण विक्षेपण कहेंगे। तो चलिए बांटते हैं इसको। प्रिज्म से होकर जब प्रकाश जाता है ना तो वो सात रंगों में बट जाता है। देखिए यहाँ पर ये है प्रिज्म और इससे इस तरह प्रकाश आया और प्रकाश इस तरह टकराने, यहीं पर अपवर्तन के बाद ये सात रंगों में बढ़ जाता है। देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, यहीं पर सात रंगों में बढ़ जाता है और बाहर निकल जाता है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, और यहाँ पर एक पर्दा लगा दिया जाता है। इसी पर्दे पर ये सातों रंग की एक पट्टी बन जाती है। देखिए इस तरह प्रिज्म रहता है और इस प्रिज्म से प्रकाश को जब गुजारा जाता है ना तो ये प्रकाश सात रंगों में विभक्त हो जाता है, यानी कि सात रंगों में बढ़ जाता है और बाहर एक सफ़ेद कलर का पर्दा लगा दिया जाता है। इसी पर्दे पर ये सातों रंग की पट्टी बन जाती है और उसी पट्टी को कहा जाता है क्या? स्पेक्ट्रम। यहाँ पर जो सातों रंग की पट्टी बनी होती है ना उसको कहते हैं हम लोग स्पेक्ट्रम, और हिंदी में कहा जाता है क्या? वर्णपट। याद रखिएगा, वर्णपट। तो यहाँ पर आप लोगों को भूलना नहीं है, याद रखिएगा कि जब प्रिज्म से प्रकाश को गुजारा जाता है तो वो सात रंगों में बट जाता है। प्रकाश का सात रंगों में बट जाना ही, प्रकाश का सात रंगों में विभक्त हो जाना ही क्या कहलाता है? प्रकाश का वर्ण विक्षेपण कहलाता है। और बाहर एक पर्दा लगा दिया जाता है जिस पर सातों रंग की एक पट्टी बन जाती है और उस पट्टी को कहा जाता है स्पेक्ट्रम या फिर वर्णपट। और ये सातों रंग कौन कौन सा होता है, इनके क्या नाम है, याद रखने का ट्रिक भी आप लोगों को पता होगा। विबग्योर, वी आई बी, विब और ग्योर, ग्योर, ये हो गया। यानी कि वी से वायलेट, आई से इंडिगो, बी से ब्लू, जी से ग्रीन, ये वाई से येलो, ओ से ऑरेंज, रे से रेड। हिंदी में भी बैजानी हपी नाला, बै जा नी ह पी ना और ला, बैजानी हपी नाला। बै से बैंगनी वायलेट, वी से वायलेट यानी कि बैंगनी, आई से इंडिगो यानी कि जामुनी, बी से ब्लू यानी कि नीला, और जी से ग्रीन यानी कि हरा, वाई से येलो यानी कि पीला, और ओ से ऑरेंज यानी कि नारंगी जिसको गांव देहात में संतरा कलर कहा जाता है, और आर से रेड यानी कि लाल। तो बैजानी हपी नाला, ये सातों रंग को याद रखने का ट्रिक है। बैजानी हपी नाला, बैजानी हपी नाला, चार पांच बार बोलेंगे याद हो जाएगा। विबग्योर, विबग्योर इंग्लिश में भी याद कर सकते हैं, हिंदी में भी याद कर सकते हैं, बस नीचे से आप लोग को सजाना है। बैजानी हपी नाला, ये आप लोग याद किए हैं ना, तो इसको नीचे से सजाना है, बैजानी हपी नाला और विबग्योर। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, ये जो लाइट आई थी इसको जाना चाहिए था इस तरह सीधा, लेकिन इसका अपवर्तन हुआ और ये सात रंगों में बट गई, और सातों रंग का नाम बैजानी हपी नाला। यहाँ पर बैंगनी, जामुनी, नीला, हरा, पीला, नारंगी और लाल, ठीक है। तो यहाँ पर ये सातों रंग में विभक्त हो गई, लेकिन यहाँ पर ध्यान दीजिए सातों रंग में कौन सा रंग है जो सबसे ज़्यादा विचलित हुआ है, यानी कि अपने रास्ते से भटका है। देखिए इस तरह प्रकाश आ रही थी, इसको जाना चाहिए था इस तरह, लेकिन ये अपने रास्ते से भटक गई और सात रंगों में बढ़ गई। अब ये सातों रंग में से कौन सा ऐसा रंग है जो इस रास्ते से सबसे ज़्यादा भटका है, तो वो है बैंगनी। सबसे ज़्यादा दूर कौन है, वो बैंगनी है, ठीक है। तो याद रखिएगा जिस रंग का सबसे ज़्यादा विचलन होता है, यानी कि जिस रंग का सबसे ज़्यादा विचलन होता है वो रंग कौन सा है, बैंगनी। यानी कि किस रंग का विचलन कोण सबसे ज़्यादा है, विचलन कोण सबसे ज़्यादा होता है बैंगनी का, ये है बैंगनी। और देखिए किस रंग का विचलन कोण सबसे कम है, अपने रास्ते से कौन सबसे कम भटका है, तो वो है लाल, ये सबसे नज़दीक है, यानी कि कम ये भटका है। तो सबसे कम विचलन कोण ये है ज़्यादा और ये है कम। कम विचलन कोण किस रंग का होता है, कम विचलन कोण लाल रंग का होता है। ये आप लोग के एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है, याद रखिएगा। अब देखिए यहाँ पर तरंग दैर्ध्य पूछा जाता है कि किस रंग का तरंग दैर्ध्य ज़्यादा है। तरंग का मतलब समझते हैं ना, लहर। आप लोग जो बोलते हैं ना आवाज़, उसका भी एक तरंग होता है। आप लोग खुद मोबाइल पर अपनी आवाज़ को रिकॉर्ड कीजिएगा, जब आप लोग रिकॉर्ड करते हैं तो इस तरह इस तरह होता है ना, फिर इस तरह इस तरह, फिर इस तरह इस तरह होता होगा। तो इसी को क्या कहते हैं, तरंग यानी कि लहर। जब पृथ्वी कंपन भी करती है ना, भूकंप आता है, तो पृथ्वी के कंपन को भी इसी तरह दिखाया जाता है, इस तरह इस तरह। जब धीरे धीरे कंपन करती है तो इस तरह इस तरह, तेज थोड़ा सा होती है तो इस तरह इस तरह, बहुत तेज होती है तो इस तरह इस तरह। तो इसी को क्या कहते हैं, इसी को कहते हैं तरंग यानी कि लहर, ठीक है ना। और एक तरंग, इसको कहेंगे एक तरंग, ठीक है, एक चक्कर। देखिए तरंग को एक चक्कर में, यहाँ से लेकर यहाँ तक एक चक्कर हो रहा है ना, तो तरंग को एक चक्कर में जितना दूरी तय करनी पड़ती है ना, उसी दूरी को हम लोग कहते हैं तरंग दैर्ध्य। तरंग दैर्ध्य को इंग्लिश में कहा जाता है वेवलेंथ, यानी कि वेव जो है ना तरंग, उसकी लेंथ को, उसके एक तरंग की लेंथ को हम लोग क्या कहते हैं, वेवलेंथ यानी कि तरंग दैर्ध्य कहते हैं। देखिए ये एक तरंग है, इसको एक चक्कर में, देखिए यहाँ पर ये जो तरंग है इसको एक चक्कर में जितना दूरी तय करना पड़ा है, इतना दूरी तय करना पड़ा है ना, तो इसी दूरी को हम लोग क्या कहते हैं, तरंग दैर्ध्य कहते हैं। इसी लेंथ को कहते हैं हम लोग वेवलेंथ। यहाँ पर क्वेश्चन पूछा जाता है कि किस रंग का तरंग दैर्ध्य ज्यादा है, तो देखिए जिस रंग का तरंग दैर्ध्य सबसे ज्यादा होता है वो लाल रंग होता है, और जिस रंग का तरंग दैर्ध्य सबसे कम होता है वो बैंगनी कलर बैंगनी रंग होता है। लाल रंग का तरंग दैर्ध्य ज़्यादा होता है, इस वजह से लाल रंग को खतरे के संकेत के रूप में भी यूज किया जाता है। देखिए तरंग दैर्ध्य ज़्यादा होने का मतलब क्या, तरंग दैर्ध्य ज़्यादा होने का मतलब होता है कि तरंग को एक चक्कर लगाने में ज़्यादा दूरी तय करना पड़ेगा और इस वजह से जितने भी तरंग होंगे वो ज़्यादा दूरी तय करेंगे, यानी कि वो रंग ज़्यादा दूरी तक जाएगा। तो लाल रंग जो होता है ना, ये ज़्यादा दूर तक जाता है, यानी कि दूर से ही हमें लाल रंग दिख जाता है। लाल रंग का आप कपड़ा ले लीजिए, दूर से ही दिख जाएगा। लाल रंग का कोई एक बल्ब जला दीजिए प्योर लाल रंग का, दूर से ही हमें दिख जाता है, ठीक है। तो इसी वजह से लाल रंग को खतरे के संकेत के रूप में भी यूज़ किया जाता है। और इस चीज़ को भैंस भी समझती है। सोचिए भैंस कितना समझदार है, समझती है कि लाल रंग मतलब खतरा, और इस वजह से लाल रंग देखते ही वो गुस्से में आ जाती है और मारने के लिए दौड़ती है। लाल रंग का रुमाल उसके सामने दिखा दीजिए, या फिर सबसे अच्छा रहेगा आप लाल रंग का कपड़ा पहनकर चले जाइए, आपको बिना मारे वो छोड़ेगी नहीं। जहाँ पर देखती है ना लाल रंग, वो एकदम गुस्से में आ जाती है और वो अपना आपा खो बैठती है। तो चलिए यहाँ तक तो सारा टॉपिक कंप्लीट हो गया। अब इस चैप्टर में मात्र दो टॉपिक बचा हुआ है, चलिए इसको भी हम लोग फटाफट कंप्लीट कर लेते हैं और फिर हम लोग अगले चैप्टर की तरफ चलेंगे। अब आइए हम लोग अगले टॉपिक को समझ लेते हैं। देखिए अगला टॉपिक है इंद्रधनुष, काफी आसान है। अभी जो हम लोग प्रिज्म से अपवर्तन के बाद प्रकाश का वर्ण विक्षेपण हुआ था, वही घटना इंद्रधनुष के साथ, मतलब इंद्रधनुष बनता है इसी के कारण। देखिए इंद्रधनुष तीन घटना के कारण बनता है। पहले तो प्रकाश का अपवर्तन होता है, उसके बाद से प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है और तब प्रकाश का वर्ण विक्षेपण होता है। इंद्रधनुष कैसे बनता है? हमारे, हमारे पृथ्वी का जो वायुमंडल है, जब बारिश हुई रहती है तो वायुमंडल में बारिश की छोटी-छोटी बूंदें लटकी हुई होती हैं, ठीक है। और जब प्रकाश उन बूंदों से होकर गुजरता है ना, तो उस जो जो प्रकाश की छोटी-छोटी बूंद होती है उससे प्रकाश का अपवर्तन होता है, फिर उसके बाद से पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है और तब प्रकाश का वर्ण विक्षेपण हो जाता है, यानी कि प्रकाश सात रंगों में बढ़ जाती है। और इस घटना के कारण प्रकाश का आसमान में प्रकाश की जो है ना सात रंगों की एक पट्टी दिखाई देने लगती है, उसी को हम क्या कहते हैं, इंद्रधनुष यानी कि रेनबो कहते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। आकाश का रंग नीला क्यों दिखाई देता है? देखिए आप लोग जानते हैं प्रकाश सात रंगों से मिलकर बना हुआ होता है। तो जब सूर्य से प्रकाश आता है ना, तो ये जो पृथ्वी का वायुमंडल है, ठीक है, तो होता यह है कि जब सूर्य से प्रकाश आता है और पृथ्वी के वायुमंडल में जो छोटे-छोटे कण होते हैं उनके अंदर एक ऐसी प्रवृत्ति होती है कि वो सिर्फ नीले रंग के प्रकाश को ही प्रकीर्णित करते हैं, यानी कि बिखेर देते हैं, जिस वजह से प्रकाश से आने वाली जो, जो सूर्य से आने वाली किरणें हैं उनमें सातों रंग होते हैं, लेकिन सातों रंग में से केवल जो नीला रंग का प्रकाश होता है ना वो बिखर जाता है, जिसकी वजह से आसमान का रंग जो है ना, आकाश का रंग नीला दिखाई देता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला टॉपिक है सूर्योदय तथा सूर्यास्त के समय सूर्य तथा आकाश का रंग लाल क्यों दिखाई देता है। सूर्योदय यानी कि जब सूर्य उगता है, सूर्य का उदय होता है, और सूर्यास्त यानी कि जब सूर्य डूबता है, तो उस वक्त सूर्य तथा आकाश का रंग हल्का लाल दिखाई देता है। ऐसा क्यों? देखिए ऐसा इसलिए होता है ना कि सूर्योदय या फिर सूर्यास्त के समय सूर्य की किरणें तिरछी होकर हम तक पहुंचती है, जिस वजह से जो सूर्य की जो प्रकाश हम तक पहुंचती है उसमें सात रंग होते हैं। सात रंगों में से बाकी जितने भी छह रंग होते हैं ना, वो हम तक पहुंचते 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 उनका बिखराव हो जाता है। लेकिन लाल रंग का क्योंकि तरंग दैर्ध्य ज़्यादा होता है, इस वजह से लाल रंग का तरंग, तरंग दैर्ध्य ज़्यादा होने की वजह से वो हम तक पहुंच जाती है, जिस वजह से केवल लाल रंग ही आसमान में दिखाई देते हैं। और इस वक्त और इसी कारण जो है ना सूर्य तथा आकाश का रंग हल्का लाल दिखाई देता है, बस और कोई बात नहीं है। बाकी छह जो प्रकाश का रंग है छह रंग, वो उनका बिखराव हो जाता है, वो प्रकीर्णित हो जाती है, लेकिन केवल लाल रंग क्योंकि उसका तरंग दैर्ध्य सबसे ज़्यादा होता है वो हम तक पहुंच पाती है, जिसकी वजह से हमें सूर्य तथा आकाश का रंग लाल दिखाई देता है सूर्योदय तथा सूर्यास्त के समय। देखिए मान लीजिए ये हम लोग का पृथ्वी है, ठीक है, ये सूर्य के उगने का है और ये सूर्य के डूबने का समय है। तो इस वक्त क्या होता है, सूर्य को तिरछा होकर हम तक पहुंचना पड़ता है। यहाँ पर मान लीजिए आप हैं, ठीक है, तो सूर्य को तिरछा होकर आना पड़ता है, जिसको वजह से सूर्य के जो छह रंग होते हैं वो इसी वायुमंडल के कणों के कारण बिखर जाते हैं, यानी कि वायुमंडल के कण बिखेर देते हैं, वो हम तक नहीं पहुंच पाते हैं, लेकिन केवल लाल रंग ही हम तक पहुंच पाते हैं क्योंकि लाल रंग का तरंग दैर्ध्य ज़्यादा होता है। तो इस वजह से हमें आकाश का रंग लाल दिखाई देता है। और यही घटना होती है सूर्यास्त के समय भी, यानी कि सूर्यास्त के समय भी तिरछा होकर आना पड़ता है, इस वजह से। हो गया बात खत्म। आगे बढ़ते हैं, प्रकाश का प्रकीर्णन यानी कि स्केटरिंग ऑफ लाइट किसे कहते हैं। देखिए प्रकाश का वायुमंडल के धूल कणों, धुआं तथा धूल कणों के द्वारा अलग-अलग दिशाओं में फैल जाना ही, अलग-अलग दिशाओं में बढ़ जाना ही क्या कहलाता है, प्रकाश का प्रकीर्णन कहलाता है। देखिए मान लीजिए आप लोग जानते हैं कि हमारे वायुमंडल में छोटे-छोटे बहुत कण हैं, इस तरह छोटे-छोटे धूल धुआं बहुत सारे छोटे-छोटे कण हैं, ठीक है। तो जो प्रकाश आती है ना, तो मान लीजिए एक कण है इस तरह आई और इस कण से टकराई और इधर चली गई, ठीक है। उसी तरह प्रकाश मान लीजिए इस एक कण पर आई, इस पर आई और इससे टकराई और वो इधर चली गई, ठीक है। दूसरी कण मान लीजिए इस दूसरी प्रकाश इस तरह आई और इससे टकराई और वो उधर चली गई, ठीक है। उसी तरह मान लीजिए दूसरी प्रकाश एक और आई और इससे टकराई और ये इधर चली गई, ठीक है। उसी तरह एक और प्रकाश को लाइए इस कण पर, ये कण से टकराई और ये जो कण है इसको किधर परावर्तित कर दी, इधर बिखेर दी, इधर बिखेर दी। तो आप देख सकते हैं ये जो छोटे-छोटे वायुमंडल के कण है ना, इसी तरह प्रकाश को अलग-अलग दिशाओं में, कोई इधर बिखर गया, कोई इधर बख-, बिखर गया, कोई इधर बिखर गया, कोई इधर बिखर गया। तो ये वायुमंडल के जो छोटे-छोटे कण हैं वो प्रकाश को अलग-अलग दिशाओं में बिखेर देते हैं, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, प्रकाश का प्रकीर्णन यानी कि स्केटरिंग ऑफ लाइट कहते हैं। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि प्रकाश के जो कण होते हैं उनका सतह, उनका सतह उबड़ खाबड़ होता है। वायुमंडल में जितने भी कण होते हैं वो प्रकाश को अलग-अलग दिशाओं में इसीलिए बिखेर देते हैं क्योंकि वो जो कण होते हैं उनका सतह यानी कि सरफेस उबड़ खाबड़ होता है, जिस वजह से उनके सतह पर जब प्रकाश पड़ता है ना, तो मान लीजिए इस तरह पड़ा तो कोई इधर चला गया, और कोई इस तरह पड़ा तो इस तरह इधर चला गया। मान लीजिए कोई इस तरह आया प्रकाश तो वो उसका परावर्तन इधर हो जाएगा, कोई यहाँ पर आया तो उसका इधर हो जाएगा परावर्तन। इसी तरह अलग-अलग दिशाओं में रफ सतह होने के कारण, खुरदरा सतह होने के कारण, क्योंकि वायुमंडल के जो कण होते हैं उनका सतह खुरदुरा होता है, तो खुरदरा होने के कारण ये अलग-अलग दिशाओं में बिखेर देते हैं, यानी कि प्रकाश का प्रकीर्णन होता है। लेकिन अगर चिकना सतह रहता है इस तरह तो एक ही दिशा में परावर्तन होता है, इस तरह एक ही दिशा में होता है, इस तरह एक ही दिशा में। लेकिन खुरदुरा सतह होने के कारण अलग-अलग दिशाओं में क्या हो जाता है, प्रकाश बिखेर बिखर जाते हैं, जिसकी वजह से प्रकाश का प्रकीर्णन हो जाता है, ठीक है। तो प्रकाश का प्रकीर्णन समझ में आ गया, प्रकाश का अलग-अलग दिशाओं में बिखर जाना क्या कहलाता है, प्रकाश का प्रकीर्णन। अब देखिए इसी पर आधारित होता है टिंडल प्रभाव। टिंडल नाम के वैज्ञानिक थे और उन्होंने प्रकाश के प्रकीर्णन यानी कि स्कैटरिंग ऑफ लाइट पर कुछ एक्सपेरिमेंट किया, जिसकी वजह से उन्हें जो प्रभाव, जो इफेक्ट देखने को मिला, उसी को उन्होंने अपने नाम पर ही नाम रख दिया, क्या, टिंडल प्रभाव यानी कि टिंडल इफेक्ट। क्या है ये इफेक्ट? तो टिंडल ने बताया कि जब हम कोई एक नॉर्मल सोल्यूशन, एक विलयन लेते हैं और मान लीजिए एक कांच का गिलास है, इसमें हम लोग एक विलयन डाल दिए, जैसे कि मान लीजिए पानी डाल दिए, खाली सिर्फ पानी, पानी आप यूँ कह सकते हैं, इस खाली गिलास में हम पानी डाल दिए, ठीक है, और इधर से हम लोग लाइट जलाए तो केवल प्रकाश इधर से इधर क्या हो जाएगा, प्रकाश का अपवर्तन हो जाएगा, यानी कि प्रकाश आर पार कर जाएगी, लेकिन हमें दिशा नहीं पता चलेगा, दिशा नहीं दिखाई देगा। लेकिन अगर इस कांच के गिलास में हम एक कोलाइडी विलयन डालते हैं, कोलाइडी विलयन का मतलब होता है वैसा विलयन जिसके कण हमेशा गतिशील हो। जैसे कि अगर आप एक गिलास में मिट्टी डालेंगे तो मिट्टी नीचे जाकर बैठ जाएगा, तो उसका कण नीचे जाकर बैठ जा रहा है ना। लेकिन अगर आप गिलास में पानी लेकर और उसमें डिटॉल डालते हैं तो डिटॉल हमेशा उस पानी में घूमता रहेगा, यानी कि उसके कण, डिटॉल के कण जो है ना घूमते रहेंगे, तो उसी को क्या कहेंगे हम लोग, कोलाइडी विलयन। और इस तरह के बहुत सारे एग्जाम्पल है, जरूरी नहीं है कि पानी में डिटॉल डालकर ही कोलाइडी विलयन बनाया जा सकता है, ठीक है। जिस विलयन के कण हमेशा गतिशील रहे, गति करते रहे, उस तरह के विलयन को कहते हैं कोलाइडी विलयन। तो पानी में अगर आप डिटॉल डाल दिए तो उसके कण हमेशा गति करते रहेंगे, तो उसको क्या कहेंगे, कोलाइडी विलयन। तो वही बता रहे थे टिंडल नामक वैज्ञानिक कि अगर आप इस कांच के ग्लास में कोलाइडी विलयन डालते हैं तो कोलाइडी विलयन डालने के बाद जब इधर से आप लाइट जलाएंगे ना तो प्रकाश का अपवर्तन तो होगा, लेकिन दिशा भी मालूम चल जाएगा, यानी कि ये जो प्रकाश आप इधर से लाइट जलाएंगे तो इस कांच के ग्लास में एक रेखा भी बन जाएगी, इस तरह सीधी रेखा भी बन जाएगी, यानी कि दिशा भी दिख जाएगा। इस तरह के प्रभाव को क्या कहते हैं, टिंडल प्रभाव। तो यही जो है ना टिंडल नामक वैज्ञानिक ने बताया था कि जो वायुमंडल के कण होते हैं वो प्रकाश को अलग-अलग दिशाओं में बिखेरते हैं, लेकिन ये हमें दिखाई भी दे देता है, इसका इफेक्ट भी हमें देखने को मिलता है, जिसे हम क्या कहते हैं, टिंडल इफेक्ट कहते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला टॉपिक है वायुमंडलीय अपवर्तन। वायुमंडलीय अपवर्तन किसे कहते हैं? वायुमंडल के कारण जो अपवर्तन होता है उसे कहते हैं वायुमंडलीय अपवर्तन। और वायुमंडलीय अपवर्तन के कारण ही हमें तारे टिमटिमाते हुए नजर आते हैं। कैसे, चलिए समझ लेते हैं। आप लोग जानते हैं पृथ्वी के चारों तरफ क्या है, वायुमंडल है, ठीक है, और इसमें हवाएं इधर से इधर, कभी इधर से इधर, ठीक है, यानी कि हवाएं, वायुमंडल की जो है हवाएं हैं वो कभी इधर से इधर, कभी इधर से इधर, कभी इधर से इधर, कभी इधर से चलती ही रहती हैं, ठीक है। और जो तारा होता है, तारे से जो प्रकाश आते हैं ना, वो इस वायुमंडल की हवाओं से कभी इधर जाते हैं, कभी इधर जाते हैं, कभी इधर जाते हैं, और तब हमारी आंख तक पहुंचते हैं। तो हमारी आंख को ऐसा लगता है कि यहीं से होकर आ रहे हैं, यहीं से होकर आ रहे हैं, यहाँ से होकर आ रहे हैं। और फिर कभी हवाएं इधर चलती है तो ये प्रकाश जो है ना इधर चला जाता है, तो कभी लगता है कि हाँ यहाँ से आ रहे हैं, यानी कि कभी यहाँ हमें तारा दिखता है, कभी यहाँ। इसी वजह से तारा जो है ना टिमटिमाता हुआ नजर आता है। तो याद रखिएगा, तारे जो टिमटिमाते हैं वो किस घटना के कारण, तो वायुमंडलीय अपवर्तन के कारण, ठीक है। और वायुमंडलीय अपवर्तन के कारण ही सूर्योदय होने से दो मिनट पहले ही हमें सूर्य दिखाई देता है और सूर्यास्त होने के बाद दो मिनट बाद तक हमें सूर्य दिखाई देता है। अग्रिम सूर्योदय तथा सूर्यास्त अगला टॉपिक है, यानी कि जब सूर्योदय होता है ना, सूर्य निकलता है, तो सूर्य निकलने के दो मिनट पहले से ही हमें सूर्य दिखाई देता है, और सूर्य डूब जाता है ना तो डूब जाने के दो मिनट बाद तक हम सूर्य को देख पाते हैं, यानी कि दो मिनट सूर्योदय और दो मिनट सूर्यास्त। हम लोग सूर्य को चार मिनट एक्स्ट्रा देख पाते हैं, सिर्फ और सिर्फ किसके कारण, वायुमंडलीय अपवर्तन के कारण। देखिए क्या होता है, ये पृथ्वी है, मान लीजिए पृथ्वी पर आप खड़े हुए हैं और यहाँ पर सूर्य है, आप सूर्य को देख रहे हैं। अभी सूर्य उदय नहीं हुआ है, ये जो लाइन है ना खींच दी मैं, इससे ऊपर जाएगा तो सूर्य हमें दिखाई देगा। अभी सूर्य इस लाइन से, इस रेखा से नीचे है, यहाँ पर है सूर्य, और इससे प्रकाश की किरणें निकल रही है, इस तरह निकलती है प्रकाश की किरणें, ठीक है।
और आप जानते हैं पृथ्वी के चारों तरफ क्या है, वायुमंडल, हवाएं चल रही हैं। तो होता ये है ना कि सूर्य से जो प्रकाश की किरणें हमारी आंखों तक आती है तो ये वायुमंडलीय अपवर्तन के कारण टेढ़ा होकर आती है इस तरह। तो हमें लगता है कि ये जो प्रकाश आ रहा है यहाँ से आ रहा है, यहाँ से। इसी वजह से सूर्योदय होने से पहले, यानी कि अभी सूरज निकला नहीं है, ये है रियल, अभी अभी सूरज जो है ना यहाँ पर है, लेकिन हमें सूर्योदय होने से पहले ही सूरज दिखाई देने लगता है। ये जो सूरज हमें दिखाई देता है ना, ये रियल वाला सूरज नहीं होता है, ठीक है, ये आभासी सूरज होता है जो हमें दो मिनट पहले ही दिख जाता है, ठीक है। और इसी तरह सूर्यास्त के समय भी होता है, सूरज जो है ना डूब जाता है, इस तरह सूरज डूब गया, लेकिन फिर भी इससे जो प्रकाश की किरणें हमारे आंखों तक पहुंच रही, पहुंच रही होती है ना, वो वायुमंडलीय अपवर्तन के कारण तिरछा होकर पहुंचती है, जिसकी वजह से हमें दिखाई देता है कि अभी सूर्य यहीं पर है, यानी कि ये तिरछी किरणें होकर जाती है तो हमें लगता है कि सूर्य की किरणें जो है ना यहीं से होकर आ रही है। तो इस वजह से हम सूर्यास्त होने के दो मिनट बाद तक भी सूर्य को देखते हैं। तो ये हो गया, यही यही घटना होता है, वायुमंडलीय अपवर्तन के कारण ही चार मिनट एक्स्ट्रा हम लोग सूर्य को देख पाते हैं, ठीक है ना। तो चलिए, I hope आप लोगों को ये सारा टॉपिक समझ में आ गया होगा। बस यही लास्ट टॉपिक था यहाँ पर फाइनली दूसरा चैप्टर मानव नेत्र तत्व। अब आइए अगले चैप्टर की तरफ बढ़ते हैं। तीसरे चैप्टर का नाम है विद्युत, यानी कि इलेक्ट्रिसिटी। विद्युत के बारे में आप लोगों को पढ़ना है कि आखिर विद्युत धारा है क्या, मतलब इसमें सबसे पहला टॉपिक क्या है, विद्युत धारा, व्हाट इज इलेक्ट्रिक करंट, ठीक है। तो नॉर्मली आप लोग जानते होंगे, कहा जाता है कि इलेक्ट्रॉनों के प्रवाह को विद्युत धारा कहते हैं। जिस तरह पानी अगर धड़ाधड़ प्रवाहित होने लगे तो पानी की धारा यानी कि जल की धारा कहते हैं। तेल धड़ाधड़ प्रवाहित होने लगे, लगातार प्रवाहित होने लगे तो उसे तेल की धारा कहते हैं। इन द सेम वे अगर किसी चालक से, चालक उसे कहते हैं जिससे धारा प्रवाहित हो सके, तो जब किसी चालक से इलेक्ट्रॉन लगातार धड़ाधड़ प्रवाहित होने लगे तो उसे कहते हैं हम लोग विद्युत धारा, ठीक है ना। तो ये तो हो गया अपने ज़ुबान से, मतलब अपने स्टाइल में समझने के लिए कि इलेक्ट्रॉनों के प्रवाह को विद्युत धारा कहते हैं। लेकिन जो आप लोगों के बुक में डिफिनेशन दिया गया है ना, वो डिफिनेशन पता है क्या है? कहा गया है कि आवेशों के प्रवाहित होने की दर को विद्युत धारा कहते हैं। अब यहाँ पर एक नया पॉइंट निकल कर आता है, आवेश। आखिर आवेश किसे कहते हैं, तो समझिए, और तब हम लोग समझेंगे कि इस डिफिनेशन का मतलब क्या हुआ, आवेशों के प्रवाहित होने की दर को विद्युत धारा कहते हैं, इसका मतलब क्या हुआ, तब हम लोग समझेंगे। सबसे पहले समझते हैं कि आवेश किसे कहते हैं। आवेश एक प्रकार की उत्तेजना है जो कि हर चीज़ में पाई जाती है, यानी कि हम इंसानों में भी आवेश पाया जाता है। आप लोग देखते हैं कभी कभी हम लोग गुस्सा हो जाते हैं तो ये अलग ही तरह का आवेश है, ठीक है। और कभी कभी हम लोग इतना उदास हो जाते हैं कि पूरा दिन यूं ही बैठे बैठे ही कट जाता है, तो ये भी एक तरह का आवेश है। तो इंसान दो तरीके से आवेशित होता है, या तो वो धनावेशित होगा, यानी कि अगर वो धनावेशित होगा उस पर पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा तो वो कोई भी काम यूं चुटकियों में कर देगा, अच्छा अच्छा काम करेगा। और अगर वो निगेटिव चार्ज में आ जाता है, यानी कि वो ऋणावेशित हो जाता है, तो वो गलत गलत काम करेगा, बुरा बुरा काम करेगा, या फिर किसी भी काम को करने में पूरा दिन भर लगा देगा। तो जिस तरह इंसान दो तरीके से आवेशित होता है, इन द सेम वे आप यूँ कह सकते हैं कि आवेश भी दो प्रकार का होता है, धन आवेश और ऋण आवेश। और आप लोग जानते हैं कि इस दुनिया में जितनी भी चीज़ें हैं वो परमाणु से मिलकर बनी हुई है, और परमाणु में तीन चीज़ें, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन। इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन पर भी पर ही आवेश होता है, जिसकी वजह से कोई भी वस्तु आवेशित होती है।
ठीक है ना। इलेक्ट्रॉन पर माइनस चार्ज यानी कि निगेटिव चार्ज होता है और प्रोटॉन पर पॉजिटिव चार्ज होता है यानी कि प्रोटॉन पर धनावेश होता है। इलेक्ट्रॉन पर कितना चार्ज होता है, देखिए आवेश को क्यू से दिखाया जाता है और इसका मात्रा कूलम्ब होता है जिसको सी से सूचित किया जाता है। यानी कि आवेश को हम लोग किसमें मापेंगे, कूलम्ब में मापेंगे। जिस तरह लंबाई को मीटर में मापते हैं, द्रव्यमान को केजी में मापते हैं, समय को सेकेंड में मापते हैं, इन द सेम वे यहाँ पर आवेश को किसमें मापा जाता है, तो कूलम्ब में मापा जाता है। तो एक इलेक्ट्रॉन पर कितना आवेश होता है याद रखिएगा, माइनस का one point six into ten to the power minus nineteen coulomb आवेश होता है, ठीक है। और एक प्रोटॉन पर उतना ही आवेश होता है जितना इलेक्ट्रॉन पर, बस ये प्रोटॉन पर पॉजिटिव चार्ज होता है ना, तो बस यहाँ पर प्लस लग जाता है। इलेक्ट्रॉन निगेटिव चार्ज होता है, इसी वजह से यहाँ पर निगेटिव यानी कि माइनस का सिंबल लग जाता है। और प्रोटॉन पॉजिटिव चार्ज होता है, इसी वजह से यहाँ पर प्लस लगा दीजिए one point six into ten to power minus nineteen coulomb. दोनों पर एकदम बिल्कुल समान आवेश होता है और इस वजह से ये एक दूसरे को न्यूट्रल किए रहते हैं। जिस पदार्थ में जितना इलेक्ट्रॉन होता है ना उतना ही उसमें प्रोटॉन भी होता है, यानी कि जितना निगेटिव चार्ज उतना ही पॉजिटिव चार्ज, इस वजह से वो एक दूसरे को न्यूट्रल किए रहते हैं और इसी वजह से उसमें कोई धारा नहीं बहती है। लेकिन तब क्या होगा, जब इलेक्ट्रॉन की संख्या बढ़ जाए या फिर प्रोटॉन की संख्या बढ़ जाए, तब तो वो आवेशित हो जाएगा ना। तो यही होता है। देखिए एग्जाम्पल के तौर पर यहाँ पर मैं सोडियम लिख दी हूँ। सोडियम में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, सोडियम में ग्यारह इलेक्ट्रॉन, यानी कि सोडियम की परमाणु संख्या ग्यारह होती है ना। तो यानी कि सोडियम में ग्यारह इलेक्ट्रॉन भी है और ग्यारह प्रोटॉन भी है, इस वजह से इस पर कोई, सोडियम पर कोई आवेश नहीं है, क्योंकि ग्यारह इलेक्ट्रॉन ग्यारह प्रोटॉन को न्यूट्रल किए हुए हैं, ठीक है ना। लेकिन कभी कभी ऐसा होता है कि ये जो ग्यारह इलेक्ट्रॉन में से एक इलेक्ट्रॉन है ना, एक इलेक्ट्रॉन वो निकल कर बाहर चला जाता है, यानी कि कभी कभी सोडियम जो है ना वो अपने एक इलेक्ट्रॉन को दान कर देता है, किसी को दे देता है। तो अब बताइए अब कितने इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे, ग्यारह इलेक्ट्रॉन में से एक इलेक्ट्रॉन निकल जाएगा तो दस इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे, दस इलेक्ट्रॉन। और प्रोटॉन की संख्या कितनी है, तो ग्यारह है। अब बताइए दस इलेक्ट्रॉन है और ग्यारह प्रोटॉन है, यानी कि यहाँ पर दस इलेक्ट्रॉन को ही दस प्रोटॉन न्यूट्रल कर पाएंगे, एक प्रोटॉन तो बच गया ना, यानी कि यहाँ पर प्रोटॉन पॉजिटिव चार्ज की अधिकता हो गई, धनावेश की अधिकता हो गई, इस वजह से सोडियम पर कौन सा चार्ज आ जाएगा, पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। लीजिए सोडियम आवेशित हो गया। एक और एग्जांपल है क्लोरीन। क्लोरीन की परमाणु संख्या कितनी होती है, तो सत्रह होती है, आप लोग जानते हैं। यानी कि इस क्लोरीन में सत्रह इलेक्ट्रॉन भी होंगे और सत्रह प्रोटॉन भी होंगे। अभी तक तो कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि सत्रह इलेक्ट्रॉन सत्रह प्रोटॉन को न्यूट्रल किए हुए हैं, इस पर कोई आवेश नहीं है क्लोरीन पर। लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि क्लोरीन जो है ना एक इलेक्ट्रॉन को ग्रहण कर लेता है, यानी कि ले लेता है, मांग लेता है किसी दूसरे से। तो यहाँ पर सत्रह इलेक्ट्रॉन के बदले क्या हो जाएगा, अट्ठारह इलेक्ट्रॉन, और तब सत्रह प्रोटॉन ही है, यानी कि सत्रह प्रोटॉन सत्रह इलेक्ट्रॉन को तो न्यूट्रल कर देंगे, एक इलेक्ट्रॉन तो बच ही गया, यानी कि इलेक्ट्रॉन की अधिकता हो गई, निगेटिव चार्ज की अधिकता हो गई, तो इस पर कौन सा चार्ज आ जाएगा, क्लोरीन पर माइनस चार्ज आ जाएगा। यानी कि आप देख सकते हैं यहाँ पर इलेक्ट्रॉन का या तो दान हो रहा है या फिर ग्रहण किया जा रहा है, यानी कि स्वतंत्र रूप से गति करने के लिए, स्वतंत्र रूप से गति करने के लिए कौन स्वतंत्र है, किसको आजादी मिली है गति करने का, तो इलेक्ट्रॉन को, यानी कि इलेक्ट्रॉन ही गति करता है। और इलेक्ट्रॉन पर चार्ज होता है ना, कौन सा चार्ज, तो ऋण आवेश यानी कि निगेटिव चार्ज होता है। और आप लोग एक बार डिफिनेशन क्या था, आवेश के प्रवाहित होने की दर को क्या कहते हैं, विद्युत धारा कहते हैं। आवेश मतलब आप समझ गए हैं, आवेश या तो वो पॉजिटिव चार्ज होगा यानी कि धनावेश होगा या फिर ऋणावेश होगा। और आवेश में कौन आवेश गति करता है? तो ऋणावेश गति करता है। प्रोटॉन कभी भी गति नहीं करता है, प्रोटॉन पर तो प्लस चार्ज होता है यानी कि धनावेश होता है। धनावेश तो चुपचाप बैठा है, यहाँ पर कौन गति कर रहा है? इलेक्ट्रॉन यानी कि ऋण आवेश। इलेक्ट्रॉन पर कौन सा चार्ज है? ऋणावेश है, यानी कि ऋण आवेश। आवेश में भी कौन सा आवेश गति कर रहा है? ऋण आवेश। तो वही डिफिनेशन में कहा जा रहा है कि आवेश के प्रवाहित होने की दर को, यानी कि जितने समय में जितना आवेश प्रवाहित हो जाए उसी को क्या कहते हैं? उसी को कहते हैं विद्युत धारा। मतलब कि आवेश में कौन सा आवेश प्रवाहित हो रहा है? तो ऋणावेश प्रवाहित होगा, क्योंकि इलेक्ट्रॉन को ही आज़ादी मिली है गति करने की, यही इधर उधर जाते रहता है। और आप अभी देखिए इलेक्ट्रॉन के प्रवाह को क्या कहते हैं? विद्युत धारा कहते हैं ना। तो देखिए इलेक्ट्रॉन इधर उधर जा रहा है, यही गति करता है ना, इसी को कहा जाता है विद्युत धारा, ठीक है ना। मतलब कि आप यूं कहिए कि इलेक्ट्रॉन की प्रवाह की दर को विद्युत धारा कहते हैं या फिर आवेश की प्रवाह को विद्युत धारा कहते हैं, बात एक ही है, क्योंकि आवेश में ऋणावेश ही प्रवाहित होगा यानी कि इलेक्ट्रॉन ही प्रवाहित होंगे। और प्रवाहित होने की दर, दर का मतलब होता है समय, यानी कि एक समय, एक सेकंड में जितना आवेश प्रवाहित होता है ना उसको कहते हैं हम लोग विद्युत धारा। देखिए विद्युत धारा का सूत्र मैं लिख दी हूँ, फार्मूला आई बराबर क्यू बटा टी। क्यू बटा टी, यहाँ पर क्यू क्या है? आवेश है और टी है समय, यानी कि एक स-, एक सेकंड में जितना आवेश प्रवाहित होता है उसको हम लोग क्या कहते हैं? विद्युत धारा कहते हैं। अब जैसे कि मान लीजिए एक एग्जाम्पल लेते हैं, ये एक चालक तार हो गया, चालक तार कहते हैं जिसमें विद्युत धारा प्रवाहित हो जाए। इसमें इस चालक तार से बीस सेकंड में, बीस सेकंड में अस्सी कूलाम्ब आवेश प्रवाहित हो रहा है। बीस सेकंड में अस्सी कूलाम्ब आवेश प्रवाहित हो रहा है, तो बताइए इस चालक तार से एक सेकंड में कितना आवेश प्रवाहित होगा? फटाफट आप लोग कमेंट में लिखकर बता सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। इस चालक तार से बीस सेकंड में अस्सी कूलाम्ब आवेश प्रवाहित हो रहा है तो एक सेकंड में कितना आवेश प्रवाहित होगा? तो आप लोग कहेंगे कि अस्सी बटा बीस काट दीजिए, यानी कि चार, यानी कि चार कूलाम्ब आवेश एक सेकंड में प्रवाहित हो रहा है। और इसी को हम लोग क्या कहेंगे? विद्युत धारा, क्योंकि एकांक समय में एक सेकंड में प्रवाहित होने वाले आवेश को क्या कहते हैं हम लोग? विद्युत धारा कहते हैं। देखिए एक सेकंड में कितना आवेश प्रवाहित हो रहा है? चार कूलाम्ब, यानी कि यहाँ पर जो धारा प्रवाहित होगी वो चार एम्पियर की। देखिए विद्युत धारा का एसआई मात्रक एम्पियर होता है, इसको एम्पियर में मापते हैं। इलेक्ट्रिक करंट को किसमें मापा जाता है? तो एम्पियर में मापा जाता है। तो यहाँ पर चार एम्पियर की धारा प्रवाहित हो रही है, यानी कि आप धारा का मान निकालने के लिए क्या किए? अस्सी कूलाम्ब यानी कि आवेश को हम लोग बीस सेकंड यानी कि समय से भाग दे दिए, आवेश बटा समय। तो देखिए आवेश बटा समय, इसी वजह से धारा का सूत्र क्या है, विद्युत धारा का सूत्र क्या है? आई बराबर क्यू बटा टी, ठीक है। जितने समय में जितना आवेश प्रवाहित हो भाग कर दिया जाता है तो हमें धारा का मान मिल जाता है, ठीक है ना। तो क्वेश्चन आप लोगों के एग्जाम में पूछेगा कि बताइए किसी चालक तार से एक सेकंड में एक कूलाम की आवेश प्रवाहित हो रही है तो उसमें विद्युत धारा कितना प्रवाहित होगा। तो सिंपली अगर एक सेकंड में एक कूलाम आवेश प्रवाहित हो रहा है तो धारा का मान एक एम्पियर होगा। ऑप्शन में दिया रहेगा एक एम्पियर, धीरे से टिक कर दीजिएगा। I hope आप लोग को यहाँ तक समझ में आ गया। और ये फॉर्मूला याद रखिएगा, आई बराबर क्यू बटा टी, ये काफी इंपॉर्टेंट है, आगे चलकर आप लोगों को काम आएगा। अगला टॉपिक है विभव तथा विभवांतर यानी कि पोटेंशियल एंड पोटेंशियल डिफरेंस। किसे कहते हैं? सबसे पहले विभव को समझते हैं। देखिए विभव का मतलब समझिए वोल्टेज, मतलब कि आप लोग समझ चुके हैं कि आवेश के प्रवाहित होने की दर को क्या कहते हैं, विद्युत धारा कहते हैं। आवेश बोलिए फिर इलेक्ट्रॉन बोलिए, बात एक ही है। तो जो आवेश प्रवाहित होते हैं, इलेक्ट्रॉन प्रवाहित होते हैं, तो प्रवाहित होने के लिए, गति करने के लिए धक्का लगाना जरूरी है ना। आप लोग गति करते हैं तो आप लोग खुद मेहनत करके चलते हैं ना, चलने के लिए, दौड़ने के लिए, कोई भी काम करने के लिए हम लोग खुद से मेहनत करते हैं। In the same way electron भी जब चलता है ना, इलेक्ट्रॉन भी गति करता है तो उसे मेहनत करना पड़ता है। उसी को हम लोग क्या कहते हैं, पोटेंशियल, it means विभव। जितना ज़्यादा धक्का लगेगा, जितना ही ज़्यादा इलेक्ट्रॉन मेहनत करेगा, उतना ही तेजी से वो दौड़ेगा, उतना ही तेज उसका गति होगा, यानी कि उतना ही ज़्यादा वोल्टेज होगा। तो मतलब आप यूं कह सकते हैं कि धक्का लगाने को ही हम क्या कहते हैं, विभव कहते हैं। वोल्टेज समझिए कि सिंपल वोल्टेज, जितना ज़्यादा वोल्टेज उतना ही तेज विद्युत धारा, ठीक है। तो यहाँ पर I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि विभव किसे कहते हैं। जो किताबी भाषा है ना, मतलब किताब में जो डिफिनेशन दिया गया है वो ये दिया गया है कि एकांक आवेश को अनंत से किसी बिंदु तक लाने में किया गया कार्य विभव कहलाता है। एकांक आवेश को, एकांक आवेश को यानी कि एक कूलाम्ब आवेश को अनंत से किसी बिंदु तक लाने में किया गया जो कार्य होता है, जो मेहनत होता है ना, उसी को क्या कहते हैं हम लोग, विभव कहते हैं। यानी कि जो मेहनत, इलेक्ट्रॉन जो आवेश होता है वो चलने के लिए, गति करने के लिए जो मेहनत करता है ना, उसको क्या कहते हैं हम लोग, विभव कहते हैं। हम लोग भी चलने के लिए मेहनत करते हैं, ठीक है, तो उसी तरह इलेक्ट्रॉन भी चलने के लिए मेहनत करता है, उसी को हम क्या कहते हैं, विभव कहते हैं। अब समझिए कि विभवांतर किसे कहते हैं। विभवांतर दो बिंदुओं के बीच के विभव के अंतर को कहते हैं विभवांतर। यानी कि कोई एक बिंदु है उसका अपना एक विभव है, मतलब अपना एक वोल्टेज है, कोई दूसरा बिंदु है उसका अपना एक विभव है, उन दोनों बिंदुओं के बीच के विभव के अंतर को विभवांतर कहा जाता है, ठीक है ना। और विभवांतर की वजह से ही विद्युत धारा प्रवाहित होती है। अब जरा हम लोग इसको समझते हैं। जैसे कि देखिए, यहाँ पर मैं एक टंकी ए ले ली हूँ जिसमें पूरा फुल पानी भरा हुआ है, और एक टंकी बी है, इसमें भी पानी भरा हुआ है या फिर नहीं भी भरा रहे या फिर नहीं भरा रहे, इससे कोई मतलब नहीं है। टंकी ए हो गया, टंकी बी हो गया, टंकी ए में पूरा फुल पानी भरा हुआ है और टंकी ए की जो लेवल है यानी कि स्तर, जो ऊंचाई है वो तीस सेंटीमीटर है, और टंकी बी जो है इसकी ऊंचाई, इसकी जो हाइट है वो है दस सेंटीमीटर, यानी कि इसका लेवल कितना है दस सेंटीमीटर का, और टंकी ए का लेवल कितना है तीस सेंटीमीटर का। अब मैं चाहती हूँ कि टंकी ए से टंकी बी में जल की धारा प्रवाहित हो, इसमें पानी रखा हुआ है ना, जल रखा हुआ है, तो मैं चाहती हूँ कि टंकी ए से टंकी बी में जल की धारा प्रवाहित हो, तो क्या ये प्रवाहित होगी बताइए? तो आप लोग कहेंगे जी हाँ बिल्कुल होगी, टंकी ए से टंकी बी में प्रवाहित होगी। तो मैं कहूँगी बताइए क्यों होगी? तो आप लोग कहेंगे कि क्योंकि टंकी ए ऊंचाई पर रखा हुआ है, इसका जो लेवल है वो तीस सेंटीमीटर है, और टंकी बी इसकी हाइट कम है, इसका लेवल, इसका जो लेवल है वो दस सेंटीमीटर है, इस वजह से यहाँ पर लेवल का अंतर है, इस वजह से टंकी ए से टंकी बी में धारा प्रवाहित होगी, मतलब जल की धारा प्रवाहित होगी। तो मैं कहूँगी अच्छा ठीक है, तो बताइए दोनों टंकियों के लेवल में कितना अंतर है, स्तर का कितना, हाइट का कितना अंतर है? तो आप क्या करेंगे, तुरंत घटा देंगे, तीस में से दस घटा देंगे, यानी कि अंतर निकालने के लिए L A B, L for level है और ए फॉर टंकी ए का लेवल और बी फॉर टंकी बी का लेवल, एल ए बी यानी कि टंकी ए और टंकी बी के लेवल का अंतर, अंतर लिख दी हूँ L A minus L B, यानी कि टंकी ए के लेवल से आप टंकी बी के लेवल को घटा देंगे। टंकी ए का लेवल कितना है तीस सेंटीमीटर और टंकी बी का लेवल कितना है दस सेंटीमीटर, दोनों को घटा देंगे तो बीस सेंटीमीटर आ जाएगा। आप लोग कहेंगे कि टंकी के लेवल का जो अंतर है वो बीस सेंटीमीटर है, यानी कि बीस सेंटीमीटर अंतर होने की वजह से ही टंकी ए से टंकी बी में धारा, ये जल की धारा प्रवाहित होगी।
ठीक है ना, यहाँ तक समझ में आया, कोई दिक्कत नहीं है ना। अगर मैं दोनों का लेवल बराबर कर दूं तो क्या टंकी ए से टंकी बी में धारा प्रवाहित होती? नहीं होती। यहाँ पर लेवल का अंतर होने की वजह से ही, कितना अंतर है, 20 सेंटीमीटर अंतर है इन दोनों के लेवल का, यानी कि हाइट का, जिसकी वजह से टंकी ए से टंकी बी में धारा प्रवाहित हुई। बस यही कॉन्सेप्ट को आप लोगों को physics में लेकर चले आना है। मान लीजिए एक बिंदु ए है और ये बिंदु बी है। इस बिंदु ए का अपना एक विभव है, विभव को वी से सूचित किया जाता है। मान लीजिए इसका अपना एक विभव यानी कि वोल्टेज है, वोल्टेज यानी कि विभव मान लेते हैं इसका 30 वोल्ट है। विभव तथा विभवांतर का वो मात्रक जो होता है ना वो वोल्ट होता है, यानी कि इसको हम लोग वोल्ट में मापते हैं। जिस तरह विद्युत धारा को एम्पियर में मापा जाता है, आवेश को कूलम्ब में मापा जाता है, लंबाई को मीटर में मापा जाता है, इन the same way विभव तथा विभवांतर को वोल्ट में मापते हैं, ठीक है ना। तो मान लीजिए ये बिंदु ए है और इसका अपना एक विभव है 30 वोल्ट, और ये बिंदु बी है, इसका अपना एक विभव है, अपना एक वोल्टेज है कितना, 10 वोल्ट। जिस तरह यहाँ पर लेवल के अंतर के कारण यानी कि हाइट के अंतर के कारण, हाइट कितना था 20 सेंटीमीटर, यहाँ पर भी निकालिए इन दोनों के बीच के विभव का कितना अंतर है। विभव का अंतर निकालने के लिए मैं वी ए बी लिख दे रही हूँ। ए वी ए का मतलब ए बिंदु का विभव और वी बी का मतलब बी बिंदु का विभव। वी ए बी यानी कि दोनों बिंदुओं के बीच के विभव का अंतर निकालना है, तो क्या करेंगे, V A minus V B करेंगे ना। वी ए कितना है, वी ए है 30 वोल्ट और वी बी कितना है 10 वोल्ट, कितना आया 20 वोल्ट। तो अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, जिस तरह यहाँ पर टंकी के हाइट के अंतर के कारण, लेवल के अंतर के कारण टंकी ए से टंकी बी में धारा प्रवाहित हो रही थी, इन the same way यहाँ पर इन दोनों बीच के बिंदुओं के विभव के अंतर के कारण, इसका विभव ज्यादा है, इसका विभव कम है, it means in दोनों बिंदुओं के बीच के विभव में अंतर है, कितना अंतर है 20 वोल्ट। तो जिस तरह यहाँ पर हाइट के अंतर के कारण टंकी से टंकी बी में जल की धारा प्रवाहित हो रही थी, इन the same way यहाँ पर इन दोनों बिंदुओं के बीच के विभव के अंतर के कारण बिंदु ए से बिंदु बी तक विद्युत धारा प्रवाहित होगी, क्योंकि इसका विभव ज्यादा है, इसका विभव कम है। यहाँ पर क्या है, दोनों बिंदुओं के बीच विभव में अंतर है और इसी अंतर को, इसी विभव के अंतर को हम लोग क्या कहते हैं, विभवांतर कहते हैं। याद रखिएगा, विभवांतर किन्हीं दो बिंदुओं के बीच होता है, ठीक है ना। विभवांतर का मतलब क्या, विभव का अंतर, और विभव का अंतर किन्हीं दो ही बिंदुओं के बीच ना देखेंगे तो याद रखना है, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, विभवांतर किन्हीं दो बिंदुओं के बीच होता है, बल्कि विभव कोई एक बिंदु का हो सकता है, किसी एक बिंदु का अपना एक विभव है, अपना एक वोल्टेज है, किसी दूसरे बिंदु का अपना एक वोल्टेज है, विभव है, लेकिन विभवांतर कम से कम दो बिंदुओं के बीच होता है, ठीक है ना। जिस तरह यहाँ पर है विभवांतर का मतलब क्या, विभव का अंतर, और विभव का अंतर होने के लिए कम से कम दो बिंदु तो होना चाहिए ना, तो इस वजह से दो बिंदुओं के बीच के विभव को अंतर को हम लोग क्या कहते हैं, विभवांतर। देखिए यहाँ पर विभवांतर वी ए बी कितना है, 20 वोल्ट, तो 20 वोल्ट के विभवांतर के कारण ही यहाँ पर बिंदु ए से बिंदु बी तक विद्युत धारा प्रवाहित होगी, आवेश प्रवाहित होगा, ठीक है ना। तो I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि विभवांतर और विभव किसे कहते हैं, और इन दोनों का फॉर्मूला एक ही होता है, जो कि मैं यहाँ पर लिख दी हूँ, वी बराबर डब्ल्यू बटा क्यू। बस फर्क सिर्फ इतना है कि विभव एक बिंदु पर होता है और विभवांतर दो बिंदुओं के बीच होता है। मान लीजिए एक बिंदु है यहाँ पर, कोई बिंदु ए है, ठीक है ना, और कहीं से भी एकांक आवेश को इस बिंदु तक लाने में जो कार्य करना पड़ेगा, यानी कि एकांक आवेश को, क्यों मतलब आवेश, एकांक आवेश को इस बिंदु तक लाने में जितना कार्य करना पड़ेगा, डब्ल्यू मतलब कार्य, काम, जितना कार्य करना पड़ेगा उसी को क्या कहते हैं, विभव कहते हैं। तो वी बराबर डब्ल्यू बटा क्यू। और विभवांतर का भी यही सूत्र होता है। मान लीजिए कोई एक और बिंदु ला दी मैं बी, ठीक है, एक बिंदु ए और एक बिंदु बी, बिंदु ए से कोई क्यू आवेश है, क्यू आवेश, और इसको बिंदु ए से लेकर बिंदु बी तक ले जाने में जितना कार्य करना पड़ता है, जितना वर्क करना पड़ता है, उसी को क्या कहते हैं, विभवांतर कहते हैं। तो V बराबर डब्ल्यू बटा क्यू, विभवांतर का भी यही सूत्र होता है, याद रखना ये इंपॉर्टेंट है, ये भी आगे चलकर काम आने वाला है। चलिए यहाँ तक I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं, अब हम लोग समझते हैं विद्युत परिपथ किसे कहते हैं। ये बहुत ज़्यादा आसान है। विद्युत परिपथ मतलब इलेक्ट्रिक सर्किट। अगर मैं आप लोगों को एक बल्ब दे दूँ, एक स्विच दे दूँ, एक बैटरी दे दूँ और कहूँ कि इसको आप, इस बल्ब को आप लोग जला कर दिखाइए, तो आप लोग आसानी से जला सकते हैं। उस बल्ब का जो निगेटिव और पॉजिटिव टर्मिनल है उसे लाकर बैटरी के निगेटिव और पॉजिटिव टर्मिनल से जोड़ देंगे, उसमें स्विच जोड़ देंगे और यूं स्विच को ऑन करेंगे, बल्ब जल जाएगा। ठीक है, तो जो आप लोग विद्युत धारा को प्रवाहित होने के लिए जो रास्ता बनाए हैं ना, तार के रास्ते, तार का जो रास्ता बनाए हैं, उसी वो एकदम कंप्लीट यानी कि सतत बंद होता है। जैसे कि मान लीजिए यहाँ पर मैं आप लोगों को एक बल्ब दे दूँ इस तरह, और आप लोग क्या किए, इस बल्ब को ले जाकर बैटरी से जोड़ दिए। बैटरी को इस तरह दिखाया जाता है, ये बैटरी का पॉजिटिव टर्मिनल और ये हो गया निगेटिव टर्मिनल, और इससे आप लोग मान लीजिए प्लग लगा दिए कुंजी, और उसके बाद से लाकर इस तरह जोड़ दिए, हो गया ना। और स्विच को जैसे ही ऑन करेंगे ये बल्ब ग्लो कर जाएगा, यानी कि जल जाएगा। तो यहाँ पर आप लोग ध्यान दीजिए, आप लोग इस बल्ब को जलाने के लिए क्या किए, विद्युत धारा प्रवाहित किए, और विद्युत धारा प्रवाहित होने का जो रास्ता है ना, ये बिल्कुल बंद है, कंप्लीट बंद। अगर कहीं से भी ये टूट जाए, ये रास्ता, ये पथ टूट जाए ना, तो क्या बताइए विद्युत धारा प्रवाहित होगी और बल्ब जलेगा? नहीं जलेगा। यानी कि विद्युत धारा के सतत बंद पथ को ही हम लोग क्या कहते हैं, विद्युत परिपथ। विद्युत धारा का सतत बंद पथ, यानी कि जो पथ का मतलब क्या, रास्ता, तो विद्युत धारा का सतत बंद पथ यानी कि वो जो रास्ता होना चाहिए, पथ होना चाहिए, वो सतत बंद होना चाहिए, वो कंप्लीट बंद होना चाहिए। कहीं से भी टूट गया तो फिर विद्युत धारा प्रवाहित नहीं होगी। तो विद्युत परिपथ का डिफिनेशन क्या होगा, विद्युत धारा के सतत बंद पथ को क्या कहते हैं, विद्युत परिपथ कहते हैं, यानी कि इलेक्ट्रिक सर्किट कहते हैं। ये पूरा सतत बंद पथ है, पूरा कंप्लीट, कहीं से भी टूट जाएगा तो विद्युत धारा प्रवाहित नहीं होगी। ठीक है, तो इसको क्या कहेंगे, विद्युत परिपथ कहेंगे। अब यहाँ पर विद्युत सेल को मतलब सिंबल यहाँ पर मैं दिखा दी हूँ अलग अलग, जैसे कि बल्ब को अगर दिखाना है सिंबल में तो कैसे लिखा जाता है, ये बैटरी, इस तरह इसको बैटरी कहा जाता है, ये बैटरी का सिंबल है। तो उसी तरह यहाँ पर मैं सिंबल लिख दी हूँ। देखिए विद्युत सेल का सिंबल ये होता है, इसमें बस दो ही डंडी होता है, एक पॉजिटिव टर्मिनल, ये बड़ा वाला डंडी से दिखाया जाता है, और छोटा वाले डंडी से निगेटिव टर्मिनल। विद्युत सेल मतलब जो आप लोगों के रिमोट वगैरह में पेंसिल बैटरी होता है ना, उसी को कहते हैं विद्युत सेल। और, और वो जो विद्युत सेल होता है, अगर उस तरह की ढेर सारी, एक से ज़्यादा, दो तीन चार पाँच, एक से ज़्यादा विद्युत सेल को आपस में जोड़ दिया जाए तो वही बन जाता है बैटरी। तो देखिए यहाँ पर ये पहली विद्युत सेल, विद्युत सेल को इस तरह से दिखाया जाता है, पहली विद्युत सेल, फिर इससे एक और जोड़ दिया गया, एक और जोड़ दिया गया है, इस तरह से बहुत सारे अगर सेल को जोड़ दिया जाए तो उसको कहा जाता है बैटरी। ठीक है ना। तो देखिए यहाँ पर ये तीन सेल की बैटरी है, यहाँ पर कितने सेल लगे हुए हैं, एक दो तीन, तीन सेल लगा हुआ है। तो विद्युत सेल की संख्या बढ़ा दी जाती है, उसी को कहते हैं हम लोग बैटरी। तो ये होता है विद्युत सेल तथा बैटरी में अंतर। आगे बढ़ते हैं, स्विच को कैसे दिखाया जाता है, देखिए स्विच को ऐसे दिखाया जाता है। ये जो स्विच है ना, ये बंद स्विच, सॉरी ये खुला हुआ स्विच है, मतलब कि ये स्विच अभी ऑफ है। अब इसको ऑन करने के लिए बीच में इस तरह बिंदु डाल दिया जाता है, तो ये हो जाएगी बंद कुंजी। ठीक है, कुंजी का मतलब स्विच, तो ये हो गई बंद कुंजी, यानी कि ये कुंजी ऑन हो गया, स्विच ऑन हो गया, अब इसमें से विद्युत धारा प्रवाहित होगी। ठीक है ना। तो अगर बीच में बिंदु नहीं है तो समझा जाता है कि कुंजी खुला हुआ है, यानी कि स्विच ऑफ है। अगर बीच में बिंदु है तो माना जाता है कि ये जो कुंजी है वो बंद है, यानी कि स्विच ऑन है। या फिर स्विच को इस तरह से भी दिखाया जाता है, ये आप लोग देख सकते हैं, सिंपल। इस तरह से स्विच को इस तरह से भी दिखाया जाता है, कहीं कहीं आप लोग को इस तरह देखने को मिलेगा। तो अभी ये स्विच ऑफ है, अब इसको ऑन करना है तो बस एक तीर को ऐसे लाकर इसमें गिरा दीजिए तो ये ऑन हो गया। बस ये तीर को ऐसे मार दिया जाता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला है विद्युत बल्ब को ऐसे कैसे दिखाया जाता है। तो देखिए विद्युत बल्ब को इस तरह से दिखाया जाता है, जैसे कि सिंबल के रूप में दिखा दी हूँ। तो या तो आप इस तरह से विद्युत बल्ब को दिखाइए, नहीं तो इस तरह से दिखाइए, जिस तरह ये दो तरीका है सिंबल, मतलब दो तरीके से आप जिस तरह चाहे उस तरह विद्युत बल्ब को दिखा सकते हैं। आगे बढ़ते हैं प्रतिरोध। प्रतिरोध को इस तरह से दिखाया जाता है क्योंकि प्रतिरोध का मतलब होता है रुकावट। विद्युत धारा जब प्रवाहित होती है ना तो रास्तों में, रास्ते में जो रुकावट आती है उसी को हम लोग कहते हैं प्रतिरोध। तो प्रतिरोध को इस तरह से दिखाया जाता है, देखिए रुकावट की तरह है, रुकावट इसी तरह ना होता है तो उस प्रतिरोध को इसी तरह दिखाया जाता है, मतलब सिंबल यही है। और एक होता है परिवर्ती प्रतिरोध। परिवर्ती प्रतिरोध का मतलब होता है जिस प्रतिरोध को परिवर्तित किया जा सके, चेंज किया जा सके, मतलब जिस प्रतिरोध को घटाया बढ़ाया जा सके, उस तरह के प्रतिरोध को कहते हैं क्या, परिवर्ती प्रतिरोध। तो परिवर्ती प्रतिरोध को इस तरह से दिखाइए या फिर इस तरह से दिखाइए, बात एक ही है। आगे बढ़ते हैं एमीटर और वोल्ट मीटर। एमीटर किसे कहते हैं और वोल्ट मीटर किसे कहते हैं, बहुत ज़्यादा आसान है। विद्युत धारा को जिस यंत्र से मापा जाता है उस यंत्र को कहते हैं हम लोग एमीटर। तो एमीटर का सिंबल ये है। और विभवांतर यानी कि वोल्टेज को, विभव को जिस यंत्र से मापा जाता है उसको कहते हैं हम लोग वोल्ट मीटर, जिसको इस तरह से दिखाया जाता है, इसका सिंबल ये है, ठीक है ना। तो विद्युत धारा को किस यंत्र से मापा जाता है, एमीटर से, और विभवांतर को किससे मापा जाता है, तो वोल्ट मीटर से। I hope आप लोग को यहाँ तक समझ में आ गया होगा। अब जो अगला सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है इस चैप्टर का वो है ओम का नियम, बहुत ही इंपॉर्टेंट, ओम्स लॉ, जो कि उन्नीस सौ सत्ताईस, उन्नीस सौ सत्ताईस में जॉर्ज साइमन ओम ने एक एक्सपेरिमेंट किया था और उन्होंने उस एक्सपेरिमेंट से एक नियम की खोज की और उसी नियम को हम लोग क्या कहते हैं, ओम्स लॉ यानी कि ओम का नियम। बहुत ही इंपॉर्टेंट है और आप लोगों के एग्जाम में पांच नंबर का पूछा जाता है। तो चलिए समझ लेते हैं। देखिए ओम नामक जो वैज्ञानिक थे उनका एक्सपेरिमेंट बहुत ही ज़बरदस्त था। उन्होंने एक एक्सपेरिमेंट किया था, इसी तरीके से सर्किट उन्होंने बना ली थी, बस उन्होंने उसमें एमीटर और वोल्ट मीटर लगा दिया था ताकि वो विद्युत धारा को भी माप सके। एमीटर से विद्युत धारा को माप रहे थे और वोल्ट मीटर से विभवांतर यानी कि वोल्टेज को माप रहे थे, और उन्होंने इस तरह से ग्राफ बना लिया था। ये जो वाई वाला अक्ष है इस पर इन्होंने विभवांतर को रखा था और एक्स वाला जो अक्ष है इस पर इन्होंने किसको रखा था, विद्युत धारा यानी कि आई को रखा था। मान लेते हैं कि उस वक्त वो जो मान लिए थे ना वो पॉइंट में लिए थे, तो हम लोग पॉइंट में ना लेकर रियल में मान लेते हैं, जैसे कि दो चार इस तरह करके लेते हैं। उन्होंने जब पहली बार वोल्ट मीटर से, वोल्ट मीटर से वोल्टेज को मापा, विभवांतर को मापा, तो मान लेते हैं कि चार वोल्ट उनके विद्युत परिपथ का विभवांतर था और एमीटर से जब उन्होंने विद्युत धारा का मान मापा तो दो एम्पियर था स्टार्टिंग में। उसके बाद से उन्होंने क्या किया, विभवांतर को, वोल्टेज को डबल कर दिया, दुगना कर दिया, यानी कि चार से आठ कर दिया उन्होंने विभवांतर को। और जब उन्होंने एमीटर से विद्युत धारा का मान मापा ना तो उन्होंने क्या देखा कि विद्युत धारा भी दुगना हो गई है, यानी कि विद्युत धारा का मान भी दुगना हो चुका है, दो से चार हो गया है। उन्होंने फिर इसको भी रीड कर लिया। ओम ने अब विभवांतर को तीन गुना कर दिया, यानी कि चार से तो आठ कर दिए थे, अब चार से डायरेक्ट बारह कर दिए, यानी कि तीन गुना कर दिए। जब उन्होंने बारह विभवांतर को कर दिया और एमीटर से विद्युत धारा का मान मापा तो उन्होंने क्या देखा कि विद्युत धारा का मान भी तीन गुना हो चुका है, यानी कि दो से छः हो चुका है।
ठीक है ना। फिर ओम ने सोचा कि हम और आगे बढ़ा देते हैं, यानी कि चार, चार गुना करके देखते हैं विभवांतर को, तो उन्होंने चार गुना कर दिया, यानी कि सोलह कर दिया, तो विद्युत धारा का मान भी क्या हो गया, चार गुना हो गया, दो से आठ हो गया। फिर उन्होंने पाँच गुना कर दिया तो विद्युत धारा का मान भी पाँच गुना हो गया। यानी कि उन्होंने देखा कि जैसे जैसे हम विभवांतर को बढ़ा रहे हैं विद्युत धारा का मान बढ़ रहा है। बस इसी बात को ओम ने लोगों को बताया और उन्होंने अपने तरफ से एक नियम दिया। वो नियम क्या था, उन्होंने बताया कि विद्युत धारा और विभवांतर के बीच एक बहुत ही खूबसूरत सा रिलेशन यानी कि संबंध होता है। और वो संबंध क्या होता है कि विद्युत धारा जो है ना वो विभवांतर के समानुपाती होता है। समानुपाती होने का मतलब क्या, ये दोनों समान अनुपात में बढ़ेंगे और समान, समान अनुपात में घटेंगे। यानी कि जैसे जैसे आप विद्युत विभवांतर का मान बढ़ाएंगे वैसे वैसे विद्युत धारा का भी मान बढ़ेगा, जैसे जैसे विभवांतर का मान घटाएंगे विद्युत धारा का मान भी घटेगा। और यही है ओम का नियम, ठीक है। उसके बाद से ओम ने एक और काम किया, वो जैसे जैसे मतलब विभवांतर का मान वो लिखते गए और विद्युत धारा का मान लिखते गए। पहली बार उन्होंने जो विभवांतर लिया था चार वोल्ट, ठीक है, तो चार ऊपर लिख दिए, यानी कि वी बटा आई किए, विभवांतर को विद्युत धारा से भाग किए। पहले स्टार्टिंग में वो चार वोल्ट लिए थे और विद्युत धारा कितना था उस वक्त, दो एम्पियर का, तो वी बटा आई किए यानी कि विभवांतर को धारा से भाग दिए, तो चार बटा दो किए तो कितना मिला, दो मिला। उसके बाद से फिर उन्होंने अगले, अगला बार क्या किया, दुगना किए थे ना, यानी कि विभवांतर को दुगना कर दिए थे, आठ कर दिए थे, जिसकी वजह से कितना मिला था उनको धारा, तो चार मिला था, चार एम्पियर की। तो फिर उन्होंने फिर से क्या किया, विभवांतर को विद्युत धारा से भाग कर दिया, यानी कि आठ बटा चार, तो काटिए कितना आ रहा है, फिर से दो आ रहा है। उसके बाद से फिर अगली बार उन्होंने तीन गुना कर दिया था, बारह विभवांतर को कर दिया था, तो विद्युत धारा कितना मिला था, छः मिला था, तो फिर से बारह बटा छः किए तो कितना आया, दो आया। फिर अगली बार भी उसी तरह किया, चार गुना कर दिए थे, यानी कि सोलह वोल्ट का विभवांतर लिए थे तो कितना धारा मिला, तो आठ मिला था, यानी कि फिर से विभवांतर बटा धारा किए, यानी कि विभवांतर में धारा से भाग दिए तो कितना आया, दो आया। तो आप लोग देख सकते हैं हर बार क्या आ रहा है, हर बार दो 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 दो, यानी कि हर बार नियत अंक मिल रहा है। वी बटा आई करने पर विभवांतर में सम विद्युत धारा से भाग देने पर हमेशा हमें नियत अंक मिल रहा है, हमेशा क्या मिल रहा है, नियत अंक मिल रहा है। तो V बटा आई करने पर हमें एक नियत अंक मिलता है, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, नियतांक कहते हैं। और इसी नियतांक को ओम ने एक नाम दिया जिसको कहते हैं हम लोग प्रतिरोध, और इसी प्रतिरोध को हम लोग आर से सूचित करते हैं, यानी कि V बटा आई बराबर हमें हमेशा एक नियतांक मिलता है जिसको हम क्या कहते हैं, प्रतिरोध, और आर से सूचित किया जाता है। ये हमें एक नया फॉर्मूला मिल गया और इसको आप लोगों को भूलना नहीं है, हमेशा याद रखना है। और इसी से यहाँ पर दो और फॉर्मूला बन जाता है। अगर वी का सूत्र निकालते हैं तो वी और आई उधर चला जाएगा, क्रॉस मल्टीप्लीकेशन, तो वी बराबर I R, ये एक और सूत्र बन जाता है। और आई अगर आई का सूत्र निकालते हैं तो आई बराबर वी बटा आर। मतलब कि देखिए ओम का नियम आप इस तरह से लिखिएगा, ओम के नियम के अनुसार विद्युत धारा विभवांतर के समानुपाती होता है। जैसे जैसे विभवांतर को बढ़ाते हैं विद्युत धारा का मान भी बढ़ता है, विभवांतर को घटाते हैं तो विद्युत धारा का मान भी घटता है। आई समानुपाती इसी तरह, आई समानुपाती भी इसी तरह से लिख दीजिएगा। और जैसे ही हम लोग समानुपातिकता का ये चिन्ह हटाते हैं, इक्वल का चिन्ह आता है, इक्वल का चिन्ह आता है तो वो अपने साथ स्थिरांक लेकर आता है, और वही स्थिरांक जो नियतांक होता है वो आर होता है, यानी कि आई बराबर वी बटा आर। बस यही है सूत्र।
तो चलिए I hope आप लोगों को, और हाँ यहाँ पर एक और चीज़ बता देना चाहती हूँ, इससे हमें एक सीधी रेखा मिलती है, चार को पीछे लेकर जाइए और दो को भी पीछे लेकर जाइए, यहाँ पर मिल रहे हैं ना ये, उसी तरह आठ को भी पीछे लेकर जाइए और चार को भी पीछे लेकर जाइए, यहाँ पर इस बिंदु पर मिल रहे हैं, इसको भी पीछे लेकर जाइए और इसको भी पीछे लेकर, यहाँ पर इस बिंदु पर मिल रहे हैं, ठीक है, इन दोनों को पीछे आप लोगों को मिलाना है इस बिंदु पर, ठीक है, उसी तरह इसको भी लेकर जाइए, स्केल से आप लोग करेंगे तो एकदम सीधा होगा यहाँ पर, और इससे हमें एक एकदम सीधा लाइन प्राप्त होता है। तो ये ग्राफ आप लोगों को ज़रूर बनाना है। अगर आप लोगों को एग्जाम में ओम का नियम पूछे तो ये ग्राफ बनाकर दिखा दीजिएगा कि वी बटा आई करने पर हमें क्या मिलता है, हमेशा नियत अंक मिलता है, सीधा लाइन हमें प्राप्त होता है, ठीक है ना। तो ये हो गया ओम का नियम। अब चलिए मैं आप लोगों को फिर से अगला टॉपिक पढ़ाती हूँ बोर्ड को मिटाकर। अब आइए हम लोग अगले टॉपिक को फटाफट समझ लेते हैं। अब ज़्यादा टॉपिक बचा भी नहीं है, बहुत जल्द ये भी चैप्टर अब कंप्लीट हो जाने वाला है। फिर हम लोग अगला चैप्टर यानी कि जो कि लास्ट चैप्टर होगा उसके तरफ बढ़ेंगे। चलिए फटाफट इन सभी टॉपिक को कंप्लीट करते हैं। देखिए अगला टॉपिक है प्रतिरोध। प्रतिरोध सबसे पहले समझिए किसे कहते हैं। प्रतिरोध का मतलब होता है रुकावट। धारा के रास्ते में आने वाली रुकावट को ही हम लोग क्या कहते हैं, प्रतिरोध। जितने भी चालक तार है उनमें कुछ ना कुछ अशुद्धियाँ पाई जाती है, इम्प्योरिटी पाई जाती है, जो कि विद्युत धारा के मार्ग में यानी कि जब इलेक्ट्रॉन प्रवाहित होते हैं तो इलेक्ट्रॉन के रास्ते में रुकावट डालती हैं, ठीक है, बाधा बनती है। तो उसी रुकावट को क्या कहते हैं हम लोग, प्रतिरोध कहते हैं। प्रतिरोध की निर्भरता यानी कि प्रतिरोध किन किन चीज़ों पर निर्भर करता है, यहाँ पर बताया गया है। देखिए प्रतिरोध का निर्भरता लंबाई पर, आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर दो तार में बनाई हूँ, दो चालक तार है, एक की लंबाई कम है, दूसरे की लंबाई ज़्यादा है, ठीक है, और इसमें इम्प्योरिटी पाई जाएंगी यानी कि रुकावट पाया जाएगा, इसमें भी रुकावट होगा, ठीक है ना। अब बताइए अगर इसमें इलेक्ट्रॉन प्रवाहित होगा जिसकी लंबाई कम है, ये चालक तार से इलेक्ट्रॉन प्रवाहित होगा, मान लीजिए बहुत सारे इलेक्ट्रॉन हैं, ठीक है, ये प्रवाहित होंगे इस तार से, तो इसमें रुकावट ज़्यादा होगा कि इसमें रुकावट ज़्यादा होगा, बताइए। इसकी लंबाई कम है यानी कि इससे जब होकर इलेक्ट्रॉन प्रवाहित होंगे, विद्युत धारा प्रवाहित होगी तो प्रतिरोध होगा वो कम होगा इसकी अपेक्षा, क्योंकि इसकी लंबाई ज़्यादा है। इलेक्ट्रॉन को यहाँ से चलकर यहाँ से चलकर यहाँ तक यानी कि ज़्यादा दूर तक जाना है, लंबाई ज़्यादा तय करनी है, इस वजह से किसमें ज़्यादा प्रतिरोध होगा, तो जिसकी लंबाई ज़्यादा है, क्योंकि इसमें ज़्यादा रुकावट आएंगे, इसकी लंबाई कम है यानी कि इसमें कम रुकावट आएंगे। तो हम लोग अगर लंबाई बढ़ाते हैं तो प्रतिरोध भी बढ़ जाता है। देखिए यहाँ पर लंबाई बढ़ा दी, अगर और लंबा तार ले लिया जाए तो प्रतिरोध और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा, यानी कि और भी ज़्यादा रुकावट बढ़ जाएगा, ठीक है। तो लंबाई को अगर हम लोग बढ़ाते हैं तो प्रतिरोध बढ़ जाता है, लंबाई को घटाते हैं तो प्रतिरोध घट जाता है, यानी कि आर प्रतिरोध जो है ना लंबाई के समानुपाती होता है, यानी कि दोनों समान अनुपात में बढ़ते हैं, समान अनुपात में घटते हैं। अगर लंबाई को बढ़ाएंगे तो प्रतिरोध भी बढ़ जाएगा और लंबाई को घटाएंगे, देखिए लंबाई कम है तो प्रतिरोध भी कम है, तो आर समानुपाती एल, ठीक है, एल एल मतलब लंबाई, ठीक है। उसी तरह अगर बात करें क्षेत्रफल पर, क्षेत्रफल का मतलब होता है तार का ये क्षेत्रफल, ये एरिया, आप यूँ कह सकते हैं तार का ये जो द्वार है, द्वार समझिए इसको, ठीक है ना। ये आप देखते हैं घर का जितना ही बड़ा दरवाज़ा रहता है तो उतना ही अच्छा होता है, क्योंकि भीड़ ज़्यादा नहीं लगेगी, मतलब रुकावट ज़्यादा नहीं होगा। अगर एक साथ बहुत ज़्यादा आदमी घर में एंटर करे तो ज़्यादा बड़ा दरवाज़ा होने के कारण ज़्यादा रुकावट यानी कि धक्का मुक्की नहीं होगा। लेकिन अगर छोटा दरवाज़ा रहे, एकदम छोटा सा, तो अगर एक साथ ढेर सारे आदमी घुसे घर के अंदर तो फिर धक्का मुक्की ज़्यादा होगा, यानी कि रुकावट ज़्यादा, ढेर भीड़ लग जाएगा। तो उसी तरह यहाँ पर भी है, क्षेत्रफल का मतलब समझिए तार का ये जो है ना मोटाई, आप यूं कह सकते हैं कि ये दरवाजा ही समझिए। तो अगर इलेक्ट्रॉन, यहाँ पर ढेर सारे इलेक्ट्रॉन हैं मान लीजिए, और यहाँ से इस तार से प्रवाहित हो रहे हैं, तो क्योंकि इसकी मोटाई कम है, इसका क्षेत्रफल कम है, तो यहाँ पर ज़्यादा धक्का मुक्की होगा, यानी कि यहाँ पर ज़्यादा रुकावट होंगी, ठीक है। और यहाँ पर देखिए, यहाँ पर इसका मोटाई बढ़ गया, यानी कि दरवाज़ा बढ़ गया है, तो यहाँ पर कितने भी इलेक्ट्रॉन हो ज़्यादा धक्का मुक्की नहीं होगा, यानी कि प्रतिरोध कम होगा, रुकावट कम होगी इसके अपेक्षा। तो अगर हम लोग क्षेत्रफल बढ़ा देते हैं, मोटाई बढ़ा देते हैं, तो प्रतिरोध क्या हो जा रहा है, कम हो जा रहा है, यानी कि धक्का मुक्की नहीं होगा, रुकावट कम होगा। लेकिन अगर हम लोग क्षेत्रफल को घटा देते हैं तो धक्का मुक्की ज़्यादा होगा, it means प्रतिरोध ज़्यादा होगा। तो यहाँ पर आप यूँ कह सकते हैं कि हम लोग जैसे जैसे क्षेत्रफल को बढ़ा रहे हैं प्रतिरोध क्या हो रहा है, घट रहा है, और क्षेत्रफल को घटा रहे हैं तो प्रतिरोध बढ़ जा रहा है, यानी कि आर जो है ना वो समानुपाती है एक बटा ए के, यानी कि हम क्षेत्रफल को बढ़ा रहे हैं तो प्रतिरोध घट जा रहा है और क्षेत्रफल को घटा रहे हैं तो प्रतिरोध बढ़ जा रहा है, यानी कि एक दूसरे के ये अपोजिट है, और अपोजिट को इस तरह से दिखाया जाता है एक बटा ए। अगर दोनों समानुपाती रहते हैं, समान अनुपात में बढ़ते और घटते तो आर समानुपाती ए रहता, लेकिन यहाँ पर एक दूसरे के ये उल्टा है, क्षेत्रफल को बढ़ा बढ़ा रहे हैं तो प्रतिरोध घट जा रहा है और क्षेत्रफल को घटा रहे हैं तो प्रतिरोध बढ़ जा रहा है, यानी कि एक दूसरे के ये व्युत्क्रम है, उल्टा है। तो इसी वजह से आर समानुपाती एक बटा ए लिख दिया गया है, ए मतलब क्षेत्रफल, ठीक है। तो अगर दोनों को कंबाइन करके लिखा जाए तो आर समानुपाती एल बटा ए, ये है एल और बटा ए, समानु आर जो है ना समानुपाती है एल के, यानी कि जितना लंबाई होगा उतना ही ज़्यादा प्रतिरोध, लंबाई जितना कम प्रतिरोध उतना भी कम। लेकिन अगर ए की बात की जाए क्षेत्रफल की, तो जितना ज़्यादा क्षेत्रफल रहेगा प्रतिरोध उतना ही कम, जितना क्षेत्रफल कम प्रतिरोध उतना ही ज़्यादा, ठीक है। यानी कि आर समानुपाती होता है एल बटा ए के, और यही समानुपातिकता का चिन्ह हटता है ना और यहाँ पर बराबर का चिन्ह लगता है, तो यहाँ पर एक स्थिरांक आ जाता है ये वाला, जिसको कहते हैं हम लोग क्या कहते हैं, इसको प्रतिरोधकता कहते हैं, इसको रो कहा जाता है, रो एल बटा ए, इसको रो कहा जाता है, और इसी को हम लोग क्या कहते हैं, प्रतिरोधकता। और हर जितने भी पदार्थ होते हैं उनकी प्रतिरोधकता फिक्स होती है। तो यहाँ पर समानुपातिकता का चिन्ह हटाते हैं तो रो आ जाता है, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, प्रतिरोधकता। तो आर बराबर रो एल बटा ए, ये एक फॉर्मूला बन गया, इसको भी याद रखिएगा, इससे भी क्वेश्चन न्यूमेरिकल पूछा जाता है। अब देखिए प्रतिरोधों का संयोजन, यानी कि प्रतिरोधों को संयोजित किया जाता है। अगर मान लीजिए प्रतिरोध बढ़ाना है या फिर घटाना है, अगर किसी परिपथ में धारा का मान ज़्यादा है तो धारा का मान कम करने के लिए अगर हम उसमें प्रतिरोध डाल देते हैं, यानी कि रुकावट डाल देते हैं, तो धारा का मान कम हो जाएगा। या फिर किसी परिपथ में धारा का मान कम है और उसका मान ज़्यादा करना है तो प्रतिरोध घटा देंगे, रुकावट घटा देंगे तो धारा का मान ज़्यादा हो जाएगा। तो प्रतिरोधों को घटाने या फिर बढ़ाने के लिए, यानी कि हमारे हमारे पास जो प्रतिरोध होता है, मान लीजिए तीन तीन प्रतिरोध का ऐसा ही मात्रक होता है ओम, प्रतिरोध का ऐसा ही मात्रक क्या होता है ओम, याद रखिएगा, ओम को इस तरह से दिखाया जाता है, ये है ओम। प्रतिरोध को किसमें मापते हैं हम लोग, ओम में मापते हैं। जिस तरह धारा को एम्पियर में मापा जाता है उसी तरह से प्रतिरोध को ओम में मापा जाता है, ठीक है। तो मान लीजिए तीन तीन ओम का हमारे पास तीन प्रतिरोध है और हम चाहते हैं कि तीन तीन ओम के ये तीनों प्रतिरोध कभी कभी धारा का मान बढ़ा भी दे और कभी कभी धारा का मान घटा भी दे। इस तरह हम इन तीनों प्रतिरोध को संयोजित करें, इस तरह से जोड़ें किसी परिपथ में कि ये कभी ज़्यादा प्रतिरोध उत्पन्न करे तो, तो कभी कम। तो इसके लिए हम लोग क्या करते हैं, प्रतिरोधों का संयोजन करते हैं, यानी कि प्रतिरोधों को जोड़ते हैं। प्रतिरोधों का संयोजन दो तरीके से होता है, एक तो हम या तो श्रेणी क्रम में जोड़ेंगे, नहीं तो समांतर क्रम या फिर पार्श्व क्रम में जोड़ेंगे। समांतर क्रम को ही हम लोग क्या कहते हैं, पार्श्व क्रम भी कहते हैं, ठीक है। श्रेणी क्रम का मतलब होता है एक के बाद एक के बाद एक प्रतिरोध को सजा देते हैं, उसको कहते हैं हम लोग श्रेणी क्रम संयोजन। यानी कि हमें अगर तुल्य प्रतिरोध, हमें ज़्यादा प्रतिरोध चाहिए, ठीक है, तो हमें हमारे पास जितना भी प्रतिरोध होता है उसको एक के बाद एक के बाद एक सजा दीजिए, यानी कि R one plus R two plus R three plus dash dash, जितने भी आप लोग के पास प्रतिरोध है, एन यहाँ पर प्रतिरोधों की संख्या, जितने भी आप लोग के आप लोग के पास प्रतिरोध है उसको एक के बाद एक के बाद एक करके सजा दीजिए, R one plus R two plus R three plus R four plus R four dash dash R N. तो इसको क्या कहते हैं, इसको हम लोग कहते हैं श्रेणी क्रम संयोजन। लेकिन अगर आपके पास जितना प्रतिरोध है, आप चाहते हैं कि उससे कम प्रतिरोध उत्पन्न हो, तो उससे उस प्रतिरोध को जोड़ा जाएगा समांतर क्रम में। समांतर क्रम का मतलब होता है सभी प्रतिरोध का पहला वाला सिरा एक बिंदु पर आकर मिल जाए और सभी प्रतिरोध का दूसरा वाला सिरा एक बिंदु पर आकर मिल जाए, उसको कहते हैं हम लोग समांतर क्रम या फिर पार्श्व क्रम संयोजन। और इसका जो सूत्र होता है एक बटा आर बराबर एक बटा आर वन प्लस एक बटा are two plus एक बटा R three plus dash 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 एक बटा आर एन. ये होता है समांतर क्रम या फिर पार्श्व क्रम का सूत्र। ये याद रखिएगा, न्यूमेरिकल में पूछा जाता है, ठीक है ना। वैसे इसको प्रूफ भी किया जाता है, लेकिन हम लोग यहाँ पर शॉर्टकट में लेकर चल रहे हैं तो इसको प्रूफ करने की जरूरत नहीं है। आप लोग डायरेक्ट ये क्या कीजिएगा, ये श्रेणी क्रम और समांतर क्रम का दोनों का सूत्र ही याद कर लीजिएगा। मान लीजिए तीन तीन ओम का तीन प्रतिरोध है, ये हो गया पहला प्रतिरोध तीन ओम का, ठीक है, ये हो गया दूसरा प्रतिरोध तीन ओम का, ये हो गया तीसरा प्रतिरोध तीन ओम का, ठीक है ना। हम चाहते हैं कि तीन तीन ओम का तीनों प्रतिरोध है, इसको हम ऐसे जोड़ें कि ये तीनों मिलकर ज़्यादा प्रतिरोध उत्पन्न करें, नौ ओम का प्रतिरोध उत्पन्न करें। तो हम क्या करेंगे, इसको श्रेणी क्रम में सजा देंगे। श्रेणी क्रम में मतलब R one plus R two plus R three, हमारे पास तीन प्रतिरोध है, इसको मान लेते हैं आर वन, इसको मान लेते हैं are to, इसको मान लेते हैं आर थ्री. तो हमें टोटल कितना प्रतिरोध मिलेगा, तुल्य प्रतिरोध, यानी कि टोटल प्रतिरोध कितना मिलेगा, तो आर वन ये है तीन कर दीजिए, are to ये है तीन और प्लस ये आर थ्री है ना तीन, टोटल कितना मिलेगा अगर श्रेणी क्रम में संयोजित करेंगे तो तीन तीन छः और तीन नौ, यानी कि टोटल अगर हम इन तीनों प्रतिरोध को श्रेणी क्रम में जोड़ते हैं तो टोटल ये तीनों प्रतिरोध मिलकर नौ ओम का प्रतिरोध उत्पन्न करेंगे, रुकावट उत्पन्न करेंगे। लेकिन अगर इन तीनों प्रतिरोध को समांतर क्रम में जोड़ देते हैं, देखिए श्रेणी क्रम में कैसे जोड़ा जाता है, ये पहला प्रतिरोध है ना, ये हो गया पहला प्रतिरोध, ये यहाँ पर यहाँ पर ला दी, और ये दूसरा प्रतिरोध जस्ट पहले प्रतिरोध के बगल में ही जोड़ दीजिए दूसरे प्रतिरोध को इस तरह से, और फिर इसी तरह तीसरे प्रतिरोध को जोड़ना है तो इसके बगल में लाकर जोड़ दीजिए। इसको कहते हैं हम लोग श्रेणी क्रम संयोजन। लेकिन पार्श्व क्रम में यानी कि समांतर क्रम में जोड़ना है तो कैसे जोड़ेंगे, जोड़ने का बहुत ही आसान तरीका है, तीनों तीनों प्रतिरोध को इस तरह से सजा लीजिए, ठीक है, ये हो गया तीनों प्रतिरोध, और उसके बाद से तीनों प्रतिरोध के पहले वाले सिरों को एक बिंदु पर लाकर जोड़ दीजिए और फिर तीनों प्रतिरोध के दूसरे वाले सिरे को एक बिंदु पर लाकर जोड़ दीजिए। इसको कहते हैं हम लोग क्या, समांतर क्रम। और जिस जब इस तरह से प्रतिरोधों को जोड़ते हैं तो हमें कम प्रतिरोध मिलता है, यानी कि अगर हम चाहते हैं कि ये तीनों प्रतिरोध को ऐसे जोड़ें कि हमें कम प्रतिरोध मिले, यानी कि कम प्रतिरोध उत्पन्न हो, कम रुकावट उत्पन्न हो, तो हम उसको क्या करते हैं, समांतर क्रम में जोड़ते हैं। यानी कि एक बटा आर, और आर वन मान लेते हैं तीन ओम है, हम इसको समांतर क्रम में जोड़े हैं तो टोटल हमें कितना प्रतिरोध मिलेगा, बस सजा दीजिए, एक बटा आर वन कितना है, आर वन कितना है तीन ओम, तो एक बटा तीन कर दीजिए, एक बटा are to है, are to मान लेते हैं ये तीन ओम है तो एक बटा तीन कर दीजिए, और आर थ्री तीन ओम है तो एक बटा थ्री कर दीजिए, टोटल कितना आएगा, एलसीएम हो जाएगा तीन और ऊपर भी तीन, तो यहाँ पर एक ओम का प्रतिरोध। यानी कि अगर हम इन तीनों प्रतिरोध को समांतर क्रम में जोड़ते हैं तो ये परिपथ में जो प्रतिरोध उत्पन्न करेंगे, जो रुकावट उत्पन्न करेंगे, वो एक ओम का करेंगे। तो यहाँ पर हमारे पास उपलब्ध प्रतिरोध है और इससे इच्छित प्रतिरोध प्राप्त करने के लिए, यानी कि हम चाहते हैं कि इन तीनों को ऐसे जोड़े कि इसका मान बढ़ जाए, तो या तो हम इसको श्रेणी क्रम में जोड़ते हैं या फिर इसको समांतर क्रम में जोड़ते हैं। श्रेणी क्रम में जोड़ते हैं तो ये तीनों मिलकर ज्यादा प्रतिरोध उत्पन्न करते हैं और समांतर क्रम में जोड़ते हैं तो तीनों मिलकर कम प्रतिरोध उत्पन्न करते हैं। यानी कि उपलब्ध प्रतिरोध से इच्छित प्रतिरोध प्राप्त करने के लिए ही हम प्रतिरोधों को या तो श्रेणी क्रम में जोड़ते हैं या फिर समांतर क्रम में जोड़ते हैं, और जिसे ही हम लोग क्या कहते हैं, प्रतिरोधों का संयोजन कहते हैं। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला टॉपिक है विद्युत धारा का तापीय प्रभाव। देखिए विद्युत धारा का तापीय प्रभाव, इससे पता क्या चल रहा है, तापीय प्रभाव, उष्मीय प्रभाव। विद्युत धारा का तापीय प्रभाव बोलिए फिर उष्मीय प्रभाव बोलिए, बात एक ही है। यानी कि विद्युत धारा के कारण हमें ताप का प्रभाव, उष्मा का प्रभाव देखने को मिलता है, उसी को हम क्या कहते हैं, विद्युत धारा का तापीय प्रभाव। जैसे कि आप लोग कभी सोचे हैं कि आप अपना मोबाइल जब चार्जिंग में लगाते हैं और दो तीन घंटा इसी तरह छोड़ देते हैं, चार पाँच घंटा, तो आप लोग का चार्जर क्यों गर्म हो जाता है? या फिर कुछ भी चलाइए, फ्रिज, कूलर, पंखा वगैरह कुछ भी चलाइए, तो वो चार पाँच घंटा लगातार चलने के बाद क्यों गर्म हो जाता है? सिर्फ और सिर्फ विद्युत धारा के तापीय प्रभाव के कारण, यानी कि विद्युत धारा प्रवाहित होगी तभी ये उष्मा का प्रभाव देखने को मिलता है। चलिए अब हम लोग समझते हैं कि ऐसा क्यों होता है। देखिए आप लोग जानते हैं कि विद्युत धारा प्रवाहित होती है, यानी कि इलेक्ट्रॉन मेहनत करके प्रवाहित होते हैं, फुल एनर्जी के साथ पूरा मेहनत करके दौड़ते हैं और फुल एनर्जी उनके पास पूरा फुल ऊर्जा रहता है और दौड़ते हैं दौड़ते दौड़ते हैं। लेकिन हर चालक तार में, चाहे कोई भी तार क्यों ना हो, उसमें कुछ ना कुछ अशुद्धियां पाई जाती हैं जो कि विद्युत धारा के रास्ते में रुकावट डालती हैं। तो एक तो इलेक्ट्रॉन फुल्ली एनर्जी के साथ पूरा ऊर्जा के साथ दौड़ते हैं और रास्ते में आ जाता है प्रतिरोध यानी कि रुकावट, और उससे टकराकर गिर जाते हैं। लो, यानी कि क्या उनकी ऊर्जा जीरो लुल हो गई, नष्ट हो गई, खत्म। लेकिन ऊर्जा का संरक्षण का सिद्धांत तो कहता है कि ऊर्जा को ना तो उत्पन्न किया जा सकता है और ना ही नष्ट किया जा सकता है, सिर्फ ऊर्जा को एक रूप से दूसरे रूप में रूपांतरण किया जा सकता है। यानी कि वो जो इलेक्ट्रॉन फुल्ली एनर्जी के साथ दौड़ रहे थे, उनके पास जो ऊर्जा थी ना, और वो जो दौड़ रहे थे और रास्ते में रुकावट आ गई और टकरा कर गिर गए, वही ऊर्जा जो है ना वो नष्ट नहीं हुई, वही ऊर्जा उष्मा के रूप में रूपांतरित हो जाती है, यानी कि हीट में बदल जाती है। और सोचिए चालक तार में कोई एक इलेक्ट्रॉन थोड़ा ना होता है, अरबों खरबों की संख्या में इलेक्ट्रॉन होते हैं, और उसमें से अगर चार पाँच परसेंट का भी टकराव हो, यानी कि प्रतिरोध उत्पन्न और टकरा कर गिर गए, तो अगर चार पाँच परसेंट का भी ऊर्जा जो है हीट में चेंज होता है तो चार्जर गर्म होगा कि नहीं? तो यही घटना होता है आप लोग के चार्जर के साथ, या फिर कोई भी चीज़ आप लगातार चार पाँच घंटे चला दीजिए तो क्या होगा, विद्युत धारा प्रवाहित होती है, यानी कि इलेक्ट्रॉन प्रवाहित होते हैं और रुकावट की वजह से वो टकरा जाते हैं और उनकी ऊर्जा जो है ना उसमें बदल जाती है, ठीक है ना। और इसी वजह से कोई भी चार्जर यूं चार पाँच घंटे में गर्म हो जाता है, टकरा कर हीट में बदल जाती है और इसी वजह से चार्जर गर्म हो जाता है। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अब देखिए इसी चीज़ का फायदा जो है ना वैज्ञानिकों ने उठा लिया। उन्होंने सोचा कि प्रतिरोध के कारण इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा हीट में बदल जा रही है, यानी कि विद्युत धारा का तापीय प्रभाव देखने को मिल रहा है, तो हम कोई ऐसा तार क्यों ना ले लें जिसका प्रतिरोध बहुत ही ज़्यादा हो, यानी कि उसमें बहुत ही ज़्यादा रुकावट उत्पन्न हो, और तब उससे विद्युत धारा प्रवाहित होगी और जितने भी इलेक्ट्रॉन गति करेंगे सभी के सभी इलेक्ट्रॉन जाकर टकराएंगे, यानी कि सभी इलेक्ट्रॉन के रास्ते में रुकावट आएगा और सभी इलेक्ट्रॉन टकराएंगे और सभी इलेक्ट्रॉन की जो ऊर्जा है वो हीट में बदल जाएगी, यानी कि वो तार जो है ना बहुत ज़्यादा गर्म हो जाएगा। तो बस यही आइडिया लगाया वैज्ञानिकों ने और उन्होंने ढूंढा नाइक्रोम का तार, ठीक है। और नाइक्रोम के तार से उन्होंने इलेक्ट्रिक हीटर बना दिया, ठीक है। हीटर जो है ना, हीटर में कौन सा तार होता है, नाइक्रोम का तार। नाइक्रोम के तार में क्या होता है, उसका नाइक्रोम का तार का प्रतिरोध बहुत ही ज़्यादा होता है। अगर उससे इलेक्ट्रॉन यानी कि धारा प्रवाहित होती है ना, तो उसमें प्रतिरोध ज़्यादा होने के कारण सभी इलेक्ट्रॉन प्रतिरोध से टकराते हैं और उनकी ऊर्जा जो है ना हीट में बदल जाती है। इसी वजह से नाइक्रोम का तार गुस्सा होकर लाल हो जाता है और उससे बहुत ज़्यादा हीट निकलती है। और इस पर इसी वजह से इसका यूज़ कहाँ होता है, इलेक्ट्रिक हीटर में। आराम से ठंड के मौसम में हीटर चलाइए, मस्त पूरे घर को जो है ना एकदम गर्म करके रख देगा। तो वो जो हीटर आप लोग चलाते हैं उसमें कौन सा तार होता है, नाइक्रोम का तार। देखिए इसी तरह से नाइक्रोम के तार को कुंडलित कर दिया जाता है और ये दोनों तार को ले जाकर प्लग में ठूस दीजिए और आराम से चलने लगेगा नाइक्रोम, नाइक्रोम का तार। देखिए नाइक्रोम लिख दी हूँ मैं ताकि आप लोगों को ये याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन पूछ सकता है। और यही नाइक्रोम का तार का यूज़ होता है कहाँ पर, तो प्रेस में जो आयरन आप लोग करते हैं, कपड़े की इस्त्री करते हैं ना, तो उसमें भी यही नाइक्रोम का तार का यूज़ किया जाता है। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर मैं आयरन बना दी हूँ, उसका निचला वाला हिस्सा मैं बना दी हूँ और यहाँ पर उसके साइड वाला हिस्सा बना दी हूँ। देखिए यही नाइक्रोम के तार को इस तरह जिस तरह कुंडलित किया गया इसी तरह से कुंडलित कर दिया जाता है, ठीक है ना। और यही गर्म होता है और आराम से हम लोग कपड़े को इस्त्री करते हैं। लेकिन ध्यान दीजिए, अगर ये नाइक्रोम के तार को इसी तरीके से लगा दिया जाए और ये नाइक्रोम का तार इस जो नीचे की धातु मिश्र धातु की प्लेट होती है, वो कौन सी धातु की प्लेट होती है, याद रखिएगा मिश्र धातु की, ठीक है ना। तो मिश्र धातु की जो प्लेट होती है, अगर उस धातु से, उस प्लेट से ये नाइक्रोम का तार टच किया तो फिर इस मिश्र धातु के प्लेट में भी क्या होगा, करंट आ जाएगा। और आप लोग अगर छुएंगे तो आपको अच्छा खासा करंट मारेगा। तो फिर क्या किया गया, मतलब इससे बचने के लिए ये जो नाइक्रोम का तार है ना, इसको लेमिनेट कर दिया गया, यानी कि इसको, ये जो नाइक्रोम का तार है इस तरह से है ना, इसको इस तरह चारों तरफ से लेमिनेट कर दिया गया और इसमें अभ्रक भर दिया गया। अभ्रक जिसको कहा जाता है क्या, माइका, माइका या फिर बोलिए अभ्रक। अभ्रक एक ऐसा पदार्थ है ना जो कि अपने से हीट को तो जाने जा, जाने देता है, अपने से होकर हीट को यानी कि ऊष्मा को तो जाने देता है, लेकिन विद्युत धारा यानी कि इलेक्ट्रिक करंट को अपने से होकर जाने नहीं देता है। तो यही अभ्रक को भर दिया जाता है और लेमिनेट कर दिया जाता है इस नाइक्रोम के तार को, और यहीं पर ले जाकर लगा दिया जाता है। समझिए कि ये लेमिनेट हो गया नाइक्रोम का तार, इसके चारों तरफ क्या है, अभ्रक है। अब देखिए, अब इसमें नाइक्रोम के तार में विद्युत धारा आएगी, लेकिन अभ्रक जो है ना विद्युत धारा को रोक लेगा, क्योंकि अपने से होकर ये विद्युत धारा को जाने नहीं देता है, तो विद्युत धारा को रोक लेगा और हीट को यानी कि ऊष्मा को जाने देगा। तो ये प्लेट गर्म होगी और आराम से आप लोग इस्त्री कर पाएंगे। बस इसी को शेप कर दिया जाता है और आयरन बना दिया जाए, बस बात खत्म। और उसी तरह होता है एक टंगस्टन का तार, ये गुस्सा होकर गर्म नहीं होता है, बल्कि ये गुस्सा होकर लाल हो जाता है और उसके बाद से ये अपने में से प्रकाश निकालता है। टंगस्टन का तार एक ऐसा तार है जिसका गलनांक बहुत ही ज़्यादा होता है, 3380 डिग्री सेल्सियस, ठीक है ना। इसका यूज़ किया जाता है विद्युत बल्ब में। आप लोग देखते हैं ये वाला जो बल्ब होता है, अभी ये एलईडी वाला नहीं, ये वाला जो बल्ब होता है ना रेड कलर वाला, इसमें क्या किया जाता है कि यही टंगस्टन के तार को इस तरह कुंडलित करके लगा दिया जाता है, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। और ऊपर से कांच के ये जो इस कांच से पैक कर दिया जाता है और इसमें से सारा ऑक्सीजन बाहर निकाल दिया जाता है। इस वजह से कि अगर इसमें ऑक्सीजन रहेगा तो टंगस्टन के तार से अभिक्रिया कर लेगा और इस पर जंक लग जाएगा। इसी वजह से सारा ऑक्सीजन बाहर निकाल दिया जाता है और इसमें अक्रिय गैस भर दिया जाता है। अक्रिय गैस जैसे हीलियम, नियॉन, आर्गन आप भर सकते हैं इसमें, और इसी अक्रिय गैस भर दीजिए कोई भी, और फिर ये बल्ब तैयार हो जाता है। इसमें क्या होता है, टंगस्टन का तार। इससे जब विद्युत धारा प्रवाहित होती है ना तो ये गुस्सा होकर लाल नहीं होता है, बल्कि अपने में से लाइट निकालता है, ठीक है ना। तो आराम से इस बल्ब का यूज़ किया जाता है, अभी भी चारों तरफ यूज़ किया जाता है इस बल्ब का, ठीक है ना। तो इसमें क्या होता है, टंगस्टन का तार। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि आखिर ये गलता क्यों नहीं है, इसलिए नहीं गलता क्योंकि इसका गलनांक ज़्यादा होता है, तीन हज़ार तीन सौ अस्सी डिग्री सेल्सियस कम होता है। एक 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 सौ यानी कि सौ डिग्री सेल्सियस पर पानी खोलने लगता है, उबलने लगता है। तो सोचिए इसका गलनांक जो है ना वो तीन हज़ार तीन सौ अस्सी डिग्री सेल्सियस है, उतना ज़्यादा, इसी वजह से ये गलता नहीं है। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अब यहाँ पर देखिए, विद्युत धारा का तापीय प्रभाव देखकर जूल नामक वैज्ञानिक थे ना, इसको जूल का भी तापीय प्रभाव कहते हैं क्योंकि इसकी खोज जो है जूल नामक वैज्ञानिक ने ही किया था। तो जो जूल नामक वैज्ञानिक थे उन्होंने इस प्रभाव के आधार पर तीन नियम दिए थे, जिसको हम लोग जूल का नियम कहते हैं। पहला नियम उन्होंने क्या दिया था, पहला नियम उन्होंने ये दिया था कि जो हीट निकलती है विद्युत धारा के प्रवाहित होने पर, जो ऊष्मा मुक्त होती है, वो हीट, वो ऊष्मा विद्युत धारा के वर्ग के समानुपाती होती है। यानी कि जितना हीट निकल रही है ना, जितना ऊष्मा मुक्त हो रही है, उससे दुगना समझिए कि उस चार्जर में विद्युत, समझ लीजिए कि चार्जर का एग्जांपल ले लेते हैं। चार्जर जो है ना इससे विद्युत धारा प्रवाहित करते हैं, वो गर्म हो जाती है, मतलब कि उसमें इलेक्ट्रॉन का प्रतिरोध से सामना हो रहा है और इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा ऊष्मा में मुक्त हो जा रही है। यानी कि वो जो ऊष्मा मुक्त हो रही है, चार्जर हीट हो रहा है, तो जितना ऊष्मा मुक्त हो रही है, यानी कि वो जो हीट है, वो जो ऊष्मा है, उससे दुगना उस चार्जर में विद्युत धारा प्रवाहित होती है, ठीक है ना। तो वही बताए थे जूल नामक वैज्ञानिक कि जितना हीट होता है ना, समझिए कि उससे दुगना उस चीज़ में, उस चालक तार में विद्युत धारा प्रवाहित होती है। तो एच समानुपाती आई स्क्वायर, ठीक है ना। दूसरा नियम जूल ने बताया था कि एच समानुपाती होता है आर के, यानी कि जितना उस, जितना उष्मा मुक्त होती है, जितना हीट निकलता है ना, वो किसके समानुपाती होता है, प्रतिरोध के। यानी कि जितना ज़्यादा प्रतिरोध होगा उतना ही ज़्यादा हीट निकलेगा, जितना कम प्रतिरोध होगा उतना ही कम हीट निकलेगा, जितना ही ज़्यादा प्रतिरोध होगा, जितना ही ज़्यादा रुकावट होगी, उतना ही ज़्यादा इलेक्ट्रॉन जाकर टकराएंगे और उतना ही ज़्यादा हीट मुक्त हीट निकलेगा, यानी कि ऊष्मा मुक्त होगी। तो वही बोला गया है कि एच समानुपाती है आर के। और तीसरा नियम इन्होंने बताया था कि एच समानुपाती होता है क्या, ठीक है, यानी कि जितना ज़्यादा समय तक विद्युत धारा प्रवाहित होगी उतना ही ज़्यादा समय तक हीट भी उत्पन्न होगा, यानी कि उतना ही ज़्यादा हीट निकलेगा। जितना कम समय तक विद्युत धारा प्रवाहित होगी उतना ही कम जो है ना ऊष्मा मुक्त होगी, उतना ही कम हीट निकलेगा। तो एच समानुपाती टी की, ठीक है ना। अब तीनों को कंबाइन करके इस तरह से लिखा जाता है, एच समानुपाती आई स्क्वायर आर टी, ठीक है ना। बस इस ये इस समानुपातिकता का चिन्ह हटा दीजिए तो ये एक फार्मूला बन जाता है, एच बराबर आई स्क्वायर आर टी, ठीक है ना। तो ये हो गया एक इंपॉर्टेंट फार्मूला जो कि याद रखिएगा, इससे क्वेश्चन पूछा जाता है। अब यहाँ पर आगे एक और चीज़ समझिए, देखिए हम लोग जितना काम करते हैं यानी कि हमारे अंदर उतना ही ज़्यादा एनर्जी है, ऊर्जा है, तो जितना ज़्यादा काम होगा मतलब कि उतना ही ज़्यादा एनर्जी है, यानी कि W बराबर E, जितना ज़्यादा एनर्जी उतना ही ज़्यादा काम, उतना ही ज़्यादा हम लोग काम करेंगे, जितना कम एनर्जी रहेगा उतना ही कम हम लोग काम करेंगे, यानी कि W बराबर E है, जितना काम उतना ही एनर्जी, जितना एनर्जी उतना काम। और उसी तरह जितना ज़्यादा एनर्जी उतना ही ज़्यादा वो एनर्जी हीट में बदलेगा, यानी कि E बराबर H हम कह सकते हैं, यानी कि W बराबर E, E बराबर H, जितना एनर्जी उतना काम, ठीक है। जितना हम लोग काम करते हैं समझिए कि उतना ही एनर्जी है, और जितना ही ज़्यादा ऊर्जा रहेगा उतना ही ऊर्जा तो हीट में बदलेगा ना, इलेक्ट्रॉन के पास जितना ज़्यादा ऊर्जा रहेगा उतना ही ऊर्जा हीट में बदल जाएगा, उष्मा में बदल जाएगा, यानी कि E बराबर H, W बराबर E, E बराबर H। अब यहाँ पर मैं ये इसलिए लिखी हूँ ना क्योंकि W बराबर आप लोग जानते हैं क्या होता है, आप लोग सूत्र याद कीजिए, जस्ट इसके पहले मैं आप लोगों को लिखाई थी ना विभव तथा विभवांतर का सूत्र, V बराबर W बटा Q होता है, V बराबर W बटा Q, तो बस यही वाला फार्मूला से W का सूत्र निकालिए, W को लाएंगे इधर तो ये क्रॉस मल्टीप्लिकेशन हो जाएगा V Q, यानी कि W बराबर क्या हो गया V Q, ये हमें सूत्र मिल गया, बस यही वाला सूत्र यहाँ पर लिख दीजिए W बराबर V Q। अब देखिए W बराबर वी क्यू और W बराबर E भी होता है, W बराबर H भी होता है, यानी कि हम W बराबर E भी लिख सकते हैं, W बराबर H भी लिख सकते हैं। तो लिखिए W बराबर हम लोग H लिख सकते हैं ना, क्योंकि W E के बराबर है, E H के बराबर है, तो H बराबर वी क्यू हम लोग लिख सकते हैं, क्योंकि तीनों क्या है बराबर है। हम यहाँ पर W की जगह E भी लिख सकते हैं, H भी लिख सकते हैं, तो W बराबर H लिख दी, H बराबर वी क्यू, ठीक है ना। अब यहाँ पर एक और सूत्र में आप लोगों को लिखाई थी स्टार्टिंग में ही, I बराबर I बराबर क्यू बटा टी, ठीक है ना, और यहाँ से क्यू का मान निकालिए, क्यू, क्यू का सूत्र क्यू बराबर I T हो जाएगा क्रॉस मल्टीप्लाई, तो क्यू बराबर I T, तो यहाँ पर एच बराबर वी तो वी रहेगा, बस क्यू का मान ये रख दीजिए I T, तो ये एक और सूत्र निकल, सूत्र निकल जाता है एच बराबर वी आई टी, ये भी इंपॉर्टेंट है, इससे भी न्यूमेरिकल पूछा जाता है, ठीक है ना। इसके अलावा ओम का नियम क्या होता है, वी बटा I is equal to R होता है ना, तो यहाँ पर आप क्या कर दीजिए वी का मान रख दीजिए, वी का क्या होगा, वी बराबर I R होता है ना, वी बराबर I R, तो बस इसी चीज़ वी बराबर I R यहाँ पर भर दीजिए, एच बराबर वी के जगह I R लिख दीजिए, I R और फिर यहाँ पर I T है, आई और टी, तो I into I, I square हो जाएगा ना, तो I square R into T, तो ये हो गया एच बराबर आई स्क्वायर आर टी। और देखिए एच बराबर आई स्क्वायर आर टी कहीं से भी निकालेंगे ना सूत्र यही निकलेगा। तो जो जो इंपॉर्टेंट फार्मूला है वो आप लोग ये याद रखिएगा, एक एच बराबर वी आई टी और एक ये एच बराबर आई स्क्वायर आर टी, ये दोनों इंपॉर्टेंट है, ठीक है। उसके बाद से बात करें विद्युत शक्ति की, तो ये लास्ट टॉपिक है और बहुत ही ज़्यादा आसान। विद्युत शक्ति यानी कि इलेक्ट्रिकल पावर, कार्य करने की क्षमता को ही, दर को ही हम लोग क्या कहते हैं, विद्युत शक्ति कहते हैं। मतलब कितने समय में आप कितना काम कर दे रहे हैं। मान लीजिए कोई एक आदमी है, दो आदमी है, एक है सोहन, ठीक है, और एक है मोहन। सोहन जो है ना दस मिनट में, दस मिनट में पचास पूड़ी खा जा रहा है, और मोहन जो है ना यही दस मिनट में, यही दस मिनट में सौ पूड़ियाँ खा जा रहा है। तो बताइए किसकी क्षमता ज़्यादा है, किसका पावर ज़्यादा है, किसकी शक्ति ज़्यादा है? और विजुअली बात है मोहन का, क्योंकि समय उतना ही है, ये दस मिनट में सौ पूड़ी खा जा रहा है और सोहन दस मिनट में सिर्फ पचासी पूड़ी खा पा रहा है, यानी कि किसकी शक्ति ज़्यादा है तो मोहन की। उसी तरह होता है विद्युत शक्ति, यानी कि कितने समय में कितना आप कार्य कर पा रहे हैं। एक सेकंड में अगर इलेक्ट्रॉन ज़्यादा कार्य कर लेता है तो उसको कहेंगे क्या कि इलेक्ट्रॉन जो शक्ति है इलेक्ट्रिकल पावर वो ज़्यादा है, तो P बराबर होता है W बटा टी, यानी कि कितने समय में आप कितना कार्य कर पा रहे हैं, P बराबर W बटा टी। ये इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। अब यहाँ पर आप लोग W का भी क्या कर सकते हैं, W बराबर यहाँ से आप ले सकते हैं, जैसे कि H बराबर आई स्क्वायर आर टी है, तो यहाँ से H बोलिए या फिर E बोलिए फिर W बोलिए, बात एक ही है। तो यहाँ पर H बराबर आई स्क्वायर आर टी है, यहाँ पर W बराबर आई स्क्वायर आर टी हम लोग लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि W E H तीनों बराबर ही है, वो तीनों में से कोई भी रख सकते हैं। W बराबर आई स्क्वायर आर टी, बस यही वाला मान यहाँ पर रख दीजिए, P बराबर W की जगह क्या I square R T, I square R T और बटा टी। देखिए टी से टी कट गया ना, P बराबर क्या बच गया आई स्क्वायर आर. तो ये भी एक इंपॉर्टेंट फार्मूला है, P बराबर आई स्क्वायर आर, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट ये है, इसको याद रखिएगा, P बराबर W बटा टी। बाकी तो W का मान आप लोग यहाँ से भी बढ़कर खुद तो ये फार्मूला निकाल सकते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पर फाइनली हो गया लास्ट टॉपिक कंप्लीट और ये तीसरा चैप्टर भी कंप्लीट। अब चलिए लास्ट चैप्टर स्टार्ट करते हैं, जिसका नाम है विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव, चौथा चैप्टर और लास्ट चैप्टर। अब आइए हम लोग आखिरी चैप्टर की तरफ बढ़ते हैं और इसको कंप्लीट कर लेते हैं। अगर आप लोग स्टार्टिंग से देखते हुए आ रहे हैं और पढ़ते हुए आ रहे हैं तो समझिए कि ये अंतिम मोड़ पर हम लोग खड़े हो चुके हैं। अब बस कुछ ही क्षणों का, कुछ ही समय का इंतजार है, उसके बाद से तो ये सफ़र खत्म हो जाने वाला है। तो आप सभी लोगों को ढेर सारी बधाई, आखिरी मोड़ पर हम लोग खड़े हुए हैं और चलिए फटाफट इस चैप्टर को हम लोग कंप्लीट कर लेते हैं। देखिए आखिरी चैप्टर यानी कि चौथे चैप्टर का नाम है विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव। बस ये लास्ट चैप्टर कंप्लीट देखना है और पूरा physics कंप्लीट करना है। और इसी बात पर अगर अभी तक आप लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो फटाफट लाइक कर दे और जितना ज़्यादा हो सके अभी तक शेयर नहीं किए हैं तो शेयर कर दे, जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर दे, ताकि सभी लोग पूरे physics को कंप्लीट कर सके और ये इस वीडियो का लाभ उठा सके। स्टार्ट करते हैं। इस चैप्टर में आप लोगों को पढ़ना है विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव के बारे में। देखिए 1820 से पहले ये माना जाता था कि विद्युत धारा जो कि उसका अपना एक अलग फील्ड है और चुंबक उसका एक अलग फील्ड है, यानी कि विद्युत धारा इलेक्ट्रिक करंट और चुंबक यानी कि मैग्नेट दोनों में कोई रिलेशन, कोई संबंध नहीं है, ऐसा 1820 से पहले माना जाता था। लेकिन 1820 में ऑर्स्टेड नामक एक वैज्ञानिक से प्रयोग करने के दौरान एक गलती से मिस्टेक हो गया, एक छोटी सी मिस्टेक हो गई, और वो जो गलती से मिस्टेक हुआ था ना, उसी मिस्टेक से एक नया आविष्कार हुआ, यानी कि सभी लोगों को एक नई चीज़ पता चली। चलिए समझते हैं कि वो जो गलती से मिस्टेक किए थे वो मिस्टेक क्या था और उस मिस्टेक के बाद लोगों को कौन सी नई बात पता चली। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए 1820 में ऑर्स्टेड नामक एक वैज्ञानिक कोई दूसरा अपना एक्सपेरिमेंट कर रहे थे और मेज पर, टेबल पर वो एक कंपास रखे हुए थे। गलती से कंपास रख दिए थे। कंपास मतलब समझते हैं ना, दिशा सूचक हिंदी में कहा जाता है, जो कि हमें दिशा बताता है। कंपास में आप लोग को इमेज में मैं दिखा भी दे रही हूँ, देखिए यही है कंपास। इसके बीच में एक सुई होती है जो कि वो भी एक छोटे से चुंबक की भांति व्यवहार करती है, ठीक है ना। तो वो जो सुई होती है वही हमें दिशा बताती है नॉर्थ और साउथ का। इन द सेम वे आप ध्यान से सुनिएगा, वो जो कंपास की सुई है उसको कौन हिला सकता है, बिना छुए कौन हिला सकता है? आप लोग जानते हैं उसको सिर्फ और सिर्फ चुंबक हिला सकता है। अगर चुंबक को उस कंपास के पास लेकर जाएंगे ना तो उसकी सुई जो है ना वो हिलेगी, यानी कि विक्षेपित होगी।
अगर चुंबक का आप एन वाला सिरा नॉर्थ पोल लेकर जाते हैं तो उस कंपास के सुई का एस वाला सिरा घूमकर उसके तरफ आ जाएगा, यानी कि विक्षेपित हो जाएगी। और अगर चुंबक का एस वाला सिरा लेकर जाते हैं तो उस कंपास का एन वाला सिरा घूमकर उसके सामने आ जाएगा। यानी कि उस कंपास की सुई को सिर्फ और सिर्फ कौन हिला सकता है, कौन विक्षेपित कर सकता है, तो चुंबक विक्षेपित कर सकता है, सिर्फ और सिर्फ चुंबक हिला सकता है। तो देखिए यहाँ पर क्या हुआ था, ऑर्स्टेड नामक जो वैज्ञानिक थे वो मेज पर गलती से कंपास रख दिए थे और उसी पर से एक तार गुजार दिए थे, मतलब मेज पर से इस तरह तार गुजरा हुआ था और जस्ट उसी के नीचे गलती से कंपास रख दिए थे। जैसा कि देख सकते हैं ये तार गया है और इसी के जस्ट नीचे समझिए कि ये कंपास है और इसकी ये सुई है, ये सुई समझ लीजिए बीच वाली सुई है, ये भी सुई है, ठीक है ना। तो हुआ ये कि ऑर्स्टेड नामक जो वैज्ञानिक थे वो जैसे ही इस तार से विद्युत धारा प्रवाहित किए, जैसे ही स्विच ऑन किए, स्विच ऑन किए, वैसे ही इस धारा से, इस तार से जो धारा प्रवाहित हुई, जैसे ही तार से धारा प्रवाहित हुई, ये जो चुंबक की सुई इस तरह थी, एकदम सीधा थी, वो विक्षेपित हुई, यानी कि हिली डुली, और हिलकर क्या हुई, विक्षेपित होकर उसकी दिशा बदल गई, यानी कि ये जो सीधा थी वो इस तरह घूम गई, यानी कि इस तरह विक्षेपित हो गई, टेढ़ी हो गई इस तरह। फिर उन्होंने स्विच को ऑफ कर दिया, तो फिर ये जो सुई है ना, ये फिर से वापस अपनी पुरानी वाली स्थिति में आ गई, यानी कि फिर से इस तरह सीधा हो गई, सीधा इस तरह। और ये अभी ध्यान नहीं दे रहे थे, अभी स्विच ऑफ कर रहे थे, ऑन कर रहे थे, मतलब ये कोई दूसरा एक्सपेरिमेंट कर रहे थे, अभी ये कंपास की सुई पर ध्यान नहीं दिए थे, बार बार स्विच को ऑफ कर रहे थे, ऑन कर रहे थे, और उसी तरह ये जो सुई है ना वो बार बार विक्षेपित हो रही थी, फिर रुक जा रही थी, फिर विक्षेपित हो रही थी, यानी कि हिल रही थी, फिर रुक जा रही थी। कुछ देर के बाद जो है ना ऑर्स्टेड का ध्यान इस कंपास पर गया। अचानक उनको ख्याल आया कि अरे मैं स्विच को ऑन कर रहा हूँ तो ये जो है ना कंपास की सुई ये भी विक्षेपित हो जा रही है, ऑफ कर रहा हूँ तो रुक जा रही है। अचानक इनकी नज़र उस कंपास पर पड़ी, तो अब वो क्या किए, सारा एक्सपेरिमेंट जो दूसरा एक्सपेरिमेंट कर रहे थे उसको छोड़कर अब इसी पर ध्यान देने लगे। अब उन्होंने ध्यान से अच्छे से कंपास को, जो कंपास रखी हुई थी उसको ध्यान से देखा। जैसे ही उन्होंने स्विच को यहाँ पर ऑन किया और इस तार से विद्युत धारा, देखिए पॉजिटिव टर्मिनल है ये निगेटिव टर्मिनल है, धारा इस दिशा में प्रवाहित हुई। जैसे ही इस तार से धारा प्रवाहित हुई, ये जो कंपास की सुई थी, ये जो सीधी थी, अब ये विक्षेपित होकर इस तरह हो गई। और फिर उन्होंने जैसे ही स्विच को ऑफ किया, यानी कि इस तार से विद्युत धारा प्रवाहित होना बंद हो गई, वैसे ही ये जो सुई है फिर से वापस इस तरह सीधी दिशा में, मतलब पहले की स्थिति में आ गई। तो उन्होंने ये सब रीड किया। उसके बाद से उन्होंने क्या किया, फिर से एक बार करके देखा, फिर से उन्होंने स्विच ऑन किया तो फिर से इससे धारा प्रवाहित हुई और फिर से सुई जो है ना इस तरह विक्षेपित हो गई। ठीक है, उन्होंने ये देख लिया। अब उन्होंने क्या किया, उन्होंने अब धारा की दिशा बदल दी, यानी कि पहले धारा इधर से इधर प्रवाहित हो रही थी, इसको मान लेते हैं एक्स और इसको मान लेते हैं वाई, ठीक है, मान लेते हैं पहले धारा एक्स से वाई प्रवाहित हो रही थी ना, अब उन्होंने वाई से एक्स की तरफ प्रवाहित किया। मान लेते हैं ये एक्स है और वाई है, देखिए ये पॉजिटिव टर्मिनल ये निगेटिव टर्मिनल। जैसे स्विच को ऑन करते हैं तो धारा जो है ना इधर से होना प्रवाहित, यानी कि वाई से एक्स की तरफ प्रवाहित होती है। तो अब धारा की दिशा बदल गई, पहले वाई एक्स से वाई प्रवाहित हो रही थी, अब वाई से एक्स प्रवाहित होने लगी। यानी कि जब धारा की दिशा को इन्होंने बदल दिया तो उन्होंने क्या देखा, जो कंपास की सुई जो है विक्षेपित हो रही थी उसकी भी दिशा बदल गई, यानी कि कंपास की जो सुई है ना अब वो इस दिशा में विक्षेपित हो गई।
ठीक है। फिर उन्होंने एक्स से वाई धारा प्रवाहित की तो सुई इस तरह विक्षेपित हो रही थी, और जैसे ही उन्होंने धारा की दिशा बदली यानी कि वाई से एक्स की तरफ धारा प्रवाहित की तो सुई की भी, सुई के विक्षेपण की भी दिशा क्या हो गई, बदल गई, यानी कि सुई इधर विक्षेपित हो गई। तब उन्होंने लोगों को बताया कि विद्युत धारा के कारण चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है और वही चुंबकीय क्षेत्र जो है ना इस कंपास को विक्षेपित कर रहा था। यहाँ पर सुई जो है ना विक्षेपित क्यों हो रही थी, क्योंकि इस तार से विद्युत धारा प्रवाहित हो रही थी और विद्युत धारा के कारण उसके उस तार के चारों तरफ क्या हो रहा था, चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो रहा था और वही चुंबकीय क्षेत्र इस सुई को विक्षेपित कर रहा था यानी कि हिला रहा था। तब लोगों को पता चला कि अरे विद्युत धारा प्रवाहित होती है यानी कि उसके साथ साथ चुंबकीय क्षेत्र भी उत्पन्न होता है। तब लोगों को ये बात पता चली कि अच्छा विद्युत धारा और चुंबक एक दूसरे से रिलेटेड है यानी कि संबंधित है। विद्युत धारा अगर प्रवाहित होती है तो साथ साथ चुंबकीय क्षेत्र भी उत्पन्न होता है, ठीक है ना। अब यहाँ पर आप लोगों को समझना है चुंबक के बारे में, मतलब डीपली आप लोगों को चुंबक के बारे में इस चैप्टर में पढ़ना है। देखिए चुंबक किसे कहते हैं आप लोग जानते हैं, वैसा पदार्थ जो लोहे और लोहे से बनी वस्तुओं को अपनी ओर आकर्षित करे यानी कि खींच ले, उसको कहते हैं हम लोग चुंबक। चुंबक कई तरह के होते हैं, कई प्रकार के आप लोग देखे होंगे। कोई you type का चुंबक होता है यानी कि नाल चुंबक, कोई बेलनाकार होता है, कोई छड़ चुंबक होता है जैसे कि यहाँ पर मैं बना दी हुई छड़ चुंबक है, कोई चुंबक आयताकार होता है। तो चुंबक के अलग अलग शेप होते हैं, आप लोग देखे भी होंगे, ठीक है ना। तो यहाँ पर चुंबक जो है ना, ये जो मैं बनाई हूँ ये एक छड़ चुंबक है। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, ये जो छड़ चुंबक है इसको बीच में से धागा बांध दिया जाए, इस चुंबक के बीच में धागा बांधकर और स्वतंत्र रूप से इस तरह हवा में लटका दिया जाए तो इस चुंबक का जो सिरा नॉर्थ की तरफ घूम जाएगा उसको नॉर्थ पोल कहेंगे और जो सिरा साउथ की तरफ घूम जाएगा उसको साउथ पोल कहेंगे। यानी कि एक चुंबक में दो ध्रुव, दो पोल होते हैं, पहला नॉर्थ पोल जिसको हिंदी में कहते हैं उत्तरी ध्रुव और दूसरा साउथ पोल जिसको हिंदी में कहा जाता है दक्षिणी ध्रुव। यानी कि एक चुंबक में कोई भी चुंबक ले लीजिए उसमें दो ध्रुव होते हैं, दो पोल होते हैं, उत्तरी ध्रुव और दक्षिण ध्रुव, यानी कि नॉर्थ पोल और साउथ पोल। अगर दो चुंबक को आप पास लाते हैं और दोनों का जो ध्रुव है वो बिल्कुल सेम है, मतलब पहले चुंबक का भी नॉर्थ पोल और दूसरे चुंबक का भी नॉर्थ पोल, अगर साथ पास लाते हैं तो वो एक दूसरे को विकर्षित करते हैं यानी कि धक्का लगाते हैं, दूर भगाते हैं। अगर साउथ पोल है, पहले चुंबक का भी साउथ पोल और दूसरे चुंबक का भी साउथ पोल पास में लाते हैं तो वो एक दूसरे को दूर भगाते हैं यानी कि धक्का लगाते हैं, जिसको कहते हैं हम लोग विकर्षण, यानी कि एक दूसरे को विकर्षित करते हैं। और अगर दोनों चुंबक का जो पोल है वो अपोजिट है, मतलब एक का आप जैसे कि साउथ पोल ले लिए, एक का दक्षिणी ध्रुव ले लिए और दूसरे चुंबक का नॉर्थ पोल यानी कि उत्तरी ध्रुव ले लिए, और तब जब दोनों को पास लाएंगे ना तो वो एक दूसरे को आकर्षित कर लेंगे यानी कि आपस में चिपक जाएंगे, तो उसको कहते हैं आकर्षण। अब पहले चुंबक का मान लीजिए नॉर्थ पोल ले लिया और दूसरे चुंबक का साउथ पोल, एक दूसरे का अपोजिट है ना, तो जब इन दोनों को पास में लाएंगे तो एक दूसरे को आपस में चिपका लेंगे यानी कि आकर्षण होगा। तो समान जब पोल रहेगा नॉर्थ नॉर्थ या फिर साउथ साउथ, तो क्या होगा, विकर्षण होगा, याद रखिएगा क्या होगा, विकर्षण होगा, यानी कि एक दूसरे को दूर भगाएंगे, धक्का लगाएंगे। लेकिन अगर अपोजिट रहेगा, ठीक है, एक दूसरे के अपोजिट रहे, जैसे कि साउथ या फिर नॉर्थ या फिर नॉर्थ या फिर साउथ, तो ये एक दूसरे को आकर्षित करेंगे, यानी कि क्या होगा, आकर्षण होगा। अब आगे बढ़ते हैं, समझते हैं कि चुंबकीय क्षेत्र किसे कहते हैं। देखिए चुंबक जो होता है ना, जितने क्षेत्र, जितने एरिया तक के वस्तुओं को अपनी ओर आकर्षित कर लेता है, उतने एरिया, उतने क्षेत्र को हम लोग कहते हैं चुंबकीय क्षेत्र, ठीक है ना। जैसे कि मान लीजिए ये कोई चुंबक है, ये चुंबक रियल का नहीं है, मान लीजिए ये चुंबक है, तो ये जो चुंबक है जितना एरिया, जितने क्षेत्र तक के वस्तुओं को, लोहे या फिर लोहे से बने वस्तुओं को अपनी ओर खींचेगा, अपनी ओर आकर्षित करेगा, उतने एरिया को हम लोग क्या कहेंगे, चुंबकीय क्षेत्र कहेंगे, ठीक है। तो जैसे कि यहाँ पर एक चुंबक बना दी हूँ, मान लीजिए ये इतना एरिया तक की वस्तुओं को अपनी ओर आकर्षित कर सकता है, अपनी ओर खींच सकता है, तो इतने एरिया को क्या कहेंगे हम लोग, चुंबकीय क्षेत्र कहेंगे। अब देखिए चुंबकीय क्षेत्र को जिस रेखा से दर्शाया जाता है ना, उसे हम लोग कहते हैं चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की दिशा जो कि इंपॉर्टेंट होता है, आप लोग के एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं देखिए नॉर्थ पोल से निकलती है और साउथ पोल में एंटर करती है, ये याद रखिएगा, चुंबकीय क्षेत्र की दिशा है ये। नॉर्थ पोल से निकलेंगी और साउथ पोल में एंटर करेंगी, नॉर्थ पोल से निकलेंगी और साउथ पोल में एंटर करेंगी, ठीक है ना। चुंबकीय क्षेत्र रेखा की ये दिशा है। जितनी भी चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं हैं वो नॉर्थ पोल से निकलती है और साउथ पोल में एंटर करती है, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। ये हो गया इतना, ठीक है। इसी तरह जितनी भी चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं निकलेंगी वो नॉर्थ पोल से निकलेंगी और साउथ पोल में एंटर करेंगी, ठीक है। देखिए इतना दूर चुंबकीय क्षेत्र था ना, तो समझिए कि उसी चुंबकीय क्षेत्र को ये रेखा के द्वारा बनाकर मैं दिखा दी, तो इसी रेखा को क्या कहेंगे, चुंबकीय क्षेत्र रेखा। इस बीच कहीं पर भी अगर आप लोहे या फिर लोहे, लोहे से बनी वस्तु को रखते हैं तो ये जो चुंबक है ना अपनी ओर खींच लेगा, ठीक है ना। तो ये चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं हैं जो कि चुंबकीय क्षेत्र को दर्शा रही हैं, और चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की दिशा क्या होती है, नॉर्थ पोल से साउथ पोल की तरफ। लेकिन ध्यान दीजिए चुंबक के अंदर, चुंबक के अंदर क्या होता है, साउथ से नॉर्थ, यानी कि चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं नॉर्थ पोल से निकलती है, साउथ पोल में एंटर करती है और फिर साउथ पोल से होते हुए चुंबक के अंदर से नॉर्थ पोल में जाती है और फिर नॉर्थ पोल से बाहर निकलती है। तो यहाँ पर क्वेश्चन पूछता है कि चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की दिशा क्या होती है, तो दिशा होती है नॉर्थ पोल से साउथ पोल की तरफ। लेकिन अगर क्वेश्चन पूछ दे कि चुंबक के अंदर चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की दिशा क्या होगी, तो चुंबक के अंदर चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की दिशा क्या है, साउथ से नॉर्थ, और चुंबक के बाहर नॉर्थ से साउथ। तो चुंबक के बाहर चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की दिशा नॉर्थ से साउथ और चुंबक के अंदर चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की दिशा साउथ से नॉर्थ। ये इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, चुंबक और चुंबकीय क्षेत्र समझ में आ गया। अब हम लोग समझते हैं सीधे धारावाही चालक तार के कारण चुंबकीय क्षेत्र। जैसा कि आप लोगों को पता चल गया और ऑर्स्टेड के प्रयोग से भी, और ऑर्स्टेड ने और सभी वैज्ञानिकों ने समझा दिया कि किसी भी तार से अगर विद्युत धारा प्रवाहित होगी तो उसके चारों तरफ क्या होता है, चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है। तो देखिए ये एक तार मान लीजिए चालक तार है, चालक तार उसको कहते हैं जिससे धारा प्रवाहित हो सके। तो ये एक चालक तार है, धारावाही चालक तार है, धारावाही का मतलब जिसमें धारा प्रवाहित हो सके। तो मान लीजिए इस तार से नीचे से ऊपर इस तरह धारा प्रवाहित हो रही है, नीचे से ऊपर, तो क्या इस तार के चारों तरफ चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होगा? तो बेशक, इसमें तो कोई डाउट ही नहीं है। इसके चारों तरफ क्या होगा, चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होगा। तो इस तार के चारों तरफ जो चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होगा उस वो किस तरह उत्पन्न होगा, मतलब किस तरह की चुंबकीय क्षेत्र, रेखा के द्वारा दर्शाना पड़ेगा ना। तो इसके लिए देखिए एक कार्डबोर्ड लिया जाता है, ठीक है ना। मान लीजिए ये कार्डबोर्ड हो गया और कार्डबोर्ड पर लौह चूर्ण छींट दिया जाता है। कार्डबोर्ड को बीच से होल करके, मान लीजिए कार्डबोर्ड हो गया आयताकार, और इसके बीच से होल करके क्या किया जाता है, इसी तार को गुजारा जाता है। एक मिनट रुक जाइए। मान लीजिए ये कार्डबोर्ड हो गया आयताकार, और देखिए बाहर से थोड़ी सी नॉइजिंग आ रही है, उसको आप लोग जरा इग्नोर कीजिएगा। ये मान लीजिए आयताकार कार्डबोर्ड हो गया, इसके नीचे से इस तरह लेकर जाना है आप लोगों को वो चालक तार जिससे विद्युत धारा प्रवाहित हो रही है नीचे से ऊपर, और इस कार्डबोर्ड के एकदम बीच में होल करके बीच में से ऐसे निकाल देना है, यानी कि इस कार्डबोर्ड के बीच में से होल करके तार को निकाल देना है जिससे नीचे से ऊपर धारा प्रवाहित हो रही है, ठीक है। और इस कार्डबोर्ड पर क्या छिड़क देना है, तो लौह चूड़ी छिड़क देना है, इस तरह लौह चूड़ लौह चूर्ण मतलब लोहे का चूर्ण, ठीक है, पाउडर इस तरह छिड़क देना है। और उसके बाद से हल्का हल्का आप लोग इस कार्डबोर्ड को इस तरह इस तरह ढकढकाएंगे ना, ढबढबाएंगे, हल्का हल्का इसको थपथपाएंगे, तो क्या होगा, जो लोहा का चूर्ण आप लोग छींटे रहेंगे ना, जो पाउडर, उसको वो जो है ना एक रेखा बना लेगी, वो एक सिस्टमेटिक वे में क्या हो जाएगी, वो एक वो एक रेखा बना लेगी, जैसा कि मैं आप लोग को दिखा रही हूँ, रुक जाइए। वो जो लौह चूर्ण छिड़के रहेंगे वो इस तरह, वो एक शेप में बन जाएगी, इस तरह आयताकार, इस तरह राउंड शेप में, इस तरह, मतलब कि इस चार के, इस तार के चारों तरफ क्या हो जाएगा, इस तरह इस तरह राउंड शेप बन जाएगा उस लौह चूर्ण का। यानी कि इससे पता क्या चलता है कि सीधे धारावाही चालक तार के कारण जो चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है ना, वो इस तरह गोलाकार उत्पन्न होता है, यानी कि चारों तरफ चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है, ठीक है ना। और उससे हमें कैसे पता चला, जब हम लोग कार्डबोर्ड को थपथपाए तो लौह चूर्ण क्या हो गया, चारों तरफ राउंड शेप में आ गया, ठीक है। अब बात आती है कि ठीक है, इस सीधे धारावाही चालक तार के कारण चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हुआ और वो गोल गोल उत्पन्न हुआ, लेकिन इसकी दिशा क्या है, दिशा तो पता चलना चाहिए ना। मान लीजिए ये धारावाही चालक, इसको मान लीजिए यही धारावाही चालक ये है और इसके चारों तरफ चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो रहा है, तो इसकी दिशा क्या है, क्या ये अंदर से बाहर की तरफ इसकी दिशा है या फिर बाहर से अंदर की तरफ, क्लॉकवाइज है कि एंटी क्लॉकवाइज। इसी को पता करने के लिए, यानी कि चुंबकीय क्षेत्र की दिशा पता करने के लिए एक नियम आता है मैक्सवेल का दक्षिण हस्त अंगुष्ठ नियम। अंगुष्ठ का मतलब होता है अंगूठा, अंगूठा का नियम, यानी कि इस नियम को कैसे यूज करना है और किस तरह चुंबकीय क्षेत्र की दिशा पता चलेगी, चलिए समझते हैं। मैक्सवेल नामक एक वैज्ञानिक थे, उन्होंने कहा था कि सीधा धारावाही चालक तार के कारण जो चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है उसकी दिशा मालूम करने के लिए आप अपने दायां हाथ उठाइए और दायां हाथ उठाने के बाद अंगूठे को ना, अंगूठे को धारा की दिशा में रखिए, यानी कि चालक तार में जिधर से जिधर धारा प्रवाहित हो रही है धारा की दिशा में अंगूठे को रखिए, तो बाकी जितनी भी उंगलियां होंगी ना जिधर इशारा करेंगी, देखिए बाकी सभी उंगलियां अंदर की तरफ जा रही हैं, तो जिधर इशारा करेंगी समझिए कि वही है चुंबकीय क्षेत्र की दिशा। ये भी सीधा धारावाही चालक तार है और इसमें धारा किधर से किधर प्रवाहित हो रही है, तो नीचे से ऊपर की तरफ प्रवाहित हो रही है, तो अंगूठे को धारा की दिशा में रखिए, रख दिए, देखिए नीचे से ऊपर, तो अंगूठा भी नीचे से ऊपर हो गया। बाकी सभी उंगलियां किधर इशारा कर रही है, तो अंदर की तरफ, यानी कि इस तार के चारों तरफ जो चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होगा वो बाहर से अंदर की तरफ उसकी दिशा होगी, यानी कि ये हो गया बाहर, बाहर से अंदर की तरफ, यानी कि इस दिशा में, इस दिशा में, ठीक है, इस दिशा में, यानी कि बाहर से अंदर की तरफ इस चुंबकीय क्षेत्र की दिशा होगी। अब मान लीजिए एक और सीधा धारावाही चालक तार है जिसमें धारा प्रवाहित हो रही है ऊपर से नीचे इस तरफ, तो बताइए इसके चारों तरफ जो चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होगा उसकी दिशा क्या होगी। तो अंगूठे को चुंबकीय धारा की दिशा में रखिए, धारा किधर से किधर प्रवाहित हो रही है, तो ऊपर से नीचे की तरफ प्रवाहित हो रही है, तो हम लोग ऊपर से नीचे की तरफ रख दिए अंगूठे को। अब बताइए बाकी सभी उंगलियां किधर इशारा कर रही है, किधर इशारा कर रही है, तो अंदर की तरफ इशारा कर रही है, यानी कि इस तार के चारों तरफ जो चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होगा वो अंदर से बाहर की तरफ होगा, यानी कि इस तरह, ठीक है ना, इस तरह अंदर से बाहर की तरफ। अब आगे बढ़ते हैं धारावाही वृत्ताकार पाश के कारण चुंबकीय क्षेत्र। मान लीजिए सीधा धारावाही चालक तार ना हो, इस तरह गोल हो, वृत्ताकार हो, यहाँ पर एक वृत्ताकार पाश है जिसको लाकर यहाँ पर बैटरी से जोड़ दिया गया है, इसका ये पॉजिटिव टर्मिनल है, ये निगेटिव टर्मिनल है, यानी कि इसमें धारा प्रवाहित होगी इधर से इधर, ठीक है ना, इस तरह धारा प्रवाहित होगी, तो ये हो गई धारा की दिशा, विद्युत धारा की दिशा। अब इसमें हम लोग देखते हैं कि चुंबकीय क्षेत्र इसके चारों तरफ जो उत्पन्न होगा वो चुंबकीय क्षेत्र की दिशा क्या होगी। दिशा पता करने के लिए यही नियम का यूज करेंगे, यानी कि मैक्सवेल का दक्षिण हस्त अंगुष्ठ नियम। देखिए धारा की दिशा में अंगूठे को रख दिए, रख दिए और बाकी सभी उंगलियां अंदर की तरफ इशारा कर रही है ना, यानी कि अंदर से बाहर की तरफ। इसके चारों तरफ जो चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होगा वो क्या होगा, अंदर से बाहर की तरफ, इस तरह, इस तरह, इस तरह, ठीक है, यानी कि अंदर से बाहर की तरफ, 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 ठीक है। तो वृत्ताकार पाश में हमें पता चल गया किस नियम से, तो मैक्सवेल के दक्षिण हस्त नियम से कि वृत्ताकार पाश के चारों तरफ जो चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं होती है उनकी दिशा क्या होती है, ठीक है ना। तो दिशा निकालने के लिए मैक्सवेल का दक्षिण हस्त नियम का दक्षिण हस्त अंगुष्ठ नियम का यूज किया जाता है। चलिए फटाफट हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब हम लोग समझते हैं परिनालिका को। परिनालिका किसे कहते हैं, बहुत ज़्यादा आसान है। एक खोखला बेलनाकार आधार लेना पड़ता है। खोखला बेलनाकार आधार मतलब कि आप लोगों को बेलनाकार शेप का एक खोखला बेलन लेना है, जो कि अंदर से क्या हो, खोखला हो और वो कुचालक हो, मतलब कि उससे धारा प्रवाहित ना हो सके, कुचालक हो और बेलनाकार हो और खोखला हो, ठीक है ना, उसको लेना है। और उस पर आप लोगों को देखिए जिस तरह ये तांबे का तार लपेटा गया है ना, उसी तरह तांबे का तार वन बाई वन करके एक दूसरे से सटा सटा कर लपेट देना है। और फिर इस तरह जब आप लोग लपेटते जाएंगे लपेटते जाएंगे तो दोनों छोर को लाकर आप लोगों को क्या करना है, बैटरी से जोड़ देना है। ये बैटरी का मान लीजिए पॉजिटिव टर्मिनल है और ये निगेटिव टर्मिनल है, तो इससे धारा प्रवाहित होगी ना। जब तांबे के तार से धारा प्रवाहित होगी इस तरह, ठीक है, देखिए इस तरह, फिर इस तरह, इस तरह, इस तरह धारा प्रवाहित होगी और इस तरह होते हुए इधर एंटर करेंगे, यानी कि धारा जो है पॉजिटिव टर्मिनल से निकलेगी और इस तरह प्रवाहित होगी, इस तरह प्रवाहित होगी, ठीक है ना। अब ध्यान दीजिए, तो इस तार के चारों तरफ भी तो चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होगा, तो जरा इसकी दिशा को हम लोग देखते हैं। देखिए मैक्सवेल का दक्षिण हस्त अंगुष्ठ का नियम यूज कीजिए। ये रही धारा की दिशा, धारा की दिशा में रख दिए, बाकी सभी उंगलियां किधर इशारा कर रही है, इधर, यानी कि सीधा, यानी कि ये चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की दिशा क्या होगी, इधर, ठीक है, इस तरफ से, इधर से निकलेंगी और इधर से एंटर करेंगी। और आप बताइए जिधर से चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं निकलती है उसको हम लोग क्या कहते हैं, नॉर्थ पोल कहते हैं, और जिधर एंटर करती है उसको क्या कहते हैं, साउथ पोल। यहीं पर बताए थे ना, नॉर्थ पोल से निकलती है और साउथ पोल में एंटर करती है। तो देखिए नॉर्थ पोल से निकल रही है और साउथ पोल में एंटर कर रही है, तो इसको हम लोग मानेंगे नॉर्थ पोल और इसको मानेंगे साउथ पोल। बाकी जितनी भी चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं होंगी वो इसी तरह होंगी, मतलब इसी तरह नॉर्थ पोल से निकलेंगी और साउथ पोल में एंटर करेंगी, नॉर्थ पोल से निकलेंगी और साउथ पोल में एंटर करेंगी। तो इस तरह ये जो है ना एक चुंबक की तरह इसका एक सिरा नॉर्थ पोल और एक सिरा साउथ पोल की तरह कार्य करने लगता है, और इसी को हम लोग क्या कहते हैं, परिनालिका कहते हैं। अब जो बीच में बेलनाकार आधार जो लगाए रहते हैं उसको निकाल भी देंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, उस बेलन को निकाल दिया जाएगा तो भी ये कुंडलित हो जाएगा, यानी कि इसी तरह कुंडलित तार रहेगा और एक सिरा इसका नॉर्थ की तरफ काम करेगा, नॉर्थ पोल की तरफ, और दूसरा सिरा साउथ पोल की तरफ, जब तक आप धारा प्रवाहित करेंगे। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, यही परिनालिका बिल्कुल हूबहू ले लीजिए और इस परिनालिका के अंदर एक नरम लोहे का छड़ डाल दीजिए, जिसको हम लोग कहते हैं क्रोड। नरम लोहे के छड़ को कहा जाता है क्रोड। तो ये देखिए मैं ब्लैक कलर से बना दी हूँ क्रोड, ये क्या है, क्रोड है, यानी कि नरम लोहे का छड़ है जो कि नरम हो, ठीक है। जब इसके अंदर नरम लोहे का क्रोड डाल दिया जाता है इस परिनालिका के अंदर, और जैसे ही स्विच को ऑन किया जाता है तो इससे धारा प्रवाहित होगा, ठीक है ना, और धारा प्रवाहित होगा इस तरह इस तरह, और फिर इधर से इधर एंटर करेगा, मतलब कि इस परिनालिका से धारा प्रवाहित होगा। और जैसा कि मैं आप लोगों को बताई, इसके चारों तरफ क्या होगा, चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होगा। और चुंबकीय क्षेत्र की दिशा क्या होगी, ये रही धारा की दिशा और बाकी सभी उंगलियां किधर इशारा कर रही हैं, इधर, यानी कि ये हो जाएगा नॉर्थ पोल, मतलब कि इधर से चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं निकलेंगी, इधर एंटर करेंगी, यानी कि ये हो जाएगा नॉर्थ पोल और ये हो जाएगा साउथ पोल। मतलब कि यहाँ पर मैं ये बताना चाह रही हूँ कि जब परिनालिका के अंदर हम लोग नरम लोहे का छड़ डाल देते हैं, क्रोड डाल देते हैं, तो वो जो क्रोड होता है ना, ये जो लोहा का छड़ है, नरम लोहे का छड़, ये भी एक तरह से चुंबक की भांति कार्य करने लगता है, यानी कि चुंबक की तरह काम करने लगता है। इसका ये वाला एक सिरा नॉर्थ पोल की तरह काम करने लगता है और दूसरा सिरा, ये वाला जो सिरा है, ये साउथ पोल की तरह यानी कि दक्षिण ध्रुव की तरह कार्य करने लगता है। तो ये जो है ना एक तरह से चुंबक बन जाता है। तो इसी को क्या कहते हैं, विद्युत चुंबक कहते हैं। विद्युत चुंबक क्यों कहते हैं, क्योंकि इसमें विद्युत धारा दिया जा रहा है, यानी कि करंट दिया जा रहा है, तभी ये चुंबक की तरह काम कर रहा है। जैसे ही हम लोग स्विच ऑफ करेंगे, यानी कि विद्युत धारा, विद्युत धारा प्रवाहित होना बंद हो जाएगी, तो ये चुंबक की तरह काम करना बंद हो जाएगा। और जैसे ही हम लोग स्विच ऑन करेंगे, यानी कि विद्युत धारा प्रवाहित होगी, तो फिर से ये चुंबक की तरह काम करने लगेगा। इसी वजह से इसका नाम क्या रखा गया है, विद्युत चुंबक। लेकिन ये जो छड़ चुंबक होता है ना, ये स्थायी चुंबक होता है, ये हमेशा चुंबक की तरह काम करता है। लेकिन विद्युत चुंबक जब तक आप धारा प्रवाहित करेंगे तभी तक ये चुंबक की तरह काम करता है। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अब चलिए फटाफट हम लोग आगे बढ़ते हैं। अगला टॉपिक है फ्लेमिंग के बाएं हाथ का नियम। उससे पहले यहाँ पर समझिए, ये दो मैं चुंबक ले ली हूँ, दो चुंबक है, मतलब चुंबक का सिरा, ये एन वाला सिरा है यानी कि नॉर्थ पोल, और ये साउथ वाला, साउथ पोल है यानी कि एस वाला सिरा। अब बताइए चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की दिशा क्या होगी? आप लोगों को अभी बताई थी ना कि चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं नॉर्थ पोल से निकलती है और साउथ पोल में एंटर करती है, यानी कि यहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की दिशा क्या होगी, नॉर्थ पोल से साउथ पोल की तरफ, यानी कि नॉर्थ से निकलेंगी और साउथ पोल में एंटर करेंगी। तो इन दोनों चुंबक के बीच जितनी भी चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं होंगी उनकी दिशा क्या होगी, नॉर्थ से साउथ, नॉर्थ से साउथ, नॉर्थ से साउथ, ठीक है। यानी कि इन दोनों चुंबक के बीच समझिए कि यहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र है। अब एक बात ध्यान दीजिए, यहाँ पर अगर इन दोनों चुंबक के बीच इस मार्कर को रखूं तो क्या इस पर बल लगेगा? आप लोग जानते हैं कि चुंबक या तो चुंबक पर बल लगाता है या फिर लोहे या फिर लोहे से बनी वस्तु पर बल लगाता है। कोई चुंबक रख दीजिए और उसके पास अगर आप कोई लोहे या फिर लोहे से बनी वस्तु को रखते हैं तो उस पर बल लगाएगा, यानी कि खींचने की कोशिश करेगा, या फिर मतलब आकर्षण बल लगेगा, या फिर अगर आप उस चुंबक के पास किसी दूसरे चुंबक को लाते हैं तो उस चुंबक पर वो बल लगाएगा, या तो आकर्षण बल लगाएगा, नहीं मतलब या तो खींचेगा, नहीं तो विकर्षण बल लगाएगा, नहीं तो धक्का लगाएगा, ठीक है। तो जो चुंबक होता है वो या तो दूसरे चुंबक पर बल लगाता है, नहीं तो लोहे या फिर लोहे से बनी वस्तु पर बल लगाता है। तो यहाँ पर जो ये दोनों चुंबक है, अगर इन दोनों चुंबक के बीच में मार्कर को रखूं तो बताइए इस मार्कर पर चुंबक बल लगाएगा? तो नहीं लगाएगा। अब क्यों नहीं लगाएगा? इसलिए नहीं लगाएगा ना क्योंकि ये जो मार्कर है ये चुंबक से नहीं बना हुआ है, ना लोहे से बना हुआ है, ये तो प्लास्टिक से बना हुआ है, और प्लास्टिक पर चुंबक बल लगाएगा? नहीं लगाएगा। इसी वजह से इसके बीच अगर हम लोग मार्कर को रख देते हैं तो बल नहीं लगेगा। लेकिन अगर इस दोनों चुंबकीय क्षेत्र, दोनों चुंबक के बीच में अगर मैं एक तार को रख दूं, इस तरह तांबे का तार, तार को रख दूं, देखिए तार भी टेढ़ा बन रहा है, रुकिए जरा मैं इसको सीधा बना दूं, नहीं तो आप लोग कहेंगे कि समझ में नहीं आ रहा है। इसको सीधा कर देती हूँ। देखिए ये मान लीजिए सीधा तार हो गया, तांबे का तार।
अगर इन दोनों चुंबक के बीच ये तार को रख दी तो बताइए अब इस तार पर बल लगेगा? तो इसका जवाब है नहीं, तांबे के तार पर बल नहीं लगेगा, ये दोनों चुंबक इस पर बल नहीं लगाएंगे। लेकिन अगर इस तार में अगर हम विद्युत धारा प्रवाहित कर दें नीचे से ऊपर की तरफ, तो अब बताइए अब इसमें इस तार पर बल लगेगा? तो जी हाँ, बिल्कुल लगेगा, क्योंकि जब इस तार से विद्युत धारा प्रवाहित होगी तो आप लोग जानते हैं किसी भी तार से विद्युत धारा प्रवाहित होती है तो उसके चारों तरफ क्या उत्पन्न होता है, चुंबकीय क्षेत्र। तो इस तार से जो विद्युत धारा प्रवाहित होगी तो इसके चारों तरफ भी तो चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होगा ना। तो ये दोनों चुंबक जो है ना मिलकर इस तार पर बल लगाएंगे, क्योंकि चुंबक चुंबक पर ही बल लगाता है या फिर लोहे या लोहे से बनी वस्तु पर बल लगाता है, तो इस तार पर बल लगेगा। अब किधर बल लगेगा, अंदर लगेगा कि बाहर लगेगा कि किधर लगेगा? तो बल की दिशा मालूम करने के लिए ही कि बल किधर लगेगा, किधर फोर्स लगेगा, इसी की दिशा मालूम करने के लिए हम लोग इस नियम का यूज करते हैं जिसका नाम है फ्लेमिंग के बाएं हाथ का नियम। अब हम लोग समझते हैं कि फ्लेमिंग के बाएं हाथ का नियम क्या है। देखिए फ्लेमिंग नामक जो वैज्ञानिक थे उन्होंने बताया था कि आप अपने बाएं हाथ की, देखिए बाएं हाथ का नियम है ना, तो बाएं हाथ का ही यूज करना है। आप अपने बाएं हाथ की तीन उंगलियों को, तर्जनी, मध्यमा और अंगूठा, देखिए बाहर से जरा ज्यादा ही नॉइजिंग आ रही है, आप लोग जरा इग्नोर कीजिएगा। देखिए अब क्या ही किया जा सकता है बाहर के लोगों को, उसको इग्नोर कीजिए और आप लोग यहाँ पर पढ़ाई पर ध्यान दीजिए। फ्लेमिंग ने क्या बताया था, उनके नियम क्या थी, उन्होंने कहा था कि आप अपने बाएं हाथ की तीन उंगलियों, तर्जनी, मध्यमा यानी कि मिडिल फिंगर और अंगूठा यानी कि थंब, तीनों उंगलियों को ऐसे फैलाइए कि ये एक दूसरे के 90 डिग्री पर हो, यानी कि लंबवत हो। देखिए इन दोनों के बीच कोण कितना है, 90 डिग्री, मतलब एक दूसरे के लंबवत रखना है। फिर इन दोनों के बीच देखिए लंबवत रखना है 90 डिग्री, और फिर उसके बाद से इन दोनों के बीच भी 90 डिग्री रखना है। तो ये हो गया 90 डिग्री एकदम, ठीक है, आप लोग देख सकते हैं 90 डिग्री हो गया ना। उसके बाद से फ्लेमिंग ने बताया था कि तर्जनी को चुंबकीय क्षेत्र की दिशा में रखिए और मध्यमा को विद्युत धारा की दिशा में रखिए, तो आपका जो अंगूठा है ना, अंगूठा, वो बल की दिशा बताएगा कि बल किधर लग रहा है। तो चलिए इस नियम का यूज करके देखते हैं। तर्जनी को किधर रखना है, तो चुंबकीय क्षेत्र की दिशा में रखना है। ये है तर्जनी, चुंबकीय क्षेत्र किधर से किधर है, नॉर्थ से साउथ, तो लीजिए ये मैं रख दी चुंबकीय क्षेत्र की दिशा में। उसके बाद से मध्यमा, ये जो बीच वाली उंगली है इसको किधर रखना है, विद्युत धारा की दिशा में। तो इस तार में किधर से किधर धारा प्रवाहित हो रही है, तो नीचे से ऊपर विद्युत धारा प्रवाहित हो रही है, तो मध्यमा को नीचे से ऊपर कर दीजिए। ये देखिए तर्जनी जो है चुंबकीय क्षेत्र की दिशा बता रही है और ये जो बीच वाली उंगली है ये धारा की दिशा बता रही है। तो अंगूठा देखिए किधर इशारा कर रहा है, अंगूठा देखिए आप लोग अंदर की तरफ इशारा कर रहा है ना, देखिए ये अंगूठा अंदर की तरफ इशारा कर रहा है, यानी कि इस तार पर किधर बल लगेगा, तो अंदर की तरफ बल लगेगा, ठीक है ना। एक बार फिर से आप लोग खुद करके भी देखिए, जहां पर आप लोग बैठे हुए हैं या फिर खड़े हैं और वीडियो को देख रहे हैं, तो वहां पर खुद आप अपना बायां हाथ निकालिए और ये एक्सपेरिमेंट, मतलब कि ये जो है ना फ्लेमिंग के बाएं हाथ का नियम का यूज कीजिए और करके देखिए। ये तीनों उंगली आप लोग निकाल लिए, तर्जनी को चुंबकीय क्षेत्र की दिशा में रख लिए, ये जो मध्यमा है ये विद्युत धारा की दिशा में रखना है, विद्युत धारा नीचे से ऊपर प्रवाहित हो रही है तो नीचे से ऊपर कर दिए। उसके बाद से देखिए अंगूठा किधर इशारा कर रही है, तो अंदर की तरफ इशारा कर रही है, तो इस तार पर किधर बल लग रहा है, अंदर की तरफ बल लग रहा है। मान लीजिए एक और तार रखते हैं इस, इसी चुंबकीय क्षेत्र में इस तरह, और इस तार में नी-, नीचे से ऊपर नहीं बल्कि ऊपर से नीचे विद्युत धारा प्रवाहित होती, तो बताइए अब इस तार पर किधर बल लगता, तो इसको भी देख लेते हैं। चुंबकीय क्षेत्र रेखा की दिशा में कौन रखता है, किसको रखना है, तो तर्जनी को रखना है, तो रख दिए। और धारा किधर से किधर प्रवाहित हो रही है, तो ऊपर से नीचे प्रवाहित हो रही है, तो मध्यमा को ऊपर से नीचे कीजिए। तो ये बता, तर्जनी बता दी किधर, तर्जनी रख दिए, तो तर्जनी जो है ना ये बता दी चुंबकीय क्षेत्र की दिशा, और ये जो बीच वाली उंगली है, बीच वाली उंगली मध्यमा, ये धारा की दिशा बता दी। तो बताइए अंगूठा किधर इशारा कर रहा है, तो बाहर की तरफ, यानी कि इस तार पर जो बल लगेगा वो बाहर की तरफ बल लगेगा, ठीक है ना। तो यही है फ्लेमिंग के बाएं हाथ का नियम। अब इसी नियम का यूज करके विद्युत मोटर बनाया गया। चलिए अब हम लोग समझते हैं विद्युत मोटर के अंदर का स्ट्रक्चर। देखिए यहाँ पर मैं बना दी हूँ। देखिए विद्युत मोटर में ज़्यादा कुछ नहीं होता है, दो चुंबक इस तरह लगा होता है, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं एन और एस, जिस तरह यहाँ पर था एन और एस, बड़ा बड़ा चुंबक यहाँ पर लगा दिया जाता है, और इसके बीच में आयताकार कुंडली होती है, तांबे की तार की एक आयताकार कुंडली, देख सकते हैं ये आयताकार कुंडली होती है, आयताकार होती है। मान लेते हैं इसका नाम दे दिया गया है ए बी सी डी, इस कुंडली का, ठीक है ना। और इस दोनों मतलब इस कुंडली को जो है ना लाकर ये वलय से जोड़ दिया जाता है। देखिए ये है वलय, इसको क्या कहा जाता है, वलय। और उसके बाद से ये मतलब ये हो गई पहले, ये जो तार है ये पहले वाले वलय यानी कि आर वन से जुड़ा हुआ होता है और वलय से जोड़ दिया जाता है। देखिए ये जो अलग वलय से जोड़ दिया जाता है, आप लोग देखिए ये जो वलय है ना ये बीच में से कटा हुआ है, तो इस वलय का ये आधा भाग इधर हो गया है, आधा भाग इधर चला गया है, यानी कि अर्धवलय, अर्धवलय ये पहला अर्धवलय है और ये दूसरा अर्धवलय। अर्धवलय का मतलब होता है आधा वलय, ये पूरा वलय है और इसको बीच में से काट दिया गया है, यानी कि आधा आधा कर दिया गया है। तो ये हो गया पहला अर्धवलय और ये हो गया दूसरा अर्धवलय। तो इसी वजह से इसका नाम रख दिया गया है आर वन और इसका नाम रख दिया गया है are to, ठीक है ना। तो ये जो पहली तार आई है ये आर वन से जुड़ी हुई है और ये जो दूसरी तार आई है ये are to से जुड़ी हुई है, और आर वन से ये बी वन ब्रुश जुड़ा हुआ रहता है जो कि वलय को पकड़े रहता है। उसी तरह are to से बी टू ब्रुश जुड़ा हुआ है, ब्रश ब्रुश आपका ये वो are to से जुड़ा रहता है और यही वलय नाचता है, क्योंकि ये कुंडली नाचती है ना तो ये वलय भी नाचता है, ठीक है ना। और बी वन ब्रुश जो है ना एक तार से जुड़ा रहता है और यही तार गया रहता है बैटरी से, ठीक है ना, यहाँ से। और फिर ये जो बी टू ब्रुश है ये भी जुड़ा रहता है तार से और लाकर इसी को इस स्विच से जोड़ दिया जाता है। जैसे ही आप लोग स्विच ऑन करेंगे तो इस तार से विद्युत धारा पर देखिए यहाँ पर पॉजिटिव टर्मिनल है या नेगेटिव टर्मिनल है, धारा इधर से इधर प्रवाहित होगी। अब जब धारा इधर से इधर प्रवाहित होगी तो बी वन ब्रुश से होते हुए इस वलय में पहुंचेगी, इस वलय से इस वाले तार से होकर ये इधर एंटर करेगी, यानी कि इस, इस तार में धारा प्रवाहित होगी नीचे से ऊपर की तरफ, फिर इधर से इधर और फिर नीचे, ऊपर से नीचे आएगी और फिर इधर से होकर ये are to से होते हुए ब्रुश से होते हुए फिर इधर चली जाएगी। ये जो है ना सर्किट कंप्लीट हो जाएगा, यानी कि धारा इस तरह प्रवाहित हो रही है और इस तरह ऊपर से नीचे आकर फिर इधर मिल जा रही है, ठीक है ना। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए क्या होगा, ए और बी वाले इस आयताकार, ये जो आयताकार कुंडली है, इस आयताकार कुंडली के सिर्फ ए और बी वाले हिस्से को देखिए, ये ए और बी वाला हिस्सा है, इस तार में किधर से किधर धारा प्रवाहित हो रही है, नीचे से ऊपर की तरफ। तो क्या इस पर बल लगेगा? ये दोनों चुंबक मिलकर इस पर बल लगाएंगे? तो बेशक बल लगाएंगे, क्योंकि इसके जब इसमें धारा प्रवाहित हो रही है तो इसके चारों तरफ क्या होगा, चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होगा, तो इस पर बल लगेगा। तो किधर बल लगेगा? तो फ्लेमिंग के बाएं हाथ के नियम से दिशा निकाल लीजिए कि किधर बल लगेगा, बल की दिशा। देखिए तर्जनी को रखिए चुंबकीय क्षेत्र की दिशा में रख दिए, और धारा किधर से किधर प्रवाहित हो रही है, तो नीचे से ऊपर की तरफ प्रवाहित हो रही है, तो नीचे से ऊपर कर दीजिए। तो देखिए अंगूठा अंदर की तरफ दिखा रहा है ना, यानी कि इस तार पर अंदर की तरफ बल लगेगा। उसी तरह ये तो चुंबकीय क्षेत्र की दिशा में है तो इस पर तो कोई बल नहीं लगेगा बी और सी वाले हिस्से पर, लेकिन सी और डी वाले हिस्से पर बल लगेगा, क्योंकि ये ऊपर से नीचे की तरफ इसकी धारा मतलब धारा की दिशा है, तो इस पर किधर बल लगेगा? तो फिर से निकालिए, फ्लेमिंग के बाएं हाथ का नियम का यूज कीजिए।
तर्जनी को चुंबकीय क्षेत्र की दिशा में रख दिए, धारा किधर से किधर प्रवाहित हो रही है, तो इस तार में ऊपर से नीचे की तरफ प्रवाहित हो रही है, तो रख दिए मध्यमा को धारा की दिशा में। तो देखिए अंगूठा किधर इशारा कर रहा है, बाहर की तरफ इशारा कर रहा है, तो इस यानी कि इस सी और डी वाले हिस्से पर किधर बल लगेगा, तो बाहर की तरफ बल लगेगा। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, यही होता है मोटर में। मान लीजिए ये आयताकार कुंडली है, ये ए और बी वाला हिस्सा है और ये सी और डी वाला हिस्सा है। तो ये वाले हिस्से पर किधर बल लग रहा है, तो अंदर की तरफ बल लग रहा है, और सी और डी वाले हिस्से की सी और डी वाले हिस्से पर किधर बल लग रहा है, बाहर की तरफ। तो इधर अंदर की तरफ, इधर बाहर की तरफ बल लग रहा है। इसकी वजह से ये जो कुंडली है ना, ये घूम जाती है। और घूम कर अब देखिए, पहले ए और बी था और सी और डी था, अब ये जब घूमेगी तो इसका सी और डी वाला हिस्सा देखिए, सी और डी वाला हिस्सा इधर आ जाएगा। तो इसी वजह से सी और डी वाला हिस्सा मैं इधर बना दी हूँ, यानी कि आधे चक्कर के बाद का ये सिचुएशन है, आधे चक्कर के बाद का, ठीक है ना। सी और डी वाला हिस्सा इधर आ गया और ए और बी वाला हिस्सा इधर आ गया। अब फिर भी देखिए, फिर भी क्या हो रहा है, ये तार जो है ना बी are to Bruce से, यानी कि are to, ये जो ब्रूस है ना, ये भी घूमकर इधर आ जाएगा। Are to Bruce जो है ये घूमकर इधर आ जाएगा और आर वन उधर चला जाएगा। तो are to इधर आ गया और आर वन इधर चला गया। लेकिन ये जो बी वन ब्रूस है ना, ये इसी तार से जुड़ी हुई है, यानी कि अभी भी धारा जो है ना स्विच ऑन ही है और धारा इधर से इधर प्रवाहित हो रही है और बी वन ब्रूस से होते हुए are to वाले में जा रही है, और जिससे धारा इधर ही अभी प्रवाहित हो रहा है, यानी कि नीचे से ऊपर प्रवाहित हो रहा है, इधर से इधर, फिर ऊपर से नीचे होकर इधर कंप्लीट ये सर्किट पूरा हो जा रहा है। यानी कि अभी भी ये जो सी और डी वाला हिस्सा है, सी और डी वाला हिस्सा, इसमें धारा किधर प्रवाहित हो रही है, ये नीचे से ऊपर की तरफ प्रवाहित हो रही है और नीचे से ऊपर की तरफ प्रवाहित हो रही है, तो इस पर बल किधर लगेगा, अंदर की तरफ बल लगेगा। देखिए नीचे से ऊपर प्रवाहित हो रही है तो अंदर की तरफ बल लगेगा। और बी और ए वाले हिस्से पर किधर धारा प्रवाहित हो रही है, नीचे ऊपर से नीचे प्रवाहित हो रही है, तो इस पर बल किधर लगेगा, तो बाहर की तरफ बल लगेगा। यानी कि अभी भी आप लोग देख सकते हैं ये सी और डी वाला हिस्सा है, इस पर अभी भी बल अंदर की तरफ और इस पर बल बाहर की तरफ, तो फिर से ये इधर घूम जाएगी और फिर ए और बी वाला हिस्सा इधर आ जाएगा, तो फिर इस पर अंदर की तरफ बल लगेगा, फिर इस पर बाहर की तरफ बल लगेगा, तो फिर इधर घूम जाएगा, फिर इधर घूम जाएगा, फिर इधर घूम जाएगा, फिर इधर घूम जाएगा, फिर इधर घूम जाएगा। यानी कि ये हमेशा घूमते रहेगा, घूमते रहेगा, घूमते रहेगा। और देख सकते हैं इसी का हम लोग यूज़ कर लेते हैं, ये बीच से ये एक लूप निकाल दिया जाता है और इसी में आप जो चाहे लगाकर उसका यूज़ कर सकते हैं। इसमें बचपन में हम लोग क्या करते थे, पंखा लगा देते थे तो पंखा घूमने लगता था। मतलब ये जो घूमता है ना, रोटेट करता है ना, इसी को हम लोग क्या करते हैं, इसी का हम लोग फ़ायदा उठा लेते हैं, यूज़ कर लेते हैं। तो इसी को क्या कहते हैं हम लोग, मोटर कहते हैं। जिसका अब मोटर क्या करता है, यहाँ पर ध्यान दीजिए, मोटर का कार्य क्या होता है, विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदल देना। देखिए हम इसमें विद्युत धारा दे रहे हैं, यानी कि धारा प्रवाहित हो रहा है, जिसकी वजह से ये जो कुंडली है वो नाच रही है, और नाचने की वजह से ये हमें यांत्रिक, यानी कि इसकी जो विद्युत ऊर्जा है वो यांत्रिक ऊर्जा में बदल दे रही है। यानी कि इस ये नाचना क्या है, एक यांत्रिक ऊर्जा है, मतलब कि इसमें हम लोग विद्युत धारा दे रहे हैं तो ये हो गया विद्युत ऊर्जा, और इसे हमें मिल क्या रहा है, तो ये घूम रही है कुंडली, जिसकी वजह से हम तरह तरह के काम कर पाते हैं, ठीक है ना। मोटर से तरह तरह के काम होते हैं, तो इसके घूमने की ऊर्जा को हम क्या कहते हैं, यांत्रिक ऊर्जा। यानी कि मोटर जो है ना वो विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलता है। ये याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऑब्जेक्टिव में भी पूछ सकता है कि विद्युत मोटर का कार्य क्या होता है। तो जिस भी ऑप्शन में दिखाई दे कि या विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदल देता है, उसको धीरे से टिक कर दीजिएगा। चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। I hope आप लोगों को मोटर समझ में आ गया होगा। समझ में आ रहा है तो कमेंट में लिखकर जरूर बताएं ताकि हमें भी संतुष्टि मिले कि हाँ चीज़ें आप लोगों को समझ में आ रही है। अब सभी वैज्ञानिकों ने सोचा कि जब विद्युत धारा से चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो सकता है तो हम क्यों ना चुंबक से विद्युत धारा को उत्पन्न करें। अब सभी वैज्ञानिक जो है ना इसी काम पर लग गए। वो चाह रहे थे किसी ना किसी तरह हम चुंबक से विद्युत धारा को उत्पन्न कर दें, ठीक है ना। तो इसी पर सभी वैज्ञानिक लग गए और इस पर जो कामयाब हुए इस काम में वो थे माइकल फैराडे, ठीक है। माइकल फैराडे जो है ना वो 1831 ईस्वी में एक एक्सपेरिमेंट किया था। वो एक्सपेरिमेंट किया था, उन्होंने क्या किया, एक परिनालिका ले लिया, उस परिनालिका से उन्होंने गैल्वेनोमीटर लगा दिया था। देखिए गैल्वेनोमीटर ये मतलब दिखाया गया है, गैल्वेनोमीटर की सुई एकदम इस तरह खड़ी रहती है। गैल्वेनोमीटर जो है ना ये विद्युत धारा को मापता है। अब आप लोग कहेंगे कि विद्युत धारा को तो एमीटर मापता है, जिस यंत्र से विद्युत धारा को मापा जाता है वो यंत्र तो एमीटर होता है, तो ये गैल्वेनोमीटर कहाँ से आ गया? तो देखिए एमीटर भी विद्युत धारा का मान मापता है और गैल्वेनोमीटर भी मापता है। बस अंतर ये है ना कि गैल्वेनोमीटर जो है वो विद्युत धारा का छोटा सा मान भी माप देगा, यानी कि क्षणिक भी विद्युत धारा प्रवाहित होगी ना उसको भी माप देगा गैल्वेनोमीटर, ठीक है। लेकिन एमीटर बड़े बड़े विद्युत धारा के मान को मापता है और गैल्वेनोमीटर थोड़ा सा भी विद्युत धारा प्रवाहित होगी तो उसको भी माप देगा। इस वजह से इस परिनालिका में माइकल फैराडे जो है ना वो गैल्वेनोमीटर लगा दिए थे जिसकी सुई खड़ी हुई थी। अगर इसे विद्युत धारा प्रवाहित होगी तो या तो ये इधर विक्षेपित होगी नहीं तो उधर विक्षेपित होगी। तो चलिए देखते हैं उन्होंने क्या किया, परिनालिका ले लिया और उसमें उन्होंने गैल्वेनोमीटर लगा दिया। उसके बाद से उन्होंने एक चुंबक लिया, ठीक है, और चुंबक को परिनालिका से कुछ दूरी पर ले जाकर रख दिया। सोच रहे थे कि इसमें अब धारा प्रवाहित हो, अब धारा प्रवाहित हो, अब धारा प्रवाहित हो, मतलब ये चाह रहे थे कि चुंबक के कारण विद्युत धारा प्रवाहित हो जाए इस परिनालिका में, लेकिन प्रवाहित ही नहीं हो रही थी। फिर उन्होंने क्या किया, मतलब उस तरह अगर बैठे रहते, इंतजार में बैठे रहते कि अब इसमें प्रवाहित हो, अब प्रवाहित हो, तो कभी प्रवाहित होती नहीं, पूरी ज़िंदगी खत्म हो जाती। तो उन्होंने क्या किया, चुंबक को उठाया और इस परिनालिका के पास लेकर गए। तो जैसे जैसे वो परिनालिका के पास लेकर गए ना, वैसे ही इस परिनालिका में, परिनालिका के गैल्वेनोमीटर की सुई में विक्षेप हुआ, यानी कि ये जो सुई जो खड़ी थी ये जो है ना विक्षेपित होकर इस तरह हो गई। तो उन्होंने देखा अरे ये तो विक्षेपित हो गई, यानी कि धारा बराबर जीरो नहीं है, यानी कि इसमें कुछ ना कुछ धारा प्रवाहित हुई है। अब फिर उन्होंने क्या किया, इस चुंबक को ले जाकर परिनालिका के पास रख दिया। तो फिर से ये जो सुई है ना, सुई फिर से खड़ी हो गई इस तरह, यानी कि आई बराबर जीरो हो गया, धारा इसमें नहीं प्रवाहित हो रही थी क्योंकि इन्होंने ले जाकर रख दिया था। तो फिर उन्होंने देखा कि जा इसमें तो फिर से धारा प्रवाहित नहीं हो रही है, गैल्वेनोमीटर की सुई फिर से खड़ी हो गई। तो उन्होंने क्या किया, फिर से चुंबक को उठाया और दूर लेकर गए, यानी कि इस परिनालिका से धीरे धीरे दूर लेकर आए। तो जैसे ही उन्होंने दूर लेकर आना स्टार्ट किया, परिनालिका से दूर लेकर जाने लगे चुंबक को, तो वैसे ही फिर से इस परिनालिका के गैल्वेनोमीटर की सुई में विक्षेप हुआ। और ये जो विक्षेप है ये इसकी दिशा जो है ना अब इस तरह थी, यानी कि पहले जिस तरह विक्षेप हुआ था जिस दिशा में, उससे उल्टी दिशा में ये विक्षेप हुआ, अब इधर विक्षेप हुआ। और फिर ले जाकर माइकल फैराडे दूर रख दिए, परिनालिका से दूर ले जाकर चुंबक को रख दिए। तो फिर जो है क्या, जैसे ही उन्होंने रख दिया, रख दिया चुंबक को, वैसे ही फिर से ये गैल्वेनोमीटर की जो सुई है वो खड़ी हो गई इस तरह, यानी कि धारा इसमें प्रवाहित नहीं हो रही थी।
और फिर जब पास लेकर जा रहे थे, मतलब जब गति वो करा रहे थे, चुंबक को पास लेकर जा रहे थे, मतलब नजदीक लेकर जा रहे थे या फिर दूर लेकर जा रहे थे, तो गति करते समय ही क्या हो रहा था, ये गैल्वेनोमीटर की सुई जो है विक्षेपित हो रही थी, ठीक है ना, या और फिर विक्षेपित हो रही थी। उसके बाद से क्या हुआ, उन्होंने चुंबक को शांत रख दिया, यानी कि चुंबक को एक जगह रख दिया। अब वो परिनालिका को आगे पीछे करना स्टार्ट किए। परिनालिका को चुपचाप रख रहे थे तो परिनालिका में कोई भी विक्षेप, मतलब इसके गैल्वेनोमीटर की सुई में कोई विक्षेप नहीं हो रहा था, नहीं हिल रही थी। लेकिन परिनालिका को आगे पीछे कर रहे थे, इस चुंबक के आगे पीछे, मतलब जब तक ये गति करा रहे थे तब तक इस गैल्वेनोमीटर की सुई में विक्षेप हो रहा था। तो चुंबक और परिनालिका के बीच सापेक्ष गति कराने पर, सापेक्ष गति का मतलब या तो आप चुंबक को एक जगह रख दीजिए और परिनालिका को आगे पीछे करके गति कराइए, या फिर आप परिनालिका को एक जगह रख दीजिए, चुंबक को गति कराइए, तो उसी को कहते हैं सापेक्ष गति। तो चुंबक और परिनालिका के बीच सापेक्ष गति कराने पर परिनालिका में एक धारा प्रेरित होती है और उसी धारा को हम लोग क्या कहते हैं, प्रेरित धारा कहते हैं। इन दोनों के बीच सापेक्ष गति कराने पर इस परिनालिका में धारा प्रेरित हो रही थी ना, जिसकी वजह से गैल्वेनोमीटर का सुई विक्षेपित हो रहा था, तो वो जो धारा प्रेरित हो रही थी उसी को, उसी धारा को हम लोग क्या कहते हैं, प्रेरित धारा कहते हैं। और इस पूरी घटना को कहा जाता है विद्युत चुंबकीय प्रेरण। एक बार फिर से सुन लीजिए, जब चुंबक और परिनालिका के बीच सापेक्ष गति कराई जाती है तो परिनालिका में एक धारा प्रेरित होती है जिसे प्रेरित धारा, और इस पूरी घटना को विद्युत चुंबकीय प्रेरण कहते हैं। I hope आप लोगों को विद्युत चुंबकीय प्रेरण समझ में आ गया होगा। तो यहाँ पर ये टॉपिक कंप्लीट हो गया। अब चलिए इस चैप्टर में कुछ और इंपॉर्टेंट टॉपिक बचे हुए हैं, जैसे कि जनरेटर वगैरह और घरेलू विद्युत परिपथ, ये काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। चलिए इसको भी हम लोग फटाफट कंप्लीट कर लेते हैं। अब आइए हम लोग अगले टॉपिक को समझते हैं। देखिए अगला है फ्लेमिंग के दाएं हाथ का नियम। उससे पहले आप लोग यहाँ पर समझिए, फिर से मैं यहाँ पर दो चुंबक ले ली हूँ, एक चुंबक का एन वाला सिरा और दूसरा एस वाला सिरा। बताइए चुंबक के क्षेत्र रेखाओं की दिशा क्या होगी, तो नॉर्थ से साउथ की तरफ, यानी कि ये चुंबक के क्षेत्र रेखाएं इनके बीच जितनी भी होंगी उनकी दिशा नॉर्थ से साउथ की तरफ होगी। ठीक है, अब मान लीजिए मैं इसमें एक तार रखी, मतलब चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की दिशा इस तरफ है, ठीक है, और इसके बीच में एक तार रख दिए, लंबा सा तांबे का तार रख दी, और इसको पकड़कर मैं जोर से बाहर खींची और फिर छोड़ दी, फिर खींची छोड़ दी, यानी कि इन दोनों चुंबक के बीच इस तार को पकड़कर मैं बाहर की तरफ लगातार गति कराऊं, तो बताइए क्या इस तार में धारा प्रेरित नहीं होगी? बेशक प्रेरित होगी। जिस तरह फैराडे जो है वो चुंबक और परिनालिका के बीच सापेक्ष गति करा रहे थे, यानी कि चुंबक को आगे पीछे कर रहे थे या फिर परिनालिका को आगे पीछे कर रहे थे, तो लगातार गति के कारण उस परिनालिका में धारा प्रेरित हुआ। इन द सेम वे इन दोनों चुंबक के बीच अगर मैं इस तांबे का तार, इस तांबे के तार को रखकर और गति कराऊं, बाहर की तरफ लगातार गति कराऊं, तो क्या चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं में परिवर्तन होने के कारण इस तार में धारा प्रेरित नहीं होगी? बेशक होगी। तो इस तार में जो धारा प्रेरित होगी उसकी दिशा क्या होगी, उसी को पता करने के लिए, उसी को मालूम, मतलब धारा, प्रेरित धारा की दिशा मालूम करने के लिए हम जिस नियम का यूज करते हैं उसी को कहते हैं हम लोग फ्लेमिंग के दाएं हाथ का नियम। अब फ्लेमिंग के दाएं हाथ का नियम क्या है? फ्लेमिंग ने बताया कि अगर आपको प्रेरित धारा की दिशा मालूम करना है तो आप अपना दायां हाथ उठाइए, दाहिना हाथ का नियम है ना, तो दायां हाथ उठाना है, राइट हैंड, और तीनों उंगलियों यानी कि तर्जनी, मध्यमा और अंगूठा, तीनों को लंबवत फैलाना है, यानी कि वो एक दूसरे के 90 डिग्री पर होनी चाहिए। देखिए एक दूसरे के 90 डिग्री पर है, ये भी एक दूसरे के 90 डिग्री पर और ये भी एक दूसरे के 90 डिग्री पर, तो तीनों उंगलियों को एकदम लंबवत यानी कि 90 डिग्री पर फैला लेना है। उसके बाद से क्या करना है, जो तर्जनी है ना उसको चुंबकीय क्षेत्र की दिशा में रखना है और जो अंगूठा है उसको गति की दिशा में रखना है कि आप गति किधर करा रहे हैं। तो ये जो बीच वाली उंगली है मध्यमा, वो प्रेरित धारा की दिशा बताएगी कि किधर धारा प्रेरित हो गई है। तो चलिए इस नियम का यूज करते हैं और इस तार में देखते हैं कि किधर धारा प्रेरित होती है। तर्जनी को किधर रखना है? चुंबकीय क्षेत्र की दिशा में। चुंबकीय क्षेत्र किधर से किधर है? नॉर्थ से साउथ की तरफ है। तो ये हो गई चुंबकीय क्षेत्र की दिशा। ये जो तर्जनी है चुंबकीय क्षेत्र की दिशा में हो गई ना। उसके बाद से अंगूठे को किधर रखना है? गति की दिशा में। हम लोग इस तार को गति कहाँ करा रहे हैं? बाहर की तरफ गति करा रहे हैं। तो अंगूठे को बाहर की तरफ कर दीजिए। तो तर्जनी बताने लगी चुंबकीय क्षेत्र की दिशा, ये अंगूठा बताने लगा गति की दिशा की गति बाहर हो रही है। तो बताइए मध्यमा ये जो बीच वाली उंगली है किधर इशारा कर रही है? तो ऊपर की तरफ इशारा कर रही है, यानी कि ये जो तार है इसमें जो धारा प्रेरित होगी उसकी दिशा क्या होगी? नीचे से ऊपर, यानी कि धारा जो प्रेरित होगी वो नीचे से ऊपर की तरफ प्रेरित होगी। तो हमें दिशा पता चल गया ना। अब इसी तरह मान लीजिए इस तार को अंदर की तरफ गति कराया जाता तो इस, तो इस तार में किधर धारा प्रेरित होती? तो देख लीजिए, ये तर्जनी को चुंबकीय क्षेत्र की दिशा में रखना है, अंगूठे को गति की दिशा में रखना है। अब हम लोग गति बाहर नहीं अंदर की तरफ करा रहे हैं, तो अंदर अंगूठे को तरफ अंगूठे को रख दीजिए। तो मध्य मध्यमा जो है नीचे की तरफ बता रही है ना, यानी कि इस तार में नीचे की तरफ धारा प्रेरित होगी अगर हम लोग अंदर की तरफ गति कराएंगे तो, ठीक है ना। तो ये हो गया फ्लेमिंग के दाएं हाथ का नियम, और इसी पर बेस्ड आविष्कार हो गया विद्युत जनित्र का, यानी कि जो विद्युत जनित्र है वो फ्लेमिंग के दाएं हाथ के नियम पर ही बेस्ड है। विद्युत जनित्र जिसको इलेक्ट्रिकल जनरेटर भी कहा जाता है। अब देखिए जो जनरेटर होता है ना, आप लोग देखे भी होंगे जनरेटर को, वो दो तरह का होता है, एक एसी जनरेटर और एक डीसी जनरेटर। डीसी जनरेटर को हिंदी में कहा जाता है दिष्ट धारा जनित्र और एसी जनरेटर को हिंदी में कहा जाता है प्रत्यावर्ती धारा जनित्र। डीसी जनरेटर क्योंकि नाम ही है डीसी जनरेटर, यानी कि इस जनरेटर से जो हमें धारा मिलती है ना वो डीसी धारा यानी कि डायरेक्ट करंट मिलता है। डायरेक्ट करंट उसको कहते हैं जिसकी धारा का मान परिवर्तित नहीं होता है, यानी कि अगर 10 एम्पियर की धारा प्रवाहित हो रही है तो हमेशा 10 एम्पियर की धारा प्रवाहित हो, होती ही रहेगी और दिशा में भी कोई परिवर्तन नहीं होगा, उसी को कहते हैं हम लोग दिष्ट धारा यानी कि डायरेक्ट करंट। तो डीसी जनरेटर से दिष्ट धारा जनित्र से डीसी करंट प्रवाहित होता है, यानी कि दिष्ट धारा मिलती है, और डीसी जनरेटर को ही हम लोग डायनेमो भी कहते हैं। और एक होता है एसी जनरेटर, प्रत्यावर्ती धारा जनित्र, इससे एसी करंट मिलता है यानी कि अल्टरनेटिंग करंट। एसी करंट उसको कहते हैं जिसका मान हमेशा परिवर्तित होते रहे। अगर 10 एम्पियर की धारा प्रवाहित हो रही है तो कुछ ही सेकंड के बाद मान बदल जाएगा, 10 से कम या फिर ज्यादा हो जाएगा, ठीक है। तो धारा के मान में परिवर्तन होते रहता है, धारा का मान बदलते रहता है और प्लस दिशा भी बदलती रहती है। तो उस तरह के करंट को, उस तरह की धारा को हम लोग क्या कहते हैं, एसी करंट यानी कि अल्टरनेटिंग करंट। और ये कहाँ से मिलता है हमें, एसी जनरेटर से मिलता है। एसी जनरेटर यानी कि प्रत्यावर्ती धारा जनित्र को अल्टरनेटर भी कहा जाता है। तो अब चलिए एक एक करके दोनों को समझ लेते हैं। डीसी जनरेटर के अंदर का स्ट्रक्चर कुछ इसी तरीके से होता है जिस तरह मोटर का होता है ना। मोटर तो फ्लेमिंग के बाएं हाथ के नियम पर बेस्ड है और जनरेटर फ्लेमिंग के दाएं हाथ के नियम पर बेस्ड है। मोटर क्या करता है, विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदल देता है, जबकि जनरेटर जो है ना ये यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है। चलिए देखते हैं कैसे। जिस तरह मोटर में दो चुंबक का सिरा लगा रहता है एन और एस, बिल्कुल उसी तरह जनरेटर में भी ये एन और एस दो चुंबक का बड़ा बड़ा सिरा रहता है और इसके बीच यहाँ पर तांबे की आयताकार कुंडली होती है, जैसे कि ये बी सी डी में बना दी हूँ, ठीक है। और ये जो दोनों ये कुंडली जो है ना ये आकर आर वन और are to वलय से जुड़ी हुई रहती है, अर्धवलय। यहाँ पर देखिए जिस तरह वलय था और इसको बीच में से काट दिया गया था तो आधा आधा वलय में बट गया था। ये जो अर्धवलय है इसको आर वन नाम दिया गया है, दूसरे अर्धवलय को are to नाम दिया गया है। तो ये जो तार है ये आर वन से जुड़ा हुआ है यानी कि पहले वाले अर्धवलय से जुड़ा हुआ है, और ये जो are to है ये दूसरे वाले अर्धवलय से जुड़ा हुआ है।
ठीक है ना। और फिर इस आर वन वाले से बी वन ब्रुश जुड़ा हुआ है, are to वाले से बी टू ब्रुश जुड़ा हुआ है और इसको लाकर गैल्वेनोमीटर से जोड़ दिया गया है। गैल्वेनोमीटर से क्यों जोड़ा गया है? ताकि अगर इस तार से धारा प्रवाहित हो तो हमें गैल्वेनोमीटर बता दे कि हाँ धारा प्रवाहित हो रही है और उसकी दिशा क्या है और कितना मान है, ठीक है। इस वजह से यहाँ पर गैल्वेनोमीटर लगाया गया है। अब देखिए इसी कुंडली से एक हैंडल लगा होता है, आप लोग देखे होंगे, जनरेटर आप लोग चलाए भी होंगे। इस हैंडल को पकड़कर घुमाया जाता है। मान लीजिए ये हैंडल है, इसको पकड़कर ऐसे घुमाने लगे, घुमाने लगे, यानी कि ये जो ए और बी वाला, इस कुंडली का ए और बी वाला हिस्सा होगा, जब आप लोग इसको पकड़कर ऐसे ऐसे घुमाएंगे, यानी कि ए और बी वाला सिरा अंदर की तरफ जाएगा और सी और डी वाला सिरा बाहर की तरफ आएगा और इस तरह इस तरह घूमने लगेगा, यानी कि बीच में कुंडली घूमने लगेगी। तो ए और बी वाला सिरा हमेशा अंदर की तरफ जाएगा, अंदर की तरफ जाएगा। तो बताइए ए और बी वाले सिरे की गति किधर होगी? अंदर की तरफ। तो क्या इसमें धारा प्रेरित नहीं होगी? बेशक होगी। तो धारा की दिशा क्या होगी? अंदर की तरफ गति हो रहा है तो किधर धारा प्रेरित होगी? चलिए देख लेते हैं फ्लेमिंग के दाएं हाथ के नियम से। चुंबकीय क्षेत्र की दिशा जो है एन और एस की तरफ है, तो तर्जनी को दाएं हाथ की तर, दाएं हाथ की तर्जनी को चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की दिशा में रख दिए। उसके बाद से गति किधर हो रहा है? गति हो रहा है अंदर की तरफ। ए और बी वाला जो सिरा है इसकी गति हम लोग अंदर की तरफ करा रहे हैं, तो अंगूठे को गति की दिशा की तरफ रख दिए, यानी कि अंदर की तरफ कर दिए। तो बताइए बीच वाली जो उंगली है किधर इशारा कर रही है? नीचे की तरफ इशारा कर रही है ना, यानी कि यानी कि इसमें जो धारा प्रेरित होगी वो नीचे की तरफ होगी इस तरह, ठीक है ना। उसी तरह सी और डी वाला सिरा ये बाहर की तरफ आ रहा है, क्योंकि ऐसे ऐसे घुमा रहे हैं तो ए और बी वाला सिरा अंदर की तरफ और सी और डी वाला सिरा बाहर की तरफ। तो जब ये बाहर की तरफ आ रहा है, बाहर की तरफ गति हो रहा है, तो इसमें जो धारा प्रेरित होगी उसकी दिशा क्या होगी? इसको भी निकाल लेते हैं। दायां हाथ लीजिए, तर्जनी को चुंबकीय क्षेत्र रेखा की दिशा में रखिए, रख दिए, और गति किधर हो रहा है तो बाहर की तरफ हो रहा है, तो अंगूठे को बाहर की तरफ रख दिए। तो देखिए बीच वाली उंगली किधर इशारा कर रही है, तो ऊपर की तरफ इशारा कर रही है, यानी कि इसमें धारा जो प्रेरित होगी वो उसकी दिशा ऊपर की ओर। तो देखिए इसको बस कंप्लीट कर दीजिए। धारा जो है ना इसमें नीचे की तरफ प्रवाहित हो रही है और आर वन वाले से होकर बी वन ब्रूस से होकर ये इस तरह एक्स से वाई की तरफ, यानी कि इसमें धारा की दिशा क्या है, एक्स से वाई, ठीक है ना। एक्स से वाई होते हुए इस तरह एक बी वन ब्रूस से होते हुए इस तरह एक्स से वाई होते हुए गैल्वेनोमीटर से होते हुए, गैल्वेनोमीटर बता देगा कि हाँ धारा की दिशा एक्स से वाई है, ठीक है ना। और एक्स से वाई होते हुए इस तरह बी वन बी टू ब्रूस से बी और उसके बाद से are to वाले से इस तरह जाते हुए ऊपर जाती है और फिर ये मतलब ये सर्किट जो है ना कंप्लीट हो जाता है, यानी कि इस कुंडली में धारा प्रेरित होती है एक्स से वाई की तरफ। देखिए धारा प्रेरित हो गई ना। अब देखिए आधे चक्कर, आधा चक्कर के बाद का ये सीन मैं दिखा दी हूँ। आधे चक्कर के बाद क्या होता है, देखिए जब पकड़कर हम लोग घुमाते हैं इस कुंडली को इस तरह, यानी कि ए और बी वाला सिरा अंदर की तरफ जाता है, सी और डी वाला सिरा बाहर की तरफ आता है। तो आधा चक्कर हो जाने के बाद सी और डी वाला सिरा ये आ गया और ये जो ए और बी वाला सिरा था घूमने के बाद ये इधर आ गया, ए और बी वाला सिरा। अब फिर भी देखिए, फिर भी जो है ना ये, ये are to, sorry, घूमने के बाद क्या होता है यहाँ पर are to वाला जो है ना, ये are to वाला, एक मिनट रुके फिर से लेने दीजिए, ये सी और डी वाला सिरा है, इससे are to वाला जुड़ा हुआ है, घूमने के बाद are to वाला इधर चला आता है, ठीक है। और ए बी, ए बी जो है ना सिरा ये आर वन वाले से जुड़ा हुआ है, तो घूमने के बाद आर वन इधर चला आता है, ये हो गया आर वन, ये हो गया are to, ठीक है ना। अब देखिए अब जब आधा चक्कर यहाँ पर कंप्लीट हो गया, ए और बी वाला सिरा इधर चला गया, सी और डी वाला सिरा इधर आ गया, तो फिर भी अभी हम लोग गति अंदर की तरफ ही कराते हैं, यानी कि सी और डी वाला सिरा अभी भी अंदर ही की तरफ गति कर रहा है और ए और बी वाला सिरा अभी बाहर की तरफ गति कर रहा है। अब बताइए सी और डी वाले सिरे में धारा किधर प्रेरित होगी? ये अंदर की तरफ जा रहा है यानी कि धारा नीचे की तरफ प्रेरित होगी, और ए और बी वाला सिरा बाहर की तरफ आ रहा है बिल्कुल इसी तरह, तो इस पर इसमें जो धारा प्रेरित होगी ये ऊपर की तरफ प्रेरित होगी, यानी कि अभी भी धारा नीचे इधर से बी वन are to वाले से होते हुए बी वन ब्रूस में आ रही है, अभी भी धारा एक्स से वाई की तरफ प्रवाहित हो रही है, और उसके बाद से इस तरह होते हुए बी टू ब्रूस से आर वन वाले से होते हुए ऊपर की तरफ जा रही है, यानी कि सर्किट कंप्लीट हो जा रहा है, यानी कि अभी भी धारा एक्स से वाई की तरफ ही प्रवाहित हो रही है। आप देख सकते हैं धारा की दिशा में कोई परिवर्तन हो रहा है? नहीं हो रहा है। हमेशा आधे चक्कर के पहले भी एक्स से वाई धारा प्रेरित हो रही थी और आधे चक्कर के बाद भी एक्स से वाई धारा प्रेरित हो रही थी, और इस धारा का मान हमेशा समान रहता है। तो ये जो धारा हमें मिलता है इसको हम लोग कहते हैं क्या? डायरेक्ट करंट। तो बस यही होता है, कुंडली जो है ना बीच में घूमती रहती है, इन दोनों चुंबक के बीच में घूमती रहती है, इस तरह हम लोग चला देते हैं, फटफट फटफट करके जनरेटर चलना स्टार्ट हो जाता है ना। तो ए और बी वाला सिरा अंदर की तरफ जाता है, सी और डी वाला सिरा बाहर की तरफ। आधे चक्कर के बाद ये वाला सिचुएशन होता है, फिर भी धारा एक्स से वाई की तरफ जाती है, फिर चक्कर आधा लगाती है तो इस तरह ये वाला सिचुएशन आ जाता है, फिर इस तरह, यानी कि जो है ना बीच में इन दोनों चुंबक के बीच में कुंडली हमेशा इस तरह गति करती ही रहती है, और जिस वजह से उस कुंडली में धारा प्रेरित होती रहती है और हमें धारा मिलता ही रहता है एक्स से वाई की तरफ, हमेशा दिशा समान और मान भी समान। तो इस तरह की धारा को क्या कहते हैं? डायरेक्ट करंट, यानी कि दिष्ट धारा। और ये हमें किस जनरेटर से मिलता है? तो डीसी जनरेटर यानी कि डायनेमो से मिलता है। तो ये हो गया डीसी जनरेटर का स्ट्रक्चर, और डीसी जनरेटर के बारे में हम लोग समझ गए। अब हम लोग समझते हैं एसी जनरेटर। एसी जनरेटर से हमें अल्टरनेटिंग करंट मिलेगा, यानी कि वैसा करंट जिसका दिशा हमेशा बदलते रहे और उसका मान भी बदलते रहे। जैसे कि बिल्कुल जिस तरह यहाँ पर डीसी जनरेटर होता है ना, उसी तरह संरचना होता है एसी जनरेटर का, बस फर्क सिर्फ उतना होता है कि जो चार, ये जो कुंडली है एबीसीडी, इसका ये, ये वाला जो तार है ना, इसके लिए एक स्पेशल वलय होता है। देखिए आर वन, इसके लिए एक स्पेशल वलय है, ठीक है, मान लीजिए इस तरह गोल वलय होगा, और ये जो दूसरा वाला तार है ना, इसी वलय के बीच में से गया होता है, लेकिन इस वलय को, ये जो आर वन वाला है ना, इसको टच नहीं कराया जाता है, इसको टच नहीं करता, ये जो आर वन वाला है इसको टच नहीं कराते हुए बीच में से लेकर जाया जाता है अंदर, इस तरह अंदर लेकर जाया जाता है। मतलब मान लीजिए ये आर वन वाला है, ये आर वन वाला है, इस तरह मेरे हाथ को आर वन वाला समझ लीजिए, और इसी के बीच में से ऐसे लेकर जाया जाता है ये वाले तार को, ये वाले तार को, और इसको are to वाले से जोड़ दिया जाता है, और आर वन वाले से ये, ये वाला तार जुड़ा रहता है। तो ये वाला जो तार है ए और बी वाले सिरे वाला तार, ये आर वन वाले से जुड़ा रहता है और आर वन वाले बी वन ब्रूस से जुड़ा रहता है, और ये जो दूसरा तार है ना, दूसरे तार का छोर, ये are to वाले से जुड़ा हुआ होता है और are to वाले B one B two brush से जुड़ा हुआ रहता है। अब देखिए क्या होता है, जैसे ही जनरेटर स्टार्ट किया जाता है ना, हम लोग जनरेटर स्टार्ट करते हैं इस तरह फटफट फटफट करके, तो होता ये है कि ए और बी वाला सिरा अंदर की तरफ जाएगा, सी और डी वाला सिरा बाहर की तरफ आएगा, यानी कि जब ए और बी वाला सिरा अंदर की तरफ जाएगा तो इस पर किधर धारा प्रेरित होगी, धारा की दिशा क्या होगी, तो धारा की दिशा होगी नीचे की तरफ, ठीक है। और सी और डी वाला सिरा बाहर की तरफ आएगा, इसी तरह बाहर की तरफ आएगा तो धारा किधर प्रेरित होगी, ऊपर की तरफ।
तो देखिए इधर नीचे की तरफ धारा प्रेरित हुई और इस तार से धारा आई और आर वन वलय से होकर बी वन ब्रुश में गई और बी वन ब्रुश से होते हुए इस तार से होते हुए एक्स से वाई की तरफ धारा प्रेरित हुई, यानी कि धारा की दिशा क्या है, एक्स से वाई की तरफ है, गैल्वेनोमीटर बता दिया। उसके बाद से धारा इसी तरह जाती है, बी टू ब्रुश से होते हुए are to वाले से होते हुए धारा देखिए ऊपर की तरफ चली जाती है, फिर नीचे की तरफ, यानी कि ये सर्किट कंप्लीट हो जाता है। तो यहाँ पर धारा की दिशा एक्स से वाई, लेकिन देखिए आधे चक्कर के बाद क्या होता है, आधे चक्कर के बाद चमत्कार होता है। क्या चमत्कार होता है समझिए, यहाँ पर आधा चक्कर के बाद का यहाँ पर सीन मैं लिख दी हूँ, मतलब बना दी हूँ। देखिए होता ही है ना कि ए और बी वाला सिरा अंदर की तरफ जाता है, सी और डी वाला सिरा बाहर की तरफ आता है। तो जब ये आधा चक्कर लगता है तो सी और डी वाला सिरा इधर आ गया और ये ए और बी वाला सिरा जो था वो इधर आ गया। लेकिन फिर भी अभी भी गति किधर होगा, सी और डी वाला सिरा अंदर की तरफ जाएगा और बी और ए वाला सिरा बाहर की तरफ आ जाएगा। तो सी और डी वाला सिरा क्योंकि अंदर की तरफ जा रहा है तो धारा किधर प्रेरित होगा, तो धारा नीचे ही की तरफ प्रेरित होगा। और बी और सी ए और बी वाला सिरा जो है ये बाहर की तरफ आ रहा है, यानी कि इसमें धारा किधर प्रेरित होगा, ऊपर ही की तरफ प्रेरित होगा। तो अभी देखिए अभी धारा इधर नीचे की तरफ प्रेरित हो रहा है, पहले भी नीचे की तरफ प्रेरित हो रही थी, अभी प्रेरित हो रही है, लेकिन, लेकिन यहाँ पर ध्यान दीजिए, यहाँ पर ए और बी वाला, एक मिनट रुकिए, ए और बी वाला सिरा घूमकर जब उधर गया तो इसका वलय भी घूमकर उधर गया, ठीक है। देखिए ए और बी वाला सिरा इस आर वन वलय से जुड़ा हुआ है ना, तो ये घूमकर उधर चला गया। देखिए आर वन वलय उधर घूमकर चला गया। उसके बाद से इसी वलय के बीच में से ना गया है तार, इसी वलय के बीच में से ये, ये वाली तार का, ये वाला तार गया है और इस are to वलय से जुड़ा हुआ है। तो जब सी और डी वाला सिरा इधर घूम कर गया तो इसका जो वलय है ना घूमकर इधर आ गया, देखिए इधर आ गया है। लेकिन अब देखिए अब हुआ ये, क्योंकि इसमें धारा नीचे की तरफ प्रेरित हो रही है तो धारा अब इस तरह से होकर इस तार से होते हुए नीचे की तरफ जाएगी और are to वलय में जाएगी। ये, ये जो तार है ना ये आर वन वलय से टच नहीं करता है, पहले ही मैं आप लोगों को बता दी, इससे के बीच में से होकर गुजारा जाता है, इस आर वन वलय में टच नहीं कराया जाता है, इसके बीच में से होकर गुजारा जाता है। तो समझिए कि बीच में से ही होकर गुजारा जा रहा है, ये आर वन वलय से टच नहीं कराया गया है, आर वन वलय से टच ये वाला तार हो रहा है, आर वन वलय से ये वाला तार टच हो रहा है जो कि उधर घूम गया है। तो सी और डी वाले हिस्से से जो धारा प्रेरित होती है नीचे की तरफ प्रेरित होती है और इससे होते हुए are to वलय में जाती है और are to वलय से होते हुए बी टू ब्रुश में जाती है और वाई बिंदु से होते हुए एक्स की तरफ जाती है। अब बताइए धारा की दिशा क्या हो गई, वाई से एक्स की तरफ, और इससे होते हुए बी वन ब्रुश से होते हुए आर वन वलय से होते हुए ऊपर की तरफ चली जाती है, फिर नीचे की तरफ आती है। बताइए धारा की दिशा क्या हो गई, वाई से एक्स, और पहले क्या थी, एक्स से वाई। तो देख सकते हैं आधे चक्कर के बाद इसका दिशा बदल जा रहा है, फिर आधा चक्कर मारेगी यानी कि ए और बी वाला सिरा इधर आएगा, सी और डी वाला सिरा इधर आ जाएगा, तो फिर एक्स से वाई धारा प्रेरित होगी, फिर आधा चक्कर लगेगा वाई से एक्स धारा प्रवाहित होगी। तो यहाँ पर आप लोगों को क्या पता चला कि धारा का दिशा जो है ना वो बदल रहा है और इस तरह मान भी बदलता है। तो इस तरह की धारा को क्या कहते हैं, अल्टरनेटिंग करंट, यानी कि प्रत्यावर्ती धारा, जो हमेशा परिवर्तित होती रहे, ठीक है, जिसकी दिशा भी परिवर्तित होते रहे और मान भी परिवर्तित होते रहे, उस तरह की धारा को कहते हैं प्रत्यावर्ती धारा। और ये हमें कहाँ से मिलता है, एसी जनरेटर यानी कि अल्टरनेटर से मिलता है, ठीक है ना। बस इसी तरीके से घूमती रहती है, बीच में कुंडली घूमती रहती है, घूमती रहती है, बस धारा की दिशा और मान बदलते रहता है। तो इस तरह के करंट को क्या कहते हैं, अल्टरनेटिंग करंट। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा एसी जनरेटर और डीसी जनरेटर, बस दोनों में वलय का फर्क होता है, इसमें आधा आधा वलय होता है और एसी जनरेटर में एक स्पेशल दोनों के लिए अलग अलग वलय दे दिया जाता है, जिसको जैसे जो है दिशा बदल जाती है। ठीक है, अब चलिए आगे समझते हैं इस चैप्टर का लास्ट टॉपिक। अगर आप लोग स्टार्टिंग से वीडियो देखते हुए और पढ़ते हुए यहाँ तक पहुँच गए हैं तो समझिए कि हम लोग अंतिम मोड़ पर खड़े हुए हैं और बहुत जल्द कुछ ही पलों में ये पूरा चैप्टर कंप्लीट हो जाने वाला है, यानी कि पूरा physics कंप्लीट हो जाने वाला है। तो बस आप लोग को अंत तक जुड़े रहना है और पूरा physics कंप्लीट करना है। चलिए आते हैं लास्ट टॉपिक को समझ लेते हैं। घरेलू विद्युत परिपथ के बारे में पढ़ना है, यानी कि डोमेस्टिक इलेक्ट्रिकल सर्किट। हमारे घर में जो विद्युत आता है वो 220 वोल्ट और 50 हर्ट्ज का होता है। 220 वोल्ट ये तो आप लोग समझते हैं कि विभवांतर यानी कि वोल्टेज है, लेकिन 50 हर्ट्ज कुछ समझ में नहीं आया। 50 हर्ट्ज का मतलब क्या होता है? देखिए, आवृत्ति का ऐसा ही मात्रक होता है हर्ट्ज। 50 हर्ट्ज की आवृत्ति आती है, मतलब कि आप लोग जानते हैं तरंग अल्टरनेटिंग करंट को किस तरह से दिखाया जाता है, इस तरीके से, ठीक है। तो ये जो है ना, ये जो तरंग है, एक चक्कर लगा, ये एक चक्कर हो गया, उसी तरह ये दूसरा चक्कर हो गया, उसी तरह ये तीसरा चक्कर हो गया। तो एक सेकंड में जितना ये चक्कर लगाया जाता है ना, उसी को कहा जाता है आवृत्ति, ठीक है। तो हमारे घर में जो लाइट आती है उसकी आवृत्ति कितनी होती है, 50 हर्ट्ज की, यानी कि हमारे घर में जो लाइट आती है वो एक सेकंड में कितना इस तरह चक्कर लगाती है, तो 50 बार, यानी कि 50 चक्कर लगाती है मात्र एक सेकंड में। उसी को क्या कहते हैं, आवृत्ति, यानी कि उस आवृत्ति को हर्ट्ज में मापा जाता है, तो 50 हर्ट्ज की आवृत्ति एक सेकंड में 50 हर्ट्ज लगाती है, 50 चक्कर लगाती है, ठीक है ना। तो I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा आवृत्ति क्या है। आप लोग जानते हैं जो पोल होता है जिससे लाइट आता है उससे दो तरह के तार होते हैं, एक वैसा तार जिससे लाइट विद्युत धारा आती है और एक ऐसा तार जिससे वापस जाती है। जिससे विद्युत धारा आती है ना, उसको हम लोग कहते हैं लाइव तार, फेज तार या हॉट तार या फिर मेन मेन तार या फिर जिंदा तार या फिर विद्युतमय तार या फिर गर्म तार। मतलब कि जो मेन तार होती है जिससे विद्युत धारा आती है उसके इतने सारे नाम है। उसको लाइव तार भी, लाइव वायर भी कहा जाता है, फेज तार भी कहा जाता है, हॉट वायर भी कहा जाता है, मेन वायर भी कहा जाता है, मेन तार भी कहा जाता है, जिंदा बोलिए, विद्युतमय बोलिए, गर्म बोलिए, बात एक ही है। इसका कलर लाल होता है। और जिससे विद्युत धारा होकर वापस जाती है ना, उसको कहते हैं हम लोग न्यूट्रल तार या न्यूट्रल वायर या फिर कोल्ड वायर या फिर ठंडा तार या फिर उदासीन तार, ठीक है। इसके चार नाम है, न्यूट्रल बोलिए, कोल्ड बोलिए, ठंडा बोलिए, फिर उदासीन बोलिए, बात एक ही है। इसका कलर नीला, पीला, काला, इन तीनों में से कोई भी हो सकता है। तो ये दो तरह के तार होते हैं, जिससे धारा आती है उसको क्या कहते हैं, जिससे धारा आती है उसको कहते हैं हम लोग मेन तार, या फिर आप इसमें से कोई भी एक नाम सेलेक्ट कर लीजिए, विद्युन्मय तार, ठीक है, विद्युन्मय तार। और जिससे वापस जाती है उस तरह के तार को कहते हैं हम लोग न्यूट्रल वायर, ठीक है। क्योंकि धारा आ रही है तो वापस जाना भी तो ज़रूरी है। मान लीजिए यहाँ पर एक बल्ब दे दूँ मैं आप लोगों को, ठीक है, ये एक बल्ब हो गया और इससे बैटरी इस तरह जुड़ी हुई है, ठीक है, ये हो गई बैटरी, और यहाँ पर स्विच भी लगा हुआ है और बस इतना ही छोड़ दिया गया है। तो बताइए बल्ब जलेगा? नहीं जलेगा, क्योंकि इस बैटरी, ये पॉजिटिव टर्मिनल टर्मिनल हो गया, नेगेटिव टर्मिनल हो गया, इस बैटरी से धारा तो इस तरह जाएगी और धारा इस बल्ब से भी होकर जाएगी, लेकिन जाने के बाद इसको वापस आने का रास्ता तो है ही नहीं, यानी कि आने वाला रास्ता तो नहीं है यहाँ पर, तो क्या ये बल्ब जलेगा? नहीं जलेगा। तो ज़रूरी है कि अगर धारा जा रही है तो वापस आने वाला भी रास्ता हो। अगर हम इस रास्ते को कंप्लीट कर दें तो अब बताइए अब बल्ब जलेगा? तो बिल्कुल जलेगा, क्योंकि धारा को वापस आने का रास्ता मिल गया। धारा इस तरह गई और इस तरह जाने के बाद वापस आ गई, स्विच ऑन है तो बल्ब जलेगा। तो उसी तरह यहाँ पर हम लोग के घर में जो लाइट आती है ना, उस पोल पर से दो तार आते हैं, एक तार जिससे धारा आती है, विद्युत धारा आती है, और एक तार जिससे जाती है। आने वाली तार को मेन तार कहते हैं और जिससे जाती है उसको न्यूट्रल कहते हैं। तो ये दो तार समझ लीजिए कि एक तार आई, इसको हम लोग क्या कहेंगे, मेन तार, और इससे गई इसको कहते हैं क्या न्यूट्रल तार, ठीक है ना। बस इसी को लाते हैं हम लोगों का। मान लीजिए ये घर है, घर के अंदर जो मेन बोर्ड होता है, मेन बोर्ड, उसमें एक ये मेन तार को ला देते हैं और एक न्यूट्रल तार को ला देते हैं। एक तार से धारा आती है और एक तार से वापस जाती है। इसी के बीच जो घर में जितना भी जलाना है, पंखा वगैरह, फ्रिज, कूलर वगैरह चलाना है, इसमें वायरिंग कर दिया जाता है, बस जलने लगता है। अब देखिए कभी कभी होता ही है ना कि मान लीजिए एक फ्रिज है, ठीक है, फ्रिज से ये दो तार आया है और दोनों तार का मान लीजिए ये प्लग हो गया, ठीक है, प्लग, और ये हो गया सॉकेट। आप ले जाकर इसको ठूस दिए सॉकेट में, ठीक है, तो फ्रिज चलने लगा। लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है ना कि ये जो तार है, ये तार कहीं से टूट जाता है या फिर कट जाता है, जिसकी वजह से फ्रिज के बॉडी में भी विद्युत धारा जो है ना, यानी कि करंट बिखर जाता है, चारों तरफ इस तरफ बिखर जाता है करंट, यानी कि फ्रिज भी यहाँ पर फेज बन जाता है। और इस वजह से अगर हम लोग फ्रिज को जाकर छुएंगे, टच करेंगे, तो फ्रिज क्योंकि खुद एक फेज बना हुआ है और इसमें चारों तरफ धारा फैली हुई है, तो क्या हमको करंट नहीं मारेगा? तो बेशक मारेगा। तो इससे बचाव के लिए लगाया जाता है क्या, अर्थिंग तार। देखिए अर्थिंग तार जो कि ज़मीन, देखिए जितना ही ज़्यादा आप लोग गड्ढा करेंगे, जैसा कि आप लोग जानते हैं, उतना ही अर्थिंग तार बेहतर होता है। तो ज़मीन के धातु के प्लेट से निकालकर तार लाया जाता है और लाकर आप यूँ कह सकते हैं कि थ्री प्लग वाला जो सॉकेट होता है, इस तरह ये सॉकेट है, ठीक है ना, और ये हो गया प्लग, जिसमें तीन ऐसे निकला रहता है, तीन ठो आप यूँ कैसे, एक बड़ा निकला रहता है और एक छोटा, इसमें तीन होल होता है और इसमें तीन लूप निकला रहता है इस तरह, ठीक है। ये हो गया प्लग जो कि इसमें जाकर ठूस देंगे आप लोग, ये हो गया सॉकेट। तो ये जो आप लोग ज़मीन के ज़मीन के धातु के प्लेट से जो अर्थिंग तार निकालते हैं, ठीक है, मान लीजिए ये ज़मीन हो गया और इससे आप लोग इसके धातु के प्लेट से आप लोग तार लेकर आ गए और इसको लाकर इसी होल में जोड़ दिया जाता है, ये वाले सबसे ऊपर वाले होल में, ठीक है ना। और देखिए क्या होता है, यहाँ पर ये जो प्लग है ना, इसमें एक ये वाले तार को लाकर जोड़ दिया जाता है और दूसरे तार को इस तरह लाकर जोड़ दिया जाता है। दोनों तार हो गया। यहाँ पर जो तो, दो तार आया है, एक जिस एक तार जिससे धारा आती है यानी कि जो मेन तार है, इसमें से एक तार को लाकर इसमें जोड़ दीजिए, ठीक है, इस सॉकेट में जोड़ दीजिए, और ये जिससे धारा वापस जाती है जो न्यूट्रल तार है उसको लाकर एक इसमें जोड़ दीजिए, ठीक है ना। तो ये हो गया जिससे धारा आएगी और ये हो गया जिससे धारा वापस जाएगी और ये हो गया अर्थिंग तार। तो यहाँ पर एक, यहाँ से भी दो तार आ गया, ठीक है, जो कि इन दोनों लूप में जोड़ दिया गया और जो फ्रिज के बॉडी में से एक तार टच कराते हुए निकाला जाता है जो कि लाकर इसमें जोड़ दिया जाता है, ये वाले लूप में, ठीक है ना। तो फ्रिज के बॉडी से टच कराते हुए जो तार निकलता है ये ऊपर वाले लूप में जोड़ दिया जाता है। अब इसी प्लग को ले जाकर ठूसेंगे ना, तो क्योंकि इस तार से देखिए, इस तार से धारा आ रही है तो इस तार से धारा आएगी और जब इसको ठूसेंगे तो इस तार में जाएगी, ठीक है ना, और इससे होते हुए फ्रिज में जाएगी और फिर से वापस चलकर फिर क्या होगी, फ्रिज से वापस चलकर इस तार में आएगी, इस, ये भी इसी में ठूसा हुआ है तो इससे वापस होकर ये चली जाएगी, यानी कि आने और जाने का रास्ता तो क्लियर है। और प्लस जो फ्रिज के बॉडी में तार जो धारा बिखरी हुई थी ना, उससे ये वाला तार जुड़ा हुआ है और इसको हम लोग ले जाकर प्लग में ठूस दिए हैं। इस तार से जो फ्रिज की बॉडी वाला करंट आ रहा था वो इस तार से होते हुए ज़मीन में चला जाएगा और इस तरह अगर हम इस फ्रिज को जाकर टच करेंगे तो अब हमको लाइट नहीं मारेगा। तो इसी वजह से अर्थिंग तार लगाया जाता है। और अर्थिंग तार याद रखिएगा हरा कलर का होता है, ये ऑब्जेक्टिव में पूछ सकता है, इसी वजह से याद रखना है आप लोग को। आगे बढ़ते हैं, अगला टॉपिक है अतिभारण। अतिभारण किसे कहते हैं? जैसे कि समझिए, मान लीजिए एक पंखा है जिसका जो मतलब आप यूँ कह सकते हैं इस पंखे का जो कैपेसिटी है वो है दस एम्पियर की। मान लीजिए ये पंखा जो है ना स्टार्ट होने के लिए इसको दस एम्पियर की विद्युत धारा चाहिए और ये तार जो है इस पंखे से जुड़ा हुआ है, इसकी कैपेसिटी है मात्र दो एम्पियर की, ठीक है। तो आप जो इस पंखा को ठूसेंगे प्लग में तो ये तो मांगेगा दस एम्पियर चलने के लिए, गोल गोल घूमने के लिए, इस पंखे को स्टार्ट होने के लिए कितना चाहिए, दस एम्पियर विद्युत धारा चाहिए। लेकिन ये तार कितना दे सकता है, दो एम्पियर दे सकता है। तो ये जो पंखा है ये मांगेगा दस एम्पियर और तार पूरी तरीके से दम लगा देगा, दस एम्पियर देने की कोशिश करेगा और इसी चक्कर में ये तार जो है ना जल जाता है और इसी घटना को कहा जाता है क्या, अतिभारण, ठीक है। अब हम लोग समझते हैं लघुपतन किसे कहते हैं। देखिए आप लोग जानते हैं कि ये मान लीजिए मेन तार हो गया और एक न्यूट्रल, दोनों एक ही में लपटा हुआ रहता है। तो कभी-कभी होता ही है कि पानी और फिर पानी पड़ने की वजह से और फिर सूख जाने की वजह से, फिर पानी पड़ने की वजह से, फिर सूख जाने की वजह से ये तार जो है जो एक दूसरे में लपटे हुए रहते हैं मेन और न्यूट्रल, वो अकड़ जाते हैं और कभी-कभी उनका जो कवर है ना वो टूट जाता है और एक दूसरे के डायरेक्ट टच में आते हैं। मान लीजिए ये मेन तार है, ठीक है, ये मेन तार है और ये न्यूट्रल तार है, दोनों का कवर टूट गया, ठीक है, और ये यहाँ से एक दूसरे से टच होने लगे, टच होने लगे, तो यहाँ पर जो होता है ना प्रतिरोध वो जीरो हो जाता है और धारा का मान अनंत हो जाता है, यानी कि यहाँ पर धारा का मान बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, अनंत हो जाता है, यहाँ पर दम लगाकर धारा बहती है, जिस वजह से इसको क्या कहते हैं, लघुपतन। मतलब इसमें दम लगाकर धारा बढ़ेगा, धारा का मान अनंत हो जाएगा, तो इसके आगे आप जो भी लगाए रहेंगे पंखा, टीवी, कूलर वगैरह सब कुछ जो है ना जलने का खतरा रहता है, सब कुछ जल ही जाता है। तो इसी घटना को कहते हैं लघुपतन। अब अतिभारण और लघुपतन से बचाने के लिए हम लोग फ्यूज लगाते हैं। फ्यूज किसे कहते हैं? फ्यूज जो होता है ना वो पीबी यानी कि लेड का बना हुआ होता है, लेड का मतलब उसमें तार रहता है। देखिए इस तरह का होता है फ्यूज, इसमें दो लूप इस तरह निकला हुआ रहता है, ठीक है, और इन्हीं दोनों को जोड़ने का काम करता है लेड का तार। इसको ये जो तार होता है किस चीज़ का होता है, लेड का यानी कि पीबी का, ठीक है ना। अब देखिए मान लीजिए आप लोगों के घर का मेन बोर्ड है, ठीक है ना, तो क्या किया जाता है, इसको थोड़ा और बड़ा बना देते हैं कि मान लीजिए आप लोगों के घर का मेन बोर्ड है, तो इस मेन बोर्ड में आप पोल का जो मेन तार होता है यानी कि लाइव वायर, मतलब आप यूँ कह सकते हैं जो फेज तार होता है जिसे धारा आती है, उस तार को लाते हैं। मान लीजिए ये ला दिया और यहाँ तक लाकर रोक दिया जाता है और फिर यहाँ से एक तार लेकर जा, जाता है और ये मान लीजिए फिर पोल का न्यूट्रल तार हो, मान लीजिए ये लेकर चले गए घर में, तो इस तार और इस तार के बीच क्या कर देते हैं, आप अपने घर में वायरिंग कर देते हैं, जो भी आप लोग को फ्रिज, बल्ब वगैरह, पंखा वगैरह चलाना और जलाना है सब कुछ लगा देते हैं, मतलब इन दोनों तार के बीच आप लोग वायरिंग कर देते हैं, ठीक है। उसके बाद से क्या होता है, अब धारा आएगी तो आपके घर में जाएगी, बताइए आप लोग का फ्रिज, कूलर और बल्ब वगैरह जलेगा और चलेगा नहीं चलेगा, क्योंकि यहाँ पर देखिए कनेक्शन टूटा हुआ है। तो यहीं पर क्या किया जाता है, इस फ्यूज़ को ले जाकर लगा दिया जाता है। ये जो फ्यूज़ है इसमें जो ये लेड का तार है ये जाकर इस कनेक्शन को जोड़ देता है, ठीक है ना। अब इसमें से धारा आएगी मेन तार से, ये फेज तार से धारा आएगी और ये न्यूट्रल तार हो गया, इसे वापस लौट जाएगी। तो आपके घर में जो भी फ्रिज, पंखा, कूलर, बल्ब वगैरह है वो चलेगा और जलेगा। लेकिन अगर अतिभारण और लघुपतन का खतरा हुआ, मान लीजिए अगर धारा का मान बढ़ गया, तो आप लोग जानते हैं लेड का तार जो होता है ना इसका गलनांक बहुत ही कम होता है, यानी कि बहुत कम हीट मिलने पर ये लेड का तार जो है वो गलकर टूट जाता है। तो वही होता है यहाँ पर, ये जो फेज तार है अगर इससे धारा का मान ज़्यादा हुआ, मतलब इससे तेज धारा आई, ठीक है, धारा का वोल्टेज ज़्यादा हो गया, धारा का मान ज़्यादा हो गया और इससे होकर धारा आई, तो फिर ये जो पीबी यानी कि लेड का तार लगा हुआ है इसका गलनांक बहुत ही कम होता है, यानी कि इससे धारा होकर जाएगी तो इसको हीट मिलेगा और आप जानते हैं इसका गलनांक कम होने की वजह से इसको थोड़ा सा भी हीट मिलता है, मतलब थोड़ा सा ज़्यादा अगर हीट मिलेगा तो ये गलकर टूट जाता है, तो ये गलकर ऐसे टूट जाएगा। अब बताइए क्या इधर से घर में आपके धारा जा पाएगी, विद्युत धारा चला जाएगा? नहीं जा पाएगा, क्योंकि यहाँ पर कनेक्शन टूट जाता है, ये लेड का तार जो है ना गलकर टूट जाता है। तो इधर आपके घर में जो भी फ्रिज, कूलर, पंखा, बल्ब वगैरह लगा हुआ है सब कुछ जलने से बच जाता है, भड़कने से बच जाता है, अतिभारण और लघुपतन से आप बच जाते हैं, ठीक है ना। तो इस तरह विद्युत फ्यूज जो है ना वो अतिभारण और लघुपतन से हमें बचाता है, ठीक है ना। अब ये फिर से टूट गया है तो वापस आप क्या कर दीजिए, इस फ्यूज में फिर से लेड का तार लगा दीजिए और फिर से यहाँ पर जोड़ दीजिए, फिर इसको ले जाकर यहाँ पर लगा दीजिए, फिर से आपके घर में विद्युत धारा जाने लगेगा और फिर आपका फ्रिज, पंखा, कूलर, टीवी और बल्ब वगैरह जलने और चलने लगेगा, ठीक है ना। तो ये होता है फ्यूज। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। और यहाँ पर हो जाता है फाइनली चौथा चैप्टर विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव, जो कि आखिरी चैप्टर था, ये कंप्लीट। तो फाइनली यहाँ पर हो जाता है हम लोग के जर्नी का दी एंड, हम लोग का सफर यहाँ पर खत्म हुआ। और I hope आप लोग स्टार्टिंग से लेकर अभी तक जुड़े हुए थे और पढ़ रहे थे, वीडियो में बने हुए थे। तो इसी बात पर लाइक शेयर तो बनता है, फटाफट आप लोग लाइक शेयर जरूर कर दें। आज का ये जो वीडियो है ये कंप्लीट होता है, यानी कि आज की ये जर्नी कंप्लीट होती है, पूरा physics कंप्लीट होता है। देखिए मात्र एक वीडियो में हम लोग पूरा physics कंप्लीट कर लिए, तो बहुत खुशी भी हो रही है। तो फटाफट कमेंट में लिखकर बता दीजिए कि कैसा लगा आज का वीडियो और कैसा लगा पूरा physics कंप्लीट करने के बाद, ठीक है ना। तो कमेंट में लिखकर बताएं और वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके शेयर करें। लाइक नहीं किए हैं तो एक बार लाइक भी बनता है, फटाफट लाइक कर दे और शेयर कर दे फटाफट। चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, हमारे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल जरूर ऑन कर लीजिएगा, ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो या फिर लाइव क्लास हो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। फिर मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब।